नमस्कार साथियो मैं हूँ अन्रा मिस्ट्रा आप लोगों का इस वीडियो क्लास में का प्रिस्ता गता है हम लोग जो बात कर रहा है वो है वर्ल्ड जोगर्फी के बारे में वर्ल्ड जोगर्फी के बारे में वर्ल्ड जोगर्फी का यह है आपका तीसरा वीडियो जिसमें म आप कोई सी बुक पढ़ेंगे सिर्फ रिवीजन के लिए पढ़ेंगे आपको कुछ भी एक्ष्टा नहीं समझना है कहीं से भी दर दर मारा मारी नहीं करनी आपका बिल्कुल का बिल्कुल क्यों कि मैंने बहुत लंबा चोड़ा यह बनाया है मैंने कई सारे नोट्स थे जिस मैं कयता हूं खुलोर की तो जो घर फिनर स receives एक फटने के बाद नोट से जो भी एक्स्टा तक कर दो पेस्ट परना चाते एक तो लकि उससे बैस्ट आपको कंड पूईिक क्यों करके 사고 क एक बाद पता हुआ तो चलिए मैं आप लोग ठोड़ा सा पर्चाइः जेता हूं इस पूरा बना है जिसमें दस गंटे का वीडियो उसमें पूरा कंप्लेट कर दिया है इंडियन एकॉनमी का अभी तक मैंने नहीं डाला है कि मेरा मन भी नहीं है और हिस्टी का मैंने कंप्लेट कर दिया है मैंने आप लोगों का साइंस का इसके बाद एक वीडियो और आएगा इ पहुत सारे काम करने है चलिए तो चलिए देखते हैं यह क्या है आपका वर्ट जोगरिफी का या कहें पिसका गूगल का यह आपका तीसरा वीडियो क्योंकि वीडियो लंबा हो जाता क्योंकि इस वीडियो को तीनों को अगर मिला कि मैं बाद करूं तो पच्चे से एक्स्टा पढ़ने की जरूरत नहीं पढ़ेगी ठीक है रही बात पीडियाप की तो वो मैंने 100-200 पेज की मैंने आप लोगों पीडियाप दे दिये अब पेज यह जो बल्ड योगर्फी है इसके पीडियाप का जो पेज सेंग्या होगी वो होगी 1000 से करीब 900 और 1000 या 1200 करीब होगी पेज तो वो आपको पढ़ना होगा अगर आपको चाहिए हो तो वो बता देना मैं मैं दे दूँगा क्योंकि वो 100-200 पेज दे सकता हूं तो कि जो मैंने भी मैंने यूटूब पे सर्च किया था तो दो चार मेरे यूटूब पे फ्रेंट भी हैं जो काफी समय से of all videos यानि कि जितने ही वाप world geography के वीडियो देखेंगे उन में ये सबसे best यानि कि पापा जी नहों कर ये दादा जी होगा कैसे होगा वो आप जब वीडियो देख लेंगे तब आपको पता चालेगा कि सब का दादा जी कैसे है तो आईए समझते है यह world geography का तीषरा तो वर्ट उकरीफिक है पहले आपने क्या क्या पड़ाई था पैले पाट में उसको एकने डाल देता हूं मैंने आप लोहनों पस्ट पाट में बृ compl Do Command के बार इंप प्रमंद की आकासी पर समय का निरार कैसे कि आता इसके बारे में की है इसके बाहरे में उसके बार dulu अंतरजाद वल वहर्जाद वल इस्तला करती है डेल टाज जल पिर पाद डेजर टैनिक विसके प्रोवन मरिस्तला के बारे मां बात की ती इसके बाद हमने सेकंड पार्ड में क्या क्या पड़ा था जो कि मैंने सुल diff को टाल दिया था इसमें हमने पर आता सेकर पाम छímंड या समुद्र बिग्याण के बारे में महासा अगरी इनिताल के बारे में वह सब्सक्राइब में था घ्रोप कि की बारे में इसके बारे मिजार बैंट Corps घ्रवार त्रय हुवा के बारे मिन उन कि वालव के वाल अवाय के ततों के बारे में का ओसंघ कर नरहाद की सब्सक्राइब इससी में जाना उन भर म тебя अब Same pessoas के वाड़ा की थी आधरता के वारे मात की तंगनेंट के रूपन के बारे मात की पाहच्छारा के बारे मात की बसाइख परकार ह newborn हो यूगक फॉरफ पाउं और संसमाइच न起क्राइभ तरवह सम्ह vị तुर्ण के बारे मैं कि तुन क्यों जाता इसकी निया जाता कर्म होता इसकी पारे मठाओं के प्रकार्व पार कुंड़ की में सता था लिए में पड़ना ऩुट व्था इसथा ले इस वीडियो में पड़ने वाले इसमिंगे बात कि इसुप आधिक आघी मादीब आप सभी लोगं को पताएं कि बाहनदीब को साथ है इनके बारे में बता दूगा है आप लोगों छोगा के बारे में अफरीका के बारे में यूरोप के बारे में दक्षिड अमेरिका के बारे में उस्टिलिया के बारे में अंटार्टिका के बारे में ठीक है बहुत जरूरी होगा उसके बारे में इसमें बात करेंगे जहां से कुछिन पुछिए है उनके बारे में इसमें बात करें इसके बाद करेंगे लग तर्ल ग roast aware इसके बारे में बात करेंगे शयुक्त क्षाने करीकर के बारे में यह पिंद्धी बॉक पर दिया जाता है लिकान मैं यहां पर दिया है करेंगे कापस यूट के बारे में कॉनसे देस उत्पादक देस है कौन सा नंबर 150 तूब इसे तरह की सारी चीषी जानें गे और कंसा निर्यातक देस तरइस तरह की चीज हम इसमें बात करेंगे इसके बात करेंगे बिसके प्रमुक्ष की करशी योगी भूमी के बात करेंगे है क्रसी के बिस्ट प्रकाफ हों कि नामों के बारे में जिन अज बिटी कल्चर करेंगे इसमें हम बात करेंगे फ़ल और उनके राष्ट्ट्रों के बारे में और उन उन फसलोंगे उन फलों में कौन सा इस्थानि के बारे में घणा चावल केला राई जय जय जो इस तरह की यह है कहां से संसाधनों के नो में नहीं में मिन्रस प्राइबॉब ठीक है खनीजों के प्रकारियों के बारे में बात करेंगे ठीक है खनीजों के प्रकार में जैसे कि आपका धातिव खनीज क्या होता है ठीक है धातिव खनीज में लो खनीज क्या होता है आपका लो खनीज में जैसे लो एसक हो गया मेगनीज हो गया क्रोमियों हो गया निकल हो हो गया हो गया इसका प्राइब करेंगे गर नभी करेंगे या प्राम परागत उर्जा जानेंगे जलबिदो उर्जा के लड़ा इसकती के बारे मेंहीं इसी में बात करेंगे ठीक है इसके नबर थी में आपका जो नंबर ती यानде कि वीडियो नंबर चम क्रेंगा detached just o इस तरक हो गया इस में बात करने वाले है इसके बारे में हलका सा जानेगे बिसक्व प्रमों के बारे तो आपको अच्छा लगएगा तो जिसमें आपका समुत्री जर्वार के बारे मात करेंगे इसमें आंत्रिक जर्वार के बारे मात करेंगे प्रमुक नहरों के बारे मात करेंगे जिन में आपकी नावें चलाई जाती है नो का पर वें जिसमें आपकी दो प्रमुक है जैसे की स्वेज नहर और पनामा नहर ठीक है और भी कुछ है आपकी कुछ प्रमक देश हैं उन में कुछ प्रमक नहर है उनको बारे में भी हम अलग से बात करेंगे लेकिन प्रमक जो हैं तो उनके बारे में हम जरूर बात करेंगे सामय जीता सा संस्क्रिट होगोल के बारे में बात कर हगोची सब्सक्राइब नाज़नेखकर बारी केुट लिया रशियरोन वाहिन धसे आपकी चानग्पा हो गई लोगी किनुब्रां curious इगवलू जन जाती नहीं है उसके बाद में यहां पर आप जो कुछ ऐसी है जिनके नाम इदरोज गड़वर लग रहे हूंगे वह बनाया था तो वह साही कर दिया, थीक है, वह इंग्लिश में भी मैंने उनको लिख दिया जूकिए आसानी रहे आपको, याकूत हो गई, के बात करेंगे मैं अपने आपको भी नहीं बताता हूँ भी मैं इस यह इस के बाद हम इसमें सब्सक्राइब अधिक ऐमढ़ले देश जान्सक्राइब सहर ठीक है इसनर गया कि नहीं 수र्य के अधिक इस तरह के बारे में बात करने वाले हैं इसका लोगों द्वारा बोली जाने वाली भासाओं के बारे में भी हम बात करेंगे जैसे की सबसे देख वातसा कौन ची बोलिया जैसे कौण कान से कितने लोगों के दौरा बोली जाती है और इनकी उत्पत्ती कहांपर है ago कौण सा देस इन्हें पिरमुक रूप से बोलता है चलिए बात करते हैं विस्द के पिरमुक महाधीपों के बारे में हम कहते हैं महाधीप होते क्या है महादीप का मतलब होता है एक ही किरत या के आपस में चुड़े हुई भूमी लेकिन बरतमान में जो महादीपों की परिवासा उलग है बरतमान में समुद्र तल से उठे हुए प्रत्वी के विसाल भूखंडों को महादीप कहते हैं बिस्व में यानि की पूरी परत्वी पर साथ महादीप हैं जो की परत्वी के कुल 29% छेत्रपल पर फैले हुए हैं यानि की पूरी परत्वी पर कितने भाग पर पानी है 71% भाग पर पानी है और पूरी परत्वी पर 29% भाग पर क्या है आपके महादीप फैले हुए हैं विसके महादविपों को 6 तरफ़ के आधिर पर अगर बाद की जाए तो सबसे बड़ा जो है आपका इस्या उसके दूसरे नंबर पर अध्रीजी तीसरे नंबर पर उत्तरी अमेरिका चौते नंबर पर अंतार्टिक अश्वह नंबर पर उरोप साथमें नंबर पर है और स्ट थें लिए अंटार्टिका चेट में नंबर पर आपका यूरोप साथ में नंबर पर और और सबसे च्छोटा माधिब कॉन सा हो गया और सबसे बड़ा कॉन सा होगया है ऐस या ठीक चलिए जनसेंकिया अधर पर सबसे पहला अगर जन सेंक्या वाला माधिब की बात कि जाये तो इस यह नंबर दो पर आपका प्रीका नंबर तीम पर एंड़ोप नंबर चार पर आपका दच्छडी अमेरिका नंबर पांच पर उत्टरी अमेरिका नंबर छे पर आपका है और अश्टिलिया ठीक है नंबर चेपर कॉन साय और आखिर में यह है आपका अंटर्टिका जीस पर कोई भी नहीं रहता है कि इस थायर रूप से कोई रहता ही नहीं है ना के बराबर मान सकते हैं आपका अंटर्टिका वाला चलिए विश्थ की कुल जन्तें करते हैं प्रस्टा देख लेते हैं सबसे अधिक प्रस्यदत किसमें है आपका 59.69 या फिर मुटा मुटी इसको 60% मान देजिते हैं तो 60% आपका है एसिया में अफरीका की बात की जाए तो अफरीका में जो अकुल जिन सेंगा जो पूरे विस्स में है उसकी कितनी है 16.39 परसेंट यानि कि 16% ठीक है इसके बाद अगर तीसरे नंबर पर अगर बात की जाए तो यूरोप में कितनी है नाइन पॉइंट नाइन फूर परसेंट या इसको मौटा मुटी हम दस मान सकते हैं तो आई एक फिर से में बता जेता हूँ एसिया में आपकी 60% मौटा मुटी एसिया में 60% अफरीका में 16% और यूरोप में 10% कुल चोटा मौटे फैक्स देख लेते हैं सबसे ऊची चोटी आप साभी लोग जानते होंगे किसकी इसे महादीब की तो वो है माउंट एवरिश्ट बिस्की है और इस्या महादीब की तो है यह ठीक है कहां पर है आपका हिमालय परवत पर सबसे गहरा गर्त की अगर बात की जा मेरियाना गरते हैं चैलेंजर गरते हैं हम इसको कह देते हैं तो दुबारा दिखा जेता हूँ जून करके आपको दिख रहा होगा यहाँ पर चैलेंजर खाई आप मेरियाना गरते हैं तीसरी नमबर की बात की बात की जाए तो यह पाकिस्तान है पाकिस्तान में एक जगह बावाद जैको का वाद वह सरी जैको बावाद आपका पाकिस्तान में कितना तापमान हो जाता है यहां पर कभी कभी हो जाता है माइनस वह सरी 52 डिग्री सेल्सियस था ठीक सबसे ठंडा इस्तान के अगर बात की जाए तो बार्खोयांस है जो कि आपका साइबरियाई छेत्र में है मैं जुम कर देता हूं यहां पर आप देख सकते हैं वारखो एंस परबस रेडी इसी कही पास में एक छेत्र उसको कहते हैं वारखो एंस कहां पर है साइवेरिया इसेत्र है कितना फ़िए बादों हो जाता है माइनस चेरा पुंजी के पास में है मासिन राम जो की बिस्ट में ही है सबसे अधिक बर्सा वाला छेतर इसको हम साथ से आधर इस्थान भी कह सकते हैं चलिए और देखते हैं सबसे ज्यादा जंसंक्या वाला देश की अगर बात की जाए तो वो है आपका चीन आपको यहां पर दिख कर बात की जाए छेत तफ़ल की दिर्ष्टी से तो वो है माल दीमाल दीप कहां पर है यह आपका है भारत भारत के तक्षड में चलेंगे तो यह आ जाएगा अच overl franchise लेंका के पास यह पर आपका रूस को यहां से लेकर यहां तक कबर करता है रूस में एक जगह पढ़ती है इसको हम कहते हैं मासको ठीक है रूस से ऐसे जाएंगे चलते चले जाएंगे चलते चले जाएंगे चलते चले जाएंगे मासको से यहां पर पहुंचेंगे किनारे तो इसको हम कहते हैं नोखास दखा नोखो दखता कहेंगे ठीक है यहाँ पर ठीक है नोखो दखता ठीक समझा गया तो सबसे लंबा रेल मार रहे हैं कहां का आपका एसिया का ठीक है चलिए कहां से क्या नाम इसका ट्रांस साइबेरियन रेल मार का कितनी लंबा यह नोजार से चलिए शुरुबात कर लेते एसिया में एसिया जो है एसिया नामद जो महादीब है उसका जो नाम रखा गया है वो हिब्रू सबसे लिया गया है यानि कि एसिया हिब्रू सब्द है जिसका मतलब होता है उगता हुआ सूरज उगता हुआ सूरज किसका मतलब हो गया एसिया का मतलब हो गया यह महादीब भूमत सागर कौन सा आपका जो इशिया महादीब है यह भूमत सागर आर्केटिक महासागर पिरसांत महासागर और हिंद महासागर से घिरा हुआ तो आईए में दिखाज़े तो आपको सबसे पहले दिखाता हूँ आपका भूमत सागर यह आपका भूमत सागर वाले चेत्र है भूमत सागर इसके उत्तर में आर्टिक्ट महा सागर इसके बाद पूर्म में जाएंगे तो प्रसांत महा सागर और दस्षिड में देखेंगे तता चेत्रपल के आधार पर विस्टु का सबसे बड़ा महादीब है जो कि पूर्वी तथा उत्री गूलार्द में इस्तित है यानि कि आपका, तो ये पूर्वी तथा उत्री गोलार का देश कैसे कैसे, तो आईए तो आईए मैं आपको अलके सिखा देता हूँ, ये मान ली यह बीच में है इसलिए में हलका साम बता दे रहूं अप लोगों यह जीरो डिगरी देशांतर है तो जीरो डिगरी देशांतर का पूर बाला भाग जो है वह पूर्वी गोलार्द कहलाता है और जीरो डिगरी का पश्मी बाला भाग जो है वह पश्मी गोलार्द कहलाता है ठ तरह से यहां से एशिया महादीप आपका पूर्वी गुलार्द तथा उत्तर में यानि कि जीरो डिगरी के उत्तर में है तो उत्तरी गुलार्द तथा पूर्वी गुलार्द में इस्तित महादीप है ठीक है एशिया महादीप जो है एशिया महादीप पूरी प्रत्वी पर जो टेंटी नाइन परसेंट कुल्चेत्र पल है उसके उस कुल्चेत्र पल में से एक वड़े तीन भाग पर ही है आपका एशिया महाधीब मौजूद है जिस पर विस्ट की दो बटे पांच जनसंख्या नेवास करती है कितने भाग पर एक तेहाई भाग पर दो बटे पांच जन संक्या निवास करती है इस महादीब की अगर बात की जाए इस यह महादीब की तो इसमें लगवग क्या पूरा मानते हैं अरतालीस देस हैं लेकिन एक देस और है उसको हम क्याते हैं फिलिस्तिन फिलिस्तिन को अगर जोड लिया जाए क्योंकि बिना यहाँ पर देश तो है लेकिन इसकी कोई अपनी खुद की सरकार नहीं यह भटकती आत्मा है तो फिलिस्तिन को अगर जोड लिया जाए क्या है तो इस में जो देश की संक्या हो जाएगी वो हो जाएगी उन्हें चास ठीक है संब्यागा चैय लिए देखते हैं तो ए Caspian Sagar, Ka Kaisas Prewd и Кала Sagar, ठीकvia? फिरसे मैं आप दों हुजूं करा देता हूँ, यहाँ पर आप देख सकते है यह है Yural Parvhat, जो कि आपका यूरोप तथा Asia के बीच में क्या करता है, यह सीमा का कार्ण क्या क्या सीमा बनाती है यूराल परवत यहां पर यह यूराल नदी उसकी बाद कैस्प यहां पर आप देख सकते हैं काकेस्स परवत ठीक है और यहां पर आप देख सकते हैं कैस्पियन सागर समया गया ना फिर से मैं बताते हूं क्या क्या सीमा बना रहे हैं आपका यूरोप का है यूराल परवत और यूरा नदी के एस्पियन सागर काकेसस परवत और काला सागर से आपका एशिया महादीब जो है यूरोप से अलग होता है एशिया महादीब जो है अफरीका से बात की जाए कि अफरीका महादीब से किस तरह से अलग होता है तो अफरीका महादीब से यह है लाल सागर तता स्वेज नहर से अलग होता है अब लाल सागर कहा है यह आपका लाल सागर है और यहाँ पर देखेंगे आप स्वेज नहर तो स्वेज नहर तता लाल सागर के द्वारा अफरीका महादीप से एसिया महादीप अलग होता है उत्तरी अमेरिका की अगर बात होती है जो जल संधिया होती है या संधिया होती है वह दो जल रासियों को जोड़ता है लेकिन दो स्थल कंडों को क्या करता है अलग करता है तो मैंने क्या पताया कि जो उत्तरी अमेरिका है उत्तरी a Menge से महाधी baring जल संदी के तहत क्या होता है अलग होता है यहाँ पर लोगों को A Seattle क कैसे मा बनाता है यहाँ का आप बीच में बनाता है तथा एम어서 के बीच में पर उसको कहते हैं न्यु गिनी दीप डिया के बीच में न्यू गिनी दीप यहतोई सीमा बनाता है ठीक है चलिए आगे बात करते हैं तो बेरिंग जलसंदी के बारे में अगर हलकी से बात करें तो बेरिंग जलसंदी जो है माली जी बेरिंग जलसंदी है तो बेरिंग जलसंदी के समाना अंतर अंतर राष्टी तितरेखा गुजरती है यानिकी बेरिंग अंतर जो है एसिया महादीब के समानांतर उत्तर से दच्चड की और जाती है यहां की अगर बात की जाए तो यहां पर आप देख सकते हैं एक जलसंदी है इसको हम कहते हैं होरमुझ जलसंदी यहां पर देख सकते हैं होरमुझ यहां पर यह होरमुझ जलसंदी तो होरमुझ वहरीन और कतर के बीच में आपका वहरीन और कतर के बीच में क्या है आपका होर्मोज जल संदीख ठीक है इसके बाद तो एसिया का जो एक देश है जिसको हम कहते है भारत तो भारत जो है वह है बिस्व में सबसे अधिक अबरक्का क्या करता है उत्पादन करता है या हम यह से बिस्व में सबसे अधिक जल्यान बनाने वाला छेतर है यानि कि एशिया महादीप में सबसे अधिक जल्यान बनाए जाते हैं एशिया को धर्मों की भूमी भी कहा जाता है या करें धर्मों की जन्म भूमी कहा जाता हैं क्योंकि एशिया महादीप से बहुत सारे ऐसे देश है जो की अनर्शेत्रों में जाकर बस जाते हैं जैसे कि सध्षी कि एस्हाम का रहा था इंदु धर्म का तो आप जानते है वह सध्विएं से चला ही आ रहा है और भी जबर धर्म हो गया जेंदर्म हो गया, ऐसे बहुत सारी धर्म हैं, जो कि एसिया महादीप में ही पैदा हुए थे, ठीक है, एसिया में बिस्व का सबसे बड़ा प्लेट फॉर्म भी इस्ते थे थे, जिसको प्लेट फॉर्म जिसको हम कह सकते हैं, तो बिस्व का सबसे बड़ा रेलिट फॉर्म इ में इस्तित है जो कि भारत में एक जगह पढ़ती है इसको हम कहते है उत्तर प्रिदेश उत्तर प्रिदेश में एक जला है उसको हम कहते है गोरकपुर में एक जगह पढ़ती है उसको हम कहते है खड़कपुर तो इस विस्स का बिस्यो का सबसे बड़ा railway platform जो की Asia में इस्थित है कहां पर इस्थित है गोरक फूर में खड़क पुर नामक railway ब्लेट फॉरम है ठीक है तो Asia जो है वह बिस्यो में सबसे अधिक देशों से सीमा बनाने वाला महादीब है जो कि कितने देशों सीमा बनाता है कुल तेरे देशों से सीमा बनाता है कौन सा आपका एशिया महादीप चलिए आगे बात करते हैं विस्तार की अगर बात की जाए तो इसका आचांसी विस्तार आचांस आप जानते हैं इस तरह से उत्तर से दक्षड अगर आचांस की बात की जाए तो यह है दस दस डिगरी को और नीचे जाएंगे इस तरह तो आपका 10 दस डिग्री आछान से लेकर उत्तर में चले जाएंगे विस्वत रीका जाएगे फिर और उत्तर में आये so और उत्तर में चलते चले आएंगे तो यहां पर आपके आजाएगी असी डिग्री अच्छी डिग्री अच्छांस तो असी डिग्री उत्री आच्छांस से लेकर दस च्छडी दस डिग्री दस डिग्री आच्छांस तक का इसका फैलाव है यानि कि इसका कुल कितने डिग्री आचांस इसका फैलाव है सतर डिगरी आचांसों में है फैला हुआ है उत्तर से दच्छड या दच्छड से उत्तर की बात कर ली जाए ठीक है इसके बाद देशांतरी विस्तार की बात कि आज मैंने हमें सा पता है देशांतर पूर और पश्चिम लिए जाते हैं या तो पूर सब इस सब्सक्राइब करते चले जाएंगे यहां पर पहुंच जाएगा आपका 180 पूर्भी देशांतर तक इसी लिए मैंने क्या बताया इसका जो एसी अमाधिप है वह पूर्भी गोलार्द तथा उत्री गोलार्द का देश है समझा गया क्योंकि इसका उत्री गोलार्द मे इसका साथ डिगरी का विश्तार है और पूरी गोलार्द की अगर बात कि रहे तो पूरी गोलार्द में तो पूरा का पूरा ही फैला हुआ है ठीक है तो इस या में इस्तित तिबबत का पठार यहां पर इस चीन चीन के इधर है आपका तिबबत का पठार तो तिबबत का पठा बेस्ट का सबसे उंचा तथा सबसे ज़्यादा छेत्र में फैला हुआ पठा रहे हैं इस महादीप में मिरत सागर के तड़ पर इजराइल फिलिस्तिन और जॉर्डन इस्टेदर कहा पर है अब यह आपका मिरत सागर यह आपको मैं जूम करके दिखा देता हूं यहाँ है है इसको हम कहते हैं कहाँ पर है फिलिस्तिन जॉर्डन और इत्रैल किसकी सीमा पर मीरत सागर है bereits सागर के तड़ ठीक है अग्याँ परवद्ध पहाड़ और रेगिस्तान और नदियों के के बारे में ने अलग से आप लोगों पढ़ा दिया है और चुद नदिया है वो अलग कर दोंगा क्यों कि ज्यादा एक चीज में कई सारी चीज को मिक्स कर दो तो एसिया की देशों के बारे में तो एसिया का प्रमुक एक देश है जिसको हम कहते है पाकिस्तान तो पाकिस्तान के बारे में हमलका सवाद करते हैं पाकिस्तान में आपका यहां पर आप देख सकते हैं यह है आपका किर्थर रेंच ठीक है यह है आपका सुलेमान रेंच और यह है आपका साल्ट रेंच ठीक है तो मैं फिस्टे बता जाओं पाकिस्तान में साल्ट रेंच किर्थूर या किर्थर रेंच और यह है आपका सुलेमान परवत प्रमुक रूप से कहां पर इस्ते था है आपके पाकिस्तान इस caller स्लेड़ी कर्थर स्लेड़ी साल ट्रेंट कहा पर हूंfera ये मैं आपको अगर छिंद कर के यह पर दिखाऊंग तो इस double here दर्रा को से पार किया जा सकता है जिनमें प्रभुक्तर हैं जैसे कि आपका खैबर दर्रा, गोमल दर्रा, बोलन दर्रा, यह ऐसे प्रमुक्त दर्रे हैं, जो कि एक परवस्त रेडी से, या का एक परवस्त से, दूसरी तरफ जाए जाए सकते हैं, वाली यह कोई परवत है, तो अब बीच में से हम चाकु छुरी से काट चो सकते नहीं है, तो इनके बीच में देख सकते हैं, तारवेला, यह है आपका, यह है आपका तारवेला बांध, ठीक, किस पर है, आपका यह इंडस नदी, यानि की सिंदु नदी पर इस्तित है, ठीक, चलिए, पाकिस्तान में, बलुचिस्तान राज में हामूम इमस्कुल, हामूम इमस्कुल मरिस्तल इस्तित है हारwe ल बहाम वी मस्खुल ठीक चली आगे बाद करते हैं नेपाल के बारे में किसी जान का लिया ले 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 दे है नेपाल जो है नेपाल चीं तथा भारत के बीच में एक पृत्रोधी राजी के रूप में इस्तित है ठीक है कि नेपाल एक इस्थल अबरुद्ध देश है, इस्थल अबरुद्ध देशों के बारे में हम अलग से बात करेंगे, इस्थल अबरुद्ध का मतलब होता है, ऐसा देश या ऐसा कोई शेत्र जिसकी सीमा समुद्धर से न लगती हो, उसको हम इस्थल अबरुद्ध देश कहते हैं, तो नेपाल क्या ह हो गा एक इस्थल अवृतद देस हो गया नेपाल का वीधेशी और बात की जाहे तो भारत देसा सभी ब्यापार होते है यानि कि जो भारत इस तरह से नेपाल यहां कि पहुँंचा आगा को बंदरगां पर आजपास के जहां पर भी करना है या तो यह कहां किस के दौरा करेगा कलकत्ता से करता है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है नेपाल का बेदेशी ब्यापार कोलकाता पत्तन से होता है या बंदरगा से होता है इसका भूटान के बारे में हैं किसी जानकारी ले लिते हैं भूटान भी एक इस्थल अबरूद देश से मैं इस् वूटान भी एक स्थल अब्रुद देस है इसे सर्प्राज का देश कहते हैं क्योंकि जो आपका भूटान नामक देश भूटान देश है यहां का देश का क्या है राश्चरचिन अजीगर रास्टरी यह दस्ता नहीं निगल जाता है ठीक है यानि कि यह चाता नहीं है डालेक्ट अंदर पेट में कर लेता है ठीक है बूटान की सबसे उची चोटी की अगर बात की जाए तो कुला कांगडी इसको बहलते हैं कुल कंग्री इसको हम पढ़ सकते हैं जो कि आपकी विर्ध हिमाल है पर इस्थेत है यहां पर आप देख सकते है भूटान मैं आपको जूम करके देखा चीता हूं यह है नेपाल इसका नाम है कुला कांगडी ठिक जो कितनी चाहिए इसकी आठधाः दो सट इसकी चाहिए चैली चाहिए स्री का के बारे बात कर लेते हैं स्री लंका को फूर का मो स्रीलंका और भारत की बीच की अगर बात की जाए तो भारत तो स्रीलंका की बीच में एक जलसंदी है जिसको हम कहते है पाक स्टेट है पाक जलसंदी यह जो छेतर है यानि कि यहां पर जो स्रीलंका के आस्वात का जो छेतर है वहां पर कई सारे प्रवाल दी पाए जाते हैं जिन में जिन में सबसे प्रमुक जो है उसको हम कहते है एडम्स का फूल ठीक है जिन में आदम का प्लू प्रमुक है ठीक है स्री लंका की सबसे उंची चोटी की अगर बात की जाए तो मांट पिद्रू ताला गाला है पिद्रू ताला गाला कहां पर है मैं आपको जूम कर दे सकते हैं पिद्रू ताला गाला, ठीक है, कहां पर है यह, यह इस तरह से, ठीक है? अपको दिख गई उग्वे, पिद्रू गाला वाला, चलिए, तो फिर से बता ज़ंड इस स्रीलंका की सबसे उची चोटी है मैं आपको महावेली गंगा नदी दिखा जेता हूँ ये आप यहां से देख सकते हैं ये इस तरह से निकलती है महादेवी गंगा वेली जो नदी है इस तरह से ये जा रही है ये इस तरह से चलती चले गई चलती चले गई और यहां पर इस तरह से यहां पर आ जाती है और ये इस तरह से महादेवी गंगा नदी इस तरह से और ये करने बाला देश चीन है आपका चावल का भी सबसे अधिक उत्पारण करने बाला देश आपका चीन है ठीक है संगाई को चीन का मैंचेस्टर कहा जाता है ये बात आप ध्यान रखें आप संगाई कहा है संगाई भाई सब यह है ठिक संगाई चलिए घर युद्ट आंज क्हुंत कर लुए चलिए में हमयार थाईलेंड इनुर्फालिकरते हैं रहचान 550 परवत रेगस्था और नदियों के बाएं में अलग से आप लोग हुँ इतना आप लोगे लिए काफी है जो जरूरी है वो में यहां पर लिख जाए ठिक है आई देखते हैं म्यामार थाइलेंड और इंडोनेसिया के बारे में देख लेते हैं म्यामार की तो म्यामार की नई जो राजधानी बनाई गई है उसका नाम है न्याई पीदा न्याई पीदा ठिक मियामार की सब त्यूशी चोटी की बात की जाए तो माउंट हाका का है अब माउंट हाका का है ये आपका है मियामार मियामार की यहाँ पर उत्तर में बिल्कुछ चलते चले जाएंगे यहाँ तो मैं आपको मैप करते था हूँ जूम यहां पर एक चोटी दिखेगी हा कागा राजी हा काबो यहां पर तो लिखा है हा काबो राजी इसी को हम बोलते हैं माउंट हा कागा ठिक जो की जो की म्यामार की सबसे उंची चोटी है म्यामार में सालवी नदी के पूर में एक सुनेरा तिरवुज है जो की अफीम की खेती के लिए पिरसिद आप वह यह सालवी नदी कहा है यह आपका म्यामार वाला चेतर म्यामार में यह इस तरह से एक नदी निकलती है इस तरह से यहा माने जोन करके इसमें भी दिखा जेता हूं हुए है इ articulate और यहां पर यह गिर जाती है ठीक शेया ठीक एक किसके लिए में का पूर-व्र की खेतर नेवाना में कर बारें sounds कि अधूक करने वाला इन्ट देस को करें ऑना ऩपादन करने याथ ताइलेंड रभर के बारे में हम जब किरसी गया ये थे पढ़ेंगे तर रभर के बारे में बहुत अच्छी और ट्रीटिल से पढ़ेंगे ठीक है इसको आज गलाfly कर दोंगा इसल梁 में इसीन्ड़ ज़रूर है कहते हैं जकारता ठीक है तो जकारता जो है वह है यहाँ पर एक दीप दिखेगा आपको जावा दीप तो इंडोनेशिया की राजधानी जकारता ठीक है किस दीप पर इस्तित है जावा दीप पर इस्तित है इंडोनेशिया की राजधानी ठीक है इंडोनेशिया में यहाँ पर का दीब कहते हैं कि यहां पर बहुत अच्छे खासे मसालों का उत्पादन होता है चलिए फिलिपीन्स और जापान के बारे में हलका सा देखते हैं यह आपका फिलिपीन्स देख सकते हैं फिलिपीन्स की राजदानी मनीला है यहां पर आप देख सकते हैं ताइवान ताइवा वाला देश है ठीक है इसके बाद दूसरे नंबर पर जो आता है उसको हम कहते हैं इंडोनेशिया नंबर वन पर आपका फिलिपीन्स और नंबर दो पर इंडोनेशिया आता है ठीक है फिलिपीन्स में एक उसरी कटवन दिया घास फिलिपीन्स में फिलिपीन्स को में जूम कर है कैसी घास है यह उस तोड़ी कटवन दिये घास है ठिक चलिए इसके बात करते हैं जकोड तिर्भुज के बारे में जकोड तिर्भुज क्या है जकोड तिर्भुज तीन देशों को मिला कर या तीन देशों को सही तुरूप से जकोड ट्रेंगल कहते हैं तो जिसमें आपका आप जापान, साउथ कोरिया, ताइवान, तीनों मिलकर बनते हैं, तो मैं आप लोगों जापान दिखा दूँ, यह आप जापान, जापान, साउथ कोरिया यानि कि दच्छड कोरिया, ठीक है, यह दच्छड कोरिया, इसके बाद यह है ताइवान, ठीक है, तो ताइवान, ज के अंत में या फिर के गर्मियों की सुरूबात में तुर्विय सागरिय जब आपस में मिलती हैं तो वो आपके मद्द जापान में मद्द तथा दचड़ी जापानि छेटर में क्या करते हैं भारी वर्षा करते हैं जिसको वह बाय यू यहाँ पर मैं ने लिख दिया है यहां पर मैंने लिख दिया है, बायू या पिलम बर्सा कहते हैं, फिर से मैं बोल दे रहा हूं, यहां पर जो मैंने लिखा है, बसंत के अंत में या फिर गर्मियों की शिरुबात में धुरुबिय सागरी बायू राषी हैं जब वापसे मिलती हैं, तो मद्र तथा मैंने डेन वताय यहां पर देख सकते हैं को यहाँ को यह पर में इस्थित यहholगे करो मैं डियों में और समस्ते हैं दूसरा महाधीब देखते हैं अफ्रीका चोटो मूट की बात की घटाए सबस्ता northeast कि शुक्त की चोटी की बात कि तक किल इह लो कहा है यहां पर यहां पर आप देख सकते हैं यह फार पर बता है यहां पर नौरो वी में ही इसके बाद नियूंतम बिंदू की बात की जाए तो इसाल जील सलसएंग सो आप यहां पर आप देखें देखेंगे जीबूती नामक जोड़लों अफ्रीका वाले चेतर में पढ़ता है तो जीबूती के ठीक नीचे यहां पर एक जील देख रहे हुए असल जील ठीक तो असल जील अफ्रीका महाधीब का सबसे निम्नितम बिंदू है ठीक है जर लिए, अफ तो सबसे अधिक गर्म छेत्र है इसका कितना तापमान हो जाता है 58 डिगरी सेल्सियस तक मैंने 58 डिगरी सेल्सियस ठीक चैली सबसे लग नंभी नदी की बात की जाए तो यह है आपकी नील नदी कहां से नकलती आपकी विक्टॉरिया जील से इस तरह से यह गई यह गई और भूमत सागर में जाके मर गई मतलब समाफ्त हो गई विक्टॉरिया जील से निकली वैसे तो नील लंदी के बारे में पढ़े है थ्यास तो बर लंबा चोना है टेड़ा मेरा तीन चार पांच है इसमें आके अनधिया विल जाती है तब यह नील मनती है हमें मतलब नहीं उस की अफरीका महादीब की इसकी रही अफरीका महादीब की यह नील लंदी का उद्गम इस्तान है ठिक जूम कर दे रहा हूं है यह आप देख सकते हैं विक्टॉरिया जील के गाली यहीं पर पढ़ता है ठिक चलिए विस का सबसे बड़ा मरिस्तर की बात की जाए तो दुनि आमिड और इस तिंग इस तिंग्स कहां पर पाए जाते हैं वो हैं आपके मिस्तर वाली चेत्र में चलिए इसी में जानते हैं देखते हैं समझते हैं एसिया के बाद अफरीका दूसरा सबसे बड़ा महादीब तथा जनसंक्या में जनसंक्या में सबसे बड़ा महादीब है प्रत्वी के कुल भाग का 20% भाग पर फ्याला हुआ है यानि कि प्रत्वी पर कितना परसेंट आपका इस तली छेत्र है 29% और उस 29% में अगर 20% निकाल दिया जाए तो आपका एसिया अफ्रीका महादीप का क्या निकलाएगा कुल छेत्रफल निकलाएगा ठीक है तो फिर से महादीप यह है महादीप कुल फ्रत्वी के इस तली वाग का 20% भाग में फैरा हुआ है इस महादीप के उत्तर की बात अगर कर ली जाए तो उत्तर में आपका भूमत सागर ठीक उत्तर में आपका भूमत सागर उत्तर पूर में सुएज नहर यहां पर सुएज नहर तथा लाल सागर ठीक है इसके बाद सिनाई प्राइदी इंच्छेत्रप पनें सिनाई प्राइधी इस स्वेज की खाड़ी स्वेज नहर और लाल सागर ठीक है आपका ये है आपका ये हिंद महासागर ठीक है हिंद महासागर आपका दच्छडपूर बाले छेत्र में ठीक है और ये आपका पस्चिम है दच्छड़ी अट्लांटिक महासागर चलिए आगे बात करते हैं अफरीका म अफ्रीका महादीब को पठारों का देश कहते हैं क्योंकि यहां पर बहुत कंबर सा होती है इसलिए बहुत सारे पठार पाई जाते हैं ठीक है सभी महादीबों में से अफ्रीका सबसे गर्म महादीब है उन सभी सातों महादीब में से अफ्रीका का जो अतापमान है वह सबसे अधिक रहता है यह अकेला और इकलोता है महादीप है जिसमें आपकी करक रेखा मकर रेखा और विस्वत रेखा एक साथ गुजरती है मतलब एक साथ नहीं अलग लग छित्रों से गुजरती है तो आएए मैं आपर दिखा जेता हूँ मैंने क्या बताया यह माल लीजिए एसि उत्तरी आचांस वाला करकी रेखा, जीरो डिगरी आचांस वाला आपका विश्वत रेखा और 15.30 दच्छडी आचांस यानी कि, मकर रेखा आपके अफ्रीक्ड महातीब से गुजरती है, हाई ये देख लेते हैं, कौन-कौन से चेत्रों से, कौन-कौन सा जो रेखा है, गु यह देखते हैं घेवन यहाँ पर कांगो तीसरी नमबर पर कांगो प्रजाग्तांत्ररे गढर्राज जिसको घ्रयर कहते हैं इसके बाद यहां पर है वयवांटँम ये इसकेह Scholars City दूसरे नंबर पर कांगो बिरिजी विल्ले जो भी है बिरिज विल्ले और पिल्ले इसकी राजदानी कांगो की कांगो गडराज जो की जायरे के नाम से भी जाना जाता था इससे भी आपका जिरो डिगरी आचान जाता है जिसकी राजदानी किन सासा यूगांडा की अगर ब कि जाए तो सुमालिया यहां पर शुमालिया इसकी अक्ती हमें एक देस रहे हैं तो सुमालिया से भी जीरो डिग्री दे आछंस गुजरता है यानिकी भी 100 रिखा इन छेत्रों से कुझरती है है सुमालिया की जो राजधानिया वह है मोगा दीशू ठीक समझा गया चली करके रेखा या फिर साड़ेते इस उत्री अच्छांस के बारे में हम अलकी बात कर लेते हैं कौन-कौन से देशों से जाती है अफ्रीका के तो आए देख लिए पहरे आपका पश्चमी साहरा ठीक ह मौरिटानिया माली से भी जाती है अलजीरिया से भी जाती है नाइजर से भी जाती है लीविया से भी जाती है मिस्सर से भी जाती है चाड से भी जाती है जहां रखें सूडान से नहीं जाती है तिप यह सूडान से नहीं है यहापर मुझे दिख रहा है चाड तो हलका सा ट करक्रे का जाती है क्या दच्छिडी सूरान से करक्रे का जाती है नहीं तरह की चीज Ros Ghost said लिए धिकले यह आपका पच्षी मिशहारा ठिक पच्छी मिशारा की अगर बात कि जाए सिरा तो लाइले है एक मौरि ठानिया की second cat सौट एसF feud लिखा करती है माली की अगर बात की जाए तो माली की जो है बामाको राजधानी है माली सी जाती अलजीरिया की अलजीरिया से भी जाती है अलजीरिया की अलजीरिया से राजधानी है ठीक है इसके वाद नाइजर यहाँ पर आप देख सकते हैं हलकी सी टच करती है नाइजर से करके रेखा ज मिस्र से भी करक्र रेखा जाती है सूडान से नहीं जाती है मिस्र की आप लोगों पता ही राजधानी कःए ठीक है चलिए इसके बाद करते हैं मकर रेखा यहां पर अच्छे समझ में जाएगा नमी बिया नामी बिया की राजधानी यहां पर पताता। जाता है गाता है। जाता है यहां पर आप देख सकते है एक जगह है उसको कहते है मोजांबिक, अजारे से नहीं जाती है, ध्यान रहे है, जिम्बामी से नहीं जाती है, जिसकी राजधानी अजा रहे है, ध्यान रहे है, ध्यान रहे है, मोजांबिक की राजधानी जाए, तो कैरली माने मोजांबिक की राजधानी भी है, मडागासकर की अगर बात की जाए, तो आन्ता नाना रिवो इसकी राजधानी है ठीक है कौन कौने चित्रों से जा रही है आपके नामीबिया बोस्तवाना दच्छिड अफरीका और मोजांबिक और मडागासकर से यह कर जाती है कौन मकर रेखा चैलिये आगे बात करते हैं अफरीका से समझते हैं अफरीका यूरोप का एक देश इस्पेन और यहां पर एक देश पढ़ता है इसको कहता है मोरोको मोरोको और इस्पेन की बीच में जिब्लाटर जल समझे है जो कि यूरोप और अफरीका को अलग करती है ठीक तो इसका जो नाम रखा गया था यानिक अफरीका की एक बार्ग की जन ज गुलार्द में और दो तियाई बाद किसमें है उत्तरी गुलार्द में इस्थित है ठीक अफरीका के उत्तर में एटलस परवत ठीक उत्तर पस्ची में एटलस परवत दच्ड में आपका ड्रांग केस बर्ग परवत है मैं जूम करके देखा जेता हूं यहां पर उत्तर में यहां पर देख सकते हैं यह एटलस परवत टिक एटलस परवत यहां पर है और दच्छड में आप देख सकते हैं यहां पर ड्रांकेस बर्ग परवत टिक शेयर लिए अफरीका के सबसे उंचा जो आलमों की बात की जाए तो अफरीका के सबसे उंचा जो आलमों की जो है वो है तुबाकल, ठीक है, क्या कहते है, तुबाकल, चलिए, अफ्रीका में बिस्व का सबसे बड़ा रेगिस्तान या मरिस्तल जिसका नाम है सहरा, सहरा के रेगिस्तान में तिविस्ती का पठार, अहागर परवत तथा एर परवत पाई जाते हैं, मैं आप लोग एक एक करके दिख ठिक और यहां पर यह के बिश्चरेश्र्ट की परवत एर को रिस्ती का प्थार आहार का परवत यहां पर पिरम्ख इस्तला किरतियां है इसके बाद अफ्रीका कि अगर जाए तो अफ्रीका महादीप स्वेर जलसंदी के द्वारा स्वेज जलसंदी के द्वारा एसिया महादीप से जुड़ा हुआ है ठीक है एसिया महादीप से जुड़ा हुआ है अफ्रीका के उस्ड़ गास के मैदान यानि अफ्रीका महादीप में जो उस्ड़ गास के मैदान होते हैं उनको हम या सीटोस घास के मैदान अफ्रीका के बेट्स कहलाते हैं ठीक है समझा गया गर उच्छकटवंदी चेत्र वाले अफ्रीका में पाई जाने वाले घास के मैदान सवाना और सीटोस टूडाले क्या कहलाते हैं बेट्स कहलाते हैं चलिए अफ्रीका में सबसे आधिक कोश्ट का उत्पादन करने वाला देस है उसका अगर नाम की बात की जाए तो उसको कोश्ट दे आईवरी कोश्ट दिआईवरी या आइवरी कोश्ट तो मैं आप लोगग जूम कर दिता हूँ यहाँ पर यह अफरीका महादीब यहाँ पर आप देख सकते हैं तो यह जांबेजी नदी पर करीबा बांध है, जिससे सबसे ज्यादा विजली का उत्पादन किया जाता है, बांधों के बारे में मैं अलग से पढ़ाओंगा, जब विदुत्थ उर्जा के बारे में पढ़ाओंगा, ठिक है, इसलिए आप कन्फ्यूज नहों न, जांबेजी नदी पर करीवाद है जो जिससे सबसे ज़्यादा विजली का उत्पाधन किया जाता है कहाँ पर महाँ अफ्रिका महाँ भी आप जाम बेजी नदी का हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं यह आपक到 का आप सहर दिख रहा होगा अपने पूरवच्छ देख लेते हैं इन्सान और मनुस्य की उत्पत्ती महाधीप से यही मानी जाती है अफरीका में जैतून का सबसे ज़्याज़ा उत्पादन करने वाला जो देश है उसको हम कहते हैं तुनिसिया की अगर राजधानी की बात की जाए तो ट्यूनिस है तिक चलिए अफरीका में जैतुन का सबसे ज्यादा उत्पादन करने वाला देश को इसको क्या कहते हैं क्यों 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 क्यो पाधन करने वाला कि कहा इता है कांगो अगर बात कि जाए तो यहां में यहां पर यह करता है नाइजीरिया आपका जवार का चाय का सबसे ज़्याद उत्पादन करने वाले जो देश है उसको हम कहते हैं यहाँ पर एक देश पढ़ता है इसको हम कहते है कीनिया यह आपका यहाँ पर यह है ठिक केनिया है कीनिया ठीक है इसके बाद जूम कर देता हूँ आप अच्छे जीचा है आप अपने मे से इसको हम कहते हैं गिनी अफ्री का माधीब में दूसरा विस्सु का दूसरा सबसे जाद़ रत पादन करने वाले काना अफ्रीका क्या है number one का है ठीक है अफ्रीका में number one है और विस्स में दूसरा number Pen है अफ्रीका का जो घहना दे से उसको हम gold cost के नाम से जानते हैं इसका कैते हैं इसको हम क्या कहते है गोल्ड cost cost मतलब उम तक इसको euros इसको एक जलिए अफरीका का की जो किसके का डेस केहते हैं अफ्रीका के हॉर्न ओफ अफ अपार्वसरी को हॉर्ण में यहां पर चार देश दिखेंगे आपको आपका यह है आपका Eritrea Eritrea जिसकी राजदानी अरवहरा, इथियोपिया, आदिस, अभाबा, इथियोपिया की, सोमालिया की बात की जाए, तो मोगादीसु, ठीक है? तो एक, दो, तीन, चार और एक छोटा सा नुनना सा देस है जिसको हम कहते हैं, जीबूती, जीबूती की राजधानी क्या है जीबूती तो इरिट्रिया, जीबूती, सूमालिया और एथोपिया यह चार देस हैं किसमें सामिय संसले हैं होज आफ अफिरिका के ठीक है तो यहाँ पर मैंने बताया था कि कसावा क्या हुता है किस तरह सकरघंद हो पर नहीं उसकी जड़ ह तो यह जो कसाबा की जो होता है ना जड़ बगएरा तो बनते हैं आपके शूट पिठा तो जैसे हम सकरगंद्र कहते हैं उससे भी आपका साबुदाना बगएरा बनाया जाता है अलग लग देसों में अलग प्रिक्रिया होती है तो कसाबा से खासकर बनता है है आप लोगों कई धैसे दोनों चीजह दिखा लाइन हों अपर का में आपको दिख़ा फिर मिस्र में काहरा तक जाता है जो कि अफ्रीका महातीब का सबसे लंबा रेल मार के ठीक है कालाहरी की अगर बात की जाए तो कालाहरी जन्जातियों के बारे मैं अलग से पढ़ाऊंगा कंफ्यूज नहीं हो ना कि कम पढ़ाई में है कालाहरी छेत्र में बुस्मेन और आप यहां पर देख सकते हैं कालाहरी जो को बुस्वाना वाला छेत्र है तो बुस्वेर कालाहरी वाले छेत्र में पाई जाती है कांगो छेत्र में कांगो कौन सा इक कांगो बेसन वाला छेत्र कांगो में पिग्मी नामक जो जन जाती है वो पाई जाती है और सहरा छेत्र मे साहरा चेतर ही है आपका साहरा चेतर में बद्दू जन जाती पाई जाती है यहां कहें यहां पर निवासे करती है मिस्तर में रहने वाले किसानों को फैल लाहा कहते है फैल लाहा ठीक है फैल लाहा कहते है ठीक है अफरीका महाधीब के इस्तल अवरुज देशों के बारे में तो सबसक्राइब देष्ट की जाए तो इस्ता सबसे पहला जो आता है उसको हम कहते हैं तृष्बडी सूडन हें दूसरे नंबर पर आता है आपका ह 되고たい माली डिल्या काहा है माली थीसरे नमबर पर आता है आफ का चार्ड पार यहाँ पर यूगांदा पांच में नमबर आता है मालाभी मैं नूद दूंड Alb rollers you तो मलावी में आप लोगों को दिखा दूं यहां पर होना चाहिए यह यह का था एक देशा मलावी चलिए तो तो देखा देता हूं मैं आप लोग को जूम करके देशों को इस्था लवरुद देश है ध्यान रहे इस्था लवरुद देश बहुत है जिनकी सीमा क्या हो रही होती है समुत्र से न लगती हो ठीक है तो आए दिखा देता हूं मैं इस्था लवरुद देश माली के अगर दे किनी यहां पर लगा लेना मैंने द्यान नहीं दिया था तो किनी यहां पर कर लेना ठीक है तो किनी से सीमा लगाता है और मौरिटानिया से इसका नाइजर की बात कि जाए तो अलजीरिया लीविया चाड नाइजीरिया और माली से सीमा लगाता है ठीक है इसके बाद चाड की कीजाई जो की चाड़ भी थे किस तलब उस ओटान से मद्द अफरीकन लगाज में धूकर्त शूराज क्या अब कर इसका वह मैंदकश के मालावी से तो मालावी एक, दो, तीन, चार देशों से के रहा हुआ है आपका तंजानिया से मोजांबिक से जिंबामबे से और यहां पर यह जांबिया से इसके बाद बोस्तवाना की बात की जाए तो बोस्तवाना आपका जिंबामबे से आपका जांबिया से नामीबिया से और ठीक है और दख्षड़ फरीका से एक इंपर्टनिट जो जो कि इस तर अबरूज से भी खतरनाग देस हैं एक ऐसा देस है जो कि मान ली जी यह मैंने बता आया यह दख्षड़ फरीका देस है ना इसके अंदर ही एक देस है मतलब चारो और से देस से गिरा हुआ है तो वह यहां पर आप मैंने जब आप देखेंगे तो आपको जिखेंगे ले से तो ठीक है इसके बात बाहर बात करते हैं नाैजर नदी को का तो की नद знать मुरोगों को ट्वocyयर या के उत्री वाग को ब्रावरी इस्टीट कहा जाता है फिर से दिखा जेता हूँ मुरोक को मुरोक को अल्डी र्या और ट्व Ellis पर के चो थित्य वाग है इसको हम हम देखते हैं यह आपकी रिहगा तो आईए देख लेते हैं इन में कु Dracula जिसमें हम आपको देखते हैं टुकार्ना tiya Craig Tana Nika और यह को ति कैसी और ये टुकार्ना इक मुंस्वारा और twenty और चार नियासा जीव यह आपकी भूमद देखिए जील तंत्र में जील तंत्र का भाग है ठीक है इसके बाद करते हैं अफरीका में पाई जाने वाले पस पच्छी है कुछ उनको देख लेते हैं सबसे पहला जो है आपका गोरिला ठीक जिराफ चिंपांजी जिराफ ठीक है वो कागज बनाइ जाता है कहाँ पर पाई जाती है अफरीका महातीप में दच्छाड फरीका का सबसे दच्छडई छोर आसा अंत्रीप कहलाता है यानी के प ऑप गूरोग कहलाता है ये के मौसेरू देस quésen मौस्वरी इसका नाम क्यों रखा गया है क्योंकि ये मौसेराइब आपकर आफ्रीका का कैसे ये अफरीका माधी पहो तरी ये अफरीका माधी में ये देस उसको हम कहते है दच्छड़ टीड़ी एक अंदर ही एक देस गुसा हुँआ अंदर ही पेट के अंद इपधरीका का चलिये दक्षड अफरीका में किम्बरले खान सबसे बड़ी ही रे की खान है ठीक है चलिये आगे बात करते हैं अब एफरीका में सबसे ज्यादा जन्संक्या वाला देश अगर बात की जाए तो नाइजिरिया है। में जूम कर देता हूं यह नाइजीरिया नाइजीरिया अफरीका का सबसे अधिक जनसंक्या वाला देश है, छेत्रपल की दृष्टी से अगर बात की जाए, तो अलजीरिया देस है यहा पर एक दिखेगा विक्टोरिया सेसे ठीक है एक ऐचीब है यहाँ मैं है कि इहाँ है फिर सिर्क जापॉर में और जंजीबार यह आपके लॉंग का उत्पादन करने वाले तेस हैं ठीक है छेतर रहे विसमें सबसे अधी स्वेज नगर के उत्री तट पर सोवेज नगर के भूमत सागरी तट पर पूर्ट साहीद बंदर का तर्था लाल सागरी तट पर स्वेज बंदर गाए मैं आपको जूम करके दिखा जीता हू सबसे पहले यह भूमत सागरी तो यहां पर पूर्ट साहीद है और लाल सागरवाली छेत्र में पूर्ट आपका स्वेज बंदर गाए यहां पर आप देख सकते पूर्ट साहीद और यह आपका पूर्ट यह कहां पर है भूमत सागरी छेत्र में चलिए अपरीका में सबसे ज्यादा बुली जाने वाली भासा के बारें अगर बात कि जाए तो वह है स्वाहिल । यह हो गया आपका अफरीका महादीप के पारे में जानकरीट है ठीक हुआ चलिये आगे बात करते हैं चलिए आगे बात करते हैं उत्तरी अमेरिका के बारे जोटेन की ज्रूरत है एक कि लोट हटा थोड़ा करता चेहर्ट 12 आपका फेडीर ऩो सृरी मेरा पीट है चलिए समस्ते है, सबसे पहले इसका चोटा-चोटा समस्टेंju कोश्तम बिंदू यानि संसे ऊची चोटी है सबसे ऊंचा परवत का जब सिखर उसको देखते हैं तो माउट मैं किनले मैं किनले थीक है एक कहा है मिरत्यू की घाठी इस यहाँ पर आप देख सकते हैं यह है आपका Grand Canyon के पास यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरत गाटी अगर आप मैप लेकर बैटेंगे तो इससे ज्यादा खुशी की बात कुछ नहीं होगी मुझे कोई फरक नहीं पड़ता अगर आप लगता है कि दुनिया में बैस्ते बैस्ट कि इससे बैस्ट में मुझे अम्मीद है कि आपको कहीं मिलना नहीं है कि इसकी एक लंबी कहानी सुनाओंगा कि इससे बैस्ट क्यों नहीं हो सकता उसका काड में आप लोगों बता दूँगा कि यह मैंने आपके लिए बनाया है यह किसी ऐसे व्यक्ति के लिए बनाया है जो कि आप एक मैप लें और उस मैप को जब जो मैंने बोला मैप में आप अगर देख लेंगे तो आप जब आखे बंद करेंगे तो आप से पूछा जाएगा तो आप आख बंद करने के बाद उस मैप पे उगली रखेंगे तो आप अपने आप देख जाएगा क्योंकि हमिसा में दियान रखता हूं जब शुरुबात में मैप देखा जाता है तो आप कभी भी उस पर कलाकृती नहीं करें क्या आप उस पर कभी भी ने रेड पेंच चलाएं ना ब्लू पेंच चलाएं ना वाइडने चलाएं कम से कम तीन चार बार मैप देखने के बाद जब आपको का लगने लगेगा कि वाइडिया लगने लगेगा ना फिर जब दो चार बार के बाद के बाद आई इसàoफे होता तो आपको आइडिया नहीं है मतलब यह देखके नहीं करना है कि आपको एक बाद बी डूरना है आप अपने आप एकदम ऐसे उली चला रहे होगे तो अपने आप उट्मेटिक आ जाता है क्या आप वहाँ पर वाइटने लगाते हैं आप सब कहें कि ए फॉर एपल फिर बी ऐ अब वहाँ देखैं जब आप दुबारा देखेंगे तो अगर आपको याद होगा तो आपको वाइटनर की जरूओते आप आइड़ाइटर की जरूओत ने पड़े कि बादेखने की आपको अपने आप आजाए गो जैसे मैंने में लगा रखा है जैसे मुझे किसी ने और वो उसी जगे पहुंच जाएगी जिस जगे वो है क्यों मैंने वहां पर देखा था अब आई लाइटर चला देंगे तो सब जगे लाइटर याइटर दिखेंगे हमें बिना लाइटर के देखना है फिर जब मन हैं दो चार बार के बार के बार जब मुझे मैं आपको जिल, और उत्तरी अमेरिका की सबसे बड़ी जिल चुपीरियर जिल मैं आपको जूम करके दिखा जेता हूं यहां पर आप देख सकते हैं यहां पर मिशी लेक वार उप का पर है ओंटीरियो तो कौन सा है आपका उत्री अमेरिका उनमें कौन कौन सी जीले आती हैं आपकी मैंने भी थोड़ी देख सकते हैं आप आपका यहां पर है सुपीरियर मिशीगन आपका यूरन इरी और अंटेरियो अगर पूर से पस्यम से पूर की बात की जाए तो आपको भी आइडिया होनी चाहिए किस तरह से मैप में दिया गया ठीक है इसके बाद करते हैं उत्तरी अमेरिका के बारे में सबसे गर्म और सबसे सुस् सबसे बड़ा कीजर इसी चेत्र में अभी यह ओल्ड बुसरी यलो इस्टोन नेशनल पर आईए मैं आपको जूम करके रिखाजेता हूं यहां पर आप देख सकते हैं यह लो इस्टोन नेशनल पार के राश्यू द्यानिया पर देख सकते हैं प्रेरी का जो मैदाने ठीक ऊ मैंदान है उसमें ठीक है आपका जो रोकी परवत है इसके पूर में ठीक चलिए विसका सबसे बड़ा बंदरगा की अगर बात की जाए तो आपका विसका सबसे बड़ा बंदरगा आपका जो है उसको कहते है नियॉर्क ठीक है इसका सबसे बड़ा बंदरगा नियॉर्क मे में है यहां पर आप देख सकते हैं 20% फिल्म द्योग चेतर कौन सा है हॉलिवर्ड जिसको हम लॉस अंगेल्स में है यह आपका यूसे में है यानि की यूनियाटे इस्ट आप अमेरिका में ही शेयलिया आगे बात करते हैं इसी में ही विस्ट का तीसरा सबसे बड़ा आपका उत्तरी अमेर्का है यह पूरी तरह से उत्तरी गोलार्द में इस्टिद सही यानि की आपको ऐसा तरह सी में दिखा हूँ की की यह में पर आप देख सकते हैं ईस्ट्रिया है ठीक है इसजीनदे अए यहां पर अगर देखेंगे तो दृच्ष्षड अमेर्क वो अ सब्सक्राइब संन लाड़ महाधीप का जाता है इसको नई दुनिया भी कहा जाता है इसके उत्तर में यानि कि आपका जो उत्तरी अमेरिका महाधी पे इसके उत्तर में आपका आर्केटिक महासागर यहाँ पर आपका आर्केटिक महासागर ठीक है इसके पूर में अट्लांटिक महासागर पस्चिम तथा दच्चिड में पस्चिम ठीक है आपका जो उत्री अमेरिका है उत्री अमेरिका के दच्छड में ही एक माधी पर जिसको हम कहते है दच्छडी अमेरिका उत्री अमेरिका मद्य अमेरिका तथा उत्री अमेरिका मद्य अमेरिका तथा केरिविया इसागरी चेत्र में कुल 23 देस है यानि कि उत्री अमेर कि अपका उत्री अमीर का माहतीप , आपका उत्री अमेर का महा augी के डच्षडी bahग में अनेक प्रक्षच्वि पस्च मी कहते हैं , रैंड है कि उत्याई-अपे के उत्तरी अमरिका महादीब के जच्छड में केडेया सागर में कई सारे दीप मौझूद हैं जेने समिलित रूप से पश्चीμी दीप या बेस्ट बेस्ट इंडीज कहते हैं साज़िया पेस्ट इंडीज कहते हैं सबस्क्राइब कुई एक देस नहीं Oh Rickie क्या कहते हैं इसको भी良ज रोपर से बैस्ट इंडिज कहते हैं जिसमें आपका क्यूबा हैती डॉमीनियन गड़ राज डॉमीनियन रिपब्लिक जैमेरिका ग्रेन ग्रेनाडा ट्रेनाड टुबेको ठीक है बारवादोस बहामास और प्रिट्योरिका ठीक है चलिए तो दिखा देता हूं मैं आपको यहां पर म इंडिज कह देते हैं ठीक है आई देखते हैं यहां पर आप देख सकते हैं क्यूबा यहां पर है बहामास यहां पर है जैमेका यहां पर है है यहां पर है डॉमेनियन रिपब्लिक यहां पर है प्यूटो प्यूटो रिको ठीक है यहां पर है सांडुवा सांजुवान यहा में आपका Guatemala, वेलिज, El Salvador, हंडूरास, निकारागुआ, कोस्टारिका, पनामा, आईए दिखा देता हूँ में ये भी मैप में, मैंने क्या क्या बताया, यहां पर है गौाटेमाला, ठिक, यहां पर है गवाटेमाला, El Salvador, वेलिज, हंडूरास, निकारागुआ, कोस्टारिका, और पनावा旗 सरह बाइप आगे बाद करते हैं बिस्टो का सबसे बड़ा दीप मतफ़ें ग्रीनलेंड कहते हैं यहानि की कि बिसटो का सबसे बड़ा दीप कुन से स safe यह उत्री अमिर का महादीप है इसके बीच वीच से आपकी व डिगरी देसांतर कुझए किस लोड़टी इस से गोझरती है ऊत्री वह को महाद्य के बीच वीच सी सा डिगरी देसांतर गुझरती और हुए तो कौन सी हो गई यह हो गई दख्ट्ठपूरबाली से सा, ठीक है तो अब आपकी दख्टषधडपूर अपने आप समझ में होगा यह थिद यहां पर जो आने वाले चक्रवात हैं उनकों क्या कहते हैं हरीकेन और टॉर्नेडोच यह जो कि भूखत भहंकर होते हैं बहुत प्रिचंट गती से चलते हैं, ठीक है, व्हान्द ऍठाटे मत्व को को है सेंद फ्रांसिस्कों को हम क्या कहते हैं? गोल्डन गेट ओर यह सरहuju कि पीच में नियागिरा जल पर पर ब्रपात है बीच बीच में आपका नियागुरा जल्परिपात है आग बात करते हैं पश्चमी काड़ी लेरा की सबसे ऊची चोटी जो है उसको हम माउंट मेकिनले कहते हैं जो की अलास्का में इस्थिते हैं सक्रिय जो आला मुखी पर बता है यह मैं दिखा दिता हूँ यह आपका पश्चमी काड़ी ले रहा यह पश्चमी काड़ी ले रहा जो है यह कहाँ पर इस्थिते हैं आपका अलास्का वाले चेतर में अलास्का वाले चेतर में इसी पर एक चोटी है उसको हम कहते हैं मांट मेकिनले है एक जो सक्री है जो आला मुखी परवत है ठीक है तो सेंट लॉरेंस नदी ग्रेट लेक या कहें महान जील चेतर से निकल कर उत्तरी चेतर में बहते हुए अटलांटिक महासागर में गिरती है यह है उत्री अमेरिका की सबसे बेस्ततम अंताय इस्त लिए जलमार्ग है इसके बारे में जब हम परवन पढ़ेंगे तो वहाँ पर जलमारों के बारे में पढ़ेंगे आपका समुतरी जलमार्ग अंताय इस्त लिए जलमार्ग और भी कई सारी चीजें पढ़ेंग तो ये है आपका उंटेरियो वाला च्छेतर उंटेरियो वाले च्छेतर यानि महांजील वाले च्छेतर से ये सेंट लॉरेंस ने दी निकलती है और ये बहती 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 ये आपकी सेंट लॉरेंस की खाड़ी में जाकर अपना जल गिरा देती है जो कि अटलांटिक म मैं आपको जूम कर दूँ यह आपका रौकी पर्वत का यह बाग है अंतर परवत के अंदर जो पठार होता है उसको अंतर परवती पठार कहते हैं तो मैं यहाँ पर आपको दिखा दूँ कि मैंने बताया कि ग्रेट वैसिन जो है वहाँ उतर अमेरिका महादीब का सबसे बड़ा अंतर परवतीय पठार रहें इस महादीब का प्रमोकर यहिस्तान है उसका नाम है सेनोस ठीक है सो नोस यह सेनोस ठीक है जो की आपका एरिजिविजार जोंकी यूएसे का एक राज्ज है कैलिफोर्निया यूएसे का इराज्य है और मेक्सिको उत्तरी अमेरिका का एक देश है एरिजोना कैलिफोर्निय और मेक्सिको में फैला हुआ है आप यहां पर देख सकते हैं इसको हम कहते हैं सेनोस्टिक इसका देहां की यहां की नदियां समुद्र तक नहीं पहुंच पालती बल्कि यहीं बलिनर्ट यह ख derived ईंटक इनटवाषटे अत्री अमेरिका के मूल निवासी थे एक्स और ईक मो आप देख सकते हैं जो कि इगलू नामक होते हैं या वह के घर बनाती है उसको हम अगलू कर ply यहां इतना ध्यान रख मेंग यह सा दो आपका एक्सिमो तो रेड इंडियन साथा एक्सिमो अमेरिका के मूल लिवासी है या उत्री अमेरिका के मूल लिवासी है एक्सिमो सर्दियों में वर्फ के घर जो है बना कर रहते हैं जिनने हम इगलू कहते हैं यह जो जन जाती है वह है रेंडियर एक्सिमो जो है वह हारफून कहला जाता है आप कहलाता है ठीक है यह हारफून देख सकते हैं आगे बात करते हैं इसी में ही इस महाधीब की प्रमुक फसलें जो है इस में उसमें सबसे प्रमुक है आपकी गयों प्रेरी का मैदान आप लोगों को बता दूँ यहाँ पर जो प्रेरी का मैदान है ग्यायों का बहुत अधिक उतपादन होता है बिनिपेग यहां पर ग्यायों की मंडी है प्रगर जाता है कभी कभी यह बिनीपेक ठीक है जो कि आपका केनेडा में एक जगह है तो बिनीपेक ग्यों की प्रिसिद मंडी है मक्का का उत्पादन सबसे ज़्यादा इसी महादीब में होता है यानि कि उत्तरी अमेरिका महादीब में बिसका सबसे ज़्यादेक मक्का का उत्पादन होता है सेंट ल देह सकते हैं सेंटली यहां पर पिरमु को मक्हा की मंडी है ठीक है मिसिसिपी ड्रोडि का जच्छडी बाग कापाज की पेटी के नाम से जाना जाता है आब बया मिसिसिपी कहाँ है आप तो ले चलता है उतना है उत्तर है मेरिका का यह है आपका अमेरिका ने की युटाइन युनाइटि स्टेट आप अमेरिका अमेरिका में एक नदी बहती है इसको हम कहते है मिसीचिपी मिसीचिपी इस तरह से उत्तर से आती है और यह यह यहां तक नीचे ओहायो और मिसीचिपी में होती हुए थी यहां पर मिसी सीपी का मिसिसीपी का दच्छडी बाग यानि कि ये वाला जो छेतर है यह है कपास की खेती के लिए पिरसिद है क्यूबा यहीं पर बात करेंगे क्यूबा के बारे में यह है आपका कैर वियाई दिप इसको हम कहते हैं क्यूबा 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 जो है क्यूबा जो है की उसके बारे में वहीं बात करेंगे तो गन्य जो यहां पर क्यूवा है क्यूवा है जो निर्याद किया जाता है नहीं बाहर जो इसका पहल जाता है उसका 80% सिर्फ और सिर्फ चीनी का ही नष्रयात होता लौक मुझेरी का शोंतquela रॉल होता है ठीक है चलिए के लाउत पादम करने के लिए जमायका आपका यहाँ पर पिरसेद है यह यहाँ पर जमायका देख सकते हैं जो कि के रिवी आई एक दीप है ठीक है के लाउत पादम के लिए जमायका बिस्वें पिरसेद है यूएसे के टूंडरा प्रिदेश्व जॉर्ज बैंक न्यू बैंक तथा न्यू फॉकलेंट ठीक है जिक मैं आप लोग उफिस से बता जू कि मैंने जब आप लोगों को महसागरी दारह रहा है इता तब मैंने आप लोग बताई था कि जहां पर गरम और थंडी दो जल धारा है मिलती हैं तो वो न छेत्रों में क्य या मतलब मचली पकड़ने का केंद्र बने जाता है ठीक है समझ में आ गया मचली पकड़ने केंद्र कौन सा बन जाता है जहाँ पर गरम और ठंडी जलधा रहा है आगर मिलती है चलिए आगे बात करते हैं देखते हैं इसी महाधीप में आयनी की जो केनेडा है इहीं पर आपको मैं दिखाऊंगा तो केनेडियन सीज बिस्त में केनेडियन सील जो है सील जो है बिस्त में खनिजों का सबसे बड़ा भंडार पाये जाता है केनेडियन सील कहां पर रही है आपका केनेडा बाला देश के केनेडा में यह इस तरह से देख सकते हैं यह इसको हम कहते हैं कैनेडियन सील्ट तो यह है खनीजों का प्रमोखो बंडार पाये जाता है इसमें ठीक है कैनेडा में लकड़ी काटने वाले लोगों को लंबर जैक कहते हैं क्या कहते हैं लंबर जैक कहते हैं यहीं पर रहानी कि केनेडा महाधीप में ही वह से तुरे चैनेडा जो देस है इस में एक दीब पाए जाता है इसमें एक दीब इस्तित है ठीक है उसके बारे में मल्सकी से बात कर लेते हैं तो इस को तो एलजाबीट ढ refund है ऐलजा आ जा ब डीप है जो है कैनेडा तथा क्रीन लेंड के बीच चाहुं का दीब समु जो कि कैनेड़ और डैनमार्क चनेड़ा और जो आपका ग्रीन रेनेड़ है उसके बीच में इस्केन क्योंकि जो दीप है जब मैं आप लोगों को बताता हूं कि यह आपका मान लीजे प्रत्वी है प्रत्वी जब गूमती है तो यह उत्तरी द्रोब और नीचे वाला होता है दच्री द्रोब तो बैसे जो जब गूमती है तो उससाब से देखेंगे तो यह केंदर पर क्या होग के लगे, डीप समुम्हों में, ठीक है? यूइन ऐल्जावेट में, ठीक है? चलिए आगे बात करते हैं USA की मेसाभी बर्मीन फिर्मुक्न लोही की खाने हैं जो की सुपीरियल सील में इस्टे थे अब सुपीरियल में आप लोग में बता चुका हूँ यहाँ पर आपका superior jIल है जो की कनेडा और USA के सीमा पर इस्तित है इस चेतर में कुछ अए खाने हैं कौनगौन सी हैं आपकी मेसाभी तथा बर्मीलन बर्मीलन जो कि किसकी खाने हैं लोई की प्रमुक्खाने हैं इसको बात करते हैं सुपेरिय जिल के किनारे स्थिद दुलुथ जो है इस पाछ का प्रमुक केंद्रे आप दुलुथ कौन यहां पर आप देख सकते यह सुपेरिय यह nossos यह पर आप यहांप देख सकते हैं एक जगह पर थे उसको हम कहते हैं तो दुलत में मेंने क्या बताया इस पाथ का प्रमुक यह पिसका सबसे बड़ा अजाइब घर हम कहते हैं मीजियं कि नहीं वह आपका मीजियं में वह नी यॉर्क शिटी में है नियॉयक शिटी कहा पर है आपका आमेरिका में एक चग्या पढ़ती है यहां पर आप देख सकते हैं एक सिटी है इसको कहते है नियॉयोर्क सिटी चरड़िए आगे बात करते है केप रेवल यूएसे का प्रमुख को सिफे पर बहु हम डूरि कैंद्र है आपका पहलोगत कर दो का सकते हैं यह आपका जगह है आपको इसको मैं बता दू यह आपका फ्लॉ того म्या यहाँ पर आप देख सकते हैं फ्लॉडा देख सकते हैं यही पर इस CB यही पर हिस्टव एक तेनेवरल नहां की कि आ खशह जाता है वहां प्रिचह पढ़्यान तो USA diva household पर जो आपका जापान था जा पान ने क्या कर दिया था नोसेने का धुरमार नहीं पर कर दिया था क्योंकि जो यहां पर मैं आप लोगों को क्यों झेखाथ हूँ अलासका ये इछ का राजज है USA का इसमें जगे फड़ती है डचारवर जो कि आपका नोसेनक केंदर था या इस्टेसन था यहां पर जो आपका जापान था उसने क्या कर दिया था यहां पर हमला कर दिया था उसके बदले में अमेरिका ने बॉम फैंक दी थे चलिए आगे बात करते हैं USA की USA की जो रेड महादी की जो घाटी है उसको हम रोटी गा कटूरा कहते हैं यह हो गया आपका उत्तरी अमेरिका महादीब के बारे में जो भी जानकारी थी चलिए आगे बात करते हैं चलिए दच्छड़ी अमेरिका महाधिप के बारे में बात कर लेते हैं साउथ अमेरिका चलिए देखते हैं इसके पहले प्रमुख वो समझते हैं हम छोड़ चड़े टेक्स देख लेते हैं एक निजा पहले उसके बाद फिरहल की सी जानकारी लेंगे जितना जरूरी हो इतना सब्सक्राइब करते हैं सबसे हुची चोटी कांजिये मांट एंका काग वागा है आई यह मैं आप लोगों को दिखा देता हूं इसका मैं पहले आप लोगों नाम बता दूंग यह परवस्रेड़ी है इस तरह से उत्तर से दच्छड फ्यालिए इसको हम कहते हैं एंडी पर पर्वस्रेटी हैं उसको हम कहते ह只 हैं यहां पर यह यहां पर आपर बंदू की बारें वारें बात की जाए उत्तर जाहित आए अपके तो बाल्डेव ट्राइब्दी पहां पर यहाँ पर उत्त्राइब्द मीट्र निम्रतं बिंदू पाय जाता है यहाँ तरत में अगर बात की घद परतुमाला जो कि सबसे लंबी परवतमाला है विस्ट की समझा गया एंडीज परवतमाला जो कि विस्ट की सबसे अधिक लंबी परवतमाला है हमाले के बाद दूसरी सबसे उची परवतमाला भी यानि कि हमाले पर तान पर आता है और दूसरे नंबर पर कौन सा आता है आपका एंडीज परवतमाला आता है समझा गया चलिए बिस्ट की सबसे उंचाई पर इस्तित राजधानी भी जो है यहीं इसी महाधी पर है बिस्ट की सबसे उंचाई पर इस्तित राजधानी भी आपकी उत्तरी घठडी अमेरिका में है इस्तित है जो कि किसकी राजधानी है बोले विया नामक एक देश है यहीं पर इसी की राजधानी है ला पाज ला पाज है मैं इस यहां पर भी दिखा जिता हूँ ला पाज है बिस्की सबसे उंचाई पर इस दित राजधानी टिक किस देश की राजधानी है बोले विया की समझ में आगया चलिए बोले विया की बोले विया की सम्विदानी की लाजधानी के अगर बात की जाए तो सोके है सोके सोके इठे ना वह वाला सोके के बारे में बात करें के जब देशन से नहीं लगती इनको इस्थर का अबुर्द की इस्थर का अब रुद हैं याने चार ओर से स्थर हो ना या घरा हो ना ठीक है तो कौनगों से फिल भी लिँर देश यह बनाता है इसको पराग्वे की बात कि जाए तो आप का अर्जेंटिना और पोलिविया से साजा करता है सभ से आय बात की जाए तो वो है अता उत्री च्ली में ống के खाड़ी उसको हम कहतेए A siinä prison यह आपका चिली देश यानि कि जो आपका तच्छिडी में रिका महाती पर उसका एक देश है पस्चिमी छेत्र में बिल्कुल यह सटा था लंबा अगर लंबे देश की बात की जा तो उम्मीद है यही वाला लंबा निगलेगा चलिए तो देखते हैं इसको हम देखते हैं कह यहां पूपने पर यहां पर कर दो को सबसे बड़ा नागर की बात की आपका अमेरीखा महातीब की wr डियो डियनेरियो जि कि बहुत मन करता है मेरा यहां पर जाने का तो अभी नहीं फुरसत में जाओंगा अभी आप लोगों के लिए वीडियो बना दो बहुत खुबसूरत सेर बताते हैं और बहुत मुवी बगएरा में देखा है तो प्यारा लगता है बताते हैं तो रियो डी जैनेरियो जो कि आपका ब्राजील नामक देश का ही इस्ता है ब्राजील का भी है सबसे प्रपात की बात की जाए तो उसे कहते हैं एंगेल जलपर पात जो कि दच्च्रव अफ्रीका महादीब बस्रीट की दच्च्रव अमीरिका महादीब का सबसे बड़ा महादीब दूसरे नमबर पर अफ्रीका तीसरे नमबर पर उत्री अमेरिका और चौती नमबर पर दच्छड़ी अमेरिका महादीप है इस महादीप का चाजतर भाग दच्छड़ी गोलार्द में इस्तित है इस महादीप के पश्चिम में पिरसांत महासागर पश्चिम कौन सा यह वाल यह उत्तर पूर और पूर्वी भाग में आपका अट्लांटिक महासागर इसके उत्तर की अगर बात की जाए तो उत्तर में इसका केरवी आई सागर ठीक है फिर से में बोल दे रहा हूं कि इसके उत्तर में आपका केरवी आई सागर पूर और उत्तर पूर और उत्तर पूर की के अगर बात की जाएं तो आपका अट्लांटिक महासागर ठीक है समझ में आगया इसके दच्छडी भाग की अगर बात की जाए तो दच्छडी महासागर इस्तित है यहां पर आप देख सकते हैं दच्छडी भाग में दच्छडी महासागर इसका सीमा बनाता है ठीक है इस मह महादीब का सबसे इस महादीब का सबसे दच्छडी सिरा जो है आई में जूम करके दिखाता हूँ यह सबसे दच्छडी सिरा दच्छडी सिर्व को हम केप ऑफ होर्न कहते हैं क्योंकि यह सबसे दच्छडी सिरा है ठीक है इस महादीब में कुल बारहे देश हैं इस महादीब का इस महा दीप का निटेंड जो दीप है जोकि एक देस भी यहां पर देख सकते हैं फॉप्ट्लेंड दीप इस पर UK यानि की युनाइटेट किंग्डम यानि की बिटेन का दिकार है और यहीं पर उतर में एक देखेंगे इसको हम कहते हैं गवाना इसको हम फ्रेंच गवाना भी कह देते हैं फ्रेंच गवाना पर आपका फ्रांस का अधिकार है ठीक है मैं फिर से बता दे रहा हूं इस महाधीब का जो फॉक्लेंड नामक देश है उस पर बेटैन का अधिकार है जबकि इसी महाधीब का गौना नामाट जो देश है उस पर फ्रैंट इंट फ्रांस का अधिक्ता आ है जो कि इसी महादीब का देश है किसका आपका prints अ कि उसके वाद हिवाद ही फ्रांस और दूसरा वाला बे संक्या बाला डेसे यानि की एस्या अफरीका ठिक कर एस्या अफरीका यूरोप और भी अबर पर आया त्रूमियो निखते हैं घर चीलि पेरू बोलिए काई को कोflow इंडियान देज्ष यह मुल द आँ इस महाधीप के छीली पेरू पेरू, बोलिविया, बोलिविया कहा है, यह बोलिविया, यह है आपका बोलिविया और यह आपका एक्विडूर, ठीक है, और यह है आपका कोलंबिया, मैं जूम कर देता हूँ, मर क्यों रहा है, यह विरा कहले, आ जाना इधर, जूम कर रहा हूँ, मैंने क्या बताया, इस म से र्येप आप नहीं हैं संब उतरी अमेरिका के मुल निवाशी है आपके नहीं क्याकते हैं कि क्योंकि यहाँ आपके मैदन पाई जाते हैं, मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ, यह आपका अर्जेंटीना वाला भाग, अर्जेंटीना के पूर में सीतोस्टट घास के मैदन पाई जाते हैं, जिनको हम PMPAS कहते हैं, घास के मैधन जो हम पढ़ेंगे, तो महाँ पर अलग से जानेंगे, फिर से मे में दिखा जिएता हूँ आपको यह है अमेजन नदी का तंत्र ठीक है जो की दुनिया का सबसे अधिक ज्यादा छेत्र में सबसे अधिक या कर सबसे ज्यादा छेत्र में फैला हुआ क्या है या कर ये अफवा अप वहां की दरश्ट्री से दुनिया का सबसे बड़ी नदी है लंबाई में तो आपकी नील है लेकिन अफवा की दरश्ट्री से कौन सी सबसे बड़ी नदी है आपक इमेजन नदी और दूसरी नंबर पर कौन थी यह कांगो नदी जो कि अफ्रीका की है चलिए मैं कहा था और मैंने बताया था अर्जेंटीना का चैको का मैदन का पास के उत्पादन के लिए प्रिस्द है मैं आपको कोछिशी करता हूँ अर्जेंटीना का यहां पर पढ़ता ह का पास के लिए प्रिसद है ठीक है इसके बाद अमेजन नदी बेसन में है विश्वती बर्सा बनोग्वास कहते हैं यह का इंहीं पर विश्वती बन है क्या कहते है इनकी अब यहां पर यह नदी दे सकते हैं और यह निको ठीक है और यह क्या कहते हैं इस मेदान को क्या कहते हैं लानुस का मैदन ठीक है केमपोस भी उस्ट्र कटविंदी घास के मैदन जो कि सेलवास के दच्षड में पाई जाते हैं वह यह केमपोस कहा है यह सेलवास सेलवास के दच्षड की तरफ पाई जाएंगे तो यह आपको मिल जाए है केमपोस सेंडोस केटिगस ठीक है जो कि आपका यहां पर मैंने बता को है आपकी कांगो नदी और लंबाई की इधर बात कि या तो दुनिया की सब से लंबी नदी कौँ सी है आपकी नील नदी ठीक है पराणा पराघवे और उर्गवे और उनकी साइक नदियों के क्या कहते हैं हम पिलाया कहते हैं यहां पर मैंने लिखाए पिलाया कहते हैं ब्राजील कोलंबिया और एक का डूर में बिस एक्वेड और बिसमें कहवा उत्वादन के सबसे प्रमुख देसे फिर से बता जाओं कि यहां पर मैंने क्या कौन को सिस्थ बताए आपका एक्वेड पढ़ेंगे तो महां फस्लों की बटब कि इमेंगे तब कॉफी के बड़े-बड़े बागों को कहते हैं जो कफी के बड़े-बड़े बाग होते हैं उनको क्या कहा जाता है घृओं आज voltar ऑ're झाल चीजाए तो बसकी सबसे बड़ी कहवा कि मंदिधिय चाहलो कहा है यहां पर आप लोगों को में दिखा दूँ यह है आपका साओ पावलो यहां पर देख सकते हैं ब्राजील या है ना ब्राजील ब्राजील में यहां पर है साओ पावलो ठीक है किस देश में इस्ते था साओ पावलो ब्राजील में इस्ते थे यह क्या है सबसे बड़ी कहवा कि या कॉफी की मंडी है ब्राजील का सेंटोज बंदरगा जो है वैस यह जumu करके दिखा दूँ कि एस तरह से आपका जो साव पाउलो है ना साव पाउलो मैं लिजी यह जाव पाउलो है और यह सेंटोज है साव पावलो से सेंटो से माल जाता है कौफी पगएरा जाती है यहां मद्नरगा की तरफ हो तो इस मार को हम कौफी मार गया कौफी रोड कहते हैं कहां पर इस्टेज तह आपका ये भी ब्राजीर में हिस्ट थे चलिए इसके बादे बात करते हैं चिली का चुकी कमाटा सुक क कि काहने का है ठीक है किस के लिए पैसित्र है यह थावा खनन के लिए विस्त्र में पτα सिथ है आगर बात करते ने आट स्यवे लागी इस दो या कि और है यह उत्तर में उटबेन जोला है ठीक है तो बैने जोला का अ यहहां पर आगे बड़ेंगे तो मरक आएब को एक वो मिल जाएगा यहां पर सेर भी आई थीक है मरक आएब उजीन के नाम पर है ठीक है तो यह मैंने क्या हम यह किसके लिए परिसे तांट्र में नाटर्यत का बहुत बढ़ा बंढार मिलता है अधा काम मरस्तल में आटका मररच्टल में क्या नाय टेर का बहुत बड़ा बंडार है दख्षडे अमेरिका को पश्चियों का देष का जाता है यह मैंने प्रूब्बद इसलिए लिका है पस्चियों के इसलिए निकनी का जाता है तो एक मैंने प्रसे बता देदाओं इस महाधीब का सबसे बड़ा देश ब्राजील और सबसे चोटा देश फॉक्लेंड है जिस पर किसका कब जा है या किसका अधिकार है यूए यूनाइटेट किंग्डम यानि की वेटेन का कब जा है ठिक शेरी आगे बात करते हैं दच्छीड अमेरिका दच्छीड अमेरिका का पैंटा गोनिया बिस्व का सबसे ठंडा मरिस्टल सो नहीं इस महाधीब का सबसे ठंडा मरिस्टल है जबकि इस महाधीब का सबसे लंबा मरिस्टल की बात की जाए ठीक है लंबा मरिस्टल की बात की जाए लंबा तता सुसकु मरिस्टल तो वह है का मारिस्टल की अगर बात की जाएगा यह उभी आकड़ी बात करते हैं शली के बात करते हैं छली यह लीए है आपका चिली बाला छेट, चिली में इसको क्यों हम कहते है है मद्दचिली कोई कि ये ऊपर ऐसे मान लिजुए ये लाइन खीजजी इसका मद्दद्वाला भाग कौन सा वतलत ही है उसी मद्दद्दचिली को में बर्सा होती है पंपास को अर्जेंटीना का हिर्दय कहते हैं कहां पर पंपास है यह है अर्जेंटीना अर्जेंटीना के पूर में पंपास का मैदान है जो की सितोस्व घास का मैदान है ठीक है चलिए पंपास इस महादीब का सबसे चंद्रकार के जब आपने छोटे होंगे तो साइद उम्मीद है याद होनी चाहिए छोटे पर कवता हुआ करती थी उसका नाम था उट हटकर वैठा चांद एक दिन माता से है बोला तो उसमें एक इस तरह का चांद दिखाए जाता यह चांद का जो सारा न इस तरह से तो मैं किरत देश है नगरी करण के बारे में जब हम बात करेंगे तो बहां पर बात करेंगे तो दच्छडी अमेरिका का उरुगवे सबसे अधिक नगरी किरत देश है ब्राजी ने पाई जाने वाली बालसा की लकड़ी जो है बिस्व की सबसे अलकी लकड़ी होती है जो की नाव वो बनाने के काम आती है यह हो गया आपका दच्छडी अमेरिका महादेब ठीक है जो भी जानकारी दे यूरोप के बारे में बात कर लिए तो यूरोप मांट अलबुश का है आई यह मैं आप लोगो को मांट अलबुश दिखा देता हूं यहां पर यह का किसस पर वात है यहां पर इसको कियते हैं मांट अलबुश ठीक है चलिए निम्न तम बिंदु की बात की जाए जो किया कैस्ट आगरा माइनेस ट्वेंटी एट मीटर सुन ज अगर में ठीक है इसका सबसे उत्तर में इस्तित सहर की बात की जाए तो हैमर फेष्ट है जो कि नौर्वे में इस्तित है सबसे उत्तर में इस्तित सहर के बारे में यह आपका हैमर फेष्ट कहां पर इस्तित है नौर्वे में यहां पर आप देख सकते हैं नौर्वे वाले का बोलगा और ये नीचे चलते-चलियातीय चलती-चलियाती चलती-चलियाश के-सी एंसाहगर में आके अपने प्राण त्याक देती ए ठिक हैं तो सबसे लम्मी नदी कौनर कुंस्टोन तुनिया जुन कुंस्टोन तुनिया ये अपकी फ्रांस की modular ने पेरिष कहाँ पर चलते चले चलते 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 चले चलते चल जाएंगे और ये ये इस तरह से यापर पहूंजांगे इसको कहते है क्या क् तैस्थ को और को क्याते हैं हम यहाइपर त YouTube ंचेतंट तुर्की तटें तुर्की में जिगर कर दिर अचर लिए डिर्ट शॉनिल हसे अगे बाद करते हैं सबसे प्रमुक भॉगोलिक लच्टर की अगर बात की जाए तो एल्स तरवत माला है जो कि यहां के बहुत बड़े छेत्र में फैलिवी है ठीक है इस तरह से एपस परवत माला चैली आगे बात करते हैं यूरोप छेत्रपल की दृष्टी से विस्तु का छटा सबसे बड़ा म मातियफिकर उसके बांपर कुछ सा आता है आपका यूरोप आता है चेली समस्झते जाये अगे इस माहाधीwr का यह माधिद की यहापका यह ठीक है घुलार्द के आधार पर गुलार्द के मद्ध में स्टित है कैसे गुलार्द के मद्ध में से रहा यह दिए यौलार्थ्बGetty गोहगा यह तो यह हो गया माली ये पूरी भाग और यह पसीम तो न पूर 음 पर यह बीच में कि मतमए इन दौनों कि या बिलकुल मदर के यह ऊतर ऊंच में गया there है यह मैं दिखा जी तो मैंने क्या बताया ये है महादीब पयाने की ये यह Sal veto यह महादीब कर पूरा और रही से फैला हुआ है एक इस महादीब क्यूटर में उत्रिये धुरुबिये चांगर यहाँ पर आप आप देख सकते, इस महाद्च्दीब के उत्तर में, उत्तय़ ये धृफ सागर ठिक 10 की बात की जाए तो दंद ख्यृ में आपका सागर ठिक, इसर पूर की बात की जाए तो एटलां सागर ठिक, इसके अप पूर की बात जाए तो यूराल परवत और यहां पर देखेंगे यूराल नदी और यहां पर नीचे चलते चले आएंगे तो यह आपका काकेसास परवत भी दिख जाएगा और कैस्पियन सागर आपका एसिया से अलग करता है ठीक है इसिया से क्या क्या अलग करता है आपका यूराल परवत यूराल परवत च्याली आगी बात करते हैं जी महीं इस महाधी में कुल पचास देस हैं छोट चोट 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 पचास देस है ठीक है क्योंकि यहां पर ऐसे मान लिजिए देशों की फैक्टरी है इसे शुरू ही तो हर दोस्तिन साल में एकाद देस यहां पर निकली आया करता तो यहां पर लगवक्त पचास देस हैं क्योंकि बहुत चोट चोट ऐसे मान लिजिए यूरोप है तो यूरोप सरी आपका जो रूस है ना रूस में कम से कम इसके 3040 देस बन जाएंगे इतना इतने चोटे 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 देस हैं ठीक है तो इस महाधी में कुल 50 देस हैं ज आपका एउरोप छेतरफली दृष्टी से कितने नंबर पर आता है चटमे नंबर पर आता है ठीक है यानि की एसिया फिर अफ्रीका फिर यूरोप के आधार पर यह है तीसरे इस्थान पर आता है जनसंग्या के आधार है बिस्थुका सब से अधिक घना बसा हुआ क्या है म सबसे बिक्सित महाधीब भी है इस महाधीब को राजनेतिक आधार पर कई छोटे छोटे बागों में बाटा गया है जैसे कि आपके इसकेंडेवियाई देश हो गए और भी कई सारे हो गए आपका निम्न भूमी छेतर हो गए आपका और आई एक करके समझते है पहले तो इ देनमार्क नौर्वे और स्युडन को इसकेंड नेवियन कहा जाता है यानि कि इसके डेविन इसकेंडी नेवियन जो देश होते हैं उसमें आपका फिल्लेंड को सामिल नहीं किया जाता है कितने देश सामिल है उसमें सिर्फ और सिर्फ तीन देश सामिल अगर फिल्लेंड को भी सामिल किया जाता है तो इसके इसे फैनो इसकेंडी ने देनमार्क अगर इन के अलावा इन तीन देशों के अलावा नौर्वेज स्वीटन और डेनमार्क के अलावा अगर फिन्लेंड आइसलेंड तथा फैरो दीप समूग को अगर साथ में रख लिया जाए तो इसको समयले तुरूप से नौडिक देश कहते हैं, नौडिक कंट्री को कहते हैं मैं फिर से बता चाहूं आपका डेन्मार्क नौर्वेग स्ट्न को करते हैं तो इसकेंडेवियन अगर आइस्लेंड और फेरो दीप सभूकों को भी अगर सामिर कर लिया तो क्या कहते हैं हम समीले च्रूप से पूरे कों से देश आते हैं आपका Estonia, Lithuania तथा Latviya को सम्मिलित रूप से वाल्टिक राज जि कहा जाता है अब ये कहां है तीनों Estonia जिसकी राजदानी Talin नी है इसके बड़ा लात्विया जिसकी राजदानी वीगा है और Lithuanía जिसकी राजदानी विल नियस है, क्या है, इन तीनों को समयलेट रूप से क्या जाता है, नौड क, भो सरी, वाल्टिक, राजड कहा जाता है, निम्नभूमी छेत्र अगरदेश देख लेते हैं, लोग लेंड कंट्री होते हैं, आपके वेलिधियम, नीदर लेंड तरह Кो समयले रूप कहते हैं या इन तीनों को समीलेट रूप से lowland country का जाता है तो आएगे देखें सबसे पहला है आपका नीजर लैंड जिसके राजधानी एमस्ट्रड़म है ठीक है आपका यहां पर देख लेंगे एक चोटा थे सह आपका William, William यहां पर आप देखेंगे कि लगजंबर्ग देस है इसकी भी राजधानी लगजंबर्ग सिटी है तो तीनों को सम्मिलत रूप से लो लेंड कंट्री कहते हैं इसके वालकन राज के बारें बात कर लेते हैं इसके तहरे पहले क्या हुआ करता था पहले यूगो यूगो बुल्गारिया ठीक है इसके बाद यहीं पर एक देस है उसको हम कहते हैं अलवानिया कहा है बेटा चली अलवानिया यहां पर आप देख सकते हैं यह अलवानिया मैं एक सेकंड कलर चैंज करूँ यह पकबास लग रहा है साफ नहीं देख रहा है मैंने क्या बताया कि यहां पर बुल्गारिया ठिक उसके बाद रोमानिया उसके बाद यहां पर एक देश है ग्रीस उसके बाद यहां पर एक देश है अलवानिया ठिक है तो अलवानिया ग्रीस बुल्गारिया और रोमानिया तथा यूगोसलाविया को सम्मिलित रूप से हम क्या कहते हैं वालकन राज कहां करते थे यानि कि इन सभी को समय जह रूप से कितने ही देश हुआ करते थेуск। ये यूगोस्लाविया वुल्गारिया, ग्रीस, रोमानिया, और अलवानिया. लेकिन जो आपका यूगोस्लाविया जो था उस मेंसे क्या हूआ, कई सारे चोटी-चोटी देशों में बढ़ जाता है कौन-कौन से देश निकलते हैं युग स्लाविया में से या क्या युग स्लाविया वाले शित्र में से आपका सर्विया सर्विया कहां पर है आपको मैं जूम करके पहले मैं आपको यहां पर दिखा देखा देए बोल दे निकले, मैं दिखा देता हूँ, आपके कौन-कौन से देस में साधमिल किये जाते हैं, स्लोवीनिया, क्रोएसिया, बोस्निया, हर्जिय, गोविना, आपका सर्विया, मॉंटे नेग्रो, अलवीनिया, मेसोडीनिया, ग्रीस, बुलगारिया, रोमानिया, इस तरह के इसमें कु सब्सक्राइब करते हैं, यहां पर आप लोगों दिखा देता हूँ, यह है इटली में इसकी राजधानी रोम, रोम में एक जगह पड़ती है, वह उसको हम कहते हैं वेटिकन सिटी, जो की एक देस है, ठीके चलिया, समझते हैं, मैंने क्या बताया, जब मैंने आपको इस्य एक देस बना दिया है, महले की तरह है, उसका नाम क्या रखा है, वेटिकन सिटी, ठीक है, यहां पर रोमन कैतोलिक चर्च का मुख्याल है तथा पोप का निवास इस्तान है कौन सा आपका जो वेटिकन सिटी है वेटिकन सिटी की राजधानी भी वेटिकन सिटी है ठीक है वेटिकन जो देश है उसकी क्या है राजधानी वेटिकन सिटी यहाँ पर मैंने क्या बता है रोमन कैतो एक चर्च का मुख्याल है तथा पोप का निवास है ठीक है यूरोप के इस्तल अबरूद देशों के बारे में हमें यहाँ पर बात कर लेते हैं यूरोप के इस्तल अबरूद देश हैं उसमें आपका हंगरी आता है आपको यहाँ पर हंगरी देख जाएंगा हंगरी किन किन क आपका क्रोई एसिया आपका स्लोव विनिया और शिलो बाकिया से घिरा हुआ है ठीक है कौन सा देश आपका हंगरी और यहां पर देखांगे तो यह तक अंदाज है यह यूक्रेन आपका ठीक है इसके बाद चैक गड़राज की अगर बात की जाए तो हैं पर आप देख सकते हैं चैकग गड़राज भी इस्तर बरुज देश कौन से होते हैं वह देश चिनकी सीमा आपकी समुद्र से नहीं लगती उनको इस तलबरुज देश कहते हैं तो चैक गड़राज से कौन को देश देश्मा लगाते है पोलेंड चेरमानी आपका और स्लोवा किया इसके बात देश्या देश्य जो है स्लस्तप di भाकिया जो की ये भी सकार अब डेससा सिलोबा кिया है आपका पूलेन यहां पर युक्ये आपका रुमानिया हंगरी और और जीन रबादा की जाए यहां सीमा लगाता है इसके बाद कि बात कि जाए जर्मनी फ्रांस आपका इटली और और वेटकन सिटी की बात कि जाए तो वेटकन सिटी एक इसक्ता लफद देस है आपका केस के अंदर कर दूणा का सब्सक्राइब कर दो जल्सक्राइब कारफ तो जमर्ट में फट्री घ्या में तर आँ इसे का सकते हैं बच्चे के पैट में बच्चा है और उसके पैट में भी बच्चा हो जैसे कि अफरीका महाधिव का पेट जिसमें आपका बच्चे का क्या नाम है आपका दक्षिट फरीका का भी पेट है उसमें एक बच्चा है उसका क्या नाम है लेस हो तो इसी तरह से इटली में भी इटली के पेट में भी रोम रोम के पेट में आपका वेटिकन सिटी चलिए पर एक पहाड़ी है उसको हम क्या थे यह Again लोग रहते हैं एक हजार लोग रहते हैं ठीक छे लिए आके बात करते हैं उर्यवाद में इस्तित्त्रों आपकी बोलगा नदी तथा हूं लगो दिखा लगो हैता हूं यह आक की वो यूराल नदी ये इस तरह से आती है नहीं बोलगा नदी आती है इस तरह से और ये यूराल परवत के किनारे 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 यूराल नदी आती है और ये आपकी किसमें गिरती है कैस्पियन सागर में गिरती है समझने आ गया चैलिए पो नदी को इटली की गंग लेंड़ी का मैदने लोबाडी का मैदन लोंबाडी के मैदन में इक नदी बहती है उसको हम करते नदी यहां पर आप देख सकते हैं चलिए इसके बाद करते नदी यूरोप के चार सब्सेरों से होकर बहती है, अब यह भया डैन्यूम नदी कहा है, मैं आपको यहाँ पर चियूम कर देता हूँ, यहाँ से एक नदी निकलती है, डैन्यूम नदी इस तरह से आती है, और यह इस तरह से यहाँ पर बहती, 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 और य यहाँ पर है तो मैंने क्या बताया ये आती है आपकी डयनियूम नदी ये ये डयनियूम का मोहना आप लोगो दिख रहा होगा ये इस तरह से वार्ण, विएन वुकर बुढ़ा पेश्ट इस तरह से बुढ़ा बुढ़ा जो भी चीज़े हैं यह आकर इसमें काला सागर में गिर जाती है लेंबाडी का मैदान इटली के उत्री भाग में इस्तित है यह बहुत ही उपजाव मैदाने लेंबाडी या लोम बाडी का मैदान यहां पर आप देख सक इसको हम नीदर लेंड कहते हैं नीदर लेंड की राजधानी है उसको हम कहते हैं एमस्टर्डम में एमस्टर्डम उसकी राजधानी है नीदर लेंड में क्या है समुद्र के यह किनारे है समुद्र के किनारे वाले जो चेतर समुद्र के किनार वाला है समुद्र के पानी को यह क्या कर रहे हैं सुखा रहे हैं और वहाँ पर इस तरह से ग्रिल बगएरा जो भी लगाते हैं बान बगए जो भी करते हैं उसके कारण क्या कर रहे हैं यह मैदान निकाल रहे हैं समुद्री चेत्र में मैदान निकाल रहे हैं तो उन में क्या करते हैं यह खेती कर रहे हैं उन मैदानों को हम पोल्डर लेंड कहते हैं चेलिए आगे समझते हैं तो आल आलपस या आलपस प्रवत जो है यह कई सारे देशतों में यूरोप के कई सारे देश में फैला हुआ है जैसे कि आपका स्वीट जर्लेंड हो गया और्ष्टिया हो गया यहां पर इटली हो गया इ यूक्रेन में इनको इस्टेपी कहते हैं आपका जो यह आपका यूक्रेन वाला जो छेतर है यूक्रेन में इसी तो खास के मैदानों को इस्टेपी कहा जाता है और यहां पर हंगरी का जो मैदान है हंगरी का जो मैदान है उसको क्या कहते हैं पुस्ताज कहते हैं वहां पर 60% चुकंदर पैदा होता है, कितना, 60% कुल, 20 में जितना भी उत्पादन होता है, उन सभी में कितना परसेंट यहाँ पर होता है, 60% उत्पादन आपका यूरोप में होता है, इसके बाद इटली में एक सेर है, उसको हम कहते हैं, तूरिन, यहाँ पर तूरिन लिखा है, तूर डेवियन जो देश हैं उसमें कौन-कौन से देशों को सामिल किया जाता है आपका यहां पर कितने देश वजा है तीन देशों को सामिल किया जाता है उसमें एक देश आपका डेनमार्क की है तो डेनमार्क में यहां पर एक राय धानी है देनमार्क की जो राय धानी उसको हम कह जलती है और यह जर्मनी और फ्रांस की सीमा पर होते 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 है इस तरह से यहां पर गिर जाती है सागर में ठीक है तो जो राएन नदी है इसको राएन नदी का जो जलमार्ग है यानि कि जो नदी है उसमें क्या की जाते हैं आपके क्या होते हैं नावे बगेरा च सबसे बेस्तम जल मार्ग है ठीक है जब हम पर जल परवन के बारे में बात करेंगे तो वहां पर जल परवन के बारे में बात करेंगे चले आधी बाद करते है नौर्वे सीडन तता siberi याई छेत्र के फिर मों कौणदारी बन यानिकी आपका मैंने क्या बताया उत्तरी है जो कि यहाँ पर नौरवे है आपका नौर्वे के बाद यहां पर स्टूडन है ठीक है इसके बाद यहां पर फिनलेंड है और यहां पर साइवेरी याई छेत्र में जो बन पाए जाते हैं वो कौणदारी वन है जो की थंडे छेत्रों में होते हैं ठीक है इसका यूरोप बिस्तु का सबसे अधिक नगरी करत को इस्तल नहीं है फिर से मैं बता जिता हूँ यूरोप इसका अखेला महादीप है जहां पर कोई भी रेगिस्तान नहीं है ठीक है बिस्तु की सबसे अधिक लंबी तटरे का वाला जो महादीप है वो आपका यूरोप ही है क्योंकि आप देखेंगे इसके चारों और इस त लंदन लंदन जो है यूरोप का सबसे बड़ा नगर है और यह ठेम्स यहां पर लिखा है वैसे टेम्स लिखते हैं एच इसमें साइलेंट होती है तो टेम्स नदी के नदी के किनारे बसा हुआ है कि कितना बड़ा सहर है यह सबसे बड़ा सहर है किस महादीप का यूरोप है महादीब का चलिए नौर्वे को मद्रात्री का देश कहते हैं या आप कहें नौर्वे जो है मद्रात्री का देश कहलाता है क्योंकि राद में क्या होते हैं सो रहे होते हैं तो छतपर जैसे आप सो रहे हैं तो राद में हलका सा सूरज जो है निकलता है और फिर से चला जात है थोड़ी बहुत दिर के लिए निकलता है रात में बारा एक वजी के टाइम पे मत्रात्री का देश कहलाता है कौन सा नौर्वे और डूबते सूरज का देश की अगर बात की जाए तो आपका उनाइटेड किंग्डम या कहें इंगलेंड को कहते हैं डूबते हुए सूरज क सर्फ और सर्फ याँ पर जींगे दिख रहे हुए इस तरह से तो इसमें हजारों देश को कहते हैं जीलौ का देश कहते हैं क्योंकि जीलें अब यहon übr sapp chosen यानि जेक है यहाने की उपर बर्फ की सबसे बड़ी मीठे feet जुस्वा Hey लाडवा यहां यहां पर पड़ती आप ध देख सकती है लाडोगा जील जो कि आपकी रूस वाली चेत्र में है ठीक है समझ में आ गया लाडोगा जील यूरोप की सबसे बड़ी जील है जो की मीठे पानी की जील है इंग्लिस चैनल फ्रांस वा यूरोप की मुख्वूमी से युनाइटेड किंग्डम को क्या करता है अ जो की आपका युनाइटेड किंग्डम तथा फ्रांस को अलग करता है और उत्री सागर उत्री सागर तथा अट्लांटिक महासागर को जोडता है ठीक है चलिए इंग्लिस चैनल फ्रांस तथा यूरोप की मुख्यूमी से युनाइटेड किंग्डम को अलग करता है ठीक है जो आपकी Gulf Stream धारा है, Gulf Stream धारा यूरोप के पश्चमी छेत्र पर यान की ये पश्चमी छेत्र है, पश्चमी छेत्र पर क्या करती है, तापमान को बढ़ा देती है, वहां का तापमान गर्म कर देती है, वहां माहौल थोड़ा अच्छा कर देती है, करकराती है, यहां पर बह में मिलता है वो जो कंबल ओर ने रात में तो खुझली हो जाती है वो बाला कंबल नहीं इससे गर्मी पैदा होती है चलिए आगे बात करते हैं फोलेंड तथा जर्मनी के बीच की जो रेखा है उसको हम हिंडन वर्ग या ओर्डर निसे रेखा कहते हैं मैं आप लोग को दिख आपका मैसोटा का जो पठार है वो है आईवेरियन प्राइदीप पर मौझूद है या कहें आईवेरियाई प्राइदीप के आईवेरियाई का जो प्राइदीप है उसमें आंतरिक रूप से ये मौझूद है जो मैसोटा का पठार है उसी पर ही जो आपका स्पेन है इस्प आपका पुर्तगाल और स्पेन के बीच मौझूद है जो कि आइवेरिया प्राइदी पर मौझूद है आइवेरिया प्राइदी पर प्राइदी पर मैस्टो का पठार है मैस्टो के पठार में बीच में राजधानी इस्तित जिसको हम मैड्रेट कहते हैं मैड्रेट किस देश क में है आपर देखाता हूँ यह आइरलेंड और यह युनाइटड किंगडम आइरलेंड तरह युनाइटड किंगडम के बीच में यहाँ पर आप देख सकते हैं सेंट जॉर्ष चैनल है और यहाँ पर आपका आईरिस सागर भी इस्टित है ठीक है चलिए तो जागया सेंट ज सीमा का निरुबार करता है कौन साब पिरे नीज परवत आप लोगों को दिख रहा होगा आप अपने पास रखे हुए हैं तो आप लोगों को साब दिख रहा होगा ठीक है इसके बात करते हैं एंट बर्प जो है बेल्जियम बिस्तो का सबसे बड़ा हीरा ब्यापारिक का क पीर जर्मने में आप लोगों कंवे चलता हूँ ऐब का जर्मनी घर्म इन्प swamp वन एयम छेत्र को कहते है रो तो जर्मनी में रूर छ्ट्र जो है कोला उत्पादनी की लिए इसके बने है ma में सबसे अधिक जहां तक अंदा जाए दूद का जो उत्पादन करने वाला जो देस है वो भारत है लेकिन दूद से बने प्रोडेक्ट जैसे कि आपका सूखा हुआ दूद आप लोगों ने देखा होगा तो कान पर एक रुपे का पाउच आता होगा या दस का पचास का जि वड़ा उत्पाद कौन है आपका डेनमारक है ठीक है समझ में आ गया चलिए और दूद का उत्पादन कौन करता है भारत देस करता है कन्फर्म करने था बैसे मेरी 99% यह उमीद है कि भारत देस ही करता है चलिए वेनिस को एट्रियाटिक की रानी कहा जाता है अब बैए बे ठीक है वेनिस को एकर राश्य इक को यहाँ पर सागरा मेंडान कहते हैं अब कि Montsenall भेरी घना उन्हें कर देता हूं यहाँ पर राश्य चनहेंमें चलेंगे और रहां पर राश्य पूर में चलेयंगे तो यहाँ पर एक डैस बरता है इसको कहते है ची ळजरलन जो है आयरेंड वाला जो चेतर है यह है आयरिस या कहा है आयरलेंड वाला जो चेतर है इसको हम एमराल्ड दीप कहते हैं एमराल जहां तक अंटा जाए मोती बगेरा होता है इसको रोम को सासवत या सदा रहने वाला नगर कहते हैं कि रोम जो है बहुत पुराना है रोम वह कौन से देश की राजधानी है इटली की राजधानी रोम है सदा रहने वाला देश्त कहते हैं चली वो सदा रहने वाला सेर या नगर तो यह हो गया आपका यूरोप के बारे में जो भी महत पूर जानकारी थी चली आगे बात करते हैं अंटार्टिक महाधीप के बारे में बात कर लेते हैं अंटार्टिका चली देखते हैं खुबसूरत और करकड़ाती ठंड वाला और कुल्फी जमादेने वाला महाधीप चली समझते हैं चोटा था पहले सबसे पहले बात करते हैं स सबसे उंची चोटी है इसकी उंचाई कि अगर बात की जाए तो इन्प क्या नाम है उसका नाम है माउंट एरिवस यह है दूसरा सबसे उंचा जो आला मुखी है लेकिन अगर मरा हुआ है जो आला मुखी बात की जाए या सब्स जो आला मुखी की बात की जाए तो सिडली परवत है जो की सबसे उंचा परवत है यानि कि मैं आप लो सरी सबसे उंचा जो आला मुखी है मैं आपको दिखा देता हूँ यहां पर मैंने क्या बताया सबसे उंचा जो परवत में इसका माउंट एरेबस ठीक है माउंट एरेबस है इस चेत्र में माउंट एरेबस आप लोगों को देख जाएगा माउंट एरेबस ठीक इसके बाद माउंट एरेबस के बारे महलका से बता जो माउंट एरेबस दूसरा सबसे उंचा है लेकिन सक्री के रूप में देखा ज स्थान है ठीक है कितना इस्थान सबसे थंदा है इसका माइनस 95 डेगरी सेल्सियस तक चला जाता है इसका जो दच्छुडी दुरुबाला जो छेतर है यह आपका यहाँ पर सबसे थंदा छेतर पाई जाता है जो कि माइनस 98 वो माइनस 95 डेगरी तक पहुंच जाता है तापमा महादीप यह पूरी तरह से बर्फ से ढखा हुआ है यानि इस महादीप के 98% भाग पर बर्फ पाया जाती है इसलिए इस महादीप को स्वेत महादीप या सफेद महादीप भी कहा जाता है इस महादीप का जो आरकट पालमर बाला जो छेतर है वहाँ पर ही थोड़ा सा जल्व पाया जाता है यानि कि जो पूरा महादीप है इसके पूरे भाग पर बर्द जमी हुई है यानि कि महादीप को बिलकुल भी रहने की इस्टीज नहीं है लेकिन यहाँ पर एक ऐसा छेतर है जहाँ पर बर्फ नहीं पाया जाती है यानि कि जल पाए जाता इसको हम पालमेर लेंड या पालमर भूमी कहते हैं अराकाट पालमर ठीक है इस महादीब को बिस्तुका सबसे ठंडा मरिस्तल कहते हैं सबसे बड़ा ठंडा मरिस्तल कहते हैं क्योंकि और भी मरिस्तल है जो ठंडे हैं लेकिन अगर आपका अंटार्ट यहां पर रहने की इस्तितीव नहीं है यहां पर क्या है जैसे आपके बैग्यानिक वगह रहा है बैग्यानिक शूथ करने वाले तो अमेरिका से यह यहां पर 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 रहा है और हम से वहां पर रहा हो रहा है यह कैसा महातीप की खोज करने वाले वाले व्यक्ति थे एमंड सन थे क्या नाम था एमंड सन थे 1911 में नौर्वे की रहने बाले थे एमंड सन ने इनकी खोज की थी यानिकी दख्षिड दुरुप पर पहुँचने वाले पहले व्यक्ति जो थे एमंड सन ही थे इस महातीप पर पहुचने वाली पहली महला जो थी किरोलिन मिकेल सन थी किरोलिन मिकेल सन थी यानिकी जो पहले व्यक्ति जो थे एमंड सन थे महला की अगर बात की जाए तो बोथ थी आपकी केरोलिन मिकेल मिकेल सन ठिक इस महातीप की जो पर्फ है कभी कम क कभी ज्यादा यानि कि कभी पिगलती रहती है कभी जम जाती है यानि कि पिगलती तथा जमती रहती है इस काड़ इस महादीप का जो आकार कभी कम हो जाता है कभी ज्यादा हो जाता है इसलिए अंटार्टिका महादीप को इस्ताई महादीप न कहकर क्या कहते हैं गत्सील महा पर दिखि रहा होगा लेंबर्ण हीम्न होगई ठीक है महाधीप यानि mugllen को एक पर्वत माणता है दो वह दोग में के क्या नाव मिसका क्यों माड क्यों माड पर पररघ् Hahn कि तने वहो मारते दो वहॉङों में पाट से देता है चलिए इस महाधी पर छे महीने की रात और छे महीने का दिन होता है मिने आप लोगों को जब गुडन तथा आपका पर परिकिरमड पढ़ाए था उसे मैंने बताए तो जो प्रत्वी होती है किस तरह से जो आपका उत्तरी दुरूब होता है कि कभी उत्तरी के समय आपका दिन होता है ठीक है तो चलिए समस्ते है मैंने क्या बता इस महाधी पर छे महीने की रात तता छे महीने का दिन होता है जैसे कि 22 मार्च से लेकर 3 सितंबर तक रात होती है 22 मार्च से लेकर 3 सितंबर तक यहाँ पर रात होती है जबकि 24 सितंबर से लेकर 21 मार्च तक यहां पर छे महीने का दिन होता है इस महाधीप पर बैग ग्यानिकों ने कई सारे अनसंदान केंद्र खोल रखें इसलिए इस महाधीप को बैग ग्यानिकों को समर्पित महाधीप भी कहते हैं इस महाधीप पर भारतियों में अगर बात कर ली जाए महाधीप में भारतियो जो ने भी अनसंदान संस्तान खोले हैं जिन में आपके मैत्री तता भारती नामक कुछ पिर्मों कें जो कि आपके भारत से संबंदित हैं ठीक है इसके बाद दक्षडी दुरुप पर पहुंचने वाले पहले भारती जो थे किरी राज शुरोही थे जबकि अंटार्टिका प पर पहुंचने वाले पिर्थम भारती राम चरण जी थे मैं फिर से बता जेता हूं कि दच्षडी दुरुप को अगर पहुंचेंगे तो आपको अंटार्टिका महाधी पर पार करके पहुंचना होगा तो इसका मतलब यह है कि अंटार्टिका और दच्षडी दुरुप प पहुंचेंगे तो इनकी नहीं थी कि दच्षडी दुरुप पर पहुंचा है तो अंटार्टिका के बाद यह लौट आयते वापस चलिए आगे बात करते हैं इसी में आपका प्रच्षियों में आपका पिंग्विन नाउड़ने वाला प्रच्षि अलवात रोस और पेटल संधी από ही मचली है यहाँ पर आप देख सकते हैं संदर सा मुख्ढ़ा आपका यहाँ पर यहीं सील मचली है इस तरह के आपके जीप होते हैं यह संदारी होते हैं इस महाधी इet पर लेकिन अंटार्टिका संदी उन्यकर के दायद इस महाधीप को अंतार्टिका संधी अंतार्टिका महाधीब से अन्तार्टिका संधी 1961 के दायद इस महाधीप को केवल सांती-स के लिए ही प्रियोग में लाए जाएगा यह नहीं कि आप चिल गोजे टाप के हैं आप कहा है कि हम अंटार्टिका माधी पर जाएंगे और वैग्यानिक अंसंदान करेंगे तो नहीं कि रूप में आप परमाणी परमाणू बॉंब का परिछड़ करेंगे अगर आपने परमाणू बॉंब का छोड़ी है कोई अलका सा संस रहेंगे राष्टी यह अंतरिक अत्यका अध्यन केंदर गोवां में इस्तितब्स अ करते हैं इसमादीप पल्ठी को तीन सागरों ने गेड़ा हुआ है यहाँपर आप सकते हैं हिन्दमासा가र इंदमासागर आपका यह है हिन्दमासागर ने गेर रखा यानि की आप इ तरह चलते जले जाएंगे तो यहां पर देखेगा प्रसांत महासागर और यह है आपका अंटार्टिका महासागर भी है चलिए यह अकेला महाधीप है जिस पर कोई भी टाइम जो नहीं है यानि कि जितने भी आपके महाधीप है उन सभी पर कि जितने जानकारी थी जो भी जरूरी थी उसके बारे में अब यह कहेंगे परवत पहाड़ी नदियों निखे बारे में और जीव लोक के बारे में मैं अलग से बीडियो बना चुका हूं इन्हीं में आप लोगों को पढ़ा चुका हूं तो टीप में जाने के को परमय उसको हम कह सकते हैं माउंट कोज यह को isco कित्ने मुंच आइए कि 2228 अइसको डिखा दिखा जेता हूं आप लोग को यहाँ यानिकि यह आपका यह निखि Сам पर एहां पर उसके और का बैट वाइडिंग रेंच त्विस्क्वा जिए हैं दिखेंगे रहें हैं effectivement के इसको बंदू कि अगर बात किजा तो आय जी लै अएशील मैं यहाँ पर एक हो मैं आपको जूम करे का फटीकर नहीं पूर में यहाँ पार आप देखेंगे अगर आप के बार मेइप है तो आप हळाँ पर खूल कि य magazines करते हैं मैं बहुत जरूरी है IMPORTANT से भी IMPORTANT है मैं पने तो कुछ नहीं समुझाया अगर मैं आप नहीं है मैं चाहिए उसकी बना जयोग्रफिया डूरी है ठिक है तो चले समझते है आई रे जील ठीक है यहां पर क्या है इसका निम्नितम बिंदु है सबसे बड़ा नगर की बात करके यह तो सिड्नी है अब भाईया सिड्नी कहा है आई यह मैं आप लोगों सिड्नी दिखा देता हूं यहां पर आपको दिखरा होगा सिड्नी ठीक चलिए बहुग लेक सिड्नी आपका पूर їचेत्र मैं और यहां पर इस तरह से आपको यहां पर आपको तिखे जाएगा पर्थ पोर से पस्चिमों तक आपको पार करने वाले जो प्रत नहीं वारी ऊंस का क्या यहां पर भूल से को च्छैत्रु major सब्सक्राइब यह और आगे बात करते हैं सबसे बड़ा सबसे च्छोटा महाधी पर आता है ठीक है चलिए यह समझते हैं और इसका इकलौता देश है जो कि पूरे महाधीप पर और इसका च्छोटा महाधीप है और यह एक ऐसा इकलौता देश है जो कि पूरे कि पूरे महाधीप पर फैला हुआ देश ऐसा कोई देश महाधीप नहीं है जिस पर पूरे पर सिर्फ एक ही देश फैला हो जैसे कि आप कर आप यहां से देख सकते हैं कि यह इस तरह से मालीजे यह पूरा ऑस्टेलिया है आपका क्यूंस लेंड और नुवी पापिया गिनी और तमाम चोटे मटे देश हैं तंजा तस्मानिया ठीक है इस तरह से चोटे मटे देश हैं तो सबसे अधिक जो पूरे महाधीप पर अगर फैला देश है तो वो और पूरे महाधीप पर जो फैला देश है उसको हम और श्टेलिया कहते हैं ठीक है इसलिए इस महाधीप को क थीपी महादیप भी कहते हैं, क्योंकि यहां पर एक धीप के रूप में ऐस्टेलिया फैला हुआ है, जो की बहुत बड़ा है, तो इसलिए इसको को दीब यह महाधीब भी कहते हैं इस महाधीब पर यानि कि जो आफरिका मा। ऑस्ट्रेलिया महाधीब पर Bronze इते हैं या को यहाँ पर她 की वर्ण होती है ठीक है क्योंकि यह पूरा महाधिप है यहां पर बीच में तो ब्लकूल बर्सा होती नहीं किनारे किनारे हलकी सी कई कोई बर्सा हो जाती इसके लिए जो जो बड़े-बड़े सेर जो भी खास यहां पर आपका और भी देश हैं और ये फिजी बगएरा और तुमालू आलू कचालू इस तरह कई छारे यहां पर छोटमटे दीप हैं तो इन सभी को सम्मिलत रूप से क्या कह देते हैं ओशी निया कहते हैं ठीक है इस महाधीब की खोज करने वाले जो ब्यक्ति दे उनका नाम था जेम्स कुक या क अर्थ होता है डच्डी अर्थ क्या होता है दच्डी जोते चंथ सिर्मने अपने अर्या और या ओर्या ऑर अरोर और अरो रढ़ बोरीया लिस तब और रेला और अस्ट्रेलिस पड़ाइए तो और अरोर इन। तो यह ढोगा और नाम ऑश्टरी तरह से लिया गया जिसका मतलब ते महाँडी यह महाँदी पूरी तरह से गोलार्द में इस कि आधिक विसक रीका का कि उत्तरी गोला अत्री गोला तो यह आपका पूरी तरह से दच्छडी तथा पूर्वी गोलार्द में इस्तित देश है ठीक है इस महाधीप पर कुल 22 यह से हैं इस महाधीप से मकर रेखा बीचों बीच से गुजरती मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ आपका यह है मकर रेखा यानि साड़ी देश दच्छडी है अच्छा का विटेन कहा जाता है कि इसको न्यूजी लेंड को यहां पर आप देख सकते हैं न्यूजी लेंड कंगारू यहां का राष्टी पसु है ठीक है चलिए आगे बात करते हैं और शेलिया के पूर्वी वाग पर इसकी सबसे बड़ी प्रवाल भित्ति पाए जाती है जिसे ग पूर्वी भाग पूर्वी भाग में आपका क्या पाए जाता है एक लंबी पट्टी में प्रवाल भित्ति पाए जाती है या दीवार की तरह है तो इसको क्या कहते है ग्रेट बेरियर रीप यहां पर आप देख सकते इस तरह से यह है इस तरह से ठीक है चिया लिए इस महा है यहां पर है समया गया इस מहातीप में पहुत शुट चूते चार और सावं शूरियागो थिक यह परMER आप कहते हैं यहाप पर आपका मोट्व जो देख रहा है यह माओरी जन्जाती का है वहां का जो न्यूजिलेंड है वहां का मूल निवास है और यहां पर आपको दिखा आ सकता हूं मैं काल गूडी वोल्डर और कूल गाड़ी काल गूडी जो है आपके प्रमुख खाने और कूल गाड़ी यहां पर प्रमुख किसकी खाने आपकी सोने की खाने पस्चमी पठार वाले छेत्र में और महादीप के अगर पूर्वी बाग की तरफ जाए यह आपको पूरी बाग दिख रही होगा यहां पर के पूरी बाग में उच्चे उच्ची भूमी तथा उच्चे पठार तथा पाड़ियों की एक पठी है जिसे ग्रेट डिवाइडिंग रेंज कहते हैं चलिए आगे बात करते हैं इसमें बिस्व में सबसे ज्यादा मेरीना मेरीना जो उन है वो आपका ऑस्ट्रेलिया ही उ बूर्ण का नर्याद किया जाता है मैं फिर से दिखा देता हूँ हाँ यहां से माली जिकिसी भी चेत से बूर्ण जो लेकर आई जा रहे है बूल पूर्ण बूल मतलब तो बूल पोर्ट इसको कहते है इस महाधी पर कुछ चेत्रों में नहीं पाए जाते हैं जैसे कि कंगारू, कौाला, प्लेटीपस यह कुछ फिर्मों को यहां पर जीव हैं यहां पर देख सकते हैं यह बताते हैं सुना जाता है कि यह पहले बतक का पूरवज है ठीक है बतक बतक का यह लिटेस्ट वर्जन है बतक जो आकरती थी यहां पर पानी की कमी होने के काड़ इसने अपने आपको इस तरह डाल लिया की अब यहां पर पानी की जगए बैसे भी छेतर में चलता है कि चोंच बगएरा और यह तैरता भी पतक की तरह यह ठीक है तो प्लेटीपस यहां पर आप देख सकते हैं कौाला आप देख सकते ह इंगारू ठिक और शेलिया में सीतोस घास के मैदानों को डाउंस कहते हैं बरसा की कमी के काड़ इस महादीप के चार परसेंट भाग पर ही खेती होती है मैंने बताया था इस महादीप पर लगबग करीब पांच से च्छे मारे विस सल हैं इसलिए इस महादीप को या इस देश को हम क्या कहते हैं सूखा प्यासी भूमी का देश या महादीप कहते हैं ठीक है और तरस जल संदी आई यह मैं आप लोगों को दिखा दू टॉरस बेटा हो जाजूं हां यहां पर है यह न्यूगिनी पापुआ न्यूगिनी और यह है आपका अफ्रीका इसके बीच में टॉरस जल संदी है ठीक चलिए टॉरस जल जल दिखियों के बारे में आप लोगों को पता चुका हूं यह आपका आरफ्रा सागर और पापुआ की खाड़ी को यह कोरल सागर को मिलाने वाली यह टॉरस जल संदी जल को ठीक चलिए और देता है न्यूगिनी की ने तता तस्मानिया के पीच में यह हो गई आपके ऑस्तियलिया महादीब के बारे में जो भी जानकारी थे थे ठीक है चली आगे बात करते हैं कि इस ताल अवरुद देस्टों के बारे में बात कर लेता है लेंड लॉक्ट कंट्री लेंड लॉक्ट मतलब वह इस तर अवरुद अलग से मैं एतली बताया कि सब्सक्राइब के एक बारान कंफीजन पैदा नहों कि मैने बताया है सब के बारे में मैंने पढ़ाया है हर चीद के बारे मैं चाहएं वो नदियां हो कि सी बीदेश की कि सी माधीब की जाहें आप केबल बेस आप लोगे ही तयार किया है कि आप माधिएप को आखे मंद करें कि पूझार रहे हैं कि इस तरह फिया गाँ फिर आपका अफ्री का हो जाए एस्या महादीप के सबसे ज्यादा पूचा जाने बाले देश जो है बो है लाउस इतना ज्यादा पूचा जाता है कि जब मैं पुराने पेपर देखता हूं तो लाउस तो होता ही होता है कहीं पर हो नहो लाउस तो हो नहीं होना होता है उसमें ठीक है तो आई सबसे पहले हम यह थाइलेंड और म्यामार तो म्यामार अगर इस तरह से देखें म्यामार चीन और वियतनाम यहाँ पर अगर राजदानी की पैसे जरूरत नहीं है ठीक है और आपका कंबोडिया और यह थाइलेंड इनकी वैसे राजदानी भी बहुत जरूरी है म्यामार की जो राजदानी पीयदा है व्यतनाम की राजधानी हनोई है और आपका थाइलेंड की जो राजधानी है बैंककोख है कंबोडिया की पैन है नाम पैन है ठीक है चलिए दूसरा देश देखते है नेपाल नेपाल जो है आपका किन-किन देशों से सीमा बनाता है तो आईए देख लेते हैं ये तो चीन से तो मिला नहीं बना रहा है आपका थिम्पू यानि की भूटान से नहीं बना रहा है यह त्यान रखना भूटान से सीमा नहीं बना रहा है भारत से सीमा बना रहा है तो भारत और चीन से यह सीमा बना रहा है चलिए कजाकिस्तान के बारें बात की जाये तो कजाकिस से जिसका सीमा नहीं बनाता क्योंकि जो केश्बियां सागर आलए नहीं वो एक जी लेए ठीक है तो चलिए बुटान भी एक landlocked country है भुटान को इनके देशन सीमा मना रहे तो भारत और चीन से सीमा बनाता है आप कहेंगे बंगलादेश से बंगलादेश से सीमा नहीं बनाता है यहीं सीमा साधा नहीं करता भुटान की राज़ानी थेंपू है ठीक है चलिए अफगानिस्तान के बारे country है यहां कहा है इस्थाल अवरूस देश है किन-किन देश सीमा बना रहा है बारस से तो बनाई रहा है जो कि आपका बारस से किस से बना रहा है पाक अधिकरत कस्मी से नहीं प्रत्या चुरूप से बना रहा है प्रत्या चुरूप से नहीं मना रहा है पाकिस्तान से सीमा ब बारे में देख लेते हैं आपर ऑजर वैगान और यहाँ पर एक देश है जिन्को हम केते हैं beat alone की राजदानी भी है तो आजर बैङजान से राजदान बनाने वाली जो है सब उजवेकिस्तान आपका कजाकिस्तान तुर्कमेनिस्तान तजाकिस्तान ठीक है और किर्गिस्तान से सीमा साजा करता है अफगानिस्तान से भी करता है किसी चलिए उजवेकिस्तान के बारे बात करें तो किर्किस्तान जो है वो आपका चीन से सीमा साजा कर रहा है कजाकिस्तान से गिरा हुआ है टजाकिस्टान से गिरा हूए और उज़ुवेकिस्टान से भी गिरा हुआ है इसके बाद मंगोलिया के बारें Annual बात की जाए तु मंगोलिया भी आपका इस्था लब्रस देश से और उजुवेकिस्तान से और किर्गिस्तान से भी सीमा साजा करता है इसके बाद तुर्कमेनिस्तान की बारे में बात की जाए तुर्कमेनिस्तान आपका यहां पर देखेंगे इरान से सीमा साजा कर रहा है और आपका उजुवेकिस्तान से और अफगानिस्तान से सीमा साज हो गए थे यानि कि यहां का जगड़ा चलता है इजरायल वाले चेस से और यह सीरिया वाले चेसे यहां पर हमारा मारपीट होती रहती है आपस में तो यह विचारा ऐसा देश इसको हम साय जहां तक अंदाज इसको कहते हैं without land country यानि कि देश तो है लेकिन इसका कोई अपना खुद की जमी नहीं है विचारे घर से वेगर हो गए है इसके बाद एक और बात कर लिए आए ना ना नार गोना करावाख जो है अजर वैगान के अंदर ही एक देश बना दिया चोटा सा हो तो जिस तरह से बहुत भारत देश को तोड़ने की जब बात करते हैं उसी तरह से अजर वैगान में कुछ कीड़े पैदा हुए अजर वैगान में जब कुछ कीड़े पैदा हुए तो उनने क्या कर दिया अजर वैगान के अंदर ही खोगला कर दिया चेद कर द त्डेशा कि उसके से The ließlich मैं आपको समझना होगा फ्ट्रीब करके सबसे पहले बात करते हैं हंगरी, फंगरी मतलब भूअ भूखा भूखा बूखा देश है यह हिंदी में कंभट नहीं करेंगे हंदी नहीं करेंगमें लोग कंभट कर देगे है इस तरह से भूखा देश नहीं है ये इसका नाम है हंगरी सिर्फ चलिए समझते हैं भूखा देश मतलब हंगरी देश राजधानी के बारे बात करते हैं दो बुढ़ा पेश्ट इसकी राजधानी है किन-किन देशों के सीमा साजा करता है यूक्रैन से रोमानिया से सर्विया की राजधानी बेल्ग्रेट से ठीक है बेल्ग्रेट सर्विया से करता है और आपका क्रोईशिया से सीमा साजा करता है और स्लोवाकिया से करता है और स्लोव और स्लोवनिया से ये प्रमुक्त देश है इससे सीमा साजा करते हैं बैटकन सेटी जो है आपका इटली के अंदर मिन्स्क है मिन्स्क ठिक मिन्स्क जो स्कते मिन्स्क ठिक तो इसकी जो राजधानि का है किन किन देजों से सीमा साजा कर रहा है आपका रूस से यूक्राइन से पोलेंड से आपका लिथवानिया से और यहां पर देखेंगे लात्विया से लात्विया की राजधानी रीगा है लिथवानिया की राजधानी विल अस है ठीक है विल अस है आपका जो यहां पर देख लुहमा जाब लगाता हूँ आपका कोशोवा जो देशहागा इसका ठीक नीचे दोने दक जाएगा इसके सीमा करें कर लुक्रारया एका अल्मानिया ठीक है इन देशते हैं इसकी आप बात करते हैं सरविया सर्व्या में मैं आप ल trail डिखा जयता हूँ यहां पर आपको एक देश दिख जाएगा यह है सर्विया, सर्विया आपका रोमानिया से घेरा हुआ है, सर्विया की राजधानी भी बेल ग्रेड है, रोमानिया की राजधानी बुकारेष्ट है, ठीक है, तो आपका रोमानिया, बुल्गारिया, कोसोबा, कोसोबो, और यह को जोम करके दिखा जिता हूं माल दवा ऑपका यूक्रेन और आपका रोमानिया से गिरा हुआ की स्लाओं ठीक आपका पहर बारे बात कर ले तक हुआ तो ऑस्ट्रिया किन इस चत्रों से गिराई है कि इस अस्पर शेक गडगराजी के अर्मेनिया के बारें बात कर ले तो अर्मेनिया भी एक इसके बाद चेक गडराजी के बारें बात कर लेते हैं चेक गडराज छोड़ा ज़रूरी है इसको अलकास देख लेता है Switzerland आपका Germany से सीमा साजा करता है France से है, Italy से करता है और Australia से सीमा साजा करता है Luxembourg की बात की जाए तो Luxembourg मैंने आपको बताया था यहाँ पर कुछ देश हैं जो कि यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ नीदरलेंड, नीदरलेंड के बाद Belgium, Belgium के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं Luxembourg, Luxembourg की राज़ानी से आपका Luxembourg सिटी है आपका स्लोबाकिया जो है वो भी एक इस्तल अबरुद देश है स्लोबाकिया जो आपको यहाँ पर देख जाएगा स्लोबाकिया यहाँ पर देख रहा है पोलेंड इसके उत्तर में है इसके पूर में यूक्रेन है यहाँ पर देखेगा आपका हंग्री और यह ऑस्ट्रिया देख जाएगा ठीक है सेन मारीनो जिसको हमें यहाँ पर जनूर नहीं है बस हम यहाँ पर यह जेख लेंगे स्वीजी लेंड को हम बाद में देखेंगे, पहले हम देखते हैं, जांबिया, जांबिया कहां पर है, आईए मैं देखा देता हूं, जांबिया, इसको हम उत्तरी रोडेसिया भी कह देते हैं, किसको जांबिया, कहां पर ये जांबिया, जांबिया की राजधानी क्या है, दूसरा जो देश है उसको हम कहते हैं बुर्किना फासो बुर्किना फासो को अपर बोल्टा भी कहते हैं अब बुर्किना फासो कहा है आईए में देख लेता हूँ बुर्किना फासो ठीक ऊपर में चले जाएंगे यहाँ पर आपको देखेगा बुर्किना फासो या फासो ठ ठीक है इसके कौन-कौन देस हों से गिरा हुआ है नाइजर माली कोष्ट इडिए आईवरी और यहा पर गान沏से भी गिरा हुआ है यहां पर टोगो से भी गिरा हुआ थिक है चलिए इसके बात कर रहे रवांडा के बारे में तो रवांडा जो है आपका मैं जूम कर देता हूं बिटा रवांडा युगांडा के ठीक नीचे होना चाहिए रवांडा यहाँ पर आपको एक देश देखे का रवांडा रवांडा जो है ज़रूरत नहीं है किन किन देशों गिरा हुआ है चलिए छो उपर आजाएगा माली भी एक हिस्ताल अबूस देश है इस्ताल अबूस देश में आपने वह बता चका हूँ ऐसे देश जिनकी सीमा किस से न लगती हो वह क्या गोलते हैं समुद्र तर से न टचे कर दियो चलिए तो माली कि इनकी देश सीमा साजा करता है अलजीरिया नाइजर बुरिकेना फांसो माली की जो राजदानी है बमाको है बमाको प्याने की जब गाउं में कहते हैं दमाको तो उसी का उल्टा करतो दमाको क्योंकि बं करते हैं इसके बाद बात करते हैं बोस्तवाना आपको यहां पर देख सकते हैं बोस्तवाना दच्छडी अफ्रीका गोत्तर में बोस्तवाना जो राजधानी है तो गैबो रॉन है ठीक है कौन-कौन से देश्टों से घिरा हुआ है जिमबाम्बे नामीविया और बात करते हैं लिसो हमने बतायाता अफ़रिका महादीप के का एक देश है उसको कहते हैं क्या ले सेथो उसके बाद उपर बढ़ेंगे तो अफरीका महादीप में एक और देश्या गेंद च्वाजी लेंड ऐसंदी यही जकी आपका मोजाम्बेक और यहां पर से घिरा हुआ जो कि यह लेगों ऑट करते हैं गर companies का दच्षडी सूरान से गिरा हुआ है इसके बात करते हैं नाइजर के बारे में नाइजर आपका यहाँ पर है नाइजर जो है एक इस्तल अब्रोथ देश है अलजीरिया लीबिया चाड और नाइजीरिया और बुर्गिना फांसो से गिरा हुआ है यहाँ पर बेनिन से भी ग करते हैं तो यहां पर केंद्री अफ्रीका गड़राज जो आप देख सकते हैं मद्र अफ्रीकन गड़राज जो कि बांग विइसकी राज्धानी है क्यों किन धेसे गिरा हुआ है दच्षुडी के बारें बात करते हैं दक्षडी सूुडान भी आपका यहां पर इस्तल अभूद देश किस hahम अफिरीका महा दीबाों चैली बात करते हैं दक्षडे अमेरिका के बारे हैं, डछ्छ अमेरिका में सिर्फ उस दो देश हैं जो इस्थल अभूरुत देश है जो कि बहुत ज्यादा important हैं, सबसे पहला जो आता है Bolinia Bolinia जो है इस थल अभूरुत ने यहां ब्राजिल से गिरा हुआ है परागवे सीमा साजा करता है अर्जेंटीना से चिली से और पेरू से घिरा हुआ देश है इसके बाद दूसरा जो देश है उसको हम कहते है परागवे परागवे जो है इसकी राजधानी बात अगर करें तो असू असू सीन है बोलिविया की राज से और बोलिविया से यह क्या करता है सीमा साजा करता है ठीक है तो यह हो गए आपके इस तरल अवरोज देशों के बारे में जो भी चानकाली थी बहुत इंपोस पांता है बॉस्ट जाहर वारी सिसे रिखात ज्यादा इंपगरण करते हैं भास के मैंदाने समझ लेती हैँ और इनको ळास लेंड़ी कहते हैं तो देखते हैं गास के मैं अएक सडेव फेवरेती लगाथ हूं अब विसे आप लोगों का नहीं है मेरा प्रॉट धेव अप्रता हूं भलेक पर यहलुह समझ में आता है छलिक समझते हैं घास के मैदान क्या होते हैं घास यांद जानते यह घास है Ռहाँ चाहिते हैं सबसे पहले हुड खक्रफ हो सीतोष कटवंदि ग filters क olsun कि म्यातर कि मीधन आंस ले कटवंदि इस वीन समझते हैं सबसे पएले पानी में चलिए मैं भी जाओंगा जीवन सोचना है आप काई डूब होंगा मैं भी आप उसमें चलूँगा चलिए तो इसके इनको यानि कि उस्ट कट्वंदी घास के मैदाने इनको अलग-अलग नामों से जाना जाता है कन्फीजन न पैदा हो इसलिए मैंने बिल्कुल साधर भासा में अलग-अलग कर दिया है मैप में कर दिया है कन्फीजन न हो उनको किस रूप में और कांप किन देसों में क्या क्याते हैं बिल्कुल कलियर कर दिया ठीक है तो मैंने क्या बताया उस्ट कट्वंदी घास के मैद व्राजिल में क्या क्या राते हैं विद्मोजола को लंबिया के मिदotherap क्या का है लाओ देखिय में अभाई लैद लीड्बाट करते हैं मैं थोड़ी से उभड़ी से क्लिषा लेक लिए कमबोज पाई जाते हैं और पाकर लैंद अफेका मैं又 यह मैं ब्राजील ठीक है जो कि आपकी दच्छड मिर्खा महाधीप में ही एक देश है तो मैं जूम कर देता हूं यह इस तरह से सवाना के बारे में यह सवाना जो है उस्ट कटवंदी घास के मैदान है यह जो है कौन से चेत्र में पाए जाते हैं सहारा वाले चेत्र में यह आपका सहारा वाला चेत्र देख लिया जाए सहारा चेत्र और पूर्वी अफरीका चेत्र और पश्मी अफरीका वाला जो चेत्र है यहाँ पर जो घास के मैदान पाए जाते हैं उनको सवाना या करें उच्छड कटबंदी घास के मैदान अफरीका में पाए जाते हैं उनको सवाना कहते हैं यह कौन गोंते चित्रों में होते हैं संपूर इसमें सारा मरिश्टल सामिल किया जाता इसमें उत्री अफरीका हो जाएगा पूर्वी अफरीका हो जाएगा और पश्चमी अफरीका तक ये फैला हुआ है लानोस के बारे में गर बात कर ली जाए तो ये भी उस्ट्री कटवंदी गास का मैदान है दो कि दच्छड अमेरिक दच्छड अमेरिका महादीप के उत्री भाग में अब भया कटवंदी गास के मैदान है मैं मैदान है इसके बाद आपको समझ में आ गया होगा मैं अपमें इसी दिखा है दूसरा देखते हैं सीतोस्ट्र कटवंदी गास के मैदानों की तरह सीतोस्ट्र कटवंदी गास के मैदानों को भी अलग-अलग देसों में या अलग-अलग ना से जाना जाता है जैसे कि प्रेरी जो है घास का मैदान है सीतोस कटवंदी घास का मैदान है जिसे संयुक्त राज अमेरिका या कर यू ऐसे में प्रेरी कहते हैं इसके बाद पंपास जो है सीतोस कटवंदी घास के मैदान है इनको अर्जेंटीना में पंपास कहते हैं जो की द अफरीका का तो दच्छडी भाग है वहाँ पर जिंबांबे में बोस्सवाना में नाम इविया में और दच्छडी अफरीका महादीप में भी ये पाए जाते हैं इसके बाद डाउंस जो है सीतो सकटवंदी घास के मैदान ही है ठीक है डाउंस जो है सीतो सकटवंदी घास के म में यूक्रेन में रूस में चीन के मंचूरिया प्रदेस में यानि की यूरेसिया वाले छेत्र में यानि की यूरेसिया वाले छेत्र में यानि की यूरोप और एसिया के छेत्र में ये पिरमक रूप से पाए जाते हैं ये कैसे होते हैं सीतोस कटवंदी घास के मैदान टैगा जाते हैं, ये मुझे पक्का कंफर्म नहीं हुआ है, कि ये किस तरह के मैदान है, या करें सीतोस कटवंदी मैदान है, या फिर उस्ट कटवंदी मैदान है, ये आप कोई जानता हो, तो मुझे बताएं, क्योंकि मैंजे, कई सारी मैं ने बुक दिखी, मुझे सेलवास के बाल जैसे कि आपका कैनेडा वाले चेतर में, सायुक्तराज जमिर्का यानिकी यूएसे वाले चेतर में, और मेक्सिको तक फैले हुए हैं, अब भईया मेक्सिको कहा है, मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ, यहां पर, मैंने बताया, ब्रद मैदान, यानि कि, आप प्रेडा, सायुक्तराज जमिर्का तथा मेक्सिको में, यह सीतोस कटवंदी घास के मैदान फैले हुए हैं, जिनको हम प्रेयरी कहते हैं, इसके बाद दूसरा जो आता है, पंपास, बी सीतोस कटवंदी घास के मैदान हैं, जो की दच्छिड अमेर्की महादीप में, च्छिड अमेर्का महादीप का दच्छिड चेतर है, इसका मद्दी वाला जो चेतर है, मद्दी वाले चेतर से अर्जेंटीना वाले पूरे देश में, या पूरे चेतर में है, जो गास के मैदाने फैले हुए हैं, जो की बहुत अच्छी कासी यहां पर खेती होती है, यहा पर ये इस्तत है आपका दच्छडी चेत्र में पिरमको जो गास के मैदाने इसकों क्या कहते हैं पंपास कहते हैं जो कि खासकर अर्जेंटीना वाले भाग में पहले हुए हैं इसके आप बात करते हैं बेल्ट्स के बारे में यह भी सीतोस गास के मैदान है यह सीतोस कटफंद बताइजे आपका बुछ तुमाना हो गया पर मुंजांबिक हो गया देच्छड़ अफ्रीका हो गया देच्छड़ अफ्रीका महादीब का दच्छड़ी बाद अफ्री की इस ठिक चलिए डाउंस के बारे बात कर लेते हैं यह है भी सीतोस कटवन दिये गास के मैदान है जो क कि आपके कहां पर फैले हुए हैं आपका अस्ट्रेलिया देश में फैले हुए हैं कैनवरी के अगर बात कर लिए है न्यूजिलेंड के न्यूजिलेंड का यह चो छेत्र है यहां पर जो गास के मैदान है न्यूजिलेंड के मैदानों में पाई जाने वाली गास है यह सीतो चेत्र में यह पाई जाती है, जो कि मैंने बताया संपूरु यूरेसियाई महादी पर विस्तरत है, यह उत्री चेत्र के जो गास के मैदान है, उन्हें हम सीतोस कटवंदी गास के मैदान है, मैंने क्या बताया हूं, मैंने क्या बताया, कि जो आपके घास के मैदान है, इस तर उंने हम सीतो्स कटवंदी गास के मैंदान है उनको हम यह क्या क्या थे बारे में बात कर लिता है अलका ता टेज़ा जो है साइवेर याइष्छेत्र यहां पर टेज़ा की जो है आपके मैंदान पाई जाते हैं तो यह हो गए आपके घास के मैदान जो भी जरूरे थे सीतुर कटबंदी घास के मैदान और उस कटबंदी घास के मैदान चलिए चलिए साथ यो बात करते हैं बिस्तु की प्रमुक नदियों के बारे में तो आएए देख लेते हैं नदियां किस तरह से हम जानेंगे नदियों के बारे में बात करेंगे वो देख लिए मैं बता जाता हूं पहले तुमें आप लोगों को बता दूँ कि नदियां जो मैं बताओं गाइस में जो इंपॉर्टेंट है उनके बारे में बात करूंगा और दूसरी बात महादीपों के आधर पर नदियों को बात रखाए मैंने और तीसरी ब या महादीप की नदिया सबसे पहली जो नदिया उसको कहते हैं यांसी नदी यांसी तो तिबबत के पठार से निकलती है यह आपका तिबबत का पठार और यह इस तरह से निकलती और यह इस तरह से संगाई वाले चेत्र में यहां पर गिर जाते है तिबबत के पठार से न 380 km है जो कि एशिया की सबसे लंबी नदी है इसके बात करते हैं वांग हो नदी इसको पीत नदी भी कह देते हैं आप पीली नदी भी कह देते हैं चो कि आपकी कुलुन कुन लुन परवस रेडी से निकलती है और जाकर यहां पर बैती है कौन सी यलो सी यलो रिवर और इस तरह से आती है और इस तरह से यह आपका यहां पर यह इस तरह से और यहां पर यह एक जगह पड़ती है चेहल चेहल की खाड़ी में अपना जल गिरा देती है कौन सी ने द आपका तिबद के पठार का है ना पर आप देख सकते हैं यह इस तरह से यह तरह से यह में माय होती हुई और यह तरह से दच्षड में आपर प्रिवेश कर जाएगी ठीक है तो फिर से बता जाओ मिकांग ने जोए तिबद के पठार से निकलती है और दच्छडी चीन सागर में अपना जल गिरा देती है दच्छडी चीन सागर कहा है यह आपका दच्छडी चीन सागर में जूम कर देता कि दच्छी चीन सागर में अपना जल गिरा देतीन लंबाय की बात की तो बो आपकी 403 किलो मीटर कीटनी लंबाई है यहां से लेकर यहां तक चार जाव 4403 किलो मीटर कौन कौन कॉन का देसर तो से हो कर जाती है मियामार मियामार थाइलेंड और चीन मैं दिकhasi ताउड इसके वाइब में आमार होती हुए और थाइलेंड होते हुए यह यहां पर अपना जल गिरा देती है चली नेक्स देखते हैं बैसे तो भारत शेतर में मैं आपने हो पड़ा दिये फिर विल्के से जान कर दिए जो कि आपका तिबत बाले पठार से निकलती है वहां पर एक ज देखते हैं लंबाई की बात कि दाए जो उनुटिस सो अटालिस किलूमीटर सिंद्ध के बारें बात की जाए तो सिंद्ध नदी आपकी मांसरों बडील के पास से निकलती है और अरब सागरम अपना जल गिरा देती है इसके बाद गंगा नदी के बारे में हम लोग बात कर चुकि यह बारत का बुगल पढ़ा था मैंने पढ़ाय था मैंने आप लोगो तो गंगा नदी जो है गंगोत्री हिमनस से निकलती हो और बंगला देश में यहां पर लगबद लगबद 2525 किलो मिटर बैती हुई बंगला जिसमें अपना जल गिरा देती है चलिए बंगाली ख बैती हुई इस तरह से यहां पर बैती हुई अरल सावग सागर में अपना जल गिरा देती है कितनी लंबाई में 2620 किलो मीटर आपकी लंबी नदी है इसके बाद करते हैं इरावदी नदी जो है वो आपकी म्यामार में निकलती है म्यामार में बैती है और इरावदी जो यहां पर आप देख सकते हैं यह है आपकी इरावदी माली और यहां पर दो नदियों को मिलने से यह इस तरह से यहां पर आती है और बंगाली खाडी में अपना जल गिरा देती है यहां पर रंगुन देख सकते हैं ठीक है मुहाने पर इसके रंगुन है कहां पर गिरा रही है यह वंगाली खाडी में ठीक चलिए चलिए आगे बात करते हैं चलिए सालमीन नदी के बारे में बात कर लेते हैं सालमी नदी जो है तिबत वाले छेस में किलनल परवत के दच्छिडी बाग से निकलती है यहापर और अपना जल गिरा देती है मैं दिखा देता हूँ आपको यहां पर यह आपका मर्तवान की खाड़ी यहां से निकलती है आपकी चीन में होती हुई इस तरह से आपके मियामार वाली छेत्र में फिरेस्ट कर जाती है और यहां पर आपका मर्तवान की खाड़ी में अपना जल गिरा देती है लंबाई की ब अंबाई है पंच चार्वेनदी देगा दिता हूँ ओब नदी यहां से इस तरह सा जल गिरा देती है जो कि यहां पर उत्तर वारे लेह ठीक है चरेव जोर्डन नधी के बारेब कर लेते हैं यह सुमक्ष्ट जोरता है से यह इस तर इसस निकलती है और उत्तर में बहती हुई बहती हुई बैट बहती हुई यह नहागे फिर आगे यह लौत कि खाड़ी में अपना जल गिरा देती कितनी लंबा यह कि पांच यार चार सो दस किलो मीटर इसकी लंबा ही है इसके बात करते हैं जॉर्डन नदी के बारे में तो जॉर्डन अधी जो है यहां पर दो देश आपको देख रहा हुए यह बैस्ट बैंक इसको हम कहते है फिलिस्तिन नामक देश आपका बैस्ट वेंग कहला था या पश् यहां पर अपना जल गिरा देती चली आमूर नदी के बारे में बात करते हैं यह है आपका यहां पर देख सकते हैं मंगोलिया इस तरह से उत्तर में दक्षड में इसके चीन और इस तरह से यहां से यह वहती हुई और यहां पर अपना जल गिरा देती इसकी लंबाई की बा एक विक्टोरिया ठीक है तो विक्टोरिया जिल से आपकी नील नदी निकलती है और मिस्र में काहरा में पहुंचने के बाद बुमसागर में अपना जल गिरा देती है इसी नदी पर यानि की नील नदी पर एक बांद है जिसको हम कहते हैं आस्वान बांद क्या नामें बांद जिसकों कांगो या जायरे नदी कहते हैं यह अटलांटिक महासागर में अपना जल गिरा देती है इसकी लंबाई की बात की जाए तो 4,371 किलो मीटर इसकी लंबाई है कांगो गड़रा जिसे है निकलती है वह है आपको दिखा तो मैंने क्या बताया यहां पर एक नदी है जिसको हम कहते है जायरे नदी या कांगो नदी दो नदीयों के मिलने से बनती है यहां पर देख सकते हैं यहां पर दोनों नदीया है ठीक है और इस तरह से यह बैती हुई जाती है और यहाँ पर कांगो जाइरे नदी जो है आपका अट्लांटिक महासागर में अपना जल गिरा देती है ठीक है चलिए नेक्ट बात करते हैं नाइजर या तेल नदी तो गौाना उच्छी वुमी वाला जो छेतर है गौाना उच्छी मेंदी वाला यह वाला छेतर है यहां से यह नदी निकलती है और ऐसी बेहती हुई आती है आती है और यहां पर पश्च्वी अफ्री का वाले चेतर मैं और गिनी की खाड़ी में अपना जल गिरादी यह जो कि किनी की खाड़ी है यह पर अपना चल गिरा दीदि है ठीखए चली यह इंदर दच्षड ऐक देस है उसको ल esti Zac Fifth Love Middle Basrem challenge उरंग्वय एत्लांड इापना जिल गिरा देती है इसकी लंबाई की बात की जाए तो दो हजार नो दो हजार बानवे इसकी किलो मीटर लंबाई है ठीक है इसके बात करते है जांबेजी नदी जांबेजी नदी जो है जांबिया में बहती है जांबिया इसी नदी पर करीबा बांध है और विक्टोरिया जल्पिरपात नदी के बारे में बात करते हैं यहां पर मैं आपको लोगों जूम करके पहले तो वो दिखा दूँ और एंज नदी यहां पर देख सकते हैं इस तरह से लुषे तो से निकली है और यहां पर यह अट्लांटिक महासागर में अपना जल गिरा देती है लिंपो पो नदी जो है आपका इसी चेतर में दच्छड अफ्रीका नामक युदे से यहीं पर आपकी नदी बैती है चलिए आगे बात करते हैं इसी में चलिए दच्छड अमेरिका की नदियों के बारे में बात कर लें सबसे पहली जो नदी है उसको कहता है है अपर में दिखा दो इस र JUST की सबसे बड़ी नदी है और यह अगे बात करते हैं पेरू से यहां पर इक जील मैंने यहां से नदी निकलती है culture मेजिती है आपका याँ पर है आपका डного चेत्र कोलंबिया में मैं बहती है कुलंबिया है पर नहीं जो निकलती है और कौनसी नदी में बताई परागवे नदी इस तरह से मोटो ग्रासों से निकलती है ब्राजी से और भैती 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 आपकी पराना नदी में गिर जाती है 2549 किलो मीटर इसकी लंबाई है कि इसकी आपकी परागवे नदी की परागवे नदी मोटो ग्रासों से निकल चलती है और पराना में अपना जल गिरा डिती है ठीक है इसके बाद करते है और है निको नदी के बारे में और ही निको नदी सिहरा परमा परवत पर है आपका बइस वाली चेत्र में अट्लांटिक हो सॉत में अपना आती है C I couldn't और निको नदी यहां पर आप दिख सकते हैं यह और निको का मु合ाना यहां पर ठीक है यहां पर और किस से किस किससे निकलती है सीरा पारमा परवस्टे अटलान्टिक मासाहारम अपना जले गिराती आ कौन-कूनटे देसों से बटी है, कोलंबिया और बेने जला, इसके बाद करते हैं पराना नदी परगना नदी के बारे में यह दच्डि अमेरिका की, भी अमेरिका वाले चिस से निकलती है, यहां पर आप देख सकते हैं, यह है आपका पराना नदी यहां से निकली, यहां इसको परगना नदी भी कहते हैं, यहां पर निकली, और क्या करती है, यह इसी नदी पर आपका इतेपू बांध बना हुआ, मैं आप लोगों दिखा सकते हूं, यहां दच्छडी मिनास गितेस बराजील से निकलती है और अन्द महासागर अपना जटेल है वह गिरा देती है मैं देखा देता हूँ मैं यहां पर आप देख सकते हैं क्या नाम है शैंठ फ्रांसिसको साओ जोनादी है यहां से ऐसी निकलती है और अट्लान्टिक महासागर में अपना जल गिरा देती है चलिए आगे बात करते हैं इसी में ये निसी नदी के बारे में बात कर लेते हैं ये निसी नदी यहाँ पर आप देख सकते हैं ये निसी नदी है इस तरह से आपका यहां से निकलती है इस तरह से और यह उपर यहां पर चेत्र में जाक घरा देते हैं लंबाई की बात की जा तो पांसे आर पांसी किलो मिटेर की लंबाई है यह बात करते हैं बोलका है नदी के बारे में तो बॉलका है जो है बल्दाइपतार स्वाह निकलती है बल्दाइप पज़ार मतलब माहें रूस वा लिकस्वाहLeg Wonder घराझ देती है मैं आपको दिखा दिता हूँ यहाँ पर है आपका बोलगा नदी इस तरह से बलदाई फर्वत से निकली और कैस्पियन सागर में अपना जाकर जल गिरा दिया ठीक है चली आगे बात करते हैं यूराल नदी के बारे में जो यूराल नदी है दच्छडी यूराल पर जर्मनी से निकलती है और काला सागर में अपना जल गिरा दिती है को कर दो भेड़ रहती कर दो जल गरा देती है, ब्लेक फॉरस्ट यहां से आपकी यह बहती वही बहती हुई आ Пर आई और काला सागर में अपना जल गिरा दिया, ठीक है चैले, नीपर नदी के बारे में बात करें तो बलदाई परवत है ये भी जो है बलदाई परवत से ये भी नदी निकलती है कौन सी नीपर नदी रूस वाले चीछ से निकलती है और काला सागर में अपना जल गिरा देती है यहाँ पर आप देख सकते हैं बलदाई परवत है यहाँ पर बलदाई ठीक है या वलडाई परवत इसको बोल सकते हैं तो वल्डाई प्रवस्तियां से निकली और ये निकलती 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 आपके काला सागर में αपना जल गिरा देती है चलिए नेक्ट बात करते है टिक्रिस नदी के बारे में टेरिकिस नदी तो तिर्गेस नदी यहाँ पर आप देख सकते हैं, यह इस तरह से आई तिर्गेस नदी और यह इस तरह से आने के बाद यहाँ पर सत्ट अल-सर अरव नामक जो नदी है, वहाँ पर अपना जल गिरा देता हूं, फिर से दिखा दिता हूं, मैंने क्या बताया यहां पर आप देख सकते हैं यहां पर एक परवत है उसको हम कहते हैं टॉरस परवत यहां से टिग्रिस नदी निकली और सत अल अरम में अपना जल गिरा देती है इसके बाद फरात नदी या यूरो फरात यहां पर यह जो यहां पर लिखा है यू पी एच ए आर टी यहां पर यू और यू जो है वो साइलेंट है तो यहां इसको क्या पढ़ेंगे हम फरात नदी जो है फरात नदी यहां से निकली इस तरह से यह निकली और ठीक है और यहा सत अल अरव नदी में जाकर मिल जाती है फिर से बता जेता हूं कारसुन और मूरत नहरी नदी के संगम से मिली यहाँ पर देखेंगे मैं जूम करके दिखा जेता हूं यहाँ पर दो नदिया हैं इन दोनों के संगम से आपकी फरात नदी बनी और इस तरह से आने के बाद जिस तुर्की वाले चेत्र में है ठीक है मैं आप लोगों दिखा देता हूं यहां पर यह फरात नदी या यू फ्रेट्स नदी इसको पड़ देते हैं यू फ्रेट्स नदी यहां पर एक टिग्रस नदी यह यहां पर गिरिंग ठीक है चली आगे बात करते हैं इस इस परी नदी के बारें बात करते हैं इस परी नदी कहा है बर्लिन में बर्लिन कहा है जर्मनी में तो आयो में आप लोगों दिखा देता हूं यह आपका बर्ल जर्मनी जर्मनी में एक जिगह पड़ती है उसको हम कहते हैं बर्लिन ठीक है बर्लिन ठीक तो इसमें होनी चा अब टेम्स नदी कहां पर है टेम्स नदी लंदन ये इस तरह से ये नदी आई और ये लंदन पर आते आते हैं यहां पर अपना जल गिरा देती है ठीक है इसको एक टाइवर नदी की बात की जाए तो यह भी रोम है रोम मैंने बताया था चपल जैसी या के सेंडिल जैसी पर बात करें तो यहां पर आपको दिख जाएगी एक सीन नदी यह आपका सीन नदी ठीक तो सीन नदी इस तरह से आई और अपना जल यहां पर गिरा दीती है ठीक है और यहां पर इस प्री नदी में आप लोगों को दिखा दूँ इस तरह से बर्लिन से उपर से आती है इस के बाद राइन नदी के बारे में बात करें तो कूलोन से निकलती है जर्मनी में इस्ते था ये बून में भी बैती है आपका जर्मनी में इस्ते था और सुट्डे लेंड में भी ये आपकी नदी बैती हो कौन सी नदी यहां पर राइन नदी में आपनों राइन नदी दिखा आगे बात करते हैं मरे और डार्लिंग के बारे में बात कर लेते हैं यह यह आपका उस्टेलिया महाधीप उस्टेलिया में इस देस है इसको हम कहते हैं उस्टेलिया में दोने दियां बैती हैं जिसको हम कहते हैं एक हैं डार्लिंग दूसरी है मरे जनी डार्लिंग जाकर जब मिले तुरूप से मरे डाद रिंग कहते हैं और यह काई में करते हैं हिंद माहसागर में अपना सल गिरा देती हैं चलिए आगे बात करते हैं सबसे ज़्यादा इंपॉर्टन देखते हैं आपके USA की नदियों के बारे में चलिए देखते हैं उत्तरी अमिर्का महधीब के कुछ परोग नदियों के बारे में सबसे पहली नदी जो है वो है आपकी Mississippi नदी Mississippi नदी जो है Missouri Red Rock अमेरिका में बैती है निकलती है वहां से और मेक्सिको की खाड़ी में अपना चल कि रहा देती है आई यह में दिखा देता हूँ आपको Mississippi नदी यहां से आपकी Mississippi नदी निकली और इस तरह से बैठती हुई यहां पर एक नदी मिली Mississippi में ओहायो और यहां प सागर में अपना जल किरा देती है आफरे सागरрипום में अपना पर आपती है यह में देख सकते हैं यहां से पीस के नाम से हाद से निकली में इस तरह से यह बैठती में केंजे नरिस आपना मुहाना भ्योफ फोर्ड वियो फॉर्ड शागर में अपना जल गिरा कर अकना बनाती है यह पर आप देख रहृः है मैं केंजे की खाड़ी यहां पर एक, दो, तीन, चार, पांच जील हैं, उनमें से एक जील है, इसको हम कहते हैं, ओंटेरियो जील, ठीक है, ओंटेरियो से एक नदी निकलती है, इसको हम कहते हैं, सेंट लॉरेंस नदी, और सेंट लॉरेंस नदी आपकी, यहां पर सेंट लॉरेंस की खाड़ी भी द जिति है तो आ यही दिखा दे तो में कहां है हर्टसन की खाडी इहां पर एक जग़े है उसको हम कहते हैं बो नदी-बो नदी के उत्तरी बाक से सर स rubbish निकली और फटकर बात करते हैं अर्कांशस घी में जाकर अपना जल गिरा देते हैं इसका बात करते हो विसरे हम आपका पोर्टर कंट्री पेंसलवेनिया से निकलती है जो कि एक राज है और मिसीचिपी की नदी में अपना जल गिरा देती है यहाँ पर देख सकते हैं यह आपकी ओहायो नदी और मिसीचिपी में अपना जल गिरा देती है इसके बात करते हैं कोलंबिया नदी कोलंबिया न बताई यहां प्रशान्त मात्यारम अपना जल गिरा से शल के बारे में यहां कि न्यूवर्क सिटी में बействिए प्रशान को पीस देखंगा तो सपाएं वी काफी चोटा है तोогодनों आप लिए-डसान की आप से कौन से चेत्र में बैती है नियोर्क में इसका बात करते हैं यूकॉन नदी जो की बिटिस कोलंबिया राज में कैनेडा में बैती है यहां पर आप देख सकते हैं यूकॉन नदी इस तरह से यूकॉन नदी और यहां पर आपका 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 अलास्का में होती हुई यहां अपना जलव के राद देती है ठीक है 가장 दिकन से निकलती है बिटिस को उलंबिया, राज जिसे जो की कैनेडा में पड़ता है इसको पोन नादी के बारें बात करते हैं बात करते हैं यू से लामक्षथ से निकलती है, यहाँ पर आप देख सकते हैं कौन सी नदी मैंने बताई पोटो मैक नदी यहां पर आपको एक नदी दिख रहे होगी जिसको हम कहते हैं पोटो मैक नदी इसके बात करते हैं नियागरा नदी के बारे में नियागरा नदी जो है ओंटोरियो कैनेडा वाले इच्छे से निकलती है और नियाग नदी कहां पर यहीं पर आपको एक नदी दिख रही होगी वो उसको हम कहते हैं नियागिरा नदी ठीक आगे बात करते हैं एक नदी और है को ले रेड़ो नदी जिसको जो कि आपके नवैदा या नवादा से निकलती है जो कि आपका USA कैनेडा में बैती हुई आपका को लेड़ो नदी पर इस्तित है ठीक है तो यह हो गई हलकी सी जानकारी आपकी नदीयों के बारे में जो भी जरूरीत थी ज्यादा डीप में नहीं गया क्योंकि ज्यादा नहीं पूचा जाता था पस कभी-कभी उसकी इस्तिती पूंच लिया जाता है या फिर उनका देश से नंगल धिया ठीक है आप का मिसिटी पहनी थी कहां से नंगलती है आपका जो अंटेवरिया जील है उससे तरह की छीन कि पलकी पूंच लिगा यह जाती है यहां पर वैसे देखा सकता हूँ मैं आप लोग एक दुच्छीजों रह रही है यहां पर यह नियाग्रा नदी और यहां पर अपना जल गिरा देती है चलिए हो गया यह नदियों के बारे में चलिए आज बात करते हैं चलिए क्रसी एक्रिकल्चर के बारे में बात कर लेते हैं समझते हैं क्रसी को क्रसी या एक्रिकल्चर तो आए देखते हैं सुबार कर लेते हैं चोट पर जानकर इसे आ का रिफ्स के आदे लोग से जूड़ी करियाओं से लगी हुए या नहीं कि आदे लोग किरसी करते हैं मतलब किरसी से संबंधिश Kit llin होती हैं चाहिए फिर वो बड़े इस्तर का उद्धियोग हो जैसे कि आपके मसीन रिसी सम्मद्रें तो खाद निर्माड है या फिर कोई बड़ी फैक्टरी चला रहे तो उनसे जुड़ी किरियाओं से लगे हुए है किरसी के तीन चलाड होते हैं सबसे पहला जो चलाड है उसको हम कहते हैं निवेस यानि कि सबसे पहले निवेस के लिए का करते हैं आप अच्छे बीज लेकर आएं और बना क्याने कि खादें लेकर आएं मसीन दी लेकर आएं उसके बाद अच्छे मजदूर लेकर आएं अच्छे और स कैसे जाई तो सबसे पहले क्या हो गया निवेस हो गया उसके बाद जब निवेस हो गया तो फिर आता है दूसरा चरड़ उसको हम कहते हैं पिरक्रम पिरक्रम में क्या आता है जुताई कराएंगे बुवाई कराएंगे फिर सिचाई कराएंगे निडाय कराएंगे गुडाई क बखालू को बला लिया ठीक है उसको बाद दूसरा था है पर क्रम प्रकर में क्या होता कि जुताई करा लिखेट की गुड़ाई करा रहा है बुभाई करा दी तो इस तरह इस थी कर दिचिझें ठीक है छोटे नंबर पर आता है इन रूबर प्राथा इस सारे कामण होने का को हम कहेंगे output है जैनि कि क्या निकला जिसे कि ग्यों के बीज जो भी है उसको आपका अगर भेड़ पालन करने तो भेड़ आप लून मिलेगी आपको डेरी उत्पादन से संब्देट तो डेरी का दूद बगेरा मिल जाएगा आपको कुपकोट मतलब मुर्गा पालन अगर कर रखा है मुर्गा संब्दित है क्योंकि इसके में भी दौनो प्राप्त होगा आईए क्रसी के प्रिकारों के बारें बात करते हैं बिस्व में क्रसी को भौगोलिक दसान उत्पाद की मांग तता सिरम तता प्रोद्धोगी के आधार पर कई भागों में बांटा जा सकता है या बांटा गया है तो आईए सबसे पहला प्रिकार देखते ह किरसी का उसको हम कहते हैं इस्तानांतरित किरसी या सिप्टिंग एग्री कल्चर इसको हम साधार भासा में जूम किरसी भी कहते हैं जूम बराबर जूम गाना सनाएं उसी तरह से ये किरसी है जूम बराबर ही है यानि कि इसमें जो लोग होते हैं जूम जूम के करते हैं तो आ जंगल डूंड रहेंगे, जंगल में क्या करेंगे, आप पेड़ पौधों को काटेंगे, पेड़ पौधों को जाड़ियों को काटेंगे, उसके बाद क्या करेंगे, उसको जला देंगे, जब वहाँ पर सपाट मैदान निकलाएगा, पेड़ पौधे जला दिये, तारी करेंगे उन जाडियों काटेंगे उसमें आग लगा देंगे और समतल करेंगे उसके बाद वहाँ पर व कवगयर ना करेंगे ठीक है यह ओं यह कार है कि इस परिकलिया को इस परिकलिया को काटना और जलाना या कहते हैं पेरू, कोलंबिया और ब्राजिल वाली छेत्र में तो मैंने क्या पता है दच्छड़ी अमेरिका के अमेजन गाटी वाला जो छेत्र है यहाँ पर जूम किरसी की जाती है इसके बाद यह है आपकी कांगो नदी वाला छेत्र कांगो नदी के बेसन में आपकी जूम किरसी की ज यह आपका कांगों ने दिवाला चित और यह दच्च्चिडपूर एस यह आपर आगा देखार इस तरह से दच्च्च्च्छडपूर एक ठीक है संव्यार गया तो इस क्रसी को अलग लग छेत्रों में अलग अलग नामन से जान जान जानते हैं इस को ईमकिसान ऐसे होते हैं को क्या करते हैं जो कि की अकर रूड़कर जो उपनाने के लिए तक है इसको उसện अंतरत करसी भी कहते हैं या इसको जूम करसी भी कहते हैं चलिए आजे बात करते हैं निर्भाग करसी के बारे में बात करते हैं यह किरसी केवल खेती करने वाले परिवार के निर्भाग के लिए ही की जाती है यह के खेती यह किरसी ठास कर गिनी तर्ट तथा उत्तर गिनी तर तथा भारत तथा चीन के छेत्रों में की जाती है मैं आप लोगों के दिखा हूं किया जाती है क्षीना महाधिप यह स्कती है करूँ जितनी कि जीकता नहीं कर सकते उतना ही कर सकते हैं हूं तो मैं हूँ मेरे पती दोबीगा खेती है याँ दो बीगा जमीन है या दो बीगा जो भी माली ही चेंट है तो उससे क्या कर रहा हून ग्याउ कर लिए ग्याउव कर लिए तो एक या हमwheging मो draks बिस्तरत करशी एकितों की जोतों पर यांतरिक बिदियों से की जाने वाली करशी को बिस्तरत करशी कहते है इसे मलजदूरों का पिरियोग कम किया जाता है और मसीनों का पिरियोग अधिक किया जाता है यहां की जो प्रति ब्यक्ति उत्पादन की मात्रा होती है वह है अधिक होती है लेकिन प्रति हेक्टेर का उत्पादन जो होता है वह है कम होता है इस प्रिकार की खेती प्रेरी के मैदान तता ओस्टेल जन्संग क्या अब में हूं मेरे पाथ 300 विगा है अब जाइसी बात में 300 विगा क्वाम कौनसी अपने 300 हेक्टेर का खीत हैं, तो माल लीजिए विए उसमें बढ़ाँगा तो तीन सो भी का खेत है तो मैं यहां से एक छोड़ से दूसरे छोड़ में जाने पर मुझे कम से कम डेड़ घंटा लगेगा तो मैं क्या करूँगा उसमें मसीनों की जरूत पड़ेगी एक दूसरे चेहर पर जाने के लिए टेक्टर चाहिए या फिर गाड़ यानि की भारत देश में अगर 10 वीगा खेती है तो उसमें जो उत्पादन होगा वो कितना निकला 60 कुंटन निकला यानि की मां लीजिये 60 कुंटन यानि की 6 टन ग्यव निकला लेकिन वही जो अगर हम बात करें अब फिर ऐस्टेलिया वाले चेत्र में या कहें प्रेरी वा पर आ रहा है और जो चैटन गया हूं है चैटन गया हूं है वो चालिस आदमियों पर आ रहा है तो प्रति ब्यक्ति जो उत्पादन है वो तो कम हो गया लेकिन प्रति ब्यक्ति उत्पादन वो प्रति हेक्टेर उत्पादन अधिक है इधर क्या है प्रति ब्यक्ति उत्पाद में बात करते हैं मिसरित करसी क्या होती है मिसरित करसी के साथ मिसरित करसी में क्या होता है क्रसी के जो खेती करते है उसके साथ पसु पालन को जब मिला देंगे तो हम उसको मिसरित करसी कहेंगे एक बात ध्यान रखना मिसरित करसी और मिसरित बुवाई में दोनों में अंतर हो कि मिस्रित किरसी या मिस्रित खेती क्या होती है ये किरसी के साथ या खेती करने के साथ साथ पसु पालन भी करते है ठीक है चलिए भूमत सागरी किरसी के बारे में बात कर लेते हैं तो भूमत सागरी जलवायू में की जाने वाली खेती को हम क्या कहते हैं भूमत सागरी ये कि केता है यहां कि यहां पर सरदियों में अच्छी खास ही वर्सा होती है लेकिन गर्मियों में सुखा रहता हैamed इसलिए यहाँ पर गर्मी तथा सरदियों में अलग-अलग परकार की कह की जाती है खेती की जाती है यह किरसी यानि कि य क्यों कि यह फ्रांस वाले खेत्रOS का खार यह फ्रांस वाले खेत्र में इतरली में ठिक तुर्की में यहाँपर किससे श्युड़ा हुआ है यहांपर तुर्कितित lid दुक्तित अमेरिका की कैसे चूर seeds किनारे है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कैलिफोर्निय राज तो अमेरिका के कैलिफोर्निय राज में इस तरह की किरसी की जाती है कौनसी भूमत दिसागरी यह किरसी चली आगे बात करते हैं बागानी किरसी क्या होती है बागों तता फार्म में की जाने वाली किरसी को या को चेटर में की जाती है सब्सेसे पेहला जो चेतर है उसको हम कहते हैं, लेकर कहते हैं रिखाड़े लेकर इसके बार्ष का जो की बारत वाला चेता है और जर्खड पूर पुरवा तो यह आपका हो जाएगा दख्षिड पूर येसिया वाले छेत्र में आपकी बागानी के सी की जाती अच्छी गाती इसके बाद मद्य अफरीका का गिनी तटी अब मद्य फरीका कौन सा है यह अफरीका महाधीब का बीच का वाग और यहां पर आप देख सकते हैं एक जगह पड़ती है यहां पर है गि जिनी देश है यहां पर ठिक चलिए गहन किरसी देख लेते हैं गहन किरसी होती है गहन मतलब बहुत अधिक तो कम छेत्र में अधिक मात्रा में उत्पादन पैदा करना इसको क्या कहते हैं गहन किरसी कहते हैं यानि कि ऐसे छेत्र जहां पर छेत्रफल क्या है यानि कि ऐसे इंग्लेंड हो गया यहाँ पर छोटा चेतर है ना छोटा से दीप है ठीक है तो आईए देखते हैं मैंने क्या वदा कम चेतर में अधिक पैदावार करना ही गैन किरसी कहला था इसके तहित निश्य दवदी में अधिक से अधिक फसलों का उत्पादन किया जाता है इसके तहि उन्नत बीजों तता कीट ना सके परियोग से यह क्रसी की जाती है यह आपकी जापान वाले छेतर में युनाइटिड किंगडम वाले छेतर में आपका जर्मनी वाले छेतर में खास कर की जाती है जो छोटे छेतर है जन संक्या जिनकी अधिक है उन छेतरों में की जाती है ठ उसमें कितने परसेंट भाग पर क्या की जाती है खेती की जाती है किरसी की योगई तो आधिक किरसी योग की भूमी जो है आपका सब नंबर बन पर आता है बंग्लाजिस कितना है 65% या कहें 65.5% बंगलाजिस का है यहां पर आप देख सकते हैं यह है बंगलाजिस नंबर दो पर आता है माल दोवा माल दोवा कहां पर पढ़ता है यहां पर आप देख सकते हैं यूक्रेन, यूक्रेन के यहां पर आया रोमानिया, यूक्रेन रोमानिया के बीच में एक देश पढ़ता है जो कि यूरोप का है इसको हम कहते हैं माल दोवा है वाग में 10 किलोमीटर का जो भाग है उसस पर किरसी की जाती है तो इसका मतलब यह ह treaties proper किरिसी कि जा सकती है या एक चांग है या कुल चीट पर ले उसमें से 57.6 सरह किसिस की जा सकती है इस के बाद पांच में नंबर या आता है क्लोल ऑ्सक्राम जैसे 57 पर सेंट पार क्या की जा सकती है किसी की जा सकती है चलिया आगे बात करते हैं berryảnुक देशके की माल लग रहते हैं तो सो मैंसे ऐसे मान लिए मान लिए भारत है भारत मैंसे सो लोग रहते हैं और सो मैंसे निन अठाने में या कर रहा है क्या कर रहा है खेती कर रहा है क्रसी पर आधारित इनकी जनते हैं यानि कि पूरा का पूरा क्रसी से इनका सब को चलता है तो वो कितना परसेंट हो गय गिए ठीक है तो आइये समझ लेते हैं मैं यहाँ पर सबसे पहला आया अगा सब्से जो ईदिक जंसंग्या वाला यानिकी यह नहीं क्या रहा हूँ कि मैं सबसे अधिक कुल जो देश वालत जो इस देश है उसको करते हैं मालावी मालावी मैं आप लोगों के दिखा दूँँ यहां पर रही का दच्छ्टे परिगा माधि यह आपका यहां पर मुजाम्बिक मुजाम्बिक के ठीक ऊपर मालावी नामक एक देश आप लोगों को दिख रहा होगा ठीक है तो मालावी में कितने परसेंट लोग आपके किरसी पर राधारित है, 92%, इस वाद दूसरे नमबर परता है, Sudan, Sudan आप यहाँ पर देख सकते हैं, Sudan की जो कुल जनते हैं, उसकी 87% किरसी पर आधारित है, तीसरे नमबर पर आती है, तुर्की, तुर्की को यूरोप का मरीज भी कहते हैं, यानि कि वीमर रहता है, ठेक है, तो आप लोह क तो में तुर्की दिखा दूं, इसको टर्की भी पढ़ देते हैं कभी कभी, यह आपका तुर्की, इस्तामबुल इसकी राज़ा नहीं है, तो तुर्की की जो कुल जंसंग क्या है, उसका 70% किरसी पर आधारित जंसंग क्या, इसलिए तीसरे नंबर पर आती है, चीन, चीन की जो कुल जंसंग क्या है, उसमें 70% जो किस पर आधारित है, किरसी पर आधारित है, चौते नंबर पर आत, पांच में नंबर पर जो है, वो है आपका भारत देश, भारत की कुल जंसंग क्या का, कितने परसेंट बात की जाए, तो कुल जंसंग क्या का, कितने परसेंट बात पर है फिप्टी परसेंट तिक इसका जापन की बात की जापन आपकर देख सकते हैं जापन की थैटी-स फ्रतेंट की अगर बात कर लिए तो फ्रांस जो है आपका ट्विंटी परसेंट भाग पर इस ते दैसका यूएस अयानि की उनाइटि श्ट्यट आप अमेरिका यान की यहां पर यानिकी लंदन वालत च्छेतर है बिटेर वालत च्छेतर है इस पर कितनी इसकी कुल जनसंग है कितने लोग क्रिस्ट पर आदारत है शिक्स पर स्टेंट लूग च्याली चलिए बात करते हैं फसलों का बर्गी करड़ के बारे में तो आई ये देख लेते हैं आप दूसरे तरीके देविकर सकते हैं फूट क्रोप्स कैस्क्रों जैनिक रफदै प्लांटीशन ठीक है आप इसको कह सकते हैं बागानी फसले और हर्टी कल्चर ठीक तो चलिए इसमें आप लोगों बता दूँ सबसे पहले मैं अपने जो बाटे हैं उनके आतर पर में तिनन फसलों के बारे में जो तेल दिए आती है यानी कि जिन से हमें तेल प्राप्त होता है मुंफले, सरसों, तेल ताड और कोकुनेट के बारे में भी हल्की सी बात कर लेंगे ठीक है इसको बार नकदी फसलों के बारे में हमें इसमें बात करेंगे मेरे साब ngunas, घंण, तमबाखू बैसे चाय भी आती है लेकिन हमें चाय के बारे में नगदी फसलों के रूप में बात नहीं करेंगे चाय के बारे में बात करेंगे पे फसलों के रूप में पे चाय कैवा या कॉफी भी हम इसको कहते हैं ठीक है इसको रेसेतार फसलों के बारे में बात करेंगे कौफी और करें दो अब सबसे पहले बात Еकalgic्रेज के बारे में कित Żyip 10s में सबसे जैन्यवांद ग्याओं की क्यी की जाती है यह मुख्य रूप से सीतो सकटवन्द वाले छेतर की फसल है, यह सीतो सकटवन्द वाला छेतर है, यह आपका सीतो सकटवन्द वाला छेतर है, लेकिन यह आपका उस्ल, उसकों सा हो गया, यह आपका करकता मकरेका की बीच वाला छेतर, उस्ल सथा उपोस्ड छेतर में भी यह है फसल की जा ठीक है कियों के लिए आदर सेसाओं की बारे हिम बात क्यरें बारे ही तो इसका जो तापमान है तापमान कितना होना चाह चाहिए ठीक है बर्सा के बारे में अगर बात की जाए तो पचास सेंटी मीटर से असी सेंटी मीटर के बीच में बर्सा होनी चाहिए मिट्टी के बारे में अगर बात की जाए ग्याहूं की फसल के लिए मिट्टी की तो भारी दो मट्या उपजाव काली मिट्टी होनी आविश्यक है अन्य ठोड़ी सरते देख लिए अन्य जो क्या क्या चीज है पकते समय तेज़ दूप तथा सो दिन पाला रहत होने चाहिए और सबसे साधा राता सस्ते मजदूर सब के लिए यह कंपलतरी है आई बात करते हैं उत्पादक छेत्र देख लेते हैं उत्पादक छेत्र गैहूं का नब्वे परसेंट उत्तरी गूलार्द में पैदा किया जाता है और बाकी का दस परसेंट जो है वह है दच्छडी गूलार्द में पैदा किया जाता है बिस्व में सबसे ज़्यादा गया हूं एसिया यानि कि सबसे ज़्यादा गया हूं एसिया महादीप में उसके बाद यूरोप में यहां यहां पर यूरोप है जो कि नहीं दिख रहा होगा, यहाँ पर Europe है, उसके बाद तीसरेने नवर पर जो आता है, वो है आपका उत्तरी101 अमेरिका महादिव, सबसे नमबर गलाफ एसिया, दूसरे नमबर पर और आपक का Europe और तीसरे नमबर पर उत्तरी अमिरीका महादिव, चलीए, क्याओं कि उत यह तरम में च्वार्वा सुन आता चलिए यह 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 जारती जादतर उस तटा उपोसर कट वन्दी चीतर कि जाती है ठीक है आदर्स तथा आदर्स याक है भोगोलत परिस्थितियों के बारें बात करने इसके लिए क्या क्या बिस्चक है तो इसका तापमान की अगर बात की जाए आपका गंदा संदा पानि है आपने क्या किया नाला कोला और उधर पानी उसमें डालके एकदम नाला बंद कर देख़े है इसते नहीं इस तरह कर नहीं पानी एकदम 10,12 होना चाहिए बरसाथ का रह या फिर चाहले फिर किसी भी एहसाद मिशा दै क्यों से हो चाबल की खेती के लिए बहुत अच्छी होती है, मानसूनी प्रदेश कौन सी होती है, जिसमें बरसा अच्छी खाजी होती है, एक मौसम होता है, मानसूनी बाला जिसमें बरसात होती है, तो वो मौसम होता है, जैसे कि आपका जून जिलाई अगर सितंबर वाला जो छेत्र सम चावल की खेती यहां देखेंगे तो 45 डिगरी 45 डिगरी उत्री आचांस के बीच में की जाती है लेकिन इसकी 90 परसेंट जो खेती है 25 डिगरी उत्री आचांस तता 25 डिगरी दख्री आचांस है हमें यसे कह सकते हैं कि इसकी 90 परसेंट केजी करक तता मकर रेका के बीच में की जाती है ठीक है चीन के बारे में बात करते हैं प्रमुक छेतरों के बारे में चीन जो है चीन में एक जगह है उसको हम कहते हैं दान की खेती के लिए पिरसद है चीन वाला चीत ठीक है यह चीन यहां पर एक जगह परती उसको हम कहते हैं चीचवान वेसिन इसके बाद बात की जाए तो भारत में चावल की खेती के लिए गंगा पिरमपुत्र का जो डेलता है वह गंगा पिरमपुत्र का जो डेलता है और उत्तर भारत का जो मैदान है और समुद्री तटी मैदान है यहाँ पर अच्छी खासी खेती की जाती है किसकी चावल की नहीं धान की खेती की जाती है भारत के कुछ वागों में दो फसलें की जाती है जैसे कि तमिलनाडू पेवाली चेत्र में इसके बाद भारत के कुछ ऐस यहां पर तीन फसलें ली जाती है यानि कि साल बर इसकी खेति की जाती है जैसे कि आपका पश्ची मंगाल बाला चेत्र हो गया पश्ची मंगाल बाला यह चेत्र हो गया और आपका असंबाला चेत्र हो गया यहां पर असंबाला चेत्र ठीक है यह तमिलनाडू बाला यहां प की खेती की जाती कहां पर इंडोनेशिया के जावादीब में बंगला देए की बात की जाए तो बंगला देश में जो आपका ब्रbarsú का जाता है क्वोंकि यहां पर जरूरत से अधिक चा बलों यह जाता है अब यह कहेंगे क्यों यहां पर इतनी जिन्सेrations क्या नहीं है जो कि चावलावल खाब सकें तो जरूरत थे कि इसनी जरूरत, उससे भी बहुत अधिक जानों गाए जाता है, इसलिए इसको चावल का देज कहते है ज्वाज्स केते है तो यहाँ पर जो दच्शिडी चेत्र है, यहाँ पर अच्छी खासी धान की किर्सि की जाती है, तो ब्राजील की बारे में भी हिलका बात कर लेते हैं, यानि कि जो आपका मिनने बताई था कि उत्ठिख्डी गोलार्ट और दच्ष्डी गोलार्ड की बीध में, तो दच्ष् नंबर वन पर नंबर वन पर है आपका चीन कहां पर है चीन यह आपका चीन नंबर दो पर है भारत नंबर दो पर उत्पादन करने वाले देश को था भारत नंबर तीन पर आपका इंडोनेसिया है ठीक है फिर से मैं बोल दे रहा हूं नंबर एक पर चीन नंबर दो पर भारत उसको हम कहते हैं मक्का ठीक है बिक्सित देशों में जो मक्का है उसको चारे के रूप में इस्तमाल किया जाता है और जो अब इक्सित देश हैं जैसे की ऐसिया वाला है आपका अफ्रीका महाधीप के कुछ देश हैं तो यहां के जो देश हैं वो इसको जीविका का उनका जन्म की अगर बात की जाए तो उटर्मी का मौसम होता है गर्म , तथा आद्र यानिकि आद्र नमी होती है टिक है बरसाथ बगएरा होते रहते हैं थोड़ी नमी बगएरा पाई जाती है चलिए समझते हैं आगे चलिए उत्पादक देख लेते हैं तो बिस्ट के सभी उस्ट तता उपोस्ट कटवंदी छेत्रों में खेती की जाते हैं जैसी साड़ी तेश्ट के ऐसे माल लीजिए त 30 से 35 उत्रियाजांस व्तीस सेपैसि त्ष्टियाजांस की बीच में आपके अच्छी खाट्झ की किय जाते हैं इसके बाद बात करते हैं USA में उत्पादन देख लेते हैं USA में पूरे बिस्ट में जितना उत्पादन किया जाता है मक्त का उन सभी मेंसे 50% है नफी आदे से अधिक जो उत्पादन यूएस से अखेला करता है जिसमेंसे जो पचास परसंट यानि आदे जो मक्का होगाता है उसमेंसे भी 80% वे चारे के रूप में जानवरों को खेला देता है यहाँ पर मक्का की पेटी मद्ध ओहाईयो से मद्ध नेबरासका तक लगबग 1400 किलो मिटर के बीच में पूर से पच्चिम की ओर फैली हुई है यह चेत्र पैंसलवेनिया केंटुकी कनेक्टी कट आपका मिसौरी इलिनॉइस ओहायो और कंसास राजियों में फिर से बता जाना मैंने क्या बताया आपका जो मक्का की फेटी है नेबरासका से लेकर इस तरह से आपका चले जाएंगे कनेक्टी कट तक कम से कम 1400 किल्यूमेटर चेत्र में फेला हुए है पर मक्का के उत्पाथ के कुछ राज है प्रमक जैसे निवरासका में अच्छी काजी मक्का होगा जाते है कंसात में मिसौरी में इरिनॉस में केंटुकी में ओहायो में पैंसलवेनिया में चीन में यहां पर आप देखेंगे चीन में फेटा और उत्री चीन में भी आपकी मक्का उगाई जाती है ठीक है है इसके बात करते हैं भूमत साघरी छेत्र में बात की जाए है थो भूमत सागरी कौनीट कौन सा है जहां हो जाए है यहां फरूबस घर तो थी मताई जाओं भूमत सागरी ठैसे नच ses WOW ढ़ेंगे आपका यहां पर मिस्र, पूरूब जाए गए इस तरह कुछ देश है ठीक है तो यहां पर कौन-कौन से आपका पूर्तकाल इस्पेन फ्रांस यहां पर इटली ठीक है तो इस तरह कि यहां पर कुछ देश है ठीक आपका यहां पर पीरू और बोलबिया ठीक है तो मैं दिखा जिता हूँ यहां पर बेनेडियसís लया में किया जाता है तो आई यह को कौलंबिया अच्छड अमेरिका देश है और बेनीडी कौमिया धुक्ष पर alkyo अच्छ हथ हुआ जीर लिए तो आईलस की मक्का के उत देखते हैं जो के बारे में बात करते हैं जो का उतपादन देश देखते हैं सबसे पहले देखते हैं जो तो जो का उतपादन करने वाले देशों में रूस प्रिथमिस्तान पर है इतना काफिये जानना नंबर वन पर जो का उतपादन करने वाले देश कौन साय है रूस इतना जानना काफी है और एक दो देस और अलके से बता देता हूं इसके बाद जर्मनी दूसरे नंबर पर है इसके बाद फ्रांस तीसरे नंबर पर है ठीक है इसके बाद आपका कैनेडा आता है ठीक है तो नंबर बन पर रोस नंबर दो पर जर्मनी नंबर तेन तीन पर आपका फ् देशिया में आपका तुर्की और चीन वाला जो भाग है यहां पर कुछ अच्छा खासा जो का उत्पादन किया जाता है चलिए राई के बारे में बात कर लेते हैं राई राई इसका सबसे बड़ा उत्पादक राष्ट जो है वो है रूस नंबर एक पर कौन सा है रूस्ट नंबर एक पर रूस और नंबर दो पर आता है पोलेंड ठीक है राई का उत्पादन करने वाला सबसे प्रमुक देश कौन सा है आपका रूस और नंबर देश पर पोलेंड अन्य भी देश है जैसे कि आपका चीन हो गया बेलारूस कहां पर है बेलारूस कहां है सरमाना नही प्रमुख फसल, बैस्ट फसल, पे फसलों के बारे में, important जाना जरूरी और exam में पूछी जाने वाली, समझते हैं, सबसे पहले पे फसलों में, चाय के बारे में, देखते हैं, बैसे यहां पर सराब कोई नहीं जोड़ेगा कि पे फसल, पे वो भी होती है, नहीं, उसके बारे हैं, चाय की जो फसल है, या कर चाय की जो खेती है, वह उसरी कटवंदी ये छेत्रों में की जाती है, उसके जन्मिस्थान क्या है, चीन को माना जाता है, इसकी खेती, एस या के मानसूनी जलवाई हो देस्तों में सबसे अधिक की जाती है, यानि कि बो देस एस या के जहां पर अच्छी कासी मानसूनी जलवाई हो पाई जाते है, जहां पर अच्छी कासी बरसात होती है, ठीक है, भागोले के स्थितिक बारें बात करते हैं, तापमान समझते के लिए 21 टिगरी Celsius से लेकर 29 टिगरी Celsius के बीच में होना चाहिए यह कमपल सरी है बरसा की बात की खेती की जा सकती है। पिरसे मैं मन और ठंडी तता आध्र दौनव प्रकार की झलवाईूं में आपकी तथा लोगा की परयाप्त मात्रा हो ठिक समझ में आ गया अन्य बातें समझते हैं इसमें कुछ इसकी पतियां साल में कई बार तोड़ी जाती हैं क्योंकि चीन में जो पतियां हैं तीन बार तोड़ी जाती हैं और भारत में चाय की पतियां लगबग 16 बार तक तोड़ ली जा जो परिष्टिती प्रमुक है वो है पहाडी ढाल या कहें मंद ढाल वाली भूमी होना आविस्या के किस के लिए चाय की किरसी के लिए चलिए चाय के उत्पादक छेत्र देख लेते हैं तो चीन में चाय की खेती की सुरुवात हुई थी यानि कि मैंने पताया था चीन का जो हाले चेत्र में यांटी सिक्यांग की घाटी है तता उसके आसपास के जो चेत्र हैं उसमें चाय की खेती की जाती है और चीन में एक छेत्र बोल ला जाता है उसको हम कहते हैं सिक्यांग की घाटी में भी चाय हुगाई जाती है यहां की जो चाय है वो निम्न कोटी की मानी जाती है जाके घटिया क्वाल्टी की मानी जाती है इसलिए यहां पर चाय का उत्पादन केवल घरेलू खपत के लिए किया जाता है यानि कि ज्यादा आयत नहीं किया जाता है ज्यादा निरयात नहीं किया जाता है यानि विदिशों में नहीं पसंद की जाती यह वाली चाय क इसकी चीर में बनी हुई इसका भारत की अग़ बात कर लिए तो भारत में असम में असम कहा है यहाँ पर आप देख सकते हैं यह है आपका असम वाला छेज राजी में असम में नद्शलिंग जल पाई गडी और उत्त्रा इसके बात करते हैं इंडोनेसिया के बारे में तो इंडोनेसिया में जावा तता सुमात्रा के जो आला मुखी परवती चेत्र में इसकी खेती की जाती है यह आपका जावा जावा और यहाँ पर आप देख सकते हैं यह सुमात्रा तो सुमात्रा और जावा में जो जो आला मुखी चेत्र है पार के बारें बात कर लेते हैं देख लिए क्यों क्वह से चत्रों खेती की जाती है भारत-स्री-लंका- इंडोनेसिया- बंगला-धेस जा-पान-कीनिया-номуचाई के सॉक्षप्र. उख. प्रमुख निरयातक बेजने वाले यानिकि-व्या यहाँ पर है आपका जापान, यहाँ पर है आपका केनिया और यहाँ पर आप देख सकते हैं यह है आपका ताइवान ठीक मैं चूम करके दिखा देता हूँ फिर से यहाँ पर आप दच्छले अफ्रीका माधीब का देश केनिया यहाँ पर है इसीया माधीप का स्रीलंका, भारत और आपका यह वंगलादेश, यहाँ पर देख सकते हैं ताइवान और यह है आपका जापान और यह है आपका इंडोनिसिया, यह पिर्मों को निरयातक देश हैं, यानि कि बिदेशों में बेजते हैं, अच्छी काशी यहाँ बिदेसों में भेज देता है यह निरयात जो करता है वह कलकत्ता के वरुंदरगा से करता है क्योंकि सारी जो चाय बगर आती है यहाँ पर कलकत्ता है यहाँ से सभी छेतरों में चाय भेजता है ठीक है चाय के प्रमुक आया तक देसों के बारे भी बात कर लेते हैं यानि कि अ तरफ यहां पर आपका सोविय संग वाला छेट इसके बाद जर्मनी जर्मनी आप लोगों कहां पर दिख जाएगी जर्मनी इसके बाद यहां पर कैनेडा और इसके बाद चैलिया और यहां पर आप देख सकते हैं अफrika माहदीब का मिस्ट ठीक है यह आ आपके पिरमों को आया तक देश हैं USA में दच्छडी USA में हैं दच्छडी चीन में बनने वाली आका पैदा की जाने वाली एक चाय है जिसका नाम है उलंग चाय जो कि आपकी अमेरिका में बहुत पिरसिद्ध है ठीक है उत्पादक और निर्यातक और आयातक मैंने बता दिये कैणिया और देश चीन है दूसरे नंबर पर भारत है चौते वह तीसरे नंबर पर केनिया या केनिया है चलिए कौफी के बारे म बात करते हैं कहवा या कऊफी कि देखते हैं कॉफी के पहले प्रकार देख लेते हैं ठीक है ज्यादा छोटा साय समझते हैं कॉफी दो प्रकार की होती है खास कर वैसे दसी पतास तरह की और होते होंगे मुझे उसके बारे में जानकारी नहीं है मुझे यहां जानकारी लेनी नहीं है मुझे सिर्फ दो के बारे में जाना है कॉफी दो प्रकार की होती है सबसे पहला है अरेविका कॉफी या अरेविका कहवा दूसरे नंबर पर है रोबस्टा कॉफी या रोबस्टा कहवा ठिक समझते हैं के करके सबसे पहला जो है अरेव वो किया जाता है क्या बोलते हैं जितना भी निर्यात जितना भी इधर उता बेजा जाता है जितना भी खरीद परुक्स की जाती है वो सबसे अधिक जितना ब्यापर किया जाता है उसमें 70% अरेविका कॉफी का भाग होता है बाकी का जो बचा वो 30% रोबस्टा होता है यानि स्वाद थोड़ा गडबड होता है लेकिन वो स्वादिष्ट होने के स्वादिष्ट थोड़ी कम होती है लेकिन वो रोग प्रत्रोधी होती है यानि कि उसमें जो सरीर के लिए बहुत तागतवर बहुत अच्छी मानी जाती है रोबस्टा स्वाद के लिए क्योंकि इस दुन लेकिन इह अच्छी नहीं माने जाती यह निमनी स्थर की कॉफी माने जाती है इसकी खेती खासकर अफ्रीकी देशों में होती हैं यह अफ्रीकी देशे यहाँ पर आगे बात करेंगे यह है लेटिन अमेरिका। चलिए बात करते हैं कॉफी की खेती तता ब्यापा सबसे पहले अरब प्राइदीप पर की गई थी अरब प्राइदीप पर प्राइदीप कहा है यह आपका अरब प्राइदीप बाला चेत्र इस चेत्र में की गई थी इसके बाद इसको ब्राजील लाया गया था सबसे पहले क वहां पर उगाई जाती है तापमान की बात अगर करें तो तापमान 15 degree Celsius से 25 degree Celsius के बीच में होना आवजचेक है बरसा की अगर बात कर ली जाए तो बरसा 115 सेंटी मींटर से लेकर 200 सेंटी मींटर होनी चाहिए जो की समान रूप से होती रहे ठीक है ठीक है चलिए आगे बात करते हैं मिट्टी के बारे में बात कर लेते हैं मिट्टी उपजाव मिट्टी जिसमें लोहा नाइट्रोजन तथा यूमस की मात्रा अच्छी खासी होनी चाहिए इसके लिए सबसे अच्छी जो मिट्टी होती है वह है बनी मिट्टी होती है बनी मतलब जो जंगली छेतर होते हैं जहां पर बन की मिट्टी होते हैं वो मानी जाती है सबसे ची इसके लिए एक और मिट्टी होती है जिसको कहते हैं टेरा रोसा टेरा रोसा मिट्टी जो है इसके लिए कौफी के लिए बहुत अच्छी मानी जाती है अन्य जो देख लेते सर्त हैं, के जवाएं, तता सीधी धूप जो होती है, कौफी के लिए बहुत हानिकारक होती है, या कैने नुकसान दे बूसिया, इसलिए पौधों को, यानि की जो कौफी के जो पौधे हैं, उसको किसी की चाया में लगाने चाहिए, जैसे कि आपका केले का हो गया चाया, या फिर मक्का कर दिया जाए, या अमरूत के पेड़ लगा दिया जाए, कुछ भी हो, लेकिन वो चाया में होने चाहिए, समझ में आ गया, ठीक है, क्योंकि इनके लिए सीधी धूप बहुत ही हानिकारक होती चाहिए, तक ही पानी आसानी से नीचे भैकर चला जाए, मैंने क्या बताए, चाय में क्या है, मैंने बताए तक हलका ढाल होना चाहिए, लेकिन कॉफी में तेज ढाल होना चाहिए, जिससे पानी रुके ना, लेकिन बरसा क्या होनी चाहिए, बरसा अच्छी खासी होनी चाह यह चलिए आगे बाहत करते हैं चलिए उत्पादक चैत्र देखेंडने कॉफी का जाज दर जो झेत्र है a यह फित्र के पास होजा गई जाती है छो है ठीक है कॉफी सबसे पहले हम देखते ब्राजील के बारे में सबसे ज्याद सावपावलो पराना एस्पिरीटो सेंटोस तथा मिनास गेराज राज्यों में की जाती है मैं आप लोगों दिखा दूँँ यह आपका एस्पिरीटो सेंटो ठीक है मिनास गेराज सावपावलो पराना और इस तरह के यहां पर कुछ राज्यें इन में की जाती है मैं यहां प बड़े-बड़े कई सो किलो मिटनी कई कई हेक्टेर कई कई सो हेक्टेर में यहां पर कॉफी के बाग लगाए जाते हैं चिनको बड़े-बड़े बागों को हम फजेंडा कहते हैं व्राजील कहवा का या कॉफी का सबसे बड़ा निर्यातक है यानि कि बाहर बेजने वाला य यानि कि चितने कोफी जहां जा वेजी जाती है उसका यानि 100% में 30% अकेला ब्राजील ही पूरा करता है ब्यापार का कुल मांग का ठीक है इस छेत्र का यानि कि ब्राजील का जो सेंटोस बंदरगा रहा है सबसे जयादा निर्याद करने वाला बंदरगा जिसे कॉफी बंदरगा है कॉफी पोर्ट के नाम से जाना जाता है सेंटोज सेंटोज में साव पालो से क्या होती है वो लाई जाती है क्या लाई जाती है कॉफी लाई जाती है कहां पर बंदरगा तक तो जो रोड है साव पालो से जो सेंटो का यहां पर कुछ देश हैं इसमें हम देखेंगे गौटेमाला अलसलवाडोर और कोष्ट्या रिखा और पणामा इन चेत्रों में कोफी का अच्छा कासा उत्पाधन या कर कोफी का अच्छा कासा यहां पर खेती की जाती है इसके बाद अगर बात करें अल्व अल्टा वेरा पाज अल्टा वेरा पाज एक कौफी की किस्म है जो की गौाटे माला के उत्री भाग में होगाई जाती है जो की बिस्म है सबसे अच्छी कौफी में से एक किस्म है यानि कि जो कॉफी है बहुत सारी ब्रैंड होते हैं इसके बारे करें समय के बारे में तो यहां पर आता है क्यूबा हैती और जमैका यह सम्हुले की अगर बात कर ली जाए तो जमयका में एक व्रांड है या कर एक किस्म है जिसका नाम है ब्लू माउंटेन तो ब्लू माउंटेन जो कॉफी है बिस्ट में सबसे उच्छ कोटी का कॉफी माना जाता है अगे बात करते हैं अफ्रीका महाधीब के भी बात कर लेते हैं अफ्रीक कोश्ट पर अच्छी खासी कॉफी की खेसी की जाती है, पूरवी अफ्रीका की तरफ आते हैं, तो पूरवी अफ्रीका में इथोपिया, केनिया, युगांडा, तंजानिया, जैसे छेत्रों में उगाई जाते हैं, और इसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हैं, यह अंग पर अघगाई जाते हैं, और अच्छी खासी कोफी उगाई जाती है, अगर बात करते हैं, यह अनम के बारे में यहाँ पर एक च्चित्राहिशिया काई हैं इसको बैदार्द के जाती है जिसका ब्यापारिक नाम मोचा जो कि कई बार प्हुटा जाता की यह नहां वंगाई जाने वानी कॉस्ट का ब्यापारिक नाम क्या तो उसको में थिरें मोचा ठीक मोचा चलिए उत्पादक देख लेते हैं कहां कहां ओपी सबसे ज़्यादा हुपाई उगाई जाती है तो आपका नंबर बन पर आता है व्यतनाम बेटनाम में आप लोगों दिखा दूगा नंबर दो पर आता है व्यतनाम और नंबर तीन पर कॉफी उत्पादन करने वाले द तुम से चलिए समझते आगे हैं आ कि याक्स देखते नकदी फस्तलों के बारे में तो बिस्त्र Sakandakarika की कि पीछी बात को को स्कृतित कि ठीक चैन्व की की घाटी में हुआ माना जाता है यह कि मा आंदीडिक यह आपका एक छिवे अमे角व क in डिच्छिव कि रिख अमेरिका में तीन देज है कोलंबिया पेरू और ब्राचिल तो कोलंबिया पेरू ब्राजील से आपकी अमेजन नदी बैती है और अमेजन नदी यहां पर अपना मुहाना बनाती है तो अमेजन नदी से बैती है उसको अमेजन नदी की गाटी कहते हैं अमेजन नदी की गाटी में आपका रबड का उत्पादन या का रबड का जन्म हुआ माना जाता है दसाए देखते हैं या जोगले परिष्टिती देखते हैं क्या-क्या इसकी दसाएं सबसे पहले टापमान होना चाहिए आगे बात करते हैं, उत्पादक छेत्र देखते हैं, कौन-कौन से उत्पादक छेत्र हैं, समझते हैं, important सबसे जरूरी, सन 1900, सन 1900 तक अमेजन का जो बेशन था है, अमेजन नदी की गाटी थी, यहाँ पर, अमेजन नदी की गाटी तथा, यहाँ पर मैं आप लोगों को दिख 99% उत्पादन इन दोनों छेत्रों से किया जाता था, लेकिन 50 सालों में याकर, 50-1950 आते हैं, यह जो परसेंट था, यह जो भाग था, वह कितना रह जाता है, मांतर 2% रह जाता है, कितने से 99% से 2% ही रह गया, इस समय कुल रवर का 90% भाग जो है, वह दच्छिडपूर्व अच्छिडपूर्वी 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 अच्छिडप परसेंट कुल रबर का उत्पादन होता था लेकिन सन 1950 आते यह परसेंटेज जो यह भाग जो था 2% रह जाता एसा क्यों हुआ क्यों जो बहुत परस्तिती है कि दच्च्र पूर वेस्या में यह jest बि Howard आसानी से हो जाती है क्योंकि को कांगो का ये बीच का भाग है बहुत दिक्कत आती थी बिराजील वाला ये पूरा छेतर है ये बहुत दिक्कत आया करती थी ये बिलकुल किनारे आता है ठीक है सस्ती जमीन तथा अनकूल मिट्टी यहां पर यहां पर मिर्दा आसानी से मिलती है सस्ते सथा कुसल मजदूर यहां पर पाए जाते हैं यहां पर पाए मिल जाते हैं ठीक है इसके बाद रबर उत्पादन के या कहें रबर उत्पाद एक देशनों के बारें बात करें नंबर बन पर आता है थाइलेंड नंबर दो पर आता है इंडोनेशिया नंबर तिन पर करें हब लेते हैं गंणा यानि की सुहर केन नहीं सुहर केन चलिंदेखते हैं आदर्स वहोगुलिक दस्राओं के बारे में जितना में बताया framework ज़्तना जरूरी उतनी बताऊंगा तापन सबसे अ पहले बात करते हैं कितना 21 degree Celsius से 27 degree Celsius के बीच में नहीं zwana बरसा की बात करें तो एक सो पचास सेंटी मीटर तक बरसा होनी जरूरी है मिट्टी की बात करी जाए तो लावा मिट्टी जो की जावा तता भारती छेत्र में पाई जाती है चूना युक्ट मिट्टी जो की क्यूबा छेत्र के लिए बहुत अच्छी है क्यूबा छेत्र में अच्छी खासी मिलती है ये खास कर रहें लावा मिट्टी चुना युक्त मिट्टी और चलोड मिट्टी इसके लिए खास कर है चलिए उत्पादक छेतर के बारें बात करते हैं भारत में गन्ये की खेती उत्तर प्रदेश तमिल नाडू करनाटक महराष्ट आंध प्रदेश बिहार में की जाते है भारत गन्ये का प्रमुक उत्पादक होने के बावजूद बारत में प्रती हेक्टेयर गन्ये की उपज काफी कम है साथ ही साथ यहांके गन्ये में सुक्रोज की मात्रा भी काफी कम है यानि कि जो मिठास होती है वो भी काफी कम है जबकि ब्राजील, क सबसे अधिक कि अगर बात की जाए तो हवाई लीस एक्टेर गरने का उतपाधन सबसे अधिक होता है तो चलिए मैं थोड़ी ठीक है मैंने क्या बताया यहां पर यह आपका तमिल नाडू यह आपका करनाटक यह आपका आंध्र प्रदेश ठीक और यह आपका बिहार और यह आपका उत्तर प्रदेश यह आपका महराष्ट यह आपके यहां पर उत्तर प्रदेश भारदेश के प्रमुक छेतर हैं दूसर का विसमें ब्यापार नहीं किया जाता है बलकि इससे पहले चीनी बनाई जाती है और उसके बाद इसका निर्याद किया जाता है चीनी का निर्याद करने में क्यों आ पिर्थमिस्तान पर एक हो कि गन्य का कोई निर्याद करता है न कोई आयात करता है उसका काड में न क्या मैं मैं बता दू हलका सार तो गन्ना जैसे कहीं पर निर्यात कर रहे हैं या पिर हम किसी देस्टे मंगा रहे हैं तो गन्ना का जो अंदर जो माल होता है वो होता है पानी गन्ना को जो माल होगा गन्ना माल लीजिए हमने दिल्ली से बेजा पाकिस्तान में साथ से आठ दिन लगए है तो चीनी का लेक्य। कीूबाज का सigne скоро प्रता कि उसमें ऐसी परसेंट जो भाग है एसए होता है यानि के मान लीजिए कुल ब्यापार हहा के मान बारत देसे ने जैसे किसी देस में भारत देस में वहन चतरना चीजन में भाहर बूपर्ज तो इस तरह की चीजें बारत देस क्या खालuscता था चुना क्या भाहर घूत्याई हो तो भाएब देस आए जैसे बाख tutto है 1 है जो percentage है चीनी का हुआ तो इसी तरह से जो क्यूबा है अब क्यूबा वहिया कहा है आए मैं क्यूबा दिखा देता हूँ यह आप आप देखते हैं कूब क्यूबा तो क्यूबा का जो कुल व्यापार होता है उसमें 80% किसका होता चीनी का अन्य नियातक देश के बारे बात कर ल सबसे बहले आता है USA उसके बाद आता है उसके बाद आता है यहाँ पर चार पर आपका जापान और यहां पर देखेंगे विटेन उत्पातिए देख लेते हैं गण्ना उत्पातिफ देश च्थु है सबसे पहला है ब्राजील नंबर बशब्सों सबसे जादा अगम तीम पर mom नीआ जब सो हुआ सकते हैं जो कि दुनिया की सबसे गंदी चीज़ होती है इससे घटिया और इसकी गंदी चीज़ कुछ नहीं होती है लेकिन आनंद बताते हैं लोगा इससे अच्छा नहीं आता है और यह तब तक आनंद लेते हैं जब जिसमें मतलब सो जाता है वेक्ति अमिता के लिए कबर में पहुंच आए तब तक उसके आननंद आता है वह यह चाहता कि जब वह मुर्थने वाला हो तो उसके कबर में भी एक उसके साथ तंबाग हूगा एक पैकट रख दिया चलिए मैंने बहुत सा मेरे खुद का और छोड़ाने की तो यह जो करता है ना उसी पर वीचती है है आप Kr Gunnar包 करता है तो मैं उससे का में चलता हु मंदर लॉत बहुत होता है इतना अचीव लगता है उन्हें वह भी जानते हूंगे क्योंने कैसा लगता है कि इसके बिना कैसे रा जाता हो गांसे तो इससे बहुत प्रभवेंग्वाइंक चीजी इससे इतना दूर रह सके उतना अच्छा है चलिए समस्ते है आई देखते हैं यह मैं देख लेते हैं यह उस तता उपोस्ट जलवायू की फसल है उस लिकट्वंद आप लोगों पता ही है और उपोस्ट को ना ज्यादा गर्मी ना ज्यादा सर्दी ठीक है उपोस्ट के बंदी है जलवायू की फसल है इसका जन्म जो बात करते हैं तो कि United State of America में इसका जन्म हुआ माना जाता है आदर्स दसाइं देख लेने हैं किसके लिए बीडी के लिए तंबाकू के लिए तो वो है अठाइव अठारा डिग्री तापमान के बारे बात करें अठारा डिग्री सेल्सियस तक तापमान इसका होना आवस्यक है बरसा की अगर ब दिटे होनी आवस्यक है ठीक है तम्बाकू के प्रेकार देख लेते हैं तो पुछे जाते हैं तम्रू का सबसे पहला है बरजीनिया कहा कर यह होता है अपका बरजीनिया है यानि कि यह जो USA में एक राज है उसको हम कहते हैं टिक यह आप को यहां पर दिख रहा हुगा तो बरजीनिया की तमग्या को यहां पर कर देख सकते यह यह पर एक जगह पड़ती है उसको कहते है जिर ऐंबे की शिदानि इसको कहते है हरारे ठीक चलिए उसके बाद दूसरी प्रकार देखते हैं तुर्की या औरियंटल तुर्की तथा यूनान में यूनान कौन सा चेतर है ग्रीस और यह आपका तुर्की इन चेतरों में इसकी प्रमख रूप से यह की जाती है ठीक है तीसरा जो प्रकार है उसको कहते हैं जो कि भुखत मेंग्याति यह बताते हैं उसकी कीमत की बारें बात कर लेते हैं प्रकार है यहां पर ठिक तो कापर क्यूबा में तो भीस फिरसद है आपका क्यूबा की सिगार दुनिया में सबसे ज्यादा प्रसद है क्यूबा की सिगार ठिक चलिए उत्पादन करने वाले देशों के बारें बात कर लेते हैं यह बर्जीनिय तंबाकु तुर्कीज ट्रोगेको और य ट्रेट को आगे बात करते हैं लिए बात करते हैं रेसिदार फसलों के बारे में TU iya समस्पंगे सब्सक्राइब बात हम करेंगे उस भूंगा कपास के बारे में तो समझ लिए कपास को देख लिएते हैं कैसे का पर कियाती है इसका उत्पाताध्च देखा इसक इन जादा कहां गाया जाता है कपास की जन्म भूमी है वो मिद्ट को माना जाता है यानि कि अफरीक महढ़ीब का एक देश है उसको कहते है मिस्र यह एकिप्ट इह पर आप देख सकते हैं यहां पर अगद सागर, यहाँ देख सकते हैं यहाँ स्वेज की खाड़ी ओर लाल सागर ठीक है इस दरह से तो चलिए से सपताइस डिग्री सेलस्य oscillos के बीच में होना तुछ के ठीक बर सा की बात कि जाए तो पचास से लेके सौ सेंटिमेटर के बीच में बरसा होना आवश्यक है, मिट्टी की बारे में अगर बात की जाए, तो हलकी तथा उपजाव मिट्टी जिसमें चूना की मात्रा अधिक हो, इसके लिए काली मिट्टी भी सबसे अधिक अच्छी होती है, या हमें ऐसे कह सकते हैं, कि इसके लिए जो मिट्टी जरू जलबाई की बात की जाए तो तेज दूप इसके लिए बहुत ज़रूरी है ताकि रेसे दा रेसा है या कहें जो इसके वो फाइबर होते हैं वो कैसे बने चमकदार तदा मजबूत बने कम से कम 200 पाला रहत दिन होने चाहिए इसके लिए ठीक है चलिए और इस तरी देखते है जो आपकी कपास की फसल है उसके लिए ये बात जरूरी है कि कपास जिस खेत में की जाती है या कहें कपास की फसल के बाद फसल का हेर फेर करना बहुत जरूरी है या फिर हम उसमें बहुत सारी खाद डालें क्योंकि जो कपास है जिस खेत में आप करते हैं उसमें कपास होन दूसरी फसल की जाए और उस फसल के बाद कपास को दुबारा उगाया जा ठीक है कपास की एक वाद ये खास वात यह भी है कि उस्टीची फसल है लेकिन इसको पोस्ट्र यह क्या पताया है क्टवंदी चेत्र कि फसल है जो कि विश्वत रिकाप सबसे अधिक गर्मी पड़ पांब पर का सब्सकिए हैं तप्रभर लम पर पांपर चमकति पर वहां पर कहा रहता है ने फेकंटी थेकंट संबहनी बनती अ का नियम है, कि दोपैर के समय यह रोज होता है कर घंटे-दो घंटे-घंटे-ओने के बाद और फिर सांत हो जाती है तो यह सीजी से बात है कि विस्वत रेका पर कपास की खेती नहीं की जा सकती, क्योंकि बहां बर्सा होती है तो इसके जो रेसी बगए रहा है वो खतम हो जाएंगे, भीग जाएंगे, ठीक है, चलिए, आप लोगो पता है ना कि रजाई है, रजाई क रजाई की बनी होती है, तो आप अंदा लगा सकते हैं अगर रजाई या रूई को बिगो दिया जाए तो कैसी हो जाएगी, एकदम लीथड़ और चीछड़ हो जाएगी ना, चलिए, कपास की किस्मों के बारे में बात करते हैं, कपास यो है, तीन पिरकार की होती है, मद् और चोटे रेसे की कपास, चाली देखते हैं, सबसे बात करते हैं, लंबे रेसे की कपास, ठीक है, इसके रेसे की लंबाई, चार सेंटीमीटर से लेकर, साड़े छे सेंटीमीटर तक हो सकती है, यह सबसे अच्छी किस्म की कपास है, इसको समुद्र दीपीय कपास भी कहते क्या कहते हैं क्योंकि यह जो कपास है यानि कि लंबे रेसी की कपास है वह समुद्री जो जलवाई होती है वहाँ पर सबसे अच्छी तरह से उगाया जा सकता है क्योंकि मैं पिर से बता जाओ मैंने क्या बता है इस कपास की इस किस्म को लंबे वह सरी समुद्री दीपी कपास कहते हैं यहां पर आप देख सकते हैं समुद्र दीपी का पास भी कहते हैं क्योंकि यह किस्म केवल समुद्री जलवाई में ही अच्छे से उगाई जा सकती है इसकी खेती खास कर USA यानि की उनाइटेट इस्टेट और अमेरिका और यहां पर अफ्रीका महाधीब का एक दियत ह है क्या नाम उसका मिस्र तो USA और मिस्टर में खास कर उगाई जाती है दूसरा है मध्यम रेसे की कपास इस रेसे की लंबाई दो धाई सेंटी मीटर से लेकर चार सेंटी मीटर के बीच में हो सकती है इसको या इसकी केती मेक्सिको पेरू तथा पूरवी अफ्रीका में खू क्यरिगों इसे का यह सेंटी मीटर से कम ही गहुती है इसकी खेटी ब्राजीर तथा भारत में की चाती है चलिए नेक्ट बात करते है उते स्टी मीटर से कम होता है उत्पादक छेत्रों के बारे में बात कर लेते हैं तो विस्त का सबसे बड़ा उत्पादक देश जो है कपास का या कोटन का तो वो है चीन यानि की चाइना और उसके बाद कपास का यानि की जो उसके बाद कपास का जो दूसरा निर्यात है कि बो सरी दूसरा उत्पादक दे की दूसरे देश में नहीं बेचता तो कपास का सबसे बड़ा निर्यात की देश की अगर बात की जाए यानि कि विदेशों में बेजने वाले की बात की जाए तो वह है आपका यूएसे तो यूएसे जो है ये विदेश विदेशों में क्या करता है निर्यात करता है दूसरे प McLuki यहां पर कैसे कपास होते लंबे कि कपास यहां पर हो गाई जाती है जो कि सबसे अच्छी मांडी या इसलिए इसकी अविशक्ता अन्य देशों को पर मद्याम की या पर छोटे रेसे के का पास हो आई जाती है अपर क्या करते हैं यह निर्यात करते हैं आंदि सो आपका मिराजील यहां पर देख सकते हैं पाकिस्तान अपर पर飾रिक है और यहां पर अफरीका का एक और देसे है इसको हम कहते है यूँगान ड्योंक्य पूर्वी छेत्र में पड़ता है टिक भारत भी लंबे रेसे का आयात करता है नना कि निर्यात कुई भारत में छोटे छोटे रेसों की कपास उगती है ठीक है तो भारत को जरूत पर्धिया लंबे रेसह की यूकि तो-सपसे होती है इसके लिए उसका क्या करता है अजाती बिदि रेसों से होती है इसके बसकी घ्र siya को एका दिकार प्रिरास का मतलब होता है लावब और कहीं पर इसको नहीं उगाया जाता है यह जो गया यह दख्षिड AC अबाला जो चेत्र है यहाँ पर उगाया जाता है तो आईए देखते हैं आदर्स दसाओं के बारे में बात करते हैं तो जूट के लिए जो आदर्स दसा है वह तापमान कितना होना चाहिए पच्चे डिगरी सेलसियस ते अधिक होना चाहिए यानि कि गर्म ह एम इसको कहते हैं नवीन जलोड मिटी की आज़सेक्ता होती है और डेल टा काقة मिटी इसके लिए बहुत अच्छी होती है चलि उत्पादक छेत्र क्यांतार्ट के बारे में बात कर लेते हैं। उत्पादक शेत्र में अगर बातार्प क की जाए तो भारत में आझेक लेते हैं। भारत में आपका पशीवंगार घूट उगाय जाथा में ही है नहीं है यानिकी जूट चि дрोगाये जाता है उसका सबसे अधिक च्छेत्रपल किस में भारत में है भारत तक बंगलादेश तता चीन मिलकर भारत बंगलादेश और चीन मिलकर पूरे बिस्सो का 95% जूट का उत्पादन करते हैं मैंने बताया था भी थोड़ी देर पहले कि दख्षिड यह और यहां जो छेत्रे इसको एकादिकार प्राप्त है ठीक है जूट का सबसे जूट का सबसे बड़ा यहां सबसे अधिक निर्यात करने वाला जो देस है वह है ब निर्यात करते है ठीक है बात करते हैं उत्पादक दिस नंबर वन पर है आपका भारत उत्पादन करने में नंबर दो पर है बंगला दिस उत्पादन करने नंबर तीन पर को ना आता है चीन चलिए इतना काथी है तीसरा देखते है रेसम रेसिदार फसल है आपकी रेसम फस प्रियर जीदी प्रोटीन के हमना होता है यहां पर आप देख सकते हैं इस तरह से सैतूस के पेड़ पर गाये जाते यह इस तरह से अंडा यह यह मतलब जो कपा जो रेस्म के जो कीट होते उनका अंडा उसको लगा एनदें र को ककुंवे हो और उनको कुकून जो होता है उसको क्या करते हैं निकालते हैं उससे तो है समझते है इसको रेसम की उत्पति सबसे पहले चीन में हुई मानी जाती है रेसम एक पिरकार कि कीड़े से पराप्त होता है जिसको जिन्दा रहने के लिए सूले डिगरी सेल्सियस तापमान बहुत ज़रूरी होती है बैसे इसकी कहानी में अंदाज है उसे लगाया हो सकता है किसे से माल लीजिए जो चीनी बगएरा लोग हैं क्या करते होंगे अभी इनका पता कैसे चला गए या इस आए आरम से फोड़ा फाड़ा और ओमनेट बना ली वहां पर जैसे चुए बगएरा पकड़ लिए ज्यादा परिशान करना चुए तो क्या करते हैं बच्चों को चुए पकड़ पकड़ के उसमें चुए दानी होते ना उसमें डाल दिये और चुए को एक नाम ऐसे करके उसमें बेशन में चुए की पकोड़ी बनवादी कहीं चुए जैसे बच्चा दे देते हैं तो वह क्या करते हैं ज्यादा बच्चे आ जाते ने चुए के तो क्या करते हैं पड़ोस रोड़ उसमें किप्ट करवा देते हैं लीजी सर आप इसके वह बना लीजिए इसी तरह एह सब्सक् dauphin सब्सक Запाष के रचा किर तो दिया दिती उसकी जो बार जूसी निकल virtues Estados मकिर COMरेंज लाखना है जब चूसा तो उसमें है दागा निकल रहे इस तरह से जब उनने देखायर यार्ने दागा रही सिरह है निकल टरख गह निकल रहे इस तरह से जब तो तो निकल रहे हैं मतलब यह कालपनी कानी नहीं मैंने अपनी तरफ से थोड़ा इसमें जोड़ दिया है उसमें दागा निकल रहे थे उन्होंने देखा रहे यह क्या दागा तो उन्हें क्या किया जब यह दागा देखा बहुत मजबूत था अच्छा लगा उसका फिर क्या करने लगे लोग खेती करने लगे कभी कभी क्या होता है कि यह वर काणी मैं नहीं पढ़ी थी केक इखती थे उन्हें खाने के थोड़ी दिख्क्त आ रही थे उन्हें क्या किया यह इस तरह से लिगल ली एक किट वहां के आपकर दो सुप बना लिया तो उसमें आपना लिए तो इ इस विए इस कीडियो को बहुत सालों तक चुपा के रखा यानि कि रेसम का एकादिकार सिर्फ वह सिप चीन को भी प्राप्था पुराने जमाने के बाद है इसलिए जब जिस चेट से ये रेसम ले जाए करते थे उसको सिल्क रूट या रेसम मार की कहते थे क्योंकि रेसम सि चेट रहे उसको कहते है पूर्वी तता दश्चिड पूर्वी छेट फिर से मैं बोल देता हूं देशम का असी परसेंट उत्पादन पूर्वी तता दश्चिड पूरी इस या से इप्राप्त होता है समझा गया जिसमें जापान चीन इटली कच्छे रेसम के प्रमुख न नियातक मतलब बाहर भेजने वाले देश कौन-कौन से मैं बता जेता हूं यहां पर जापान है आप देख सकते हैं इसके बाद यहां पर है आपका चीन यहां पर आपका एक यूरोप में चले जाएंगे तो यहां पर चपल जैसी आकृति का एक दिस है इटली ठीक है तो ज आपान चीन इटली यह विदेशों में बेचते हैं जबकि अपने अंदर मगाने वाले कौन-कौन से आयात करने वाले वह है भारत यूएसे यानिकि यूनाइटिश्ट अमेरिका यानिकि सहुक्तराज जमेरिका और आपका यहां पर एक देख सकते हैं देश जिसकों कहते है है히 France, Europe का यह देश है, France ये पिर मुखा आयातक देश हैं किसके कच्चे रेसम के ठिक उत्पादक देश्टों के बारे में बात कर लिते हैं सबसे No.1 पर आता है उत्पादन करने वालों में तो वह है आपका चीन, No.2 पर आता है भारत, No.3 पर आता है उजवेकिस्तान, मने सबतीन पर आपका उज्वेकिस्तन कैस कि समें उतपादन करने में आयात उन्वेकर ईछिए यह चीज फॉऐतगा इति चले Oh ते इनले फसल के शच्री को में बात करते हैं छिन से तेल पर यह देखते हैं बात करते हैं नाइजीरिया ठीक तो यहां पर आप देख सकते हैं नाइजर के ठीक नीचे नाइजीरिया ठीक है यह नहीं कि इन्होंने क्या किया ज्यादा मेहनद नहीं कि इन्होंने ठोड़ी सी मातरा बगयरा लगा दी और एक नया देस बना लिया नाइजीरिया ठीक तो नाइजर के ठी में Some region applicable में आपको मलेशिया भी दिख जाएगा नंबर तीन पर हैं नाइजीरिया फिर फिसके मों अधीन उत्वादन करने में पांड़ीन नंबर एक पर इंडोनेसिया नंबर दो पर मलेशिया Ctrl dyna. इतना कपी है बस चलिए आगे बात करते हैं मूंग फली इसको पीनट भी कहते हैं और अभी निया संक्रण रोग आगया पीनट बटर खाने का सोब क्या करते हैं हम लोग कीड़ों की तरह हैं मतलब भारती जो लोग हैं असली भारती हैं वो कीड़ों की तरह नहीं जो नाजाज हैं अंग्रेज जहाँ पर गलती से भारत वे आ गए थे उसके बाद वो अपनी नाजाज उला चोड़ गए थे जब वो उइला चोड़ गए तो वो आज भी गर मेह शुझ करते हैं वहाँ की चीजों को इस्ते क्यों घंदी बोल देंगे ना तो हिंदी बोलने में सरम सी मेहसुस आईगी ज तो आप अच्छे लोगों में आपकी किंती नहीं होगी इसी तरह से पीनेट वटर की में बात करूं बहुत अवड़ आ दिया भाईया पीनेट वटर बहुत होते हैं अंग्रेज बन जाते हैं खाके ऑलिवुड की लोग इस्तमाल करते हैं मैंने कि अच्छा देखते हैं अब पीनेट वटर लाए हमने अपनी कुटिया को कहला दिया पीनेट वटर सीजी बात पीनेट मतलब होता है मुझफली मुझफली में ठोड़ा जा घी वगयरा और अच्वड़ा अमने खाया तो थूख द्याक थो इतना गंदा सुआ तो मैंने कभी और भी किसी चीज का नहीं मैं मुंफली नहीं काता पीनेट में अब मैंने क्या किया बहुत मेगा हूं बहुत मेगा है 400-500 रुपे का अब क्या करूं फिर मैंने अपनी कुतिया को कहला है खुतिया मेरी बहुत मट्य हो गई बसे फाइदा करता से तो यह जान पर हो कि इंसान वाली खाने की चीज़ नहीं है पीनेटी नहीं क्यों वहां कि चोचले हैं चोचले क्या होती है चोचले जो अंग्रेज कर ले ना जन भूमी जो है ब्राजील को माना जाता है ब्राजील से यह जन भूमी ठीक है यह है उस्ट तथा उपोस्ट कटबंदी छेत्र में अधिक होगा है जाता है उस्ट लोपोस्ट छेत्र कौन सा हो जाएगा 35-35 से लेकर 45-45 उत्री आचांस के बीच में यह है फसल याकर पर आपका चीझ नमबर दो पर भारत बंबढ़तिन पर यो से इतना काफी है जानने के लिए मुग पसफादिन करने ौर्फ टाइबलये दिक जैब gör को रहा है विजखेटि वोटा है विल्स नंबर तैस्ट नमबर तीन पर अने रहाए जो इस ठीक है उस चली इतना पैस,ि कहते हैं तो आए देखते हैं किस तरह से सोया बीन है उसको हम जगाते हैं ऑडि-खेति क weapons के ήता है कि सोया बीन की और पोस्ट्रय से लेकर सीटो कट्वनने किशेतर नहीं है उतिए सोया बीन की ठीक है उत्पादक देश देख लेते हैं इतना कपी उत्पादक देश नंबर बन पर यूएसे नंबर दो पर आपका ब्राजिल नंबर तीन पर अर्जेंटीना फिर से में बोल देता हूं ब्राजिल आपका दच्छिडी अमेरिका का देश है और जेंटीना आपक यह अन्य है तो सबसे बात करते हैं चुकंदर के बारे में चुकंदर जो है सीतोस कटवंदी जलवाई की फसल है इसकी खेती खासकर यूरोपी चेत्रों में की जाती है जिसमें यूरोपी चेत्र जैसे आपका फ्रांस हो गया रूस हो गया यह कुछ प्रमुक चेत्र है और आ का रूइस सबसे ज़्याद रूट गरण करने वाला जो डेस के चुकंदर का वो रूइस है नंबर दो पर फ्रांस नंबर तीन पर यूऐसे रूज सब्सक्रon door कार यूवा का देस है ठीक है अधिक वर्षा लगवग लगवग 200 cm से अधिक होनी चाहिए और आदर्था भी अधिक होनी चाहिए यानि कि हमाँ हवा में नमी भी काफी होनी चाहिए ठीक क्यासी कौन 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 परिस्थितियां है या क्या क्या आदर्थ जथा है तापमान 25 डिगरी से अधिक बरसा दो से सेंटीमीटर से अधिक और आपकी आदरता भी अधिक होनी चाहिए इसके लिए समुद्री जलबायू सबसे अच्छी होती है ठीक है इसकी किरसी 20 जिगरी उत्री आचांस तता 20 जिगरी दच्डी आचांसों के बीच में की जाती है यानि कि आपको मैं दिखा देत है इसकी आपके रियल की ठीक है जैसी की आप इंडोनेशिय करता देख देख रहे लहें ठीक हो सबसे अधिए कुछ पादन करने वाला जो देस है बहुत है इंडोनेशिया इंडोनेशिया कहा पर मैं ज्ञूं करते हूँ यह इस्या का दच्छिड पूर भी है यहां पर छेत्त में आपको देख सकते हैं यहां इंडोनेशिया नमबर दो पर है फिलिपीन फिल्पीन कि हलका से देख लेते हैं मतस्य या मचली पकड़ने का विवस्ता है वैसे मैं खेट्सी में इसको सामिल नहीं करना चाता है लेकिन क्रसी से संबंधिती ये जुड़ी करिया है तो उससे संबंधित आप लोगों को मैं बता जीता हूं इसके बारे में ज्यादा नहीं जानेंग लेकिन मतस्य उत्पादन छेत्रों के बारे में पहले जानेंगे तो आई समझते हैं बिस्त के प्रमुक मतस्य चेत्र उत्तरी गोलार्द के मद्द आचांसों में इस्तित हैं उत्तरी गोलार्द के मद्द आचांसों में तो यह देखते हैं सबसे पहला जो प्रमुक मतस्य उत्तर पादन चेतर है उसको देखते हैं तो उत्तर पस्च्चिमी प्रसांत महासागरी यह मतद्सच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् तो उत्तर पस्च्चमी थडिये मतस्थ शेतर के बारे में बात करेंगे, ठॉक है तो प्रसांथ महस्चागर का ये पस्च्चमी छेत्र वहिए ईह चेत्想ुततर में बेरिंग साघर से लेकर दच्षिण में फिल्पीन साघर तक यह चेतर फैला हुआ है समझ में आ गया यह संसार का सबसे बड़ा मस्तली उस पाधन करता चेतर है इस चेतर में क्योरो सियोगी क्योरो सियोगी गरम जलधारा जब ओया सियो की ठन्डी जलधारा सागर मिलती है तो इसमें हंसू तट्ट के पास पिलवा किया करें Plankton का 550 होता है जो की मचलिएंग का फिर मौक भय जाना होता है मैं आप लोग कई बार बता रंवाइं कि जहां पर दो धारा मिलते हैं गरम और एक ठंडी जब दोनों का मिरन होता है जब प्रेम होता है उन दोनों का अपस में तो बहाँ पर क्या होती है गर्मी पैदा हो जाती है कि इस तरह की इस्तिती पैदा हो जाती है कि बहाँ पर จะ-ちょっと require मचलियों आने च्छेतरों में मचलियों को आसानी से पकड़ा जाता है कौन कौन बता है मैंने बता है क्योर धारा है जो फड़कर घरम जल धारा जर मिलती है यानि कि स्वरी कि ठंडी जलधाया उपर से आती और हम जलधाया इस तरह मिलत तरह से तयां पर मतस्षेत्र क्या होता है गए कहां पर है हां सुटन सुट कभर हैं यहां पर देख सकते हैं हौंसु चलिए नंबर दो देखते हैं मतस्य पादन चेत्र दूसरा है उत्तर पूर्वी प्रसांत महासागरी चेत्र अब यह उत्तर पूर्वी कौन सा हो जाएगा यह तो मैंने विदर पहले बताया कि यह आपका प्रसांत महासागर प्रसांत महासागर का यह उत्तरी चेत्र यह पू पूर्वी उत्तर पूर्वी कौन सा हो जाएगा यह उत्तर और यह पूर तो यह इस तरह से हो जाएगा ठीक है तो उत्तर पूर्वी चेत्र में कौन सा पड़ता यह आपका उत्तर पूर्वी चेत्र चली समझते उत्तर पूर्वी चेत्र को तो यह चेत्र अलास्का से कैलिफ अनन्हें के तट्के साथ साथ फ्षैला हुआ अलास्का का है यह आपका उत्तरिय अमेरिका महांदिप उत्तरियं अमेरिका का एक ? अमेरिका का ए राज्य है यहाँ पर नुनासा, नुनासा थो नहीं ام तो काफी बड़ा लेकिन अमेरिकास थोड़ा अलग हटके है जो कि कैनेडा वाले भागोलिक छेत्र में हैं तो यहां पर आप देख सकते हैं तो यह अलासका से नीचे चलते चले आएंगे अलासका से नीचे चलते चलते चले आएंगे कैनेडा होते हुए इस तरह से यहां पर है लिवाट नहीं कि सबसे प्रम किया कि यह सालमन दूसरी जो है है लिवट ठीक है बिस्ट की पचार पर सेंट है ली वट जो मचली है यह यह पर क्या की जाती है इसी छेत्र से प्राप्त की जाती है मैं आप लोगों पता चुका हूं अभी यहां पर यह बताने की जबूद ह होती है जब गर्मी पैदा में होती है तो वहां पर प्लेंक्टेंस का विकास होता है जब प्लेंक्टेंस का विकास होता है तो वहां पर मचलियां उनको खाने आती है जब उनको मचलियां खाने आती है तो हम मचलियों को खाने पहुंच जाते हैं और उनको खाने के लिए प थी टतर यह पूर यह पूर्ड यह पर रही इस तरइसे चले आँगे मैं जूम करने सी चलते इप आप लोगों गा करेंकि पर लोगों को कूल यहां पर डिया पर रोंग दीप आप देख सकते हैं तो लोग दीप से नीचे चलते-चले चलते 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 जनाएंगे चलती चलते चलते होते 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 और Atlantic मातागर के 10 des Apostles में घर मैं अpat new forklarland के deep समू तक पहुंच जाएंगे जोकि UK के अंटर गताता यानि यानि कि इस पर किसका रगर है इंब smell Ар मिलतीं है तो क्या होता है यहां पर मतस्य उत्पादन का केंद्र बन जाता causes बैंक तो ब новых-बंक क्या करते यहां कि यह जघरा समुद्र होता है जैसे कि यहांपर देख भी सकते हैं ग्रांट बैंक जोर्ज बैंक ये बैंक फलाना वेंक माता यहां पर मिलते हैं टिक लिए ने कि अटलांटिक महासागर का उत्तर पूरवी चेत अभी मैंने फ़से दिशरगता कि इस तरह से शरम और 25 स multic य२ की फेला हुआ है तो यह पूर्वी चेतर, तो यह है आर्किटिक विरत, अब भया आर्किटिक विरत कहा है, यह है आपका आर्किटिक विरत वाला चेतर, तो यह आर्किटिक विरत से उत्तरी सागर होते हुए, इस तरह से इंगली चैनल होते हुए, और यह यहाँ पर पहुंचा, यहाँ पर है बूमत सागर की सीमा तक फैला हुआ है यहां का जो प्रमुक मतधास चेतर है उसको हम कहते है डॉगर डॉगर वेंग टिक है जो की आपका उत्री सागर में इस्टित एक चेतर है ठीक है इतना काफी है यहां पर जलदारा मिलती है जब जलदारों के Бारें महने देख लिए यह पर आप देख सकते हैं है आ наход पा? गरम जल्दा रहे हैं जब आपा साकर, मिलती है. आपस में जब उनका होता है तो वहां पर डोंको मदों का बेकाज होता है, तो उनको पक्षli एक खाने आती है और मदों को हम खाने पहुंश जाते हैं, और उनको पकड़ कर ले आते हैं कुछ खा लेते परू के नाम यह है इसका पस्षीटर यह चेत्र को फिताए इसको किये रिखते हैं जिसको हम कहते हैं पेरू तर्ट के यह द fig तो दचधड़ी अमेरिका कर पूर्व पूर्व इसक्टड इस चाहिए पूर्व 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 को यह मसलियों और च्छा खासा या जाता है नुकसान पहुचता कि गरम जल्धार तफमन बढ़ जाता है इसलिए काफी हम पर मखिलियूं को नुकसान मिलता है क्योंकि ये विचारी क्या करती है मर कर उपर आ जाती है कि हमारे लिए है बिलकुल बेकार क्यों कि हमारी जो आदत है हम मार कर खाते हैं मरीवी चीज को निखाते हैं सबसे पहला नंबर वन पर आता है चीन जिसको हम कहते हैं चाइना चिंग चौंग चिंग वाला जो देस है उसको कहते हैं चीन नंबर दो पर आता है इंडोनेसिया यह चीन नंबर टीन पर आता यू एसे यहां पर आप देख सकते हैं उध्तर अमिर्सक्रार क्हेश्ज पर पेरू इसके लाज बात करते हैं यहां जो जो नदियों बगयरा से मार लेते हैं तो जाली आइक हो तो इसको ताज जाय की मठीली बोलते हैं ठीक है आई देखते ताजी जली में नमबर वन को ने चीन और नमबर ओपर है भारत चीन हो गए ये मतस्व पाद चेत्र यह हो गया आपका आपका पूरा का पूरा फसलों का बर्गी करण के बारे में ठीक है चलिए आगे बात करते हैं किस किरसी के बिसेस प्रकार देख लेते हैं किस किस तर ऐसे जो किरसी हैं उनके बिसेस प्रकारों के नाम भी देख लेते हैं बात करते हैं एक एक करके सबसे पहला जो प्रकार है उसको देखते हैं सबसे पहला जो है बिटी कल्चर बिटी कल्चर में अंगूरों का ब्यापार उसको हमने टीठ पानी डाला कढड डाली और कईसारी चीज़ डाल लिए उस पर तीचार गुच्छ है करने के बाद हमने उनको खाया अंगूरों का वियापारी की श्थर पर उत्पादन करने के लिए हम बेटी कल्चर कहते हैं ठीक है? दूसरे नमबर पÓर आता है पिसी कल्चर पिसी मतलब जब हम मच्छियां जो होती है सूख जाती है और सूखने के लिए वाद हमको उनको पीस लेते हैं जब पीशने के बाद उसमें मचलियों की जो बड़ी होती है उसमें तेल निकलने के बाद हम उसको क्या करते हैं बूतल में बढ़ कर बेज देते हैं तो उसको PC culture नहीं कहते हैं द्यान रहे समझते हैं क्या होता PC culture ब्यापारिक इस्तर पर किया जाने वाला मचली पालन मचली पालन क्या कहलाता है PC culture कहलाता है इसे जल किरसी एकवा कल्चर भी कहते हैं आईए देखते हैं सहरी कल्चर सेरी कल्चर क्या होता है सेरी कल्चर होता है रेसम उत्पादन की किरिया जिसके तरह सेयतूस आद की किरसीवी सम्मिलित है यानि कि मैं आप लोगों पता चुका हूँ जो रेसम का कीड़ा है वो सेयतूस की पत्यों को खा कर आनंद लेता है जीवन का है और उसी पर ही अपना जीवन पूरा ब्यातीत करता है तो सैतूर रियसम कीट का उत्पादन करने के लिए सैतूर का पेड़ लगाना भी बहुत जरूरी है क्योंकि भैया उसके लिए इस पेसल घर तो बनवा नहीं सकते के वह घर रही हो जाना वाली मोदी जी चला इसमें सेतूर की भी खेती को सामिल किया जाता है ठीक है यृटी कर्चर देख रहे लेयते हैं बयापारी को इस्तर पर किया जाने वाला विविन प्रकार के फालो का उत्पादन होड़ी कल्चर कहलाता है next बात करते हैं चली आरमगरी क्ल्चर के बारें बात करते हैं भी से प्रिकार के बिरच्छों तता जाड़ियों की किरसी जिसमें उनका संबर्धन तता संदच्छडवी सामिल किया गया है जिसमें जाड़ियों तता बिरच्छों किरसी तो कहीं जाती है अच्छी खासी लेकिन कभी-कभी कहता होता है जो कोई पेड़ है कोई जाड़ियों कोई साथ उसके पर लगएंगे और जिसे फिर प्रद पाला आ게 लगए थे उनका क्या करेंगे हम देख़ाल करेंगे ठिक एपी कल्शर के वारे माढ करते हैं तो आग इस थिस तर पर सहध उत्पादन ये तो किया जान किया जाने वाला मदमक्खी का पालन एपी तो मखी का पालन में तो मखी का पालन में सुचता था कि मखी घरों में उड़ती है वो क्या देती है सहद देती है तो गैसा नहीं है मदू मखी ठीक है मदू मतलब मिठा से यानि की आप सहद बोल सकते हैं मदू की मखी तो जो ऐसी मखी जो हमें सहद देती है तो मैं फिर से ब सा दो-çार दो नों ने सेल बना दिया फिर हमने वह एठ लिया और बोबाली जो मक्ही थी हमने दूसरे क्लात्र में रख दी और फिर मैंने डग दिन इस तरह से समझया गया ना जब फिर मैंने डग दी तो बो जो गिलास में उन्होंने दो त्युन बूंदू क्या कर दिया था उनने सेद बना दिया था उसमें हमने चाय मीठी कर लिए ऐसा नहीं उसको हम एपी कल्चर नहीं कहेंगे ब्यापार एक इस तर पर होना चाहिए मदमुक्षियों को कम से कम पैदा करें और जो सेद पादन जि और जिसदिन पूजा करते हैं कभी कभी गुलाब का पेड़ फूल नहीं आया तो हमने पीछे परूऋसी पर हमला कर दिया परूँसी का कुदे और अलका सा गुलाब तोड़ि लाए इस तरह की अरकत नहीं यह अरकत आपकी फूरी कल्चर नहीं कर आए फूरी कल्चर क्या जो बन है, उनको जो पहले से जो बन है, उनको जो खराब है या कि हमें नुक्सान प्रकृति को पहुचा रहे हैं, उनको काड़ देना चाहिए, और वहाँ पर दूर से बन लगाने चाहिए को, कि हम जो इंसान है, वो हर किसी का इस्सा खाना चाहते हैं, पहले तो इंसान इंस चाहिए इससे आप लोगों को बचके रहना चाहिए तो आप इंसान ना बने बलकि क्या बने एक जीब बने जो अपने परियाबर्ड का संदच्छड करता हूँ इंसान मत बनों इंसान बहुत कतरनाक चीज़ होती है क्योंकि उसके अंदर जब इंसान बन जाता ना तो वो सब का खयाल रखता है बहुत जादे खयाल रख देता है सब का खयाल के चक्क्रे में वो दुनिया को नुक्सान पहुंचाने लगता है चली समझते मैंने क्या पता ह संबंदित संबंदितकार क्या कहते हैं सिल्वी कल्चर कहते हैं चलिए वेजी कल्चर देख लेते हैं वेजी कल्चर आपका वेजी से आप लोगों पता ही है वेजी मतलब वेजी टिवल ठिक चलिए मैरी कल्चर मैरी मतलब साधी वाला मैरी नहीं कि मैरी में जिसमें ब्यापा को देशने को पूर्ती यह थी समुद्री जीवों के उत्पादन की किरिया को हम मेरी कल्चर कहते हैं टिक होर्सी कल्चर तो आप होर्सी तो समझी गए होगे अस्व पालन या गोड़ा पालन तो इसके बारे में बताना नहीं है सबारी और याता है के लिए उन्नत पर जाती है गोड़ों और खचरों को ब्यापार इसकतर पर पालन करन पालने की किरिया को हम होर्सी कल्चर कहते हैं यह हो गया कर्षी के पिसे प्रकारों के नाम आके बात करते हैं समझते हैं देखते हैं फिरमुक फसल है फल पिरमुक फसल है फल और उनके उत्पादक राष्ट पिरमुक फसल है तो आई देखते हैं एक एक करके पिरमुक फसल है फल और उनके उत्पादक राष्ट आई देखते हैं सबसे पहले बात करते हैं ग्यों की नंबर बन पर है चीन नंबर ट पर चीन, नमबर टू पर भारत, नमबर थिरी पर इंडोनेसिया, नमबर टू भारत का कितना है, नमबर टू, मक्का की किरसी की बात की जाए, तो मक्का में नमबर बन है, ये 2000 से मैंने डाटा लिया है, नमबर बन पर है, आपका यूएसे, नमबर टू पर है चीन और नमबर मलेशिया नंबर थी पर और भारत का इस्थान चोथा किस में प्राकrito्यष्ट का उत्पारण करने में गणना की बात कि जाये तो गणना में प्रितमिस्थान व्राजीर का दूसरा इस्थान भारत का तीसरा इस्थान चीन का, ठेक है समझ में आगया, इसके बाहरा बाध करते में टम बाकु तो टम बाकु में number one पर चीन यहां पर लिखा हुए है number one पर चीन, number two पर भारत और number three प्राजिल, कपास के बारें बात किया जाए, तो कपास में number one चीन नंबर टू भारत और नंबर थिरी यो ऐसे जूट की बारे में बात की जाए तो नंबर बन पर भारत नंबर टू पर बंगलाजेस और नंबर थिरी पर चीन मुंफली के बारे में बात की जाए, पीनट के बारे में नंबर बन पर चीन, नंबर टू पर भारत और नंबर थीरी पर अमेरिका ठीक है, सोया बीन के बारे में बात करें, सोया बीन मेंने मताया था सोया हुआ बीन कौन, सोया बीन कहते हैं, सोया बीन जो है नमबर बन पर अमेरिका, नमबर टू पर ब्राजिल, नमबर फिरी पर आपका अर्जन्टीना, भारत का स्थान पांचason चले बारत का चौथा इस्तान केला के बारे में बात कर लेते हो केला नंबर बन पर भारत नंबर टू पर चीन नंबर तीरी पर यूगणा और नंबर तीरी पर यूगणा और नंबर तीरी पर बारत का पिरसमिस्तान आलू के बारे में बात कर लेते हैं आलू कचालू कहां गई ते करता भी सुनी होगी तो वहीवाला आलू है तो आलू में नंबर बन चीन नंबर टू भारत नंबर थिरी यू वह रूस ठिक दलहन के बारे में अनी दालों के बारे में बात कर लेते हैं दलहन में नंबर बन पर चीन नंबर टू पर भारत और नंबर थिरी पर आपका अमेरिक टिक जो के बारे माथ कर लेते हैं तो यूरोपीय यूने नंबर रवन पर है रूस नंबर डूपर है और यूक्रेण यूक्रेन आपका तीसरे नमबर पर अगर सिर्फ देश की अगर बारे में बात करें तो जो उत्पादन करने वाला सबसे प्रमुक देश कौन सा बन जाएगा क्योंकि यूरोपीय उनियन यानि कि इसमें कई सारे देशों को जोड़ लिया है तो नमबर वन पर कौन सा है रोस जो का उत्पादन और वैसे अगर यूरोपीय उनियन आता है तो आपको यूरीय प्याइट यूनियन मानता है जुआर के बारे में बात करें जुआर को हम बाजरा भी कह देते हैं ठीक है तो जुआर का सबसे जादे उत्पादन करने वाला जो देश है उसको हम कहते हैं अमेरिका नमबर दो पर है चीन नंबर टू पर है अमेरिका नंबर थी पर है तुर्की भारत पर से कितना नंबर पर आता है भारत पांच में नंबर पर है म और साले म और साले को मिला कर बनते हैं मसाले ठीक है मसाले का अगर बात की जाए मसालों है मसाले के बारे में नंबर बन पर है मसाला इतन बाला इसमें अड़ा नीकरेंगे मसाले मतलब दिमिर्च दनिया-पुदिन इस तरह से ठीका है तो यह उते मसाले से टीक कुछ लोगों को साले से रभए पता है ऐसे करके नहीं करते हैं ऐसे करके तो बो मसाला नहीं होता है नंबर दो पर बंगलादिस नंबर थिरी पर तुर्की संत्रा के बारें बात करें संत्रा मतलब ओरेंज संत्रा नंबर वन पर ब्राजील नंबर टू पर आपका चीन और नंबर थिरी पर अमीर का भारत का नंबर जो है पांच माहें चलिए यहां पर बात करते हैं पौधों की उत्पत्ति पौधों की उत्पत्ति तथा इस्थल सबसे फिले बात करेंगे इस्थल तो आपका उत्तरी अमेरिका के बारें बात करते हैं उत्तरी अमेरिका जो महाधीब है इसमें कौन-कौन से उत्पत् पहे दच्छडी अमेरिका में मुंफली नमबर दो पर आलू नंबर तीन पर सकरकंद नंबर चार पर तम बाकु ठिक इसके उतबाद करते हैं दच्छडी पूरवी एसया के बारे में अगर बात की जाए नंबर आपका गंणा धक्षड पूरवी एसया हो जाएगा ठीक है तो माँ चावल और केला इसी चीत का माले जैता है यूँरोप की बात की जाए तो राई और यूर और जै और यह जई कहा। ंए वो यूरोप बाले यूरोप का माझ कि ठीचीण का बारे मैं को बात की जाए तो चीन में चाय और चो ठीक है शेयर लिए चलिए खनीच संसाधनों के बारें बात करते हैं खनीच त्रत्वी के दरातल से निकाले जाते हैं इनकी पहँचान बहुपोलिक तथा रसायने गड़ों से होती है आए समझते हैं खनीचों के बारें बात कर लेते हैं खनीचों के प्रकार सबसे पहले समझते हैं खनीचों के प्रकार सबसे पहले समझते हैं खनीच तीन प्रकार के होते हैं दात्वे खनीच अदात्वे खनीच और इदन खनीच ठीक है समझ में आ गया आए के करके समझते हैं सबसे पहले बात करते हैं दात्वे खनीच के बारे म और दातिते खनीज में दूसरा वो होता है जिसमें लोहे की मास्तरा नहीं अपाई जाती है जैसे की मैंने क्या बताया सफ जो चनीज और आइक तो आई देखते हैं दात्वीज खनिज को लोह ऐस्क की मौजूद की क्याधार पर दो भागों में माटा जाता है सबसे पहला है लोह खनिज जिन इन खनिजों में लोहे का अंस होता है जैसे कि आपका लोह ऐस्क मेगनीज क्रोमियम आपका निकल टंग्स्टन और कोबाल्ट इन में क्या होता है लोहे की मात्रा या कहें लोह ऐस्क की मात्रा मौजूद होती है ठीक है नमबर दो पर आता है इसी में ही लोह अलोह आयसक ठीक है अलोह खनिज जिन खनिजों में लोहे की उपस्तिती नहीं होती है उनको अलोह खनिज कहते हैं जैसे कि नमबर एक पर आता है तावा नमबर दो पर अलोमिनियम नमबर तीन पर टिन नमबर चार पर सीसा नमबर सा आड़ फर जिंक तो यहां पर दिखा देता हूं तावा अलोमिनियम टिन सोना चांदी सीसा प्लेटिनम और जिंक जो हैं आपके अलोह खनीज में आते हैं ठीक है चलिए आगे बात करते हैं अधात्विक खनीज के बारे में वो खनीज जिन में चमक नहीं होती है ठीक है तो अलग पढ़ेंगे एक एक करके तो फिरसे मतादा जाओं अधात्विक खनीज में क्या-क्या सामल किया जा था जिपसम अविस्ट्रस नमघ घंदक नाइडरेट संग्बर अमर टीया गोक्रेफाइट को हम क्या केते हैं अधात्विक खनीज केते हैं तीसरा प्रिकार जो है खनीजों का वो है आपका खनीज इंदन सब को अलगड़ा बार दूँगा मैं ठीक है खनीज इंदनों में आपका आता है कोईला पेट्रॉलियम प्राक्टिक गैस यूरेनियम थोरियम फलाइन डेम का ताम चीज है ठीक है चेलिए सबसे पहले बात करते हैं दात्विक खनीज के बारे में ठीक दात्विक खनीज को मैंने बताया दो भागों में बाटा जाता है एक होता है जिसमें लोहे की मात्रा होती है और दूसरा होता है जिसमें लोहे की मात्रा नहीं होती है ठीक है तो दात्विक खनीज में हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं लोह यह सबसे पहले बात करते हैं लोह के बारे में तो लोहा एस को लोहे के अंस के आधर पर चार भागों में बाटा जाता है सबसे पहला आता है मैंगने टाइट लोईएसक ठीक है यह सबसे अच्छा लोईएसक होता है इसमें लोए की मात्रा लगवग सेमेंटी टुटू परसेंट तक होती है इसका जो रंग होता है पूरे तरह से काला होता है दूसरे नबर पर आता है hematite आपका लोईएसक यह लोए का सबसे महतपूर शुरोत होता है निकी पूरी दुनिया में इतना भी लोईसक निकाला जाता है वो लोई 사स्की होती है इसमें लोई की जो मात्रा होती है वो 70% तक हो सकती है तीसरे नमर पर आता है जो है लिमोनाइट आपका लोईसक इसमें दातू का अंसी यानि की लोहे का अंसी जो होता है साट परसेंट तक हो सकता है इसका रंग पूरी तरह से पीला होता है या हलका पीला कह सकते हैं ठीक है यहाँ पर आप देख सकते हैं यह लेमोनाइट कोईला इसके बाद आता है सबसे नंबर चार पर जिसको हम कहते है सदा सदा मतलब जानते ना जब फल ले गए उसमें कीड़े पड़ गया है तो ऐसे यह का चौथा जो होता है सबसे घटिया किस्म को होता है जिसको कहते हैं यहां पर आप देख सकते हैं यह यह लो कलर के गेरे में गिरे हुए जैसे कि आपका ऐस्टेलिया दच्छड़ अफर और रूस फ्रांस यू ऐसे और ब्राजील यह पूरे बिस्ठ में जितना भंडार है उसका नब्वे परसंट इन च्छेत्रों में लोहास का भंडार पाय जाता है इनिकि सभी को अगर मिला दिया जाए तो कुल लोहास का जो बंडार है नब्वे परसंट के नहों का हो जाए यह तियसा है फ्रांस और इसके बाद यह आपर वेटेंट और यह स्वीडन है यह और यह यूएसे भी है यह तीन से चार्व पांचे च्छा देस हैं यह प्रुमक रूप से असी पर्सेंट उत्पादन करते हैं पूरे विस्ष में जतना उत्पादन होता है उसका सब्सेंट क खेला जापान ही कर लेता है आयात का मतलब होता है देश विदेश से अपने देश में मंगाना है जैसे कि बारस से पड़ोसी देश है हमारा सबसे फ्रेंडली जो देश है तो उसका नाम है क्या बुलते हैं उसको तो पाकिस्तान नामक जो देश है उससे क्या किया जाता है जै कुछ नहीं होता है चलिए चोड़ दिये उसकी बात है तो पूरे बिस्ट में पैंतालिफ परसेंट कुल आयात का क्या होता है अकेला जापन कर लेता है इसके बाद दूसरे नमबर बाता है अगर अगर बंडार की बारें बात की जाए तो नमबर बन पर जो बंडार है सबसे सबसे अधिक बंडार किसमें आउस्टेलिया में उसके बात दूसरे नमबर बाता है आपका व्राजील यानि कि सबसे अधिक बंडार किसमें है लॉइस का व्राजील नमबर दू में आपका व्राजील नमबर तीन पर आता है आपका रूस नमबर चार पर आता है भंडार के वाले दीज नंबर बन में आता है आपका चीन यानि कि भंडार पर चौथे नंबर पर आता है लेकिन उत्पादन कितना करता है नंबर वन पर आता है उत्पादन करने में इसके बाद जो आपका उसके लिया है भंडार के रूप में तो आता है नंबर वन पर लेकिन बादन करने में इसके बाद रूस आता है पांच में नंबर पर फिर मैं एक बार में बता जिए हो कुछ प्रमुक छेत्र हैं यानि कि देशों में भी कुछ ऐसे छेत्र हैं जो कि लॉइस के प्रमुक उत्पादक छेत्र माने जाते हैं आई सबसे बात करते हैं चीन में चीन में कुछ ऐसे छेतर हैं जहां पर लोईस का अच्छा खासा वहां पर लोईस की खाने या फिर वहां से निकाले जाता है तो चीन में दो छेतर पढ़ते हैं जिसको कहते हैं मंचूरिया मंचूरिया और सांसी चीन में दो छेतर हैं मंचूरिया और सांसी से क्या होता है लो USAY के बारे हम बात करते हैं USA में आपको जो महान जीलों वाला चीफित देगेगा यानि कि जो superior zone है वहाँ पर एक महान जीलों में एक जील पढ़ती है उसको कहते है superior jis so superior jeal के पास में एक मेसावी नामक राज्य हैłem मेसावी नामक से आपका लोह एस निकाला जाता है इसके बाद USA का एक राज्य जिसको हम क्याते हैं Pennsylvania Pennsylvania और मेसावी से क्या निकाला जाता है लोह एस के प्रमुक भंडार पाई जाते हैं Australia की बाद तो अगर की जाये तो ऑस्टेलिया में प्रमुक रूप से जो पिलुबारा छेतर है जो की लोह ए इसके लिए प्रमुक्ष माना जाता है इसके बाद student की अगर बात की जाए student नामक देशते हैं आपका यूरोप में यहां पर आप देख सकते हैं तो student में किरुणा नामक एक छेतर है जहां से लोहे का अच्छा खासा भंडार मिलता है सब्सक्राइब करें पर स्थे निकल आते हैं इसके बात करते हैं इसके बात करते हैं पूर्वेस पूर्वियस पर है यहां पर आप देख सकते हैं ठीक है यह ओग्या लौएस के बारे में कि आगे बात करते हैं मैंगनीज के बारे में सवरा से समझ लेते हैं मैंगनीज का प्रियोग पहले कहा किया जाता इसको समझते हैं मैंगनीज का प्रियोग सुस्कु बैटरी के निर्माण में तथा कांच के उद्ध्योग में इसका मैंगनीज का निर्माण किया जाता है सुस लिए लिए निधीन निर्यातक देश हैं सबसे पहले आता है आपका भारत देश इसके बाद यहां पर उत्रीय द उत्षिर अमेरिक्ma क से ब्राजील इसक्के बाध है यहां , ब्राजीm पर लो आपकोént देश रहे हैं ज document पिर्मुक निरयातक देश हैं यानि कि अपने देश से दूसरे देश को ये भेजने वाले पिर्मुक देश हैं आये विस्त का सबसे अधिक आया तक देश कौन सा है यानि कि सबसे अधिक मगाने वाला बिदेशों से कौन सा है वो आपका संहित राज्य अमेरिका यानि कि USA टि नंबर दो पर कौन सा आता है आपका अफरीका ठिक दश्ट अफरीका नंबर यह आपका का अंगो कर राज यह गयवन और यह आपका गाना यह यह यूएसे ही है ठीक चलिए तावा के बारें बात कर लेते हैं तावा कौन कौन से चेत्रों से उत्पाते किया जाता है आई समझते हैं सबसे पहले तो समझते हैं तावा के प्रमुक आयसक आयसक क्या होता है और बोलते हैं उसको ठीक है जो कि उससे दासु प्राप्त की जाती है तो तावा के प्रमुक आ देता हूं यहाँ पर आप देख सकते हैं क्यू पार क्यू प्राइट पाइराइट मेला काइट और केम को साइट तावे के प्रमुक ऐस्क हैं तावे को जस्ते के साथ मिला कर पीदल तता तावे में तीन तता एलो तीन याई अलूमिनियम के साथ मिलकर कासा बनता है चिली जा लांब야 केनेडा जारे मेक्शको जोसलाबिया यूस जबकि यू वैसे यूश नबी प्रमोग तक देश है और को जस्ते के साथ मेलाकर यहाइज स्टा मतलब जी सिए है आपका तो तावे को जस्ता के साथ मिला कर पीतल बनाया जाता है यहां पर पीतल के बरतन देख सकते हैं और तावे में टिन या ऐलोमिनियम को मिला कर टिन या ऐलोमिनियम को मिला कर क्या बनाया जाता है का सा बनाया जाता है यहां पर आपका कुछ निर्यातक देश देख ल चिली यानि कि मिर्चा वाला देश जो है मिर्च चिली क्यों रखा जाता है यह मेरा जो आइडिया है अलका थी पतला है मिर्ची की तरह है इस तरह से फैला हुआ है इस तरह से तो मिर्ची की आक्रती बनाता है यहां पर देख सकते हैं चिली तो चिली उसके बाद है जांबिय आपका दच्छड जांबिया जो है अफरीका महादीब का देश है जांबिया ठिक आपका जांबिया चिली इसके बाद आता है उत्तरी अमेरिका का एक देश जिसको हम कहते हैं कैनेडा उसके बाद कैनेडा के बाद आपका आता यहां पर कांगो गडराज ठीक है जिसको हम जा अबेखे पिर्मुक निर्यातक देसायों है निए विदेशो में ये क्या करते हैं व्यापार करते हैं जबकि Givingete!」 जिए आपका प्रमुक आयातक देसायों से रूपमुक श्रुम यान ये या पको करते हैं disciplines ये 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 लिए ये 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 कि वहां पर मौझूद यो इस्टोर है उसको थमस्ते हैं बंडार में नंबर उन पर आता है चिली यानिकी उत्पादन करने में भी और बंडार में भी दोनों में आपका चिली फिर्थम इस्थान पर आए इसके बाद दूसरे नंबर पर आता है और स्टीलिया ठीक है इतना का क्यों यानिक्से परक रूप से उसरे कटवंधी चेटरों में पाया चाथा है ठीक है बॉकसाइडा से अलो मिनियम निकालने में बहुत अदिक मातरा में जल्लू बिधुत ऊर्या की या कहाँने बिजणी की आयुए की है और जल उजादतर तर देस है इस उद्योग में पिठ्डे हुए है इसलिए बोकषाइड का निरयात कर देहां कि जो अलुमिनियम है उसमें बहुत अलुमिनयम निकालने के लिए बहुत अधिक मात्रा में बिजली की या के जल विदूत की आजशिकता पड़ती है और भी अच्छी खासी मशीनों की यह रूद पड़ती है जो कि निकालना बॉक्साइड से अलुमेनी निकालना काफी महगा पड़ जाता है क्योंकि जो अब इक से देश हैं जैसे कि आ निकालने के लिए परीया से बड़िया मसीने लानी पड़ेंगी तो इससे बड़िया है कि पैसे मिल रहेैं तो तस्ते में नीवटाने के लिए बॉक्साइड निकालो और दूसरे अपी उर्जा Points के जाद अत्री देस, इस द्योग में पिछडे हुए, इसलिए ये बोकसाइड का नियात कर देते हैं, बोकसाइड, उतपादक देश और बंडारक करता देश के बारे बात कर लेते हैं, बोकसाइड का सबसे अधिक उतपादन करने वाला जो देश है, वो है आपका उस्टेलिया नंबर दो पर है आपका चीन बंडार के बारे बात कर लेते हैं इस अब लोगों को दिखा दूँ नंबर दो पर हाता है आपका और अब बॉक्साइड से अब बिदुद का कुछालक होता है इसलिए इसका प्रयोग बिदुत बनाने में इसका प्रियोग के सामान बनाने में इसका प्रियोग की हा जाता है इसके अलावा इसका प्रियोग चस्मा की जो डंडी होती है या बुड़े बारे लोगों का जो चस्मा बनता है उस तरह की जो डंडी होती है चस्मे में चिमनी में बनाने में रंग बनाने में इसका प्रियोग किया जाता है इसका रंग उजला तता हरा तता काला होता है यानि सबसे बेस्ट ही आता है सबसे अच्छा अब्रक माना जाता है भारत अब्रक भारत अब्रक का सबसे बड़ा निर्यातक देश है इसके बार नंबर दो पर आता है विराजील और उसके बाद आता है दच्छड अफरीका में परसे बता जाओं अब्रक का सबसे अधिक निर्यात तक करने वाले निर्यात करने वाले तक देशों के अगर बारें बात की जाए तो सबसे अधिक आइसे उसको कहते हैं आपका जर्मनी चले तिन के वारे में भी जान ले रहे हैं नहीं तो बुरा मन जाएगा टिन इसका सबसे बड़ा उत्पादक देश चीन है इसके बाद म्यामार है और उसके बाद पेरू में देखा देता हूं सबसे अधिक उत्पादन करने वाला देश चीन नंबर दो पर है आपका यहां पर पेरू और दच्छड अमेरिका के देश है और नंबर तीन पर है आपका मयामार यह यहां पर देख सकते हैं ठीक है क्योंकि बुरा कोई नहीं माने इसलिए सोना के बारें बात कर लेते हैं सोना मतलब सोना स्लीपिंग हो नहीं सोना मतलब गोल्ड ठीक है आई समस् सोना इसके उत्पादन में चीन का पिर्थमिस्तान है इसके नंबर दो पर आता है आपका और्स्टेलिया ठिक लेकिन बिस्व में सबसे ज्यादा सोने का बंडार मतलब सोना मतलब गोल्ड का बंडार दच्छिड अफ्रीका में है ठिक यहां की एक रेंड पहाड़ी है आपका किमबर ले यहां पर आप देख सकते हैं मैं जून करके दिखा देता हूं किमबर ले की जो खान है यह भी सोने का प्रमोख उत्पादन करता च्छित्र जाता है यहां से सोना निकाला जाता है और यहीं पर एक और च्छित्र जोहां सबर्ग वाला जो च्छित्र है जोहां कि आपका जो सोना है सोने का सबसे अधिक उत्पादन करने वाला दिस आपका चीन और नंबर दो पर कौन था ऑस्टेलिया ठीक है लेकिन विसमें सबसे ज्यादा सोने का भंडार की अगर बात की जाए तो वह है आपका अफ्रीका माधीब का दच्छड अफ्रीका नामक देश में यहां पर कुछ फ्रमक चेत्र जान्ट पाड्यायों यह सोने का उत्पाद्र किया जाता है वहां से निकाला जाता है और चादी के बारे बात कर लेते हैं तो चांदी साधार रूप से सीसा जस्ता तथा तावा के साथ मिलती है फिर से मता देजाओं कि जिस छेत्र से आपका तावा निकाला जाता है जिस छेत्र से आपका सीसा निकाला जाता है जिस छेत्र से आपका जस्ता निकाला जाता है उन छेत्र से आपकी चांदी भी मिले जाती है ठीक है चांदी के उत्पादक देशों के बारे में बात कर लेते हैं जो कि सबसे ज़्यादा पूंची जाते हैं नंबर बन पर आपका है मेक्शिको नंबर दो पर है आपका चीन और नंबर थिरी पर है आपका पेरू टिप चलिए आगे बात करते हैं सीसा के बारे में बात इंग्लिजस में क्या कहते है गिलास देका नोंने पढ़ा दिया जाता है चले समझते हैं गेलेना सीसा का पिरमुक जो कि चूना पत्थर या अन्परतदार चट्टानों की जो नसे होती है लुणुना जाती है उनके बीच में नसों में पाया जाने वाला एक इस्कarshak लुण क्या कहते हैं गले ना कहतें ठीक है तो गाले ना copyright.S musste आपका सीआ निकाला जाता है वैसरी by से ज़िए ज़िए करते हैं इसलिए जो सीसा है सीसा की जुड़वा बहन है जस्ता बैसे बहिया होना चाहिए लेकिन कोई बात नहीं हम बहन कहते हैं तो अच्छी बात है सीसा की जुड़वा बहन जस्ता को माना जाता है इसका सबसे ज्यादा बंडार ऑस्टेलिया में इसका किसका सीसा का सबसे सबसे अधिक बंडार जो है ऐस्टेलिया में जब कि इसका सबसे अधिक उत्पादन करता जो देश है वह है आपका चीन ठीक है इतना काफी है आगे बात करते हैं जस्ता के बारे में बात करते हैं मैंने बताया था कि ये भेहन है लेकिन मैं मेरे इसाब से मेरा जो दिमाग कहत यह भाईया है जस्ता आपका सीशा का लेकिन आप बहन मानना चाहिए तो बहन मानने लेकिन मैं कहूंगा यह जुडवा भाई है ठीक है चलिए जस्ता सबसे जस्ता का सबसे अधिक बंडार और ऑस्टेलिया में है जबकि सबसे अधिक उत्पादन करता जो छेतर है वो आपका यहां पर आप देख सकते चीन ठीक है नंबर दू पर यह निकल के बात कर लेते हैं ठीक है आज कर लिए कवता गाय जाती है, यूटूब पे ऐसे गर के चुटकी बीजा क्याते है, निकल एसे गर करके पहले फुर्सति निकल तो वही निकल है यह ठिक है, चलिए तो समझते है, निकल के बारे में प्रियोग कहा किया जाता है, इसका प्रियोग मैगनीस तता क्रोमियू के साथ मिला कर इस पात के निर्मार में इसका प्रियोग किया जाता है इस पात मतलब इस्टील बनाने में इसका प्रियोग किया जाता है किसके साथ मिला कर मेंगनीज तथा क्रुमियूम के साथ मिला कर निकल को इस्टील या इस पात बनाया जाता है इसके अलावा आपका जो निकल है उसका प्रियोग भारी बायूयान के निर्मार तथा मोंटर युद्ध्योग में इसका प्रियोग किया जाता, इसका सबसे अधिक उत्पादन तो साथ यह हो गया आपका तिरमोख दात्विक खनीज के बारे में अब हम बात करते हैं खनी इंधर के बारे में खनी इंधरन जिसको मिनरल फ्यूल वी यह देते हैं यह इसमें आपका हम लोग बात करने वाले हैं वह है कोईला पेट्रोलियम प्राक्टिक एस यूरे यूरेनियम थोरियम सौर उर्जा भी इसमें पढ़ लेंगे आपका पवन उर्जा भी पढ़ लेंगे बिद्र तूर्जा वाला भी हम इसमें देख लेंगे तो आई समझते हैं सबसे पहले हम बात करते हैं थोड़ी सी यानकारी लेते हैं इस्तमाल के आधार पर उर्जा संसा जिसका हम दोबारा प्रियोग न कर सके उसको हम क्या कहते हैं गैर नभीकड या परमपरागत उर्जा संसाधन इसके तहत बे इंदन आते हैं जो सिर्फ एक बार प्रियोग में लाए जा सकते हैं या कहें सिर्फ एक बार प्रियोग होने के वाद दोबारा उनका प्रियोग नह सामिल करते हैं दूसरा जो है नभी करड़ आप अंदा लगा सके नभी करड़ यानि कि नभी ने यानि कि उसको नया रूप देने का यानि कि इस्तमाल करने के बाद फिर से उसका इस्तमाल किया सके उसको हम कहते हैं नभी करड़ योग या गैर परमपरागत उर्जा ठीक है त प्राक्रतिक गयस ठीक है दूसरा जो होता है नभी करड़ोय हो गया गया परमपरागत उर्जा जिसमें लोग बात करेंगे कोईला पेट्रोलिम और प्राक्रतिक गयस के बारे में चलिए समझते हैं सबसे बहले बात करते हैं कोईला के बारे में जिसको हम अंग्रियों की बात है में कोल कहते हैं क्या कहते हैं कोल समझ रहे हैं कोईल नहीं कोल आईए बात करते हैं कोईला कहां से मिलता है कोईला जो है वह है परतदार चटानों मिलता है जब हम चटानों के बारे में बात कर रह किरांती का फिरमों का आधार था इसलिए इसको उद्योग धंदों की मम्मी या का जननी या का मदर कहा जाता है फिर से बढ़ा जाता हूँ कि जो कोईला का कोईला से जो उद्योग किरांती आई थी उसका आधार क्या था उसका आधार आपका कोईला ही था क्योंकि जितने भी द्योग दंदे वगएरा चल रहे थे वो सारे के सारे केस पर आधार थे कोईले से आधार थे इसलिए और द्योग जो धंदों की जो मम्मी कौन है या का जननी कौन है आपका कोईले को माना जाता है आई ये बात करते हैं कोईले की प्रकार समझते हैं कारवन की मात्रा के आधा पर कोईले चार प्रकार के होते हैं कितने प्रकार के होते हैं कोईले चार प्रकार के होते हैं सबसे पहला जो कोईला है उसको कहते हैं एंत्रेसाइट कोईला मैं फिर से देखा देता हूँ यहाँ पर आप देख सकते हैं यह कोईला एंत्रेसाइट कोईला है कोईला पर कारवन की उपस्तिती के आदा पर ठीक है तो कोईल इस कोईले में यानि कि एंत्रिसाइट कोईले में कारवन की जो मात्रा है वह 90% तक हो सकती है यह जलते समय कम दुमा देता है और जलने के बाद राख भी न के बराबर छोड़ता है यह सबसे बैस्ट कोईला है इसलिए इसका बंडार भी काफी सीमित होता है क्योंकि आप लोग दुनिया में जानते हैं कि अच्छे इंसानों की जो अच्छे इंसानों की जो किस्म है या कैं अच्छे इंसानों की मात्रा या कैं संख्या बहुत कम है, मैंने क्या बताया इसकी मात्रह कम होती है इसका, बहुत आरी है, सबसे अच्छी क्वाल्टी का होता है, इसलिए इसकी मात्रह क्या हती है काफी सेता है ठीक है ये काफी कथोर तथा चमकदार होता है चले समझते हैं दूसरा प्रकार है बिट dues मीनस का मतलब होता है जिसमेंस पर साथ से सतर से असी परसेंट तक हो सकती है, यह जलते समय, एंसरे साइट से अधिक दुआ देता है, और काफी राक भी इससे बचती है, इसे बिटुमिनेस इसलिए का जाता है, क्योंकि जब इस कोईले को गर्म करते हैं, तो इसमें ऐसे तार कोल निकलता है, यानि की डामर निकलती है, ठीक है, जिससे 80% बिटुमिनेस प्रकार का कोईला ही होता है, इसका प्रियोग कोक कोईले के निर्माण में भी होता है, तीसरा नंबर देखते हैं, चलिए बात करते हैं, लिग नाइट या बूरा कोईले के बारे में, तो इसमें कारवन की मात्रा जो होती है, 45 से लेकर 65% तक इसमें कारव कुईने कर निर्माद की प्रेक्रियां पर शुरुबात हो चुके और हलका कोईला बनने ही वाला है तो इसको हम क्या क्या कहते है लगना aite या बूरा कोईला कहते है ठीक है यहाँ यहाँ पर देख सकते हैं इसमें बलिंसतथी काफी मातरा होती मार मार के घुचा कर लेंगे और और आप दूर भॸाज ने तो मेरा क्या बने कोईला बनने की पिर्थम इस्टेज शुरू हो जाती है उसको क्या कहते हैं पीट कोईला कहते हैं इसकी जो इस्थिति है यह कोईला कहलाने के लाइक नहीं होती है यह कोईले के नाम पर धब्बा होता है जो पीट कोईला होता है कोईले के नाम पर धब्बा होता है क्योंकि य कोईला बनने की पृथम स्टेज होती है। इसमें नमी की इतनी मात्रा होती है कि इसे सबसे घटिया कोईला कहते हैं क्योंकि यह जब बहुत अधिक होगी तो वह जलाने की योठिधी में नहीं होगी बिस्तव में सबसे अधिक बंडार कुईला का USA में पय जाता है नंबर दो पर है आपका रूसी संग नंबर तीन पर आपका चीन बंडार के बारे हिरे बात हो रही है उतपादक देख लेते हैं सबसे अदिक उतपादन करने वाले देश चीन नमबर दो पर यू ऐसे और नमबर तीन पर भार्ण ठीक है छेली यह होगा आगे बात करते हैं कोईले के प्रमुक उतपादक छेतर देख लेते हैं यानि कि बो चेत्र यानि कि देस्ट देश्तों देखी लिए कुछ ऐसे छेत्र जहाँ पर कोईला का उत्पादन किया जाता है सबसे पहले बात करेंगे रूस के बारे में रूस में कुछ प्रमुक शेत्र हैं जैसे कि आपका कुछ बास, तूला और मास्को कहा पर हैं यहां पर आप रूस वाले चेत्र हैं यहां पर कोईला के कुछ प्रमुक छेत्र है जहां से कोईला निकाला जाते हैं जैसे कि कुछ बास कोईला उत्पादन का छेत्र है यहां कि खान बगरा मान सकते हैं तुला आपका रूस वाले चेत्र में हैं और मास्को कोईला के लिए प रहें बिटका है यह है डोनेट्स ठीक है तो डोनेट्स या दोनबास चेतर नंबर 3 पर बात करते हैं तो वह आपका चीन तो चीन मेश सांसि या स embassy शांसी चैंसी तथा मंचूरिया कुछ यह से छेतर हैं आपके चीन वाल और नेटाल जो छेतर है कोईला उत्पादन के लिए जाने जाते हैं इसके बाद जर्मनी की अगर बात कर लिए यहाँ पर आप देख सकते हैं जर्मनी की बात अगर की जाए तो जर्मनी में रूर पिर्देश बिस्ट पिरसिद कोईला का उत्पादन करने के लिए USA में ब पिलाके उत्पाता चेतर चली बात करते हैं पेट्रोलिम तथा प्राक्रतिक गैस के बारे में समझते हैं पेट्रोलिम और अप अज लगबग दस से बीस करोड वर्स पहले जब बनसपती जो थी बनसपती समुद्र जीब तथा जानवर अवसादों के नीचे क्या हो गए थे दब गए थे और बाद के समय में बाद के समय में इन जीवों इन जानवरों इन बनस्पतियों को क्या हुआ अफगटन हो जाता है और अफगटन के बाद इन से पैट्रोलियम का निर्मार होता है फिर से में बता चाहूं कि लाखों करोडों साल पहले यानि कि लगवग दस से बिस करोड साल पहले जो अफसादी छेत्र था याकर अफसादी जो चक्ता ने थी उनके नीचे आपकी बनस्पति जीब जानवर कुट्टे विली सुवर डाइनाजोर जो कुछ वीता सब दब गया बाद के बरसों में जब इनका अपगटन हुआ तो वहां पर पैट्रोलिय के अंदर भी यह रक्त का कारे करता है यानि कि आप पैट्रोलियम निकाल लेते तो इस तरह से इस्तिति हो जाती है जैसे कि इंसान के सरीर से खुन चूस लिया हो चलिए समझते हैं यह तो प्रत्वी की भावना हैं च्योंकि हम नहीं समझते हैं जो कि हमें सर्मानी चाहिए कि मुझे तो आती है आप लोगों को पता नहीं आती है कि हम खुन चूसते हैं प्रत्वी का चलिए समझते हैं और मैंने क्या बता है बात के समय में यह क्या बन जाती है अपके टमनों कर पैट्रोलियम की निर्मान होता है यह परतदार चट्टानों में या कर अब साधी खुन देने के बाद उसका खुन आका है उसमें से रखते आका है पैट्रोलियम की रूपे हम उसमें से निकाल लेते हैं पैट्रोलियम जो होता है पानी से हलका होता है इसलिए यह पानी के ऊपर होता है और इसके ऊपर क्या होती है गैस होती है फिर से वह बता जी रहूं ज इसको तेल सौधन कार खानेंगे बेज़ा जाता है छी सिनमाल लेजिए यहांसे लिए हमने निकाला पैट्रोलीम इन निकाला दिया है उसमें सbuildi हो जाती है उते हैनने और में से denpoint आ होते हैं बहुत हैं पर बेजते हैं वहाँ पर रूच कनि किया जाते है उसे से क्या होता है tanker बागएरा में डाला जाता हैbuild चाथा है टेंकर से का बेज़ जाता हैpro से आपके petrol इस्टें बन रहा है कि आपको petrol नहीं देनी चाहिए तो आपको petrol कहा से मिलती है से यह पैत्रों से थी है इस्ट्येशन से बाइब करने manager बाई चीड काश्च कोई यह होते हैं वह सीदे संपर्क होता है इक मैंने देखा है जैसे कि मूवी थी और मेंसे न की इसको तेल सोथनन सालावों में तरह नहीं यहां पढ़ेगे यह पार ज़िव तरह समझते हैं बंदार तेल खनेश टेल का बंदार और उत्पाद्स शंहें बिस्त में सबसे अधिक खनेश तेल का बंडार जो है वो बेने जुएला में है बेने जुएला जो की तच्छिडी अमेरिका महादीप का एक देश है कहते हैं इसको बेने जुएला कहते हैं दूसरे नंबर पर आता है बंडार की दिरस्टी से दूसरे नंबर पर आता इसिया म टिक कैनेडा और नंबर चार पर आता है आपका इरन टिक अब आती है बात उत्पादन करने के क्योंकि यह कुछ अब वहीं जामेशा वाली बात होती है अब दूद का आप उत्पादन तो कर लेते हैं लेकिन खोया बनाना या खोया से बर्फी बनाना पर दूस से पनीर बनान अलक होती है अब अलग है अब निकालना न कालना वहा चीजे सब्सें सब्सक्राना पर आता है सउधी अरभ ठिक अरफ नंबर दो पर रूस नंबर थीं गटीन और अवरूद चार चून चीन क्टीक ज्सक्कानां फोड़ाग खतरनाओं समस्क्राइद करने में नंबर तीन पर रूश और नंबर तीन पर यूसित और और चीन टेकशई पेट्रोलियम के तेल 16 जो तेल हैं बहुत पेट्रोलियम जहां से निकाली जाती है कुछ यह अबसे शेइड़ रहले यहां पर आप देख सकते हैं कुबैत कुबैत ऐसे देख सकते है इराक इरान और साथी एरग के बीच में एक छोटा सा नुना सा देश है उसको हम कहते है कुबैत की राजधानी कुबैत सिटी है एक जमाना हुआ करता था यह पूंचा जाता था कि विस्वका सबसे अमीर नहीं करते थे ना उसमें देखते थे चलिए तो कुबैत में एक जगह पढ़ती है उसको हम कहते हैं बुरा गान पहाडियां बुरा गान पहाडियों में आपका तेल निकाला जाता है कुबैत वाले चेत्र ठीक है दूसरे नंबर पर बात कि जाए बैने नंबर मर्गी जही उसके बात करते है उसे महीं अप्लेशियन पर्वत स्रीडी, अप्लेशियन बा 1997 Attorney देखे यहांसे भी आपका तेल निकाला जाता नितला पेट्रल निकाली जाती है, इसके बात करते हैं पूर सोव्यस्ध संक के बारे में यह हम सीज़ी सीज़ी बात करते हैं रूस के बारी यानी की वहां से तीन निकाला जाता है पैट्रल निकाली जाती है इसके बाद आखरी नहीं देखेंगे सेकंड लाच देखते हैं सब्सक्राइब करते हैं अजर बैजरान की बारे में अजरवाउगान की जूराजधानी उसको हम कहते हैं बाकु बाकु उससे आपका पिरमुक तो यह आपका प्रमुक तेल चेत्र है जहां से तेल निकाला जाता है जाता है चलिए आगे बात करते हैं छैदि प्राकते गयस की बारे में भी तो आप लोगो फिर भी थोड़ी थ पहले मेंदाए था कि प्राकते या इसली होती है बहुता है पानी के ऊपर होती है ठीक है समय आगया चलिए तो बिसके प्रमौक प्राकते गयस उत्पादक देख लेते हैं आपके USA, कैनेडा, रूस, उक्रेन और उजवेकिस्तान, आई उनके छेत्र भी देखते हैं, सबसे बड़े बात करते हैं USA का, USA में जो प्राकृति के सुथ पादक छेत्र है, सबसे बड़े आता है आपका टेकसस एक राज है, मैं जूम कर देता हूँ, यहाँ पर आपका लू USA का ही, इसके बात करते हैं California एक राज ही है, किसका USA का, इसके बात कैनेडा में आ जाते हैं, कैनेडा में यहाँ अलवर्टा है, यहाँ पर एक राज है, और बिटिस कोलंबिया से आपका क्या निकाला जाता है, प्राक्रति गयास प्राप्त की जाती है, निकाली जाती है, इ यहां सरे प्रैकषिين को ओरोत है यह को बढत कर लिए यह पह से इसको हाए यॉक्रियन प्रेंट इसे पोपते ही है सब है नहीं है तो कोई बाति नहीं है आप अपने उचबेकिस्टान, उचबेकिस्टान आप लोगों को दिख रहा होगा उचबेकिस्टान में एक जगया पड़ती है उसको हम कहते हैं गजनी, गजनी मतलब मुवी वाला गजनी जो भारत पे अकृमट करने आई था, बुबाला गजनी, तो गजनभी या गजनी वाला चिट्र है यहांसे फ्रमुख प्रते के सका उत्पादक च्छ रहा है इसके बाद चलिए बंडार और बाहत देशों के बारें कि लिए थे Crashि Interestingly सबसे अधिक बंडार कि अगर बात की जाए तो बंडariat रहें नंबर बन पर आता है इरान नंबर टू पर आता है रूस नंबर थिरी पर आता है कतर ठीक है और नंबर चार पर तुर्कमेनिस्तान आईए मैं जूम करके दिखा देता हूं नंबर रवन पर मैंने बता है इरान नंबर टू पर आपका रूस नंबर थिरी पर आपका कतर और नंबर चार पर आपका तुर्कमेनिस्तान तिल चालिए उत्पादक देश देख लेते हैं तो बिस समय सबसे अधिक नेचरल गैसे अप्राक्रति गैस का उत्पादन करने वाला देश जो है वो है आपका यू एस यानि की यूनाइटेट इस्टेट आफ अमेरिका नंबर पर आता है आपका रूस अंग्रेजी में इसको रसिया कहते हैं ठीक है नंबर तीन पर आता है इरान यह आपका इसिया महदीब का ही देश है यहां पर आप देख सकते हैं इरान और नंबर चार पर आता है कतर ठीक है तो यह हो गया आपका परमपरागत उर्जा संसाधन के बारे में दूसरा देखते हैं चली साथ यो बात करते हैं गैर परमपरागत उर्जा के बारे में ठीक है देखते हैं इसमें क्या क्या सामिल किया जाता इसमें आप लोग यह पढ़ने वाले हैं पवन उर्जा भूताफी उर्जा सौर उर्जा और जारी उर्जा ठीक है जिसे क यह है पिर दूसर नहीं करती है यह है आपकी गलोबल वारे कमी लाटे है ठीक है इसमें क्या केसा के रखावन उर्जा बुटाफि उठीज उठा शौर ऊर्जा को इस हमिल किया जाता है ठीक है तो आइए के करके समझते हैं सबसे पहले बात करेंगे जल विदुत के बारे में या कहें हाइड्रू एनर्जी हाइड्रू पावर के बारे में तो आइए समझते हैं जल विदुत क्या होता है पानी के द्वारा जल को जल या पानी के द्वारा बिज उसनेखा हुना हम उसका और सब्सक्रावा क्लीे तो पैमसुट आफिके के तो उसका चुनाफ। उसका चुनाफचन है तो वह उस प्रडी के लिए अं कल कह रहे थे क्यार मोधी देख нравится किसेना बेकर काम कर रहा है है मोधी देखो अब एक बात बताना मोधी है बिजली सारी पानी से निकाल लेगा तो फिर पानी में तागत रहेगी नहीं और वो खेतों में जाएगा तो फसल होगी नहीं तो ऐसा कुछ नहीं तो पानी का कोई रॉल नहीं होता है यानि कि पानी का जो अंदर जो उ कहते हैं क्योंकि इसमें इससे पर्यावर का बिलकुल भी प्रदूसर नहीं होता है पानी से बिजली को पानी से बिजली को प्राप्त करने के लिए कुछ सर्तों का पूरा करना या पूरा होना बहुत ही आवस्यक है कौन-कौन सी वो सर्ते हैं या कौन-कौन सी वो चीज़े है सबसे पहला पानी से बिजली बनाने के लिए पानी का या जल का बहाब तथा आइतन बहुत अधिक होना चाहिए आइतन मतलब उसमें काफी पानी होना चाहिए यह नहीं कि आपने क्या कर लिया कि जल का बहाब मान लिजे बहुत तेज है उसके बाद भी उसका आइतन बहुत क बहुत अधिक मातरा में, इसलिए यह क्या करते हैं, आप लोगों पता होने थे हैं, कि जब किसी नदी या कोई बड़ा नेर बगएरा होती है, तो उसको क्या कर लेते हैं, बीच में पानी को रोक के बांध बना लेते हैं, इस तरह से, और पानी इस तरह से बहुत तेजी से कर तो काफी तेज दबाब डालेगा, इससे जो टरवाइन होती है, जो पंका होता है, बहुत तेज घूमता है, इससे कहा रहेगा, बिचली बनने में आसानी रहते हैं, तीसरा देखते हैं, बाजार मांग छेतर पास में ही हो, बहुत ज़रूरी है, यानि कि बिचली तो बना गो महलठ रहे हैं अब मांग शेत्रियानी कि आप ऐसे मान लिजिये कि आप अमेरिका मेह बना रहे तो भारत में तो भाइया नहीं पहुंचा सकती कलिकर बहुत कर्चा हो जाएगा अब यह तो है डाली , 250 ग्राम के दो दो किलो के यह डिब बर लो रग लो ऐसा भी नहीं हो सकता बेजिली या का है जो बिदुत है या का इलेक्टिसिटी जो है उसे बनाने के बाद उसे जिस जगे इस्तमाल करना है बहाँ पर बेजना भी आविश्चक है क्योंकि उसको इस्टोर हम ज्यादा नहीं क में पहुचा रहा है एक क्लकत्ता हैं पहुचा रही है अस पास के शेत्र में हिं वहाँ पर पहुंचानी चाहिए ठीक है इसके पूरी दुनिया जानती है पूंजी का होना अगर पैसा नहीं है तो फिर पाकिस्तान गरीब देश है आप लोग देखते हैं तो पाकिस्तान से काफी दारी नदियां सो निकलती है लेकिन अब बिचारे पर पैसे नहीं है इसलिए वहाँ पर बिजली जादा बनाने के लाव क्या क्या है सबसे पहला सिरम की बचत समझेरा ना सिरम की बचत अब कोईली से बनाएंगे तो क्या करेंगे कोईला लेकर आना पड़ेगा एक लेवर होगी कोईला पहुंचा रही होगी या फिर कोई मसीन चला रही होगी कोईला पहुंचा रही होगी उसे जलाना है बट्टी में कोईला बिजली आपकी बिजली जब भन जाती हैै तो फिर नाजिकरे कर दो लेवर करे आपका दूद्ध हो रहे है, तो दूद्ध दूद्ध रहे हैँ, जाहिए, उसकी मक्ही आद्मी के लिए, गोबर कर रही है तो गोबर के लिए एक आदमी चाहिए ठीक है एमाली जी एक ही आदमी करता है लो कि ना करता है अगर आज दस बैंस है अब 20-25 बैंस है तो आदमी छोड़े जादे चाहिए अब भूसा असानी लगाने के लिए एक सा आदमी चाहिए भूसा लाने के लिए द इस तरह से लंबी चोड़ी पर गया इसमें स्रम की कोई ज़्यादा जरूदी नहीं पर ज़्यादा लोगों की जरूदी नहीं साधर सी फिक्रिया है ठीक है दूसरा लाग असमाप संसाधन पानी है आप सब लोग जानते हैं पानी क्या हुआ नदियों के दारा नीचे गया ए जल बास के दोरह फिर से उपर चला गया बादल बन गया बादल वने गया और फिर से पानी बरस गया यानि कि यह चक्र चलता रहता है यह इस तरह से यह कभी भी समाप नहीं हो सकती चलिए सस्ती ऊर्जा कोईले से अन्य जो साथ दन्य उन से सस्ती पढ़ती है क्योंकि पानी यह ज़्यादा खर्चाहता नहीं है पानी तो उपर से आ रहा है बस जरूरी है रही आलकी पुरी बार्णमा से ने दिया होनी तहीं है अन्य संसाधनों का संद्रचड कोแบशना चड़ होता करता है तो फिर दूसर जैसे CO2 कैसे कोईला जला के रम कर रहे हैं तो क्या हूँ अससे CO2 जैसे और भी कई सारी जो तत्वर उससे निकले ऊपर जाकर बायू में क्या करते हैं यह डिश्टर्बेंस करते हैं तो इससे कोई खास नहीं अगर जो मसे माल लिजे आप हूं मैं हूं अब मैं हूं मैं गंदा पानी पी लिता हूं गंदा पानी मैंने पी लिया अब मैं बीमार हो गया अब भया किसी को कोई फरक निपड़ा भया फरक पड़ा बीमार हो गया अब मैं क्या करूंगा मैंने 20 रुपे कमाई थे 20 रुपे मेंसे मैं 10 रुपे की दवाई लेनी पड पाने मेरी जो सरकार में जे देती है उसमें भी देंदिक्कत आई भाई या सरकार का पैसा गया फालतू अब जो बच्चे पढ़ना चाहते थे उन्हें भी परिशा नहीं तो इस तरह से काफी बहुत से तो हाल के बनने के बाद तुरंग इसका इस्तमाल भी करना जरूर रोता है ठीक है तो आई समझें बिस्व का सबसे ज़्यादा जल विद्धत उत्पादन करने वाला जो देस है उसको हम कहते हैं चीन चीन यह अकेला पूरे बिस्व में जितनी बिजली का उत्पादन किया जा बिस्व में प्रतिव्यक्ति खपत नौर्वे में सबसे अधिक है यहाँ पर 99% जनसंख्या के पास बिजली का क्या होता है मिलती है 99% जो जनता है यानि 99% लोग है उनको बिजली मिलती है जो कि यहाँ पर सबसे अधिक है उपवोग करने वाले देसों के बारे में बात करते ठीक है उपवोग के बारे में बात करें हैं तो दुनिया में सबसे अधिक बिजली का इस्तमाल करने वाला देश चीन है दूसरे नंबर पर आता है आपका USA तीसरे नंबर पर आता है रूस चोते नंबर पर आता है जापान बार्द के बारे में आपका जानना नहीं है ठीक है तो दोनिया में सबसे अधिक विजली का उपवोग करने वाला देस यानि सबसे अधिक का उपवोग कौन करता है नंबर बन पर चीन नंबर टू पर अब यू एसे नंबर थिरी पर आपका रूस और नंबर फूर पर चाहिए जापन ठीक अब बात करते हैं उत्पादन करने व संबोंहें करने वालादीज चीन नमबर हम सबसे अधिक उत्पासथन करने वाला देश राजील सबसे अहल रैक्ति इस अधिक फटक करने वाला देश वहां करें की जाए तो नौर्वेज सबसे अधिक से अधिक क्यों आधिक करता है deform को अब बिजली बनाने वाली कुछ परयोजना के बारे में मैं भी बात कर लेतों जो कोई 20 प्रिस्थ हैं सबसे पहली आती है, थिरी गार्जेज जल बिदूत परयोजना, ठीक है, कहां पर रिस्तित हैं? चीन में, चीन में किस नदी पर है? यांग, टी, सी क्यांग, इसको हम सी क नदी के नाम से भी जानते हैं आई मैं आपनों सिक्यांग दिखा देता हूं यह आपकी यहाँ पर आपकी चीन से बैठती हुई आती है और यहाँ पर आपका दच्छडी चीन सागर में अपना जल गिरा देती है ठीक है नमबर दूसरे देखते हैं इतापी अब यह बात ध्य जल परयोजना है फलाना फलाना वाली तो फलाना फलाना अगर जल विदुत परयोजना का नाम है तो एक डिमा का डिमा का वहाँ पर क्या बना होगा फलाना डिमा का एक बांध भी बना होगा यानि फलाना जल विदुत परयोजना है तो वहाँ पे डिमा का जल एक बांध भ बना होगा अब बांध बना होगा तो ध्यान भी रहे एक किर्ट्यम जील भी बनी होगी क्योंकि जब जल्विदृत परियोजना होता है तो उसको जब हम रोकते हैं बांध बनाते तो दूसरी तरफ क्या होता है मान लीजिए ऐस तरह से आप समझ सकते हैं कि मान लीजिए यहा साथ फिरी आता है, दूसे जलविद्धुत परयोजना के बारे ही बात करते हैं, ये है आप की इतापू जलविद्ध परयोजना, आपकी विराजील और बराग्वे दो देशों की समिलत परयोजना है, किस नदी पर है पराना नदी पर अब द्यान रहे, यहां पर बानधी बनाए, थी, गार्जेज, आपका बानधी बना है, इतापु एक बानधी बनाए, चलिए इसको देखते हैं, काहाँ पर रहागिए अपको रिखेरा के जा झेसे और आपका विराजील नामत देख्यूंकी सभास्नुक लिए, यहां पर बानधी गुरी पर योजना जो कि नदी के बारे में जानना है पर जरूरी नहीं है सिर्फ गुरी पर योजना देख लेने यहां पर आप एक बांधी बना है गुरी नाम का ठिक, next दखते हैं ग्रेंड कुली Колंभिया नदी पर बना हुआ है इसको नदी के बारे में जानना है नदीव त्रकर सब्सक्षाइन कि पर इसे कि परियोजना है यहां पर यह यहां पर देख सकते हैं ऊत्तर मी नदीव आप देख रहे हैं यहां पर यह पर बनी है कोलंबिया की नदी थिक इस नदी पर एक जलब यिदू परयोजना है जिसको हम कहते हैं grand कुली परयोजना यहाँ पर grand कुली आप बांध भी देख सकते हैं तो मैंने क्या बता है इसके दक कंपल धरी होता है बांध बनता है और पवन उर्जा के बारे में इसको हम बिंट से रप्वी कह देते हैं पवन उर्जा के बारे में इसको भी बात करेंगे और इसके बारे मेरे किस पहले जनगे देशते हैं पवन या हवा हवा से अगर बिजली बनाई जाए तो अनिसाधन से आता है जल से तेरे अधिक गुणी बिजली बनाई जा सकती है क्योंकि ये उन छेतरों में भी खास कर हो जाती है जहांपर नदिया नहीं पहुंच सकती है तो सबसे पहले पवन उर्जा से चलने वाला पहला पवन मिल जो है कि हवा से चलने वाला जो मिल था नीधर लेंड में लगाया गया था भई यह नीधर लेंड कौन से महाधीब का देता है नीधर लेंड आप यहां पर देख सकते हैं जर्मनी जर्मनी के यहां पर उपर देख अबादन करने वाला देश है फिर से उनसा जता हूँ USA विसका सबसे ज़्यादा उतपादक देश है किसका विंड उर्जा का या कहते हैं विंड एनरजी या कहते हाँ हवा से उर्जा बनाने में USA के आप एक राज परता है कैलेफोर्निया पर देख सकते हैं पश्चमी तरपर एक देश है राज है जिसको हम कैलीफोर्णिया कहते हैं तो USA में कैलेफोर्निया राज में देश के 90% परसेंट पवन या कहां हवा से हवा की जो सकती है या कहें पबन उर्जा से चलने वाले फार्म आपके कैलिफोर्निया में नी सबसे यही इस्तमाल करता है और नंबर वन पर कौन सा है आपका यहाँ पर पूरी अमेरिका के 90% जो मिल है या कहें जो फार्म वगएरा है मिल जाएंगे ठीक है भारत का पाँच this time इतना जानना कापी है फिर से में बोल दे रहाँँ USA का नंबर एक पर इस्तान USA में California जो राज जै वहाँ पर 90% परबन से चलने वाले फार्म लगे वह हुए और भारत का इस्तान पांच महांई ठीक है चेलिए सौर उर्जा के बारे में बात कर लेते हैं सौर उर्जा के पहले बारे में तो हलका से जानते हैं इससे अभी बिदुत का उत्पादन सुरूर नहीं हुआ है ये बात ध्यान रखें किस से सोलर एनर्जी या कहें सौर उर्जा के बारे में बात करें इससे अभी तक उर्जा का उत्पादन सुरूर नहीं किया गया है अभी सिर्फ सूर से मिलने वाली सौर उर्जा को सौर सेलों में क्या कर लिया जाता है बिदोत उत्पन करने के लिए प्रियोग में लाया जाता है मैं फिर से समझा जाता हूँ अभी तक आपकी जो सौर जाती है और उनको चार्ज करके है या इन्वेटर टाइप जो बीमारियां है उनको हम चलाने में इसका प्रियोग करते हैं फिर से बता जाओं कि स्वारूर्जा जो है सोलर एनरजी है उससे अभी भी विजली हम इस्तुमाल बनाना हम लोगों ने भी शुरू नहीं किया है बल इस्ट्र कर लेते तो आप अपने इन्वेटर के दौरा या फिर या पर जो भी साधन होता है उसके दौरा फिर चलाते है टीवी चलाते हैं बस्क्रम मशीन है ओवन है जो भी है सब को बहुत खर्चीला भी पड़ता है ठीक है ये भी ध्यान रखने वाली बाता है क्योंकि सोलर एनर्जी या कहें सोर उर्जा से अकर बिजली बनाई जाए तो बहुत महगा पड़ेगा इसलिए इसका क्या करते हैं भी सिर्फ सिर्फ और से स्यालों में याका है बैटरियों में इ सबसे पहले है तो इसके दो सादने यानी कि आड़ ऑक करते हैं उसके दो सादन है सब यह यइए एक पात ध्यान रख़ाइए यह पहुँच ज्यादे जिरूरी है यह ओरैनियम और थोरियम मैटल है या Oderid यह भाईया मेड़ल हैं यानि कि यह धातुए हैं रेड्युए अक्टिव हैं लेकिन यह ध्यान रख है को वीक पुछते हैं ना कि भाईया यह डातुए यह धातुए यह धातुएं में आता है चली यह समझते हैं यूरेनियम और थ्रूरियम दो साधने जिससे आडविक सकतिया कहें परमाडू के द्वारा हम क्या बना लेते हैं बिजली बना सकते हैं ये दौनों दात्तु है पिच ब्लेंड या यूरेनाइट तथा मोनाजाइट आयसकों से प्राप्त किये जाते हैं ये दौनों दात्तु है किस का है 유anium का वर थोरियम का इस तरह की चीज़ा ठाइग है एक किलो परमाडू से 27,000 टन क्या किया जा सकता कोईले के बराबर उजा पैदा की जा सकती है बिस्में बर्तमान में 31 देसे हैं जो की बई बिजली परमाडु सक्ती से प्राप्त करते हैं ठीक है अब ये बात अलग है कोई कम करता कोई जादे करता है ये चीज अलग है तो आईए समझते हैं एक करके इस सुरूर करने से पर लेकिन परमाडू सकती परमाडू से आड़िक सकती से बिजली बनाने की कार अलग है यानि कि बिजली बनाना अलग बात है लेकिन परमाडू बंब का इस्तुमाल करना या परमाडू बंब उसके पास होना ये बात अलग है यानि कि दोनों में अलग-अ चीजे हैं, दौनों को अलग लग चीजे हैं, समझना चाहिए, यह नहीं कि जो बिजली बनाते हैं, उनके परमाडू बाम्बू भी होगा, वो अलग बाते हैं, आईए देख लेते हैं, पहले तो हम बात कर लेते हैं, इसमें जो अब बरतमान में, एक, दो, तीन, चार, परिच्र करते करते क्या था, यह गलती से इनने अपने घर में फोड लिया था, मतला उसका बिलार्च हो गया था, करते करते एक, वो हो गया था, क्या क्या क्याते हैं, एक्सिलेंट हो गया था, इसलिए इनने अगोसित परमाडू दिस का गया, क्योंकि इन्होंने सफल रू बेटेंट फ्रांस और चीन तीन ऐसे हैं जिननों लोगों ने इस परमाडू इस संदी के बाद आपका परमाडू पर इचड़ गया था जो कि है भारत पाकिस्तान और उत्तरकुर्दिया ठीक है तो चलिए यह चीज बूल जाईए यह परमाडू बॉम बाले देस हैं जो कि आ आपका अरमेंइआ के बारे बात करेंगे अरमेनिया जो है 25% बिज्ली अतबाधन करता है जो उस देश में मान लीजिये 100% बिज्ली है तो उसमें से 25% किसका वाग होगा do integrating फावर ठिक इससे इसके बात प्राइं साहिए इसके बाता है बुल्गारिया 34 इसके बाद आता है अपका चयो Zhuya गड़रा Gent सबसे अदिक प्रमाडर सक्ति के द्वारा उद्वारा अपका नंबर त्शुबर कौन सा रहता है आपका स्लोवाकिया नंबर त्री पर कौन सा आता है सबसे अधिक बिजली उत्पादन करने में नंबर त्री पर आता है यूक्रेन और नंबर फोर पर आता है आपका हंगरी यह द्यान रखें चलिए इसके बार बात करते हैं आपका भारत देश कितने परसेंट पर है अभी क्योंकि जरूरी है बारत के देश के बारे में biz बारत देश के बारे में जाना जरूरी है यह इसके बार रूुष की बारे में भी जानना जरूर है रूस आपका 17% पर है स्वूडـयन के बारे मी बात कर लियुद्व आपका 40% पर है स्वाइट जनरें के बारे में बिदेन चेशेश्ट परिंद करें तो 37% पर है जो मैंने यह पीजिवb परमाडू यानवी सक्ति रॉपट करने वाले देवाले गविश कि नो對 καंभ न niż उरॉन की बारे में बास चले तो हम एक नजर यूरेनियुम के उतपादक देश भी देख लेते हैं तो उनके सबसे अधिक उत्पादक देश करने वाला जो देश है कजाकिस्थान, नमबर दो पर है आपका कैनेड़ा, यहाँ पर देख सकते हैं, और अपका ओष्टिलिया, टिक नमबर तुरी यह उत्पादक देश हैं, अब हम बात करते हैं, परमाडव ऊर्जा का उत्पादक देश, परमाडू इसने से उर्जा बनाने वाले यानि बगेरा तो नंबर उन पर आता है फिर फ्रांस यानि की 70 परसेंट से अधिक यह करता है नंबर टू पर आपका बैसे चार देश मेंने सामिश है बैसे और भी नंबर उसके साथ से आप याद करेंगे यूरे से नंबर टू पर तो यह हो गए आपके उर्जा संसाधन के बारे में खने उर्जा के बारे में चलिए बात करते हैं उद्ध्यों के बारे में उद्ध्यों के बारे में उद्ध्यों के बारे में उद्ध्यों के बारे में क्या होता है इसको हम डॉमेस्टिक सिस्टम या पुटिंग आउट सि हैं इसका निर्मार की है जो उद्योग होता है उसमें निर्मार की यह सबसे छोटी एकाई होती है इसमें परिवार के सभी सदस्य मिलकर अपने देनिक जीवन के उपयोग की बस्तियों का उत्पादन करते हैं इसमें जैसे कि आपका खाने का सामान हो गया कपड़ा हो गया हो गए चपल हो गए चोटी मोटी मूर्तियां हो गए इस तरह की जो घरेल उत्पादन की चीजें होती हैं उनका हम कुट्यूर द्योग में खासकर हम प्रियोग करते हैं ठीक है इसके तहित इस्थानी कच्चे माल का उपयोग कर लिया जाता है इसमें रोजगार के साधन कम होते हैं कैसे होते हैं में अब लोग समझाते हैं माय लीजिए मेरी मम्मी है फो क्या कर रही है कि प्लों मैं थेला लगा काम कर लिना तो अधो जो काच्वडी बनाते हैं ठोड़ा सा दुकान थोड़ी मेरी ज्यादर चल जाती है तो हमने क्या किया आस्फास के छेट से हमने आलो ली पर उससे थोड़ा सा माल और लिया एक जगे से मैदा खरीदी एक जगे से तेल खरीदा ठीका ना यह कच्वडी लोगों को समोसा दे रहा है और सारा और लोगों को पानी बगएर वही पिला रहा है यह हो गया एक छोटा सा कुटी रुद्यों वही कच्वडी बगए रखा दूसरा माल लेजिए चोटी सी हलवाई की दुकान रगली पापा ने मेरे रगली मेरा चोटा वाई मैं और एक लिटर देली दूदाता है दो । चार पांच किलो डेली खोया आता है कभी कई पर नीर हम अपनी दुकान पर बना लेते हैं और आसफाद की छेत्रों से हम क्या करते हैं कच्छामाला महां पर ले आते हैं क्या हुआ पिए तो है निक है कच्वडी की ठेला ला लगा रहे त तो अभी ये तो है नहीं कि दसीज पचास जार किलोर्ट मीटर से हम आपका चीनी में गाएंगे अब यह स्थानी माल है ना आसपात के छेत्रों से हम ले लेंगे जैसे दो आसपात के शेत्र में जो कुई मार्केट मासे चीनी ले आए और भी चीज ले इस तरह से काजू मतलब मेरी दुकान है वह और पापा भी कहां पर काम कर रहा तो कितने हैं दो ज्यादा दुकान चलगी था हम दो एक लड़का और बढ़ा लेंगे अब समझे की दुकान मान दीजिए तो उस पर कितना है तो इस पर उद्द्योग यानि कि इसमें बिल्कुल रोजगार भी ना के बराबर इसमें प्यता होता है चलिए दूसरा देखते हैं लगूद्योग के बारे में इसमें क्या होता है इसमें भी इस्थानी मालकी क्या होती है खपत होती है लेकिन बड़े इस्तर पर समझ रहा है ना इसमें बड़े कारीगर बड़े मजदूर बड़े खार-कार इससे इस्थानीफ माल का ह हुआ ठीक है इसमें रोजगार के अफसर अधिक होते हैं यह बाद ध्य है इसे अंधिक गोढूने से कोई दिल्ली से काम करने आएगा कोई बेहर से काम करने आएगा कोई कोई बंगाल से आएगा क्योंकि ज्यादा रुपे भी नहीं मिलते हैं लेकिन वहां पर क्या होता है इतना तो होता है कि उनकी जो छंता की अंशा उन्हें पैसा दे दिया जाए ठीक है मैंने फिर से बता कारियां से करेकर मान लिजे 100-700 है क्योंकि कुछ लोग माल लेने भी जाते हैं कुछ पहुंचाने भी जाते हैं ऐसे वहाँ पर 40 पर मची रहती है और 50-50 लोग रेक्षा मान लिजे करी 500 लोगों का डेडी आना जाना है ठीक है अब उसके लिए क्या है लेकिन पहले अपने आस्वास की छेत्र में वहाँ पर भीजेंगे उससे क्या रहेगा हमें पड़ो से बड़ी आमाल मिल रहा है बना हुआ उससे आस्वास के लोगों को ज्यादा लाम मिलेगा ये पैसे बचाएंगे टांपर उसको परिभन का जो पैसा जाता है आका जो किसी हम दूसरी के से माल मंगाते हैं आगरा से दिली से मुंबई से तो बहां से नहीं जाना पड़े हैं पास से मिल जाता है समझा ना इस तरह की चीज़ें तो बहां से क्या होगा पच्चत होगी इस्तानी लोगों क्रेश सकती बढ़ेगी उनके पैसा आ जाएगा सब्सक्राइ समसा खाने नहीं जाओंगा उसकी दुकान चले गई तो बघल में अपना ठेला लगा लूगा ये चीज़ होती है च्छोटे बोटे सेरों में है अगर दो चार रुपे की बहां पर कमाई हो रही है तो बहां पर एक ठेला हुआ दो हुआ किसी ने फल की लगा ली तो उन लो लोगों का भी क्या हो रहा है Community अभी कहीं इस तरह होगा इस तेले व चला gonna ऑब भी कहीं से माल लाईा испसर वी अधिक पैता होंगे और कच्चे माल की खपत भी हो जाएगी ठीक है तीसरा बात करते बिराद उद्योग के बारे में बिराद मतलब वह बहुत बड़े इस्तर पर जैसे की आपके हवाई याज बनते हैं motorcycle बनती हैं बड़ी बड़ी आपके गाड़ियां बनती है इस तरह की चीछे इसमें बहुत किलो कई कई किलो मीटर में फैक्टरियां होती है इसमें तरह तरह का कच्चामाल बड़े और कुसल कारीगर कुसल मजदूर बिक्सित प्राद्योकी की तथा अधिक उत्पादन इसमे होता है फिर से मता जिंबेन बड़े खालिगर बड़े ऐधर कमाल कुसल कारीगर पकी इसमें प्रयों कि itself अधर्याइब की पर्यों कि जाता है तो पीजा ze इसकी शुरूबाद जो मानने अगर यह जो है सबसे बड़ा इसको कहते हैं और दोगी की करण जो कि सबसे पहले शुरूबाद जो ही थी वेटेन वाले शुरूबाद लगबग दो सो बर्स पहले वेटेन में हुई जी और लेकिन यह अब पूरे बिस्तु में फैल चुका है पूरे लग चीज़ होती है लग उद्योग अलग होती है ठीक है उद्योग समझें आगे आए अब हम बात करते हैं बिस्तु के प्रमुख उद्योगों के बारे में सबसे बात करेंगे सबसे इंपर्टेंट और सबसे जरूरी जहनने वाला इसको कहते है लह इस्पाथ इसक इस्टील बरतन बने योतना इस्टील चलिए समझते हैं लह इस पात अध्योग या इस्टील इसको कह सकते हैं लह का सबसे प्रमुक उद्योग है बिस्त में जितने में धातू निकाली जाती हैं जितनी भी तरह की धातु में उसमें 80% भाग लहए इसपात का चाल बहुत का होता है। करते हैं USA के बारे में यहाँ पर आप USA वाला जो छेत्र देखा दूँगा यह पर आप देख रहा होगा आपको एक पिट्स वर करके एक यह आपका USA का पिरमुक्ख यहाँ सबसे बड़ा लह इस उत्पात उत्पादन करता छेत्र था ठीक है इसके बाद Great Lake वाला छेत्र जो है Great Lake में मैंने आपने बताया है पांचीलों को सामिल किया जाता है उन्स सम्मिल रूप से हम महांजील छेत्र या Great Lake छेत्र कहते हैं ठीक है जिसमें आपका Gary वह Chicago जो कि Gary मैं यहाँ पर आप देख सकते हैं Chicago ठीक है जो कि Gary राज में है उसके बाद यहां पर आप देख सकते हैं इंडियाना यहां पर रहा सरी Chicago Gary और यहां पर एक राज मिलेगा आपको को इरी ठीक चेत्र है इत्थ ही इसके बाद यहाँ पर यह कह है बफैलो यहीं पर आप लोगों को बफैलो भी दिखी जाएगा यह आपका बफैलो और यहाँ पर यह पर आपको दिखी जाए गदो रुद्ट और यह आपका क्लेव लेंड ठीक मैं मैं फिर से बता जेता हूं उत्री लेक जित्र नहीं के महां जील चेत्र जिसें में पांच जिनों का चत्र है वहांपर कुछ च्छेत्र है जैसे कि आपका सिकागो गैरी इधी ग्लीवलेंड और पफेलो तथा दुलूत यह आपके किसके चेत्र है आपके लॉइस पाध Michigan Michigan के ठीक नीचे आपको देखिजाएगा Detroit ठीक है इसके बाद एक और प्रमुक चेतर है जिसकों कहते है Birmingham Birmingham इस पाद उद्योग के लिए पिरसिद्द है जो कि USA में इस्तित है ठीक है आप लोगों दिखा दूँँ यहाँ पर यह आपकी टैनेसी नदी है एक टैनेसी नदी घाटी परियोजनावी यहीं बहुत फेमस है टैनेसी नदी के ठीक नीचे आप लोगों दिख रहा होगा Birmingham आप अगर अपना मेप साथ रखेंगे तो इस दुनिया में सबसे खुसी वाला काहा आप कर रहे होंगे ठीक है चलिए एक और घथा लोग उत्तपादन करता छेतर था जो कि प्रूख छेतर। लेकिन अब इसमें पहले जैसी बात नहीं रही यानिकी अवी श्यत्र सकार्ड मेहां कम हो गया इसलिए ईसलिए यहां कहे का जंग का कर लाता है कोंकि यहांपर अब काम पहले जैसा नहीं होता है बलकि कई सारी फेक्टरियां बंद हो गई हो बहां पर क्या रहे गया सिर्फ जिर्फ जंग रहे गई है भारत देश के बारे में इस पास होती हो के बारे में देख लिए बात करते हैं सबसे बात करेंगे बारे में बेटेन आप लोगों का जाना पैचाना है जिसमें वारत देश को गुराम बनाया था जिसको हम कहते हैं उनाइटेट किंगडम ठीक है आई समझते हैं यहां पर पर आप देख सकते हैं यह है वर्मिंगम इंगलेंड के ठीक ऊपर चलेंगे तो यहां पर देखेंगा रेडियम और इसके उपर आएगा आपका बर्मिंगम इसके बाद है यहाँ पर सेफिल्ड जो कि आपका लोह इसपात उत्योग का चेतर है और यहाँ पर एक और है उसको हम कहते है लंका सायर यहाँ पर एक चेतर परता है उसको कहते है लंका सायर इसके बाद आता है जर्मनी क यहाँ पर आप लोगों को दिख रहा होगा ठीक है सेंट इटीनी इसके बार रूस के बारे में अगर बात की जाए या रूस यानि की रसिया के बारे में तो यहाँ पर कुछ छेत्र है जिसमें आप लोगों सबसे पहले जो आता है यहाँ पर है मास्को यह मoff को जो है यहाँ पर आपका प्रूरिय चेत्र है लौई इस French कर देख सकते हैं इसका पहले जो नाम था लेनिन गिराथ था वरतमान में इसका सेंट पिट्सवर्ग नाम रखा गया है इसके बाद यूस ए आपका रसिया में एक और चेतर है जिसको हम कहते है तुला यहीं पर आप जो देख जाएगा तुला ठिक तुला यह भी हम इसको पढ़ देते हैं युक्राइन का प्रमुक छेतर है जिसको हम कहते हैं डोनेट्स ठीक है डोनेट्स जो है आपका डोनेट्स जो है आपका युक्राइन में इस्थेतर है जो की प्रमुक लॉइस पात उद्द्यों का प्रमुक छेतर है चलिए एशिया के बारे में बात करते हैं एशिया महाधीप है जो कि आपका जाना पेचाना महाधीप है पिरमुक महाधीप है चली समझते हैं सबसे बात करते हैं जापान में जापान में नागा साकी टोक्यो याकोहामा और नागायो में नागोया में पिरमुक रूप से लोह का लोह हाँ पर देख सकते हैं Hiro seima ठीक है नागा सा कि यह ह् 내ा सा कि इरो सीमा नागोया और या समया यह आपके प्रमुक्त लोहे का लोहे से रपने वाले स्प्वात चानिका उत्पादन करने वाले प्रमुक्त चेत्र किसरीं के मि यापान हे है तो թीन नागासाकी हिरोसीमा नगोया और याकुउहमा ठिक है है समझ्जा गया यह आपके प्रमक्ड लोहे का करनेवाले इस्ट यानि की स्टील का उत्पादन करने वाले प्रमक्ड किसमे जापन sells a चीन की बात की जाए तो चीन में आपर आप देख सकते हैं संगाई और यह है आपका वहान वहान मैं जूम कर देता हूँ यहाँ पर संगाई नामा के एक छेतर देखेगा आपको संगाई पूर भी चीन सागर के ठीक यहाँ पर आप लोगों को दिखरा होगा और यहाँ पर ए और आप लोगों के आप दिख रहा होगा विसाका पत्रम यहां पर विलाई यहां पर बद्र बद्रावती और यह आपका सलेम या सेलम मैं जूम करेदा हूं यहां को आपको आपका दिख रहा होगा जमसेत पर डल मियानगर बोकारो राची रावरकेला विलाई विसाका पत्र खानम वद्रावति और सल्यम या सेलम यह आपके पिरुमुक भारत के लोग उत्पाद का उत्ताई करता छेतल हैं taste stuff के बारे मेंगे पर खेटे हैं सबसे बात करते हैं यहाज निरमार उत्धियों के लिए सबसे खास बात देश्टा इसके बाद सुईडन और उसके बाद देश्टीर आता है तो सीडन जो है पता है उसके बादी हैं आप देख रहे हैं तो इंसरे नुम्बर बनाता है यहाज श्यर मार्ए मार के प्रमुक इसके बाद आपको उसॉका बिखरा होगा जाए हुगा आप में पहुँचे हैं तो जर्मनी में भी कुछ ऐसे छेत्र हैं जिन में आपका प्रमुक रूप से वो बनाए जाते हैं जाज जिसमें आपका आता है हैं एंबर्ग कील और लिवेग ठीक है यह जर्मनी के यूए से के बारे में बात कर लेते हैं डेला वेर वाल टे वेर और जूट उद्योग के बारे में बात करते हैं जिसको पटशन भी कह देते हैं आईए देखते हैं विस्सू का पहला जूट उद्योग का जो मिल था वह है स्कौटंड में एग जहगे पड़ती है उसको हम कहते हैं डुद ठिक, तो भारत में जूट का विकास पष्टि मंगाल की होगली नदी के तटके सारे हुआ है जूट उत्पादने भारत प्रिथमिस्थान पर है इसके अलावा बंगलादिस में भी जूट की पिरमुक रूप से आपर मिलें आप लोगों को देख जाएंगे तो जूट का जो छेत्र है जो कि आपका इडिक बोई गोहाटी, इमफाल, कोलकाता, रानी गंजी ये पिरमुक जूट उत्पादक छेत्र है चलिए बंगलादिस तो आप लोगों को पता ही है न ये इस तरह से आगे बात करते हैं सूती बस्र उद्योग कॉटन जिसको हम क्या देते हैं बात करते हैं सूती बस्र उद्योग के बारे में तो सूती बस्र उद्योग के लिए कच्छे माल के रूप में हैं अच्छी किस्म की कपास की आवश्यक्ता होती है जब मैं आप लोगों की करसी के बारे में बता रहा था तब मैंने आप लोगों को बताएं था हैं है उगाई जाती है इसलिए भारत में और बिराजीर में अन्य देशों से क्या किया जाता है निर्याब किया जाता है किस का कपास आज तो फिर से बताते हैं सूती बस तो दियो करें कच्छे माल के है अच्छी किस्म की जब की बिस्ट की 50% से 50% लगबग लगबग 50% से अधिक कपास का जो उत्पादन करने वाले जो छीत रहें वो आपका भारत चीन, USA, पाकिस्तान और उजवियकिस्तान फिरसे में बोल दे रहा हूं अकेला यूरोप आदे से अधिक कपास का क्या करता आय बात करता है यानि कि अपने छी देशों में मगाता है जब की उत्पादन करने की बात करें तो बिस्ट में 50% से अधिक मिलकर कुछ देश हैं जिनका नाम है भारत, चीन, पाकिस्तान यहां पर आप देख सकते हैं एक देश है इसको हम क्याते हैं उजविकिस्तान और USA ये प 50% से भी अधिक का पास का उत्पादन करते हैं ठीक है ये तो बात करते हैं चीन के बारे में तो चीन जो है सूती कपड़े के उत्पादन में प्रिथम इस्थान रखता है यह पूरी दुनिया में जो सूती कपड़े का क्या किया जा तो उत्पादन यह उन्हें बनाये जात उत्पादन चीन की यांग टी सी क्यांग की घाटी की घाटी छेत्र में होता है जबकि 25 परसेंट जो चीन में उत्पादन होता है काई का आपका कपास का वो वांग वो वांग ओ नाम घाटी जो है वांग नदी की जो घाटी है वहां पर किया जाता है ठीक है चलिए आगे बा आता है Nottingham, उसके बाद आता है Ireland, ठिक, Ireland, उसके बाद आता है Lanka सायर, उसके बाद आता है Manchester, तो आए मैं आप लोगों को दिखा दिता हूँ, सबसे वहले आप लोगों को चीन के बारे में, चीन में आपको यहाँ पर दिखेगा वीजिंग, यहाँ पर दिखेगा संगाई, और इस शेत्र में दिखेगा तीयंसान, और यहाँ पर दिखेगा आपको वीजिंग, और नांग चांग, तो फिर से बोल दे रहा हूँ, चीन में आपका संगाई, मंचूरि जी एंसं देखनी नान चन दखर कर दे रहा हूं मैं यहाँ पर आप लोगे में को ढघ्लाBe magic शंगाई नान चंह गलत करते हैं जापान के बारे में जापार में आप को दिखा दूँ बता दूँ किंकी का मैदान क्वांटो का मैदान और दच्छिडी क्यूसू का क्यूसू जो छेतर है यहाँ पर तो यहाँ पर दिखा दूँ मैं आप लोगों को दच्छिडी दी जो कि आपका है क्यूसू और यहाँ पर दो मैदान और किंकी का मैदान और सुथी बस तुरुद्दियों के लिए पिरसिद है चलिए और प्रमुक छेतर देखते हैं USA के बारे में भी बात कर लेते हैं USA USA में दो प्रमुक दो से तीन प्रमुक छेतर हैं सबसे बहला आता है New England New England नामा क्या है आपका एक छेतर है यहां पर इसके बाद USA में एक जगह नियू इंग्लेंड आप लोगों को दिख जाएगा है कोने पे ठिक यहां पर पूरा नहीं यहां कोने पर एक राज है इसको हम कहते है New England इसके बाद दूसरा जो है जोर्जिया फ्लोरेडा और अलवामा दिखा दूने आप लोगों को यहां पर आपको दिख रहा होगा फ् कि मजा नहीं आ रहा फिर में कुछ यूटूब पे नया दूनू को कि इसने बेस्ट कुछ नहीं हो सकता क्यों मेरा ये खुद का तजरुबा है और मेरे खुद घर में परिवार के लोग जो इसे देखते हैं मा भेन है मेरा भाई है उन्हें भी अच्छा रखता है तो यह न िज दिखा दू में आप लो निएक ठ्लोडा यह आ stukud यहाप का अलवाना यहां पर आपका ुड्यू लें चलिए इसका अटार इक बारे में इस तरह से है यह वी छोटे पर मैंने जूते बनाए इस तरह से इस तरह से आप लोगों को यह इस तरह से ठीक है यह आपका हाई ही लो गया और यह चपल हो गया तो चपल जैसी आकिरतिका एक देश एसको हम कहते है इडली इडली में दो छेत्र है इसको हम कहते है नेपल्स यहां पर आप साथ रखें यहां पर देखेगा आपको मेलान चलिए उसके बाद देखते हैं ब्राजील में ब्राजील में चलते हैं ब्राजील में दो चेत्रे साव पावलो और आपका रियोडी जनेरियो आईए मैं दोनों को दिखा देता हूं ब्राजील ब्राजील में आपका राजीलिया है व्राजिलिया के ठीक नीचे चलते चलाएंगे दो चेरा साव पावलो और रियोडी जनेरियो ठीक है चलिए रूस के बारें बात कर लेते हैं रूस में एक ही छेत्र प्रमक है जिसको हम कहते है इनो इबो नावो तो इबो नावो मैं आप लोगो दिखा दूं यह है इबो को रूस का मैंचेस्टर कहा जाता है ठीक है चलिए छ नंबर कों साय प्रिथम स्थान पर इए ठीक है चलिए इस लिए के प्राइब शेज अ मरीका करने में रेंड आयात चाली बात करते हैं काली न लोग आप एक कर दो के लिए प्रमुक के दीन चैट समझते हैं और तत्या में लेकिन इन चेत्रों में उनके कपड़ों की मांग कम होने के काड़ यहां पर उनी बस्रुद्योग का ज्यादा फलफूल नहीं पाए हैं चार में बताजिता हूँ यह चैत्र आप लोगों को दिख जाएगा यह आपका बिस्तुबत रहा यह जीरो डिगरी आचान्स यह इचेत्र है और 0 डिगरी के दक्ष्र में आप इस तरह से चले जाएं तो यहां पर दिख जाएगा आपका न्यूजी लेंड यह और यह आपका इसको क्या कहते हैं तर्चड़ अपड़ी गार यह अब अर्जेंटिना यह चेत्र पढ़ते हैं उस्ट कटवन दिए चेत्र में पढ़ते हैं इसलिए यहाँ पर जो उनके बस्तर है अब भईया घर्मी पढ़ रहे तो उनके कपड़े तो आप पैन के गुमेंगे नहीं स्टर हुए कपड़ों का बिकास यह पर नहीं हो पाया अब कपड़ों का बिकास कहा हुआ? आयोस को भी समझते हैं, इसलिए यह Daesh क्या करते है? यानि कि अर्जानटीना, अदच्छडप्रीका, आपका ऑउस्टेल्या, न्यूजिलेंड, यह Daesh क्या करते हैं? इसलिए ये देश जो उनका उत्पादन करते हैं वो इनका निर्यात कर देते हैं यानि कि दूसरे देशों में भेज देते हैं इसलिए USA, वेटेन, भारत, जापान, रूस में उनी बस रूद्यों का बहुत अच्छे से बेकास हुआ है फिर से मैं बोलते रहा हूं दच्छड अफरीका में तुरीज डच्छड अफरीका, अर्जेंटीणा, उस्तेलिया, चित्र में अच्छा क्या किया जाता है लेकिन जी लोगे है लेकिन वोड़ं楽 कपड़ों का उसबादन गी खित को दधीत में नहीं किया जा सकता वो किया या खरगोस तथा लामा से प्राप्त की जाती है या फिर से मैं बोल दे रहा हूं उन जो है उन्ट के बाल बेड़ के बाल बकरी के बाल खरगोस के बाल और लामा के बालों से प्राप्त की जाती है समझ में आ गया उत्पादन की दिरिष्टी से बेड़ की उन सबसे महतपूर मान की जाए, तो संसार की सबसे अच्छी उन, अंगोरा उन होती है, जो कि एक अंगोरा नाम के खर्गोस होता है, उससे पर राप्त की जाती है, यहां पर खर्गोस देख रहा है, अंगोरा, जो की सारे डावट, आपके clear जाएंगे कि आप लोग समझते होंगे अंगोरा एक कुत्ता होता है कुत्ता नहीं होता है खर्गोस होता है ठीक है तो फिर से बोल देता हूं कि उत्पादन की दिरश्ट्री से बेड़ की उन सबसे यदिक उत्पादित की जाती है और उसका ही आयात नयात बहुत निकाली जाती है यहां पर आप पस्मीना बक्री देख सकते हैं तो पस्मीना ठीक है क्या है यह पस्मीना जो उन है पस्मीना गौट से पस्मीना बक्री से निकाली जाती है बेटन की अगर बात कर लिजा तो बेटन में एक बक्री पाई जाती है बक्री की प्रिजाती है उस लिंकन सीप जिस तरह से अब दाम लिंकन है उन से इनका इस वक्री का कोई संबन नहीं है लिंकन नामक लिंकन सीप होती है लिंकन नामक जो भेड़ है उसकी उन दुनिया की सबसे लंबी उन होती है यहां पर आप देख सकते हैं वक्री जो है यहां पर आपकी इस तरह से कि और सबसे हल्की और सबसे गर्म होती है यह चीन से पराप्त की जाती है जो की एक लोब से तूपूल ठीक है एंटी लोब से निकाली जाती है तया चलिया चलिया उन से बने बस्त्रों वाले छेत्र देख लिए तो कि मैंने बताए था उन के बारे में तो यहां पर बात नहीं करनी है कि उनका उतपादन कहा होता है मैंने बताती है अर्जेंटिना अच्छले 심 입से उसे मुझे पेल्ए नियुर्ट नीउलेन्ट तो आप का समय जाता है रोड नियुग रहला भाला चीत है पर आपको दिखेंगा एक मैसाम सोई पर यहाँ पर यहाँ रोड न धिक रहोगा ऊहलेंद या रोड दीप यहाँ पर आप च्छी थे फ्ल्टी फूलती यहां पर बहुत विकास हुआ है इसके बात करते हैं जापान के बारे में ठीक है जापान में बात की जाए तो आपका पर मिल जाएगा नगोया और आपका यहां पर तिक जाएगा एक बारे Canton ठीक इटली के बारे में बात की जाए इटली में आप लोगों पताया चपल जैसी आकरती का एक देश है या के सेंडल जैसी इस तरह से आप लोगों या पर देख सकते हैं इटली में दो प्रमुक छेत्र हैं आपका एक तो नेलसन और पो नदी की घाटी अब भया नेपल्सन का है यहाँ पर आप नेपल्स देख सकते हैं और यह आपके इन पो नदी पो नदी जिस चेत्र में बहते हैं इसको अब बात करते हैं जर्मनी के बारे में जर्मनी में सैक्सोनी सैक्सोनी नामक एक छेत्र है जो की जर्मनी नामक देश में पढ़ता है ठीक है चलिए यह केंटन आप लोगों को दिखा दिद्हा है चीन में इस चेत्र में आपका केंटन पढ़ता है ठिक चले तो मेर बताया जू जिर्मण्य में आपका सेक्स्वानी एक चेत्र है और दूसरा है रूर प्रदेश ठिक इन और नहीं थे होग रूब से किसका उद्ध्योग सला फूला है उन से बस्तुर बनाने का उद्ध्योग च्यालिए अब ये आखरी है इस उद्ध्योगों के बारे में सब उद्ध्योग हमने पड़े अब हम कुछ इसमें उनके बारे में जान लेते हैं जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है उनको मैंने अल है एक बर्मिंगम आपका यहां पर भी है क्या बोलते हैं उसको क्या बोलते हैं उसके बारे में नहीं बात हो रही है यूसे वाले में तो यूसे में बर्मिंगम जाज मिर्मार के लिए एसन लोह इसपात के लिए प्रिसिद्ध है जर्मनी में है हवाना सिगार के लिए प्रिस है तक्ते हैं उनी बशांट रिए प्साउन के लिए ठीक है जयर prolisote उद्धीट के बात किसारी ऊध्रेम से इंग्लेंड में है, बैन इसने बारे बात की जाए तो आपका इटली वाली छेत्र में पड़ता है बैन मैंचेस्टर को सूती बस्तुर्द्यों के लिए काफी फेमस है यह मैंचेस्टर आपका गिर्ट प्रेटन में है इसके बात करें सियेटल के बारे में सियेटल बायू या निर्माण के लिए क्योंकि यह साथा इनको मैं अलग-अलग बारता तो दिक्काता थी सियेटल जो है आ यह आपका चीन है जो कि चीन में इसब्सें तक लिये संट प्र निमार के लिए इसका पैले नाम था थे टेक्सास है जो कह रसाइनी का उत्पादन करता है ये बहुत अच्छी का था टेकसस में raking में इसकी राजधानी भी भी है खनीष तेर्रिंस लिए परिषदर then पिट सुबर्ग लौ इस बात के लिए पिरसित है ठीक है तो यह हो गया आपका इस बात उद्द्योग लौ इद्द्योग जो भी उद्द्योग थे सभी के बारे में ठीक है चलिए चलिए परिवहन के बारे में बात करते हैं परिवहन क्या होता है transportation क्या होती है परिवहन की परिवासा क्या होती है परिवहन का सीधा सा मतलब होता है इंसानों को या यात्रियों को एक इस्थान से दूसरे इस्थान पर ले जाना ठीक है बस्तूओं को एक इस्थान से दूसरे इस्थान पर ले जाना फिर से मैं बता जा पहले बात करते हैं इस तल परवन के बारे में तो उसके बारे में है लेकिन पर्फइयन का साधन होता है ठीक है चली है थार शालिया परीका है ता पहले बात करते हैं इस्थाल पर्वहन के बादे में ठीक है ये ट्रान्सपोर्टेशन ठीक अमीद है यहीं होना चाहिए इसका अंगले कि इसमें पर चलिए इसमें को हम दो वागों में बाढ़ते हैं Number 1 शड़क परवहन No.2 रेल परवहन आए सबसे बात करेंगे कि शड़क परवहन के बारे में है देखते है जो सड़क परवहन होता है कम दूरियु को तै करंने का सबसे स़स्ता साधन होता एयर रेल तथा जल परवन से बहुत ही बहतर होता है क्योंकि सडकें हमारे दरवाजे तक हमें पहुंचा देती हैं क्या समुद्र का जो मार्ग है क्या हमें दरवाजे तक पहुंचा सकता है क्या रेल है क्या हम अपने गेट तक ले जा सकते हैं नहीं तो इसलिए जो सडक सडकों पर भौगोलिक प्रवाब बहुत अधिक पड़ता है इसलिए यही एकाड है कि सडकों का जो निर्मार होता है यही एकाड है कि मैदानों में सडकों की सगनता या के घनापन अधिक होता है जबकि पहाड़ी और परवतिय छेत्रों में सडकों की सगनता होती है या के घ कि मैदान जो होते हैं वहाँ पर सड़कें बनाने में बहुत आसानी रहती है वहाँ पर खर्चा भी कमाता है लेकिन मैदानी चेत्रों में क्या होता है सड़कें आसानी रहती है यही एकार्ड है कि मैदानों में आप देख सकते हैं कि जगे जगे सड़कें होगी लेकन पहारी चेत्रों में परवती चेत्रों में सड़कें बनाना बहुत मुश्किल होता है इसलिए वहाँ पर सड़कें बहुत कम बनी होती है क्योंकि वहाँ पर यह नहीं कि पहाड के बिल्कुल एक सड़के दे जाती है एक सड़त बो जाती है ऐसा नहीं होता है पहाड़ी चेत्रों पर बहुत कम सडकें आप लोगों को मिलेंगी उतनी मिलेंगी जितनी आवी सकता है समझा गया शिया लिए सडकों के विकास में आर्थिक इस्तिति का भी प्रभाब पड़ता है मतलब पैसा होगा तब ही तो होगा अब जैसे पाकिस्तान है दुनिया का सबसे गरीब देश है तो सडकों के विकास में आर्थिक इस्तिति का भी बहुत बड़ा प्रभाब पड़ता है यही एकार है कि बिसु की एक तहाई सडकें उत्री अमेरिका महादीप में निर्मित हुई है क्योंकि जो उत्री अमेरिका बाला महादीप बाला जो चेत्र है यह दुनिया के सबसे अमी जो देशें यहाँ पर जापान देख सकते हैं आप जापान में सड़कों की सगनता सबसे अधिक है यानि कि प्रती सो किलो मीटर या कि प्रती सो बर किलो मीटर में सड़कों की संख्या जो है बहुत अधिक है कहाँ पर जापान में क्योंकि जापान जो है उस पर पैसे की कमी ह नहीं लेकिन वहाँ पर संग जंसंग क्या भी कम है चेत्रपल भी बहुत कम इसलिए क्या है थोड़ी थोड़ी दूरी पर बहुत बैस्ते बैस्ट सड़कें बना रखी है ठीक है चलिए सड़कों में समझते हैं महामार्क या हाईवेज के बारे में बात करते हैं आई देखते या हाईवेज होते हैं वो लंबी दूरी को तै करने के लिए क्या बनाई जाती है पक्की सड़कें बनाई जाती है और इनकी खास बात यह होती है कि इनमें दौनों तरफ आने जाने की बिवस्ता होती है यानि कि एक तरफ आने का रोड बना होता है ठीक है फिर से बाता है दौनों और आने जाने वाले बहानों के लिए अलग-अलग सडकें बनी होती है बिस्व के यानि कि दुनिया में जितने भी बिक्सित देश हैं उनके उनके जो पत्तन नगर हैं या बंदरगा से जुड़े हुए जो सेर हैं उनका सीधा connection महामारगों से होता है क्योंकि आपको क्या है जैसे माल लिजिए अमेरिका है अमेरिका का कोई आप माल लिजिए कैलिफोनिया कैलिफोनिया या पर क्या पड़ता है आपका तटी छेत्र हैं तो महामार्गूं का क्या है या कहा है highway जो है सीधे जो पत्तर नगर है या कहा है जो विल्कुल उसके तटपर लगे हुए उनसे सीधा संबन्द हुथा क्यों कि माल यह से माल लिजीए बीच वाले पर माल लिजीए ओहयो से लेकर गए वाई उसे क्या है पहुंचा है किनाले ले जाना है तो यहां पर बिलकुल तटी छेत्र पर ले आएंगे तो सीदे क्या है यह highway से जड़े हुए छेत्र होंगे चलिए आगे बात करते हैं तो आईए महामार्गों के सब्सक्राइब करते हैं इसके बाद सबसे पहला है उसको हम देखते हैं ट्रांस कैनेडियन महामार्ग के बारे बात करते हैं यह विटेस कोलंबिया के बैंकूबर से यहां पर चलता जलता था थंडर वे तक पहुंचता है और यहां पर इस तरह से मुड़ जाता है और यहां पर जाकर है जाकर इस तरह से कुपार करता हुआ निव फॉक लेंड का जो एक राज राज है यहां पर छेट पड़ता है उसका एक चोटा सा सेहर है उसको हम कहते सेंट जोंस फिरसे में बोल दे रहा हूं कि ट्रांस कैनेडियन महामार्ग जो की कैनेड़ा का सबसे लंबा महामार गया ह हाइवे है यह है बेंग कूबर से स्ट जोन तक जाता है यह मैं ऐसे कह सकते हैं बिटेश कूलम्भिया राज पर न्यू फांड लेंड त gloves जाता है को रहे हैं यह वह हम इसको कह सकते हैं आलास का मरर्ग राज मार्ग लुकि अलास का वाले छेतर में इसके बार Tracy ज्यादा जयन का है भाड ये पसे बीदैसे में याUS में एंसे पर्दाइमरे के बार की साथ करतें है यह यहां का यह अपका कैंड़ा यहां से सुरू होता यह तो कैंड़ा से उपरसे निचे चलते चलते चले जाएंगे कि इस तरह से यहां से आएंगे और ये इस तरह से नीचे चलते चले आएंगी, चलते चले आएंगे और है यहां पर इस तरह से यह आरेस तक यह पर आकर अर्जेंटीना तक पहुँचता है फिर से में बोल दे। यह Canada यानी सबसे पहले Canada, फिर USA यानी की सबसे लंबी में परियोजना है इसका अभी पूरी तरह से निर्माड नहीं हुआ है बलकि है निर्माडा धीन है तो तुन यहां बेस्ट की सबसे बड़ा महामार कौन सा क्या लाएगा इसका भी निर्माड नहीं हुआ है बैसे ठीक है कौन सा है आपका पेन अमेरिकन अगर द तो वान कहते हैं ठीक है चलिए रूस के बारे में थोड़ी से बात कर लेते हैं रूस में रूस में सड़कों का ज्यादा महत्व नहीं दिया गया है उसका काड़ में बताऊंगा रूस में सड़क मार्ग का ज्यादा महत्व नहीं है क्योंकि रूस की अगर बात कि जाए तो ए यानि एक छेत्र यहां से जुरू होता है और पूरा अंत तक यहां तक चला जाता है क्योंकि इसका छेत्र पर बहुत अधिक है इसलिए रूस में रेल मार्गों का अच्छे खासा विकास हुआ है बलकि किन का विकास नहीं हुआ है सड़कों का विकास नहीं हुआ है ठीक है च यहां पर देख सकते हैं तो इस तरह से आप लोग यहां से देख सकते हैं यह आपका यह इस तरह से होती हुए और यह यह पर यह पहुंच जाता है यह पर जाता उसके वारे में घुसेंगे नहीं चले बारत के कई महामारगे जिन में सबसे पिरमुक जोड़ता है इस तरह से ठीक है इतना काफी है आप चलिए सड़क मारगों के बारे में देख लेते हैं दुनिया में कौन को से चेत्रों में सबसे अधिक सड़कों का निर्म तरह सबसे पर है चीन और नमबर तीन पर भारत नमबर चाथ पर पर विखाजी आनिकि सबसे नंबर वन पर आता है आपका सभ्तरा जमेरिका उसके बाद आता है आपका चीन चीन में सबसे अधिक रोड़ है यानिक जैसे एंच 4 है उसकी लंबाई जोड लेंगे और सादी पूरवी यूरोप में पाया जाता है यूरोप तथा पूरवी यूरोप में पाया जाता है आता है बिस्त्व का कुल रेल मार्क का पच्चीस परसेंट वाग अकेला यूएसे में हैं समझ में आ गया चलिए तो बिस्त्व के प्रूक रेल मारगों को बारें बात कर लेते हैं Trans-Siberian Rail Mark Trans-Siberian Rail Mark के बारे बात करते हैं जो कि आपका USM इस तरह से यहां से शुरू होता है व्लादी वोश्टक तक और इस तरह से यहां से होता है यह आपका इस तरह से यह चीता यह आपका यहां पर पहुंचता है और यह इस तरह से यहाँ पर पहुँचता है, और यहाँ पर सेंट पिट्स्वर्ग यानि के लेनिन गिराद तक पहुँच जाता है, तो समझते हैं इसको यह संसार का सबसे लंबा रेल मार्ग है, इसकी лंबाई की अगर बात की जाए तो इसकी लंबाई नो हजार 300 किलोमीटर इसकी लंबाई है यह वाल्टिक सागर के पास एक छेतर पढ़ता है उसको हम कहते हैं सैंट पिट्सवर्ग या इसको हम कहा देते हैं लेनिन गिराद तो लेनिन गिराद से यह से चलते चले आते हैं और पूर्व में चलते चले आएंगे यहाँ पर है प्रसांत मह सागर के पास इस्तित एक छेतर है उसको हम कहते हैं व्लादी वोश्टक तो मैं फिर सी बढ़ा देता हूँ बिस्व में सबसे लंबा रेलमार्ग जो है उसको हम कहते हैं ट्रांस साइवेरियन रेलमार्ग जो कि आपका वाल्टिक सागर के सेंट पिट्सवर्ग से लेकर पूर में पिर सागर के तट पर इस्तित एक डेस जिसको हम कहते हैं व्लादी वोश्टक तक जाता है ठीक है चलिए इस रेलमार्ग पर इस रेलमार्ग पर कुछ प्रमुक नगर हैं जैसे कि आपका मॉस्को ठिक सिर्जान ठिक इसके बाद यहां पर है आपका ओग्रास इसमें इस सिर्जान हो गया मॉस्कोष यहां पर देख सकते मॉस्कों हो गया इसके बद यहां पर आपको लोगों को देख जाएगा एक लोग घिया जियुम कर दूँं तो यहां पर आपको देख जाएगा छीटा ठीक है चीटाoperation डिक इसके बाद तक पर एक परता सुब्रे-श्वस् इस तरह से आपका मैंने आपको जब आई बिय पढ़ाया था तो, वह आपका बैंक कोबर से इस तरह से जाता है और सडक के बारे बात हो ओरी थी तरह की इस तरह स्थी ए और सेंट जोंस तक जाती है यह आ siete गमत dessus न सडक सैंट-जgili तक जाती है British Columbia चा न्यूव फाउंड लेंड तक Vancouver से लेकर स्टेंट जोंस तक कौन सा सडक मार्ग के बारे में यह हो रही है रेल मार्ग के बारे में आई यह रेल मार्ग के नेडा के पूरी तट पर स्थित हैली फेस्ट को फिर से मूँ बोल दे रहा हूं यह है रेल मार्ग के कैनेडा के पूरी तट पर से जोड़ता है इसकी लंबाई साथ हजार पचास किलो मिटर है ठीक है मैं जूम कर देता हूं मैंने क्या बताया पूरी तट पर इसकी है है नामग के यह सहर है यह जुरूह हता है ओटावा और यह थंडर वे इस तरह से विनी फेक रहे की ना Sat तक जाते जाते हैं यहां पर एक नदी है फ्रेजर नदी फ्रेजर नदी के मुहाने पर एक दिस इस इस इसको हम कहते हैं बैंकूबर तो यहां से लेकर बैंकूबर तक है रेलमार्ग जाता है ठीक है चलिए आगे बात करते हैं ऑस्ट्रेलियन ट्रांस महादीप यह रेलमार् सिदनी ऐसे जाता है आपका यहांपकर बात करते हैं दच्छड अमेरिका महाधीद के कुछ के वाद अमेरिक आमेरी के बारे में इसकते के बाले में कि ट्रांस एंडीज रेलमार्ग यह है रेलमार्ग चिली में बाल परेजो को अर्जेंटीना की राज़दानी वियूनियस आर्रेज से जोड़ता है, आईए मैं दिखा देता हूं, मैं इसको जूम कर देता हूं, यह आपका चिली जो की मिर्च की तरह लंबा एक देश है, he k А पार इसको बाद करते हैं मद्य discrete trip ड्रांसर महाधी पी nad 민 के बारे मात करते हैं है यह यह न्योउर्क को अत्रसे बाद बंदर गानगर से आन् से जोरता है जो के यू ऐसे के पश्चमी तडपर है मैं जुम्स न्यूर्क यहाँ मत कर देप नुarım यहाँ पर के लिखते में यह बात करते हैं आगे बात करते हैं पांसो किलो मीटर लंबा रेल मार्ग है ठीक है फिर से समझना एक लाग सत्रे हजार पांसो किलो मीटर लंबा रेल मार्ग होगा जो की अभी बन कर तयार नहीं हुआ है इसका काम जोरो सोरो से चल रहा है जिसका नाम क्या है ट्रांस एसियन रेलवेर नेटवर्क इसका काम उन उम्मीद है ठीक है से बदाजो ट्यांसेसियन रेलमार्ग यह एक लग सत्र जाब पांसो किलुमीटर लंबा है यह रेलमार्ग अभी बनकर तयार नहीं हुआ है इसका काम 1992 से सुरूआ था यह एस यह था यूरोप में एक ही क्रत रेलवे नेटवर्क बनाने की पर्यूजना य समझ में आ गया चलिए आगे बात करते हैं चलिए रेल नेटवर्क के बारे बात करते हैं यह इस तरह से आप देख सके अभी इसके में यह नहीं कहेंगे कि लंबी रेलमार्ग के बारे मारे लंबा तो आपका यूरोप यह रूस वाला है वो लंबाई के बारे मारे तो यह के बारे मोरियें जैसे एक रेज़ मार किये गयां पिर दूसरा ये जा रहा है तीसरा ये जा रहा है इसके बाद ये जा रहा है फिर ये की जा चेत्रों के लिए बहुत ही महतपुर भूमिका निखाता है जहां पर रेल और सड़क नहीं पहुंच सकते हैं समय में आ गया यह सामरिक महत की दर्ष्टी से भी बहुत महतपुर होता है क्योंकि सामरिक महत में तरफ युद्ध के लिए जैसे कि आपका रड़ नीथी के लिए वो पहुंच सकते हैं ठीक है बिस सुमें लगबग एक सो सतानवे देश हैं उनमें लगबग सभी देशों के पास बायू परिवन की सुविदा है लेकिन आज ही भी कुछ ऐसे देश हैं जहां पर अवीवी हवाई अड़ा जैसी चीज मौझूद नहीं है जैसे कि आपका व दूत नहीं है यह है आपका अंडोरा ठिक यह आपका मोने को यहां पर एक देश दिख रहा होगा यह आपका सान मरीनों ठिक और यह आपका बैट गंतिटी यहां पर ठिक है बात करते हैं आगे बायू पर मन के करड़ आज ऐसी इस्तितिव बन गई है कि बिस में कोई भी ऐ इसा इस्तान नहीं है जिसकी दूरी 25 गंटे से 35 गंटे से अधिक हो यानि कि एक चेतर से दूसरे चेतर अगर जाना हूँ तो 35 गंटे से अधिक का समय नहीं लग सकता ठिक है चलिए बिस के कुल बायू मारक का 60% अकेला यूसे प्रियोग करता है फिर से में बोल दे रहा किस विदा आया जितना कुछ भी होता है उसमें 60% अकेला आपका USA करता है यह बहुत बड़ी बात है समय रही ना क्योंकि हम लोग मारे इंडिया की अगर बात की जाए तो ऐसे से आज भी लोग होंगे मुझे जो उम्मीद है मैं अगर मैं अपना दिमाग करता हूँ तो मु 30-30% ही साइड ऐसा कोई विएकती हो जो है वाई आज में न बैठा हो यह हां कीजतिती है चली आगे बात करते है अनी छेत्रों में इसका सीमित पिकास हुआ है क्योंकि वहाँ पर कुछ जरूरत नहीं हुई कुछ वहाँ पर और भी वस्तरी परिसान नहीं हो जाए आज दि महादीब से दूसरे महादीब तक ले जाने वाला मार्ग होता है ठीक है इससे एक महादीब से दूसरे महादीब में जाया जा सकता है ठीक है दुनिया का सबसे बड़ लंबा बायु मार्ग जो है दूरी के बारे मार्ग जो है दूरी के बारे मार्ग जो है यह नहीं कि आप रहा हूँ जैसे कि आपका उटाव से आप किसी प्लैन में बैठे फर उटावा वाला जो आपका पहुचा है कि लेंडिया का इंडिया का डिल्ली यह वहांपर जा उतर गया फिर इस तरह से जाके यहाँ पर टोक्यों पहुंचे हैं इस तरह से बता रहा हूँ ठीक है तो आईए समझते हैं मैंने क्या बता है दुनिया का सबसे लंबा बायू मार्क जो है वो आपका न्यूयोर्क से न्यूयोर्क से लंदन लंदन से पेरिस पेरिस से रोम रो से रोम रोम से का आपर है कायरा कायरा से आपका दिल्ली ठीक है इस तरह से आप दिल्ली दिल्ली से मुंबई मुंबई से कूलकाता और कूलकाता से होंग कांग होंग कांग से टोक्यो इस तरह से जाता है ठीक है चलिए आगे बाद करते हैं दूसरा देखते हैं महादीपिया मार्ग महामार्ग वो बायू मार्ग के बारे में इतना काफी है वो ठीक है चलिए यह एक ही महादीप के अलग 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 देशों के बीच में बायू मार्ग होता है जैसे कि यूरोप में है तो यूरोप में जैसे देश है यूनाटिक यह एक ही महादीब के अलग-अलग देस्टों की बीच में बायु मार की सुविधा प्रदान करता है तो पर महादीब यह बारे बात कर लेते एक ही महादीब के अलग-अलग देस्टों के बीच बायु मार गए है है जैसे कि आपका New York, Chicago, Montreal, मार्ज आपका सिकागो टॉर्णेडो यहां पर है मॉंट्रियल इस तरह से ठीक है नियोर्क सिक वश्टन यहां पर यह इस तरह से ठीक है दूसरा जो है लंदन पेरिस फ्रैंकफर्ट फ्राग वहर सा लंदन पेरिस में पहुंचा आपका फ्रांस में पहुंचा पेरिस में जर बात करते हैं राष्टि बायू मार्ग क्या होते हैं ये वो मार्ग होते हैं जो एक ही देश में अलग-अलग राज्यों में अलग छेत्रों में अलग सेरों को जोड़ता है यह अपने ही देश में लंबी दूरी को तै करने वाले बायू मार्ग होते हैं चलिए बात करते हैं न पिरमुक हवाई अड़ों के बारे में बात कर लेते हैं ठीक है भारत के बारे में ही बात करेंगे और पिदोसों के में जरूद नहीं है एक दो होंगे तो उसके देख लेंगे भारत के बारे में बात करेंगे भारत में पिरमुक रूप से एक दो तीन चार पिरमुक हवाई अ सबसे पहला आता है कोलकाता कोलकाता में हवाई अड़ा है जिसका पहले नाम दमदम एयरपोर्ट था लेकिन बरतबान में कोलकाता एयरपोर्ट को हम नेता जी सुभास एयरपोर्ट के नाम से चानते हैं दूसरा जो है दिल्ली एयरपोर्ट या दिल्ली हवाई अवाई मीन बक्कम एयर्पोर्ट इसका नाम है मुंबई की अगर बात की जाए तो सांता क्रूज एयर्पोर्ट यहां का एक प्रमुक हवाई अड़ा है चालिए अमेरिका के बार में हलका फूरे अमेरिका में ॉति आह यहां का प्रमुक है तो कभी-कभी पेरिस तो आप सब लोग जाने जाएंगे फेरिस कहा का प्रमुक हवाइड़ा है फ्रांस का लेकिन चार्ल्स दगाल अगर पूंचा जाए तो कहा का है फ्रांस का ठीक है रूस के बारे में अगर बात की जाए तो बैनू कोबो बैनू कोब वो नाम का अबाईड़ा प्रमुक है और एक मॉस्को का फिवस है बिटेन में गेटविन और लंदन आपके प्रमुक है जापान में नारिता हैनेडो और टोक्यो ठीक है जापान आप लोगों के यहां पर दिख जाएगा ठीक है चलिए यह होगी आपका बायू परवेन के बा जाता है पानी में चैनाब हो जहां जो कोई भी याता है इतका साधन हो चो पानी में चलता है और उससे माल को एक जगे से दूसरी जगे ले जाना हो उसे हम जल परवेन के देते हैं चलिए समझते हैं पुराने समय में जल परवेन के लिए जल मार्गों का प्रियों किया जा का निर्मार नहीं करना पड़ता कि ये वाला हाईवे बना लो वहां क्या होता है वो पहले से ही जलमार्ग जो होते हैं वो बने हुए होते हैं क्यों कि महासागर जो होते हैं एक दूसरे से मिले हुए होते हैं अब यह कैसे होते हैं कि कोई सा भी महासागर देख लिए ये वाल कि यह हर जग है एक दूसरे से मिले हुए है जबकि रास्ते की अगर बात कर ली जाए तो यहां से पार करना पड़ेगा यह फिर बॉर्डर पार करना पड़ेगा और यह फिर यहां पर पार करेंगे फिर यह इस तरह से तो बोची जला गए तो कि आप मैंने बताया कि ज्याद है क्या एक हमारे सरकार है ना डेली में एक मुख्यमंत्रिय वो कहते है सब मिले हैं जी सब लोग मिले हैं नहीं उसी तरह से यहां पर जितने भी जो मासागरम वो दूसरे से मिले हुए जिस तरह से वो कहते हैं न सब तो बस झारोरत होती है कि किनारे यहाँ पर पतन है जहाद नावे हैं जहाद verw कंनॉध्य। आपकि यह बदो चेखश्म्या होती है कि फिर पंच्समीं होती है केवल पत्तन की सुवधार परदान कर दीजाया यानि कि कोन-कॉन से तुभता होती है जो एक बंदरगा के लिए होती है वो तो सारी सुवधाल्गत कर दीजाएं बस इतना काफी है कोई पानी में कोई रोडन निमें अ कोई पर भी इधर है नि बनाना सबसे अच्छी बात ये भी होती है, कि अन्य जितने भी परिवन के साधन है, उनसे बहुती सस्ता पड़ता है, क्योंकि जल जो होता है, या कि पानी जो होता है, जमीन के मुकाबले काफी कम, या कि बहुत कम ही घरसड करता है, इस से उर्जा लागत भी कमाती है, मैं आप पर चलते हैं तो हमेशा घरसड के काड़ी आप आगे बढ़ते हैं तो इस तरह से जब आप रगण रगड़ी करते हैं तो जब जमीन पर wire चल ओके जिए जूते माँनली आप जमीन पर जार papa के जूने जार बहुत ज्यादा किसे हैंगे आप जमीन पर चाहता है हलका सा तागत चाहिए कंई आ सानी से यहाँ पर चल सकते हैं केबल आपको सत्यर न होता है संक्राइब कि यहां हम गजेते हैं को हम हम पर पर सबसब्द से डंग अगे बगे झनल मार में यह चली आगे बात करते हैं चली जिन में या जए कर सकते हैं उनको हम दो भागों में यहां पर पढ़ने वाले हैं यानि कि दो भागों में हम को बाट सकते हैं, तो आइए देखते हैं, कौन खों से दो बाट इखände है, सबसे पहले आता है दो ऴाट कि यानिकि समचिन में यात्रा की जाती एक महासागर से दूसरे सी रूट्स आईए देखते हैं समुद्री मार्ग ठीक है तो समुद्री मार्ग के पहले तो हम बात कर लेते हैं लाव कौनकों से लाव होते हैं यहाँ पर आप लोग जो देख रहा है ना जितना डार्क है उतना ही अधेक यहाँ पर क्या की जाती है यात्रा की जाती है ठीक है समद्री मार्ग के लाबों के बारे बात कर लेते हैं यानि कि इसके benefit क्या है सबसे पहले समद्र जो होते हैं हर दिसामे मुढ़ सकने वाले हमें मार्ग देते हैं चाहें वो किसी भी दिसामें हमें जाना हो अगर हम उत्री Atlantic मासागर में तो हमें इस सोर्जे भी जा सकते हैं कहीं पर भी आप जा सकते हैं कहीं पर भी तो क्या है सबी दिसामें मुढ़ने बाला क्या है आपका मार्गों का यहां पर निर्मार है पहले से ही कोई भी रख रख रखाव की रागत नहीं लगती है कि भाई या पाये गिज रहे हैं या फिर कोई और परिशानी तो इस तरह की कोई ज़याद रख रलों पारे लिगर गावाब का पर नहीं कि यहाँने, यहाज में कैसे कर लेगा घराज में पिर सामन क्या ले जाएगा उसमें तो प्हलAmर किया ले जाएगा? तो कैसे वह बर्वेन के साब से ले जाना है अब उसके लिए जरूत पड़ेगी बड़े जाज होते हैं जिसमें जमीन और हबा पर बंद से या कहें इस्थल पर बंद से काफी सस्ते होते हैं भारी माल एक महाधीड से दूसरे महाधी तक पहुंचाने के लिए ये सब्से सस्ता सादन होता है, जल्द खराब होने वाला या नश्ट होने वाले अगर कोई सामान है महाले जी जीrops कोई ऐसी चीज ले जा रहा है, जो कि जैसे आप महाले लिए उत्तरी अमेरिका से, हमें भ अगर आविष सकता हूँ, यानि कि कोई ऐसा माल है, कोई खराब हो सकता है, कोई परेसानी हो सकती है, तो बाताननक्यम्पम मतलब ऐसे एर कंडिस्टनर वाला माहौल वहां पर पैदा कर सकते हैं चलिए समझते हैं प्रमुक्ष समुद्री मारगों के बारे में बात करते हैं ज्यादा डीप पर नहीं जाएंगे उतना ही तेह रहेंगे जितनी आविशिता है चलिए समझते हैं प्रमुक्ष समुद्री मारगों के बारे में सबसे पहला औ आपका यूरोपी छेत्र पढ़ जाता है यह आपका उत्तरी अमेरिका माधिव पढ़ जाता है तो यहां पर यह भी विक्सित देसे हैं आप लोगों को पता है और यूरोप तो विक्सित है तो यह है मार्ग विक्सित देशों के बीच मौझूद है जो कि उत्तर पूर्वी य अमेर मेर का पश्मी यूरोप के देसों को जोड़ता है यहांपर आप देख सकते सकते हैं सबसे जलमार क्न सबसे ज्यादा व्यस्तरं कुछ है तो यह उत्तरी अत्लाइंटिक वाला उससे थोड़ा कम हिए उसके बाद यह इस तरह से समझ आगा चलिए तो यह है मार्क बिक्सित देशों के बीच में मुझा जोड़ जोड़ जोड़ा है जैसे कि आपको अमेरिका से जाना है लंदन के लिए तो आप इस मार्क से जाएंगे आ क्योंकि यह बिस्तु का सबसे बियस्ततम जलमार्क भी है सबसे बियस्ततम जलमार्क है क्योंकि बिस्तु का एक चोथयाई बिदेशी ब्यापार इसी जलमार्क से होता है उत्तरी अट्लांटिक महसागरी जलमार्क से या कहें समुद्री जलमार्क से एक चोथयाई ब्यापा सागर यह हिंद महासागरी है समधरी मार के बारे में हलका सा जानते हैं अब भाई आप भूमसागर कौन सा यह आपका भूमसागर और यह हिंद महासागर ठीक है तो इस तरह से यह वाला जो मार गए इस तरह से यहां से यहां से जो यात्रा कराने वाला चीह था इसको समझते ह यह किसी अन्य जलमार्ग की तुलना में यानि कि जैसे मैंने भी इत्लांटिक महसागरवाला बताया तो वो सबसे बेस्टतम जलमार्ग है लेकिन अब यहां पर टॉपिक समझना किसी भी अन्य जलमार्ग की तुलना में अधिक देशों और अधिक लोगों को सेवाएं पिरद देशों को पष्च्चमी अफरीगा दस्थ्षिद पूरभी एसिया और अस्टेली या न्योजी लेंड से जोडता है ऐही मैं फिर से दिखा जा देखा देखा हूं मैंने बताया कि पष्चमी देसों से आपका आपका जो पष्टमी आप को जो पश्चमी ऑला क्षेतर और हम जा सकते हैं आपका दच्छड पूर्भी एस यह अब दच्छड पूर्भी एस यह कहन सा गया यह हो गया आपका पूर्भी एस यह और यह दच्छड पूर्भी एस यह यहाँ पर आप लोगों को दिख रहा हो गई यह ब्लू कलर वारी जो लाइन है इस तरह दें दच् को यहां पर पहुंचना है कहां पर चाइना है तो आप इसी मार्क से होते हुए इस तरह से पहुचेंगे ठीक है तो अधिक देशों को और अधिक लोगों को यह सेवाएं प्रदान करता है पेज नहर खुल जाने से इन देशों के बीच में यानि कि माली पहले बुमसागर का यहां पर आपको पहुंचना था पाकिस्तान में या इरान में या भारत में या फिर मियामार में या थाइलेंड में या इंडोनेसिया में या फिर चीन में या फिलिपीन्स में या फिर जापान में अगर जाना हुटा था तो क्या करते थे हम इस रूट का इस्तमाल करते थ स्था घल गई टो इस मार्क को आप जाईए भूल' अब क्या करना होता था भूमत सागर से ऐसे ना कर करते थे इस तरह से हम इस तरह से यहाँ कर कैसरे क्या करते थे हम अपना छे हजार चारसो किलो मीटर की जो रास्ता थी एक्स्ट्राम को तैय करनी होती थी वो अब नहीं करनी पड़ती है अब हम जो यहां से लेकर यहां तक अगर छे जार से यहां तक का जो मार्ग वाकता उसको नहीं करनी पड़ती अब क्या करते हैं यहां से बुमा सागर से बैठ के बीच की जो दूरी थी 6400 किलोमीटर कम हो जाती है इसके कुछ प्रमुख बंदरगा भी है वो मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ जैसे कि आपका आया पर जम आप स्वेज नहर से पहुंचेंगे तो स्वेज नहर की तरफ प्रिविस करने वाले होंगे तो आपको सबसे समध्री मार्ग समझते हैं यह आपको इस तरह से आपर दिख रहा हो गए आपका बिरादिल वाले यहां पर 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 यह देशों को दच्छड अमेरिका के ब्राजील अर्जेंटीना नामक देशों से हमें जोड़ता है पिरसे में बता दे रहा हूं कि यह आपका यूरोपिय छेतर है यूरोपिय देशों को तो आपका दच्छड अमेरिका वाले छेत्रों से इस तरह से यहां पर ब्राजील है अर्जेंटीना है आपका बेनेंज्वेला है आपका फ्रेंच गवाना है तो इन देशों से आपको पश्मी यूरोपी देशों को जोड़ता है कौन सा उत्तामासा अंतरिव समुत्री मार्क ठीक है इसके बाद आपका जैसे मान लिजिए दच्छड अफ्रीका से हमें पहुचना है दच्छड अफ्रीका से हमें ब्राजील जाना है दच्छड अफ्रीका से इन छेत्रों से जैसे आप मान लिए अंगोला से हमें ब्राजील जाना है या उरोग बे जाना है या अर्ज इसके द्वारा बहुत कम यातायाद की जाती है, चलिए, सबसे ज़्यादा ब्यास्तम कौन सा है, उत्री अट्लांटिक, महासागरिय, समुद्री मार्क, या करें महासागरिय, समुद्री मार्क, चलिए, नेक देखते हैं, उत्री प्रिसांत, समुद्री मार्क, उत्री प्रिस यहां पर आएंगे ठीक है तो चलिए समस्तें इसको उत्री अमेरिका के पस्चमी तर्टी देशों से एसिया के पत्तन नगरों से है जो मार्ग है जोड़ता है कौन से आप मान लिए यह उत्री अमेरिका वाले जो छेतर हैं इस तरह से याँ कहें आपका संफ राज अमेरिका क जिसके प्रमुक पत्तन नगर हैं जैसे कि आपका बैंकोवर, सियेटल, पोर्टलेंड, सेन फ्रांसिसको, याकोहामा, कोवे, संगाई, सिंगापोर, हंकोंग, मनीला, फिरसे में बता देता हूं कि मान लीजी आपको कहां जाना है, आपको यहाँ पर देखेगा बैंकोवर, ठ आता है, करेंगे निक्स, प्रत्वी गोरे तो हम घूम के कहां जाएंगे, तो मैंने क्या बताए मान लीजी आपको बैंकोवर, से कहां जाना है, याप आपको यह वाला मार्ग लियना होगा है, आप इस तरह से यह वाला मार्ग लेंगे और यहाँ पर आजाएगा, ठीक है, इस तरह से अमेरिका वाले, आपको उत्री अमेरिका से जाना है, या फिर मैक्सिको से जाना है, या पिर कैनेडा से जाना है, आप इस तरह से यहाँ पर पहुंचेंगे, तो कि यह पूर्व होता है, यह पस्चिम होता है, मैप के उसके साब से, ग्लोब के साब से, आपको मै यह आपका पूर्वी होगा और यह आपका पश्मी होगा यानि कि यह जो यह वाला भाग देख रहा है ना यह वाला यह यह वाला भाग जो पश्मी है और यह वाला छेत्र क्या कहलाएगा पूर्वी कहलाएगा तो आपको अमेरिका से या या उनाटेड इस्टेट से आपको क मंनीला में तो आपको इस मार्क से जाना होगा अब अगर आप जब गलोब देखें जी कि तो आपको बहुत अच्छे सबनागर जाएगाँ ठीक है ₺ तो मैं आपको कूछ पत्र नगर देखा जींट हो यह नकी चीन की ऑंतरगत आता है छुटा सा तरीसे बहुत वहां की संस्कृति और चीन की संत्रजिक्रति में काफी अंतर है और यहां पर अगर माल लिजिए आपको यूएसे से या फिर आमेर की छिस्से की संगाई में आना है तो आपको इसी मार्क से आना पड़ेगा क्यों सुख हीरो सीमा सुखाकू जेकाकू उसाका नागोया याको टोक्यो इस तरह के अगर चेत्र में आना है तो आपको उत्तरी प्रसांत महासागरी मार्क से आना होगा चलिए नेक्ट बात करते हैं दच्छडी प्रसांत दच्छडी प्रसांत समुद्री मार्क के बारे में बात कर लेते हैं यह पस्छमी यूरोपिय और उत्तरी अमेरिक जा सकता है फिर से बता जे रहा हूं मैंने क्या बताया कि यह आपके पश्मी यूरोपी देश है अगर हमें कहां जाना है पश्मी यूरोपी देशों को जाना है तो हम इस तरह से यात्रा नहीं करेंगे हमने यहां से मान लिजिए यहां से लिया पश्मी यूरोपी देश जैस तरह से हमारा आ रहा है और हम इस तरह से अफ़रीक्ण होते हुए और चर żyए पहुंचे नहीं हमें बहुत दूरी पड़ जाएंगे हम किस तरह ब ai-a-ratt छलते चले तरह रहें और अटलांटिक महाशाओ ऊब करते हुए यहां पर आपका पनामा नेर में पहुंचे रहे पर आप आप आ जाएंगे यहां पर और न्यूजी लेंड वाले चेतर में आप प्रिवेस कर जाएंगे समझवाए गया चली तो समझते हैं यह मार्ख पच्छिनी यूघ देशों को और उत्री अमेरिका को उत्री अमेरिका की छेत्र को हम किसे जोड़ देते हैं न्यूजी लैंड ऐस्टेलिया ठीक है और आपका पनामा नहर अगर प्रियद्र कर जाते हैं पनामा नहर को पार कर द इसको होनोलूलू है इसका नाम तो ठीक है तो यहाँ पर आप देख रहे हैं यह प्रसांत महासागरी है बंदरगा के बारे में वह प्रसांत महासागरी आपका उसको क्या बोलते हैं प्रसांत महासागरी यह देख सकते हैं आपका इस तरह से ठीक है तो यह हो गया आपका समु जो कि देश के अंदर, कहें जैसे भारत देशोस के अंदर कुछ यही बड़ी बड़ी नदिया हैं, कुछ बड़ी बड़ी जीले हैं, जिन में क्या कर सकते हैं, नावें चला सकते हैं, पिससे बतादे हूं, ऐसी नदियां ता ऐसी जीले हैं, जिन में नावें चला जा सकती है हैं उनको हम आंत्रिक जलमार्क केटे हैं ऐसी ही नदियां तता छीनों का पिरियोग आंत्रिक जलमार्क के रूप में हम करते हैं इन मार्गों से आपका कुईला है सीमेंट है इमारदी लकड़ी है दात्विकाइस के एक इस्तान दूसरे इस्तान पर पहुंचाया जाता है खास कर उन छेतरों में जिन में अन्य साधन पहुंचे नहीं पहुंचाय नहीं जा सकते या अन्य साधन महां पर पहुंचे नहीं सकते जैसे कि आपका ट्रेन महां पर नहीं पहुंचाया जा सकती और समधरी जलमार गौहां तक नही अब भई यह खुदाई शुरू कर दी अब खुदाई कर दी तो आप भईयां एक दम वहाँ पर रेल मार्ग तो हम पहुंचा नहीं देंगे सिर्प इसलिए कि वहाँ पर करने पादन होने लगा है तो इसा नहीं करेंगे हम हम क्या करेंगे अगर लग रहा है कि आसपास कोई लग वहाँ ei इसलिए तो उस नदी तक पहुंचाने के लिए उस चील तक पहुंचाने के लिए, का करेंगे एक मार्ग बन वादेंगे या फिर हम सड़क बनवाद देंगे तो उससे क्या रहेगा हमें आसानी रहेगी से हम लोहा पहुंचा सकते हैं लोएस के जो भी हम लोएस के मतलब कोई सा भी ऐस्क दातु का जो आएस के वहां पर पहुंचाया जा सकता है उससे क्या कर सकते हैं मार्ग से जाकर हम अपने प्रमुग ज यहां पर यहां पर भैती हुई पूर क्यों बैती है बैती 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 पूरके और पहुंच के अपना जल गिरा देती है यह फिर से मैं हो गरते हूं। नदी ब्लैक फॉरस्ट फर्वस से निकलती हैं। यह पर आपका विलुग फ्लाक फर्वस से आपके दैन्यूम नदी निकलती है और यह पूर की और बहना शुरू कर देती है यह यूरोप की पिरमुक नदियों में से एक है फिरसे में बोल दे रहा हूँ डैनियूम नदी जो है पिरमुक नदियों में से एक है जो की यूरोप में बैती है यह अपना ब्लेक सी या काला सागर में अपना जल गिरा देती है म और यहां पर रोमानिया और बुल्गारिया की सीमा पर बैती हैं और इसके बाद मंगोलिया की सीमा पर आने के बाद प्लेक्सी में अपना जल गिरा देती हैं समझ में आ गया इससे यानि कि जो आपका डेन्यूब की जलमार्ग है डेन्यूब नदी का जलमार्ग है इससे आप अपगे हूँ मक्का, इमारती लकडी, मसींडरी के सामानों को हम क्या करते हैं, निर्यात करते हैं दूसरे देशों में, समझ में आ गया, चलिए, ये दूसरा जल मार्क देखते हैं, रहाइन नदी का जल मार्क, जोकी बहुत इंपॉर्टेंट है, आई देखते हैं, ये है लेंड और जर्मनी की सीमा पर पहुंच जाती है उसके बाद यहां पर सुट जर्लेंड होती हुई और यहां पर अपना मोहाना बना देती है मैं चूम कर देता हूँ यह आपकी राइन नरी जो है यहां से निकलती है आपका वेल्जियम और नीदर लेंड की सीमा से इस तरह से आती आती ये लक्जंबर होती हुई फरांस और जर्मश्च की सीमा पर वोती है स्वेट्जर लेंड में होती हुई और इस तरह से अपना जल यहां पर गिरा देती है ठीक है तो नीडर लेंड के hai시면 से लेकर सब्सक्राइब में नगर है उसको हम एक लैप तो नीडर लेंड के रोष्टेड हम से लेकर स्वीडियर लेंड में बेसल नगर तक 700 किलोमीटर लंबे मार्ग में आपकी नावें चलाई जा सकती है इस पिर्देश में राइन नदी की जो गाटी है राइन नदी जो है जिस चीछ से निकलती है वहाँ पर क्या होता है आपका जर्मनी बाल इच्छ से निकलती है जो कि रूर प्रदेश से होती भी जाती है इसलिए जो राइन नदी है वो बहुती महतपुर माने जाती है तो आई समस्ते हैं मैंने क्या बताया रूर नदी पूर से आकर यहाँ पर एक नदी दिख रही होगी आपकी रूर कहा है बेटा गजने काड या कहें रूर प्रदेश वाले चेज्ट से गुजने काड बिनिर्मार की दरश्टी से यह यूरूब के लिए काफी महतपूर है क्योंकि कोईला वाले चेट से निकलती है तो कोईला का बढ़िया बढ़िया माल निकला खुदाई की और आपके नदियों में जो यहाता है इतके साधने जैसे कोई भी नाब है या फिर चोटा मोठा जो बोट बगएरा है तो उसमें क्या करते हैं उसमें कोईला बगएरा रखे और जहां पर चरूरत है वहाँ पर वो करते हैं कोईला चेसे गुजने काड़े या बिन इनमार्ग की दिरिश्टी से बहुत मह यहादी मानी जाती है यह जलमार्ग माना जाता है यह जलमार्ग सबसे ज्यादा प्रियोग में लाया जाने वाला जलमार्ग है यूरोप यह देशों के लिए ठीक है यह जलमार्ग सुट्जरलेंड जर्मनी फ्रांस बेल्गियम नीदरलेंड लक्जंबर्ग के और द्योग का मैप देखेंगे जब अपने ने हमें सका है आप मैप ले ले लें आपको अगर पढ़ाई करनी है अगर सिर्फ उल्लू बनाना है घर वालों को और बेवकू बनायना है तो आप नहीं करीदें क्योंकि मैंने इस दुनिया में अगर इस दुनिया में सबसे खुबशूरा तर क्योंकि इस दुनिया में कोई भी समझाने वाला नहीं होता सिर्फ और सिर्फ बुक के अलाबा क्योंकि मैंने इस दुनिया में इस से खुबशूरा चीज कुछ नहीं देखिए क्योंकि बुक्स चो होती है उनसे अच्छा कोई नहीं समझा सकता आपको मैं भी नहीं समझा स करता है आपको जब समझ में आएगा ये वीडियो जब भी पढ़ लेंगे इसके साथ इस वीडियो के देखने के बाद भी पढ़ लेंगे तो इस दुनिया में आप से वेस्ट कोई नहीं होगा क्योंकि मैं जानता हूँ यह जो ग्यान होता है कि ऐसी चीज होती है जब तक तो मेरे साथ रहेगा इसे न कोई छीन सकता है ना इसका कोई पटबारा कर सकता है ना भाई दोस्त को भी नहीं छीन सकता आप से इसलिए जो साधन है सरल हैं और बिल्कुल आसानी से आपको प्राप्त हो सकते हैं सो डेट सो रुपे की बुक आती है एक बार ले लो आपको दसी साल तक नहीं करीनी पड़ेगी क्योंकि मैप में ज्यादा कुछ बैसलता नहीं है बहुत ज्यादा अगर आपके पैसे हैं ज्यादा आपके पास तो आप हार साल ले सकते हैं ठीक है समझागे ना तो मैप जरू कि बुख लेना है यह मेरी आप लोगों से घटीके अगर आपको लग़ रहा है जर्मनी फ्रांस बेजियंअ नीदलनेंड और लक्जंबर वाले और जोग चेशेत्रों से जाता है उनको मह सागर से चलिये बात करते हैем बोलगा जलठ के बारे मात कर लेते हैं बोलगा नद pac पता होनी चाहिए ये यूरूपीय छित और रूस व्र में आपकी ये बोलगा ने दी है तो यह है रूस का सब से महतपूर जल्मार्ग है यह Hz 12andos किलो मीटर सक्किंड लंबा जल्मार जिसमें 12 वाला धेला यह चलाई जा आघे आ रही है यह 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 इस तरह से बोलगा ने दी आपके आई और केस्पीन सागर में अपना चल के रा देदी तीक है चली तो दिखाई दे रहे होगी आपको बोल जाने दी ठीक है चली बात करते हैं आगे दूसरा जलमार्ग इस ध्यालrant ग्रेट लेक सा पुथे बाएं ध्यां इसके बात इरी इसके बाएं ब्छेगन हैं यहां strongest टी यहां पर आपको पांच जीनों का छेतर रिखेगा सुपीरियर मिशिगन यूरन इरी और अंटरियो जो जील है वहाँ से एक नदी निकलती है जिसको कहते है सेंट लॉरेंस नदी यहां पर आप देख सकते हैं यहां पर सेंट लॉरेंस नदी यहां पर निकलती है मॉंट्रियल होते हुए कुवेक होते हुए और इस तरह से यहां पर सेंट लॉरेंस अपनी जो सेंट लॉरेंस की काड़ी महां पर अपना जल गिरा देती है किस तरह से रहती है यह इस तरह से यहां पर आप देख सकते हैं इस तरह से लेक और यहां से इस तरह से निकलती है ठ को सू नहर तथा वेलेंड नहर ब इरी नहर के द्वारा आपस में जोडती हैं यानि कि यह जीले हैं इन छेत्रों को एक दूसरे से जोडने वाली यही मार गया है वहाँ पर कुछ वो बनाई गई है नहर है जिसमें सू नहर वेलेंड नहर इरी नहर ठीक है इस तरह की कुछ प पहुचा सकती है क्यांकि यहां पर जो नहर हैं वह पहुचना ज्यूलों है इनको शोटी चोटी-्यूटी नहरों से जोड दिया गया एक दूसरे से लेकिन नहरों के दारा या इन जिलों को हमें कहा पर पहुचना है इन जही normally में तो कैसे जाए जाए गा उसके लिए हामें प्रियूग करना पड़ेगा सेंटुल ऊर्स जलमार क्योंकि इन चेत्रों से मांन लिजिए हमें लेक सुपिर्यां से पुनचना है धी जूम करके यहां पर नहर बनी है यहां पर इस सब्सक्राइब यहां पर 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 य तब मैंने बता था कि एक नदी है उसको कहते है Mississippi Mississippi नदी जो है Mississippi की खाड़ी में अपना चल गिरा देती है Mississippi एक राज्जी भी है मैं आपको दिखा देता हूँ यहां से Mississippi नदी निकली ऊपर से यह इस तरह से यहां से बहती हुए नीचे Chicago होते हुए Illinois होते हुए और यह आपका मिश्योरी होते हुए मिश्योरी होने के बाद Tennessee पहुंचती है Tennessee के पास में यह इसमें एक नदी मिल जाती है उसको कहते है Ohio उसके बाद आगे पहुंचती है Ohio के माना दीति है ऐसे इस तरह से ऊपर से नीचे यहां पर आति है और इस तरह से अपना चले सिआ तक यह Mississippi Ohio के नाम से भी जाना जाता है USA के आंतरिक जार्क जार्व और और को आनिकि उन्हेले सिखवें के हम यहां पर जाना है मान लिजिए यहां पर मान लिजिए हमें मॉंटाना से हमें कहां पहुंचना है यहां पर जाना है हमें मैं किस मार्क से जाना होगा यह आपका मिसीशीपी से क्योंकि मिसीशीपी आपका कहां से शुरू हो जाता है यहीं से शुरू हो जाता इस तरह से इस त लिए तो यह हो गए आपके आंत्रिक जलमार्गों के बारे में जानकारी लेते हैं नहरों के बारे में जो कि इनको अगर न पढ़ा आंत्रिक जलमार्गों के बारे में इन दोनों के बारे में न पढ़ा तो फिर आंत्रिक जलमार्ग गया फिर जलमार्ग पढ़ना बिल्कुल दिया गया है या उनमें नावे चला जाती है आई देखते हैं नव परमहन नहरे है जो बहुती महतपूर है इतनी महतपूर है कि अगर ये दोनों नहरे नहरे नहोती ही तो आज ये स्तिति आती कि हमें कम से कम 10-12 दिन का सफर सिर्फ फाल्तु में कंणा होता तो सफर करना होता कभी। 10,000 ₹4,500 ₹ ऐसे सवेज नहर और दूसरी यौप है पनामा नहर आप को मैं लोग को बारी ठाल है ठीक है। यह दोनों नह पूर्वी तता पश्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् और इहां पर यह इस तरह से आया करती तो कितना हमें गूम करना प्रता था अपन्दार लगा सकते कम से कम 6000-7000 किलो मीटर से देखा कम से कम दधंग तो सजार किलो मेटर तक कि हमें दूरी तय त्य करनी पड़ सकती थी यानि कि पड़ा करती थी क्यों कि अगर इंग्लेयंड से भारत आना है तो थोड़ी कम है लेकिन इंगलेयंड या प्यूयट किंदे में पहुंचना है तो इस उटाना था तो हम्हें क्या करने होते थी फाल्तू की आत्रा करनी हुआ करती थी ठीक है और शेयाजार चार्सों किलो में खिज दिए कि लेकिन जब स्वेज नेहर खुल जाती है स्वेज नहर का जब निमाड हो जाता था तो हम क्या करते यहां से नीचे उत्ले भूमात सार Üबियस कर गए और फॉईज से लाल सार में पुहुंचने को अधन की खाड़ी और इस तरह से अरब सागर की खाड़ी में और इंडियन की हिंदमा सागर करते और यहाँ पर आप आसनी से रहस्ता तेया करते हैं ठीक है तो हुआ क्या कि आपका अठारासोन नत्तर में यह आपका यहाँ पर बनके यह स्वेजने तहर हो गई उसके बाद क्या था आपका कम से कम शेहाजार चारसो क्लिो मेटर तक की यह यात्तरह थे फाल तू आपको करना हो थी तो नहीं करनी परती है ठिक है अब अब दूसरी तरफ आजा मानले क्या हुआ करता है अम्हें लिजी आपको अमेरिका से जाना है यहां पर पार करते हुए समधर के मार्वार्ट कर रहा हूं इस तरह से और यह कम से कम आठ से 9000 किलोमेटर की एक्ष्टा यात्रा करने के बाद आप यहां पर ब्राजील वाले चेत्र में यहां बहुत बहुत बढ़ी एक दुखत बात हुआ करती इन लोगों के लिए बहुत ज्यादा परेशान होती थी तो जब यह नहर बन जाती है पनामानी से चोटे में तो यह भी परेशानी खत्म हो जाती है यहां पर आप देख सकते हैं स्वेज नहर आपका मिरेडियन सी महीं और यहां पर देख सकते हैं रेडियंस यह आप France के रहने वाली थे इनन्होंने क्या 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 काफी सोच पिजा करने की विए काम कफी पहले शुरुबात कर दी और करते गरते हैं हो ने पूरा प्रिस्ता बगरह रखा और शुरुvenकि की काम की शुरुबात की थी नोंने 25 सितंबर, आठावा सुङन seinen 6 encant 169 छान। सितंबर आते आते इनका काम समाप्त हो गया और 179 नौबर 1889 में इस से यात्रा होनी शुरू हो गई थी तो दस साल की यंतरान में यह नहरती बनका त्यार हो जाती है तो मिस्टर के मिस्टर है आपका यहां पर आप देखके मिस्टर के उत्तर में आपका पोर्ट सहीद और मिस्र के दच्छड की और बढ़ेंगे तो पोर्ट सुएज है ठीक है तो आई समझते हैं दोनों को मिस्र के उत्तर में पोर्ट सहीद आद मिस्र के दच्छड में पोर्ट सुएज है और पोर्ट सुएज और पोर्ट आपका सहीद के दोनो के बीच में आपका भूमत सागर तथा लाल सागर इस्तित है तो यह आपका लाल सागर और यह आपका भूमत सागर तथा लाल सागर को जूडने वाली एक नहर का निर्मार करवाया गया था जिसको हम क्या कहते हैं स्वेज नहर कहते हैं तो भूमत सागर तथा लाल सागर को ज जलियान आते जाते हैं, इस इसे, पार करने के लिए कम से कम, 10 से 12 गंटे का समय लगता, क्ऊंछंट काफी traffic वागेर है रहता है, इसलिए 10 से 12 गंटे का समय लग जाता है, नूर्मली पार करने में, यह बार गया था, तो मैं अपनी cycle ले गया था, इस नहर में, तो नहीं थी साइकल जो थी मेरी उसके उपर थे बोट में यह की ऊपका जो पूर्ट साहीद और यहां पर नीचे चलते चलते चले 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 तो यहां पर आपको जो लाल सागर रहे ना यहां पर आपको देख जाएगा पूर्ट सुएज ठीक है चलिए तो चलते हैं आगे बात करते हैं यहां पर भी आप लोगों दिख रहा होगा पूर्ट साहीद और यह नहर पूर में अटलांक महासागर को पस्चिम में पिरसांत महासागर से जोड़ती है पिर्सेवा रहा रहा Att tempt महासागर को जोड़ती है जो कि पस्चिम है ठीक है इसका निर्मार 1914 में किया गया था USA के द्वारा यानि की उनाइटे स्टेट और मेरिका के द्वारा इसका नियमार 1914 में किया गया था इसकी जो लंबाई है वो आपकी 77 किलोमीटर है इस नहर से नियोर्ट तता सेंट फ्रांसिस्कों बीच में लगबग 13000 किलोमीटर की दूरी कम हो गई फिसे कम हो गई इस नहर का आर्थिक द्रस्टी से उतना महत्व नहीं है जितना की स्वेज नहर का है लेकिन फिर वी दच्छड अमेरिका के लिए यह बहुत ही महत्व रखता है क्योंकि दच्छड अमेरिका के लिए तो बहुत महत्व रखता है क्योंकि भले स्वेज नहर जितना इसमें वो व्यापार न होता हूं लेकिन फिर भी आपका दच्छड़ फिर अफरी कम वो दच्छड़ अमेरिका महाधीब और उत्तरी अमेरिका महाधीब के दोना प्रेम संबंदर रखने के लिए काफी अच्छा है चलिए अग्यापके एक दुन एप अगे अच्छान के आपके यूरोप के बारे महल के बात कर लिते हैं जर्मश्वानी में यह जर्मनी में उत्तरी सागर को वाल्टिक सागर से जोड़ती है में घूम कर दो कि नहर को यह आपका जर्मनी हां पेटा आ जहाँ जर्मनी में मैंने कौन मताया यह उत्तरी सागर को वाले टिक सागर से जोड़ने वाली नहर में ठीक है कौनसी नहर कील ठीक आये दूसरी नहर देखते हैं दूसरी नहर है बोलगा बोलगा जो है रूस में है इस्टित यह नहर यह आपकी रोंट वो रोस्तुब bud से बोलगा गिराद को जोड़ता है अब यह रोस्तोब कहा है यह आपको यहां पर देख जाएगा बोलगा नहर रोस्तोब को किस से जोड़ता है आपको बोलगा गिराद को रोस्तोब से जोड़ता है यह डैन्यूब नहर के बारे में बात कर लेते हैं एक नदीबी है लेकिन हम यह आपक चेतर में उत्री सागर स Size जोडती है यह तो यह होगा ही आपकी नहर जो सी जणोरी चलिए आध करते हैं युमन युगर्फी जो है वो है जिन जाती हो चलिए मानव की उत्पति देखते हैं इंसानों का पहला पूरवज आज से साड़े स्टेश करोड़ बत्स पहले अफरीका में रहता था यह इंसान की तरह बिना पूंचवाला कपी था बंदर नहीं कहेंगे कपी कहेंगे ठीक है चलिए प्रजातियो सबसे पर एकके समय हम पढ़ते हैं स्परजाती इसको करते हैं स्टेद पर गलती इसको कहते हैं उर्व और करेके इन को कहते हैं और यह जहां रंध लोगों से जुड़ी होई है यह उत्रई योरोप में छेत अब येमद ये बहुत तदिखा यहाँ पर जाएगी उत्री अफ्रीका वाले चेत्र में भी यहां पर कुछ यह पर जाती हैं यहां पर कुछ लोग पाए जाते हैं इनका रंग की बात की जाए तो एकदम सफेद उची और पतली नाक सामान से उचा कद और गहरी नीली आखें कभी-कभी बूरी आखें हो जाती हैं करें एक आपका मद्धेशिया और ये है आपका पूर्वी अच्एअ में यह प्रिजातियां आपको देखने को मिलने कि जापन वाला चीन वाले चीन वाल जीतरी स्तर है कि इनके ठोड़ी से पहचान के बारें बात करेंद तो ये इनका सिर्छोड़ा ठीक है सिर्छोड़ा कपाल जो होता है जो अद्र का जो डहांचा होता है कपाल छोटा नाख ऐसी कभी-कभी तो होती भी नहीं इनकी नाख या फिर सीधी होगी बिल्कुल रंग इनक ठोड़ा पीला होगा आखी जोटी अन्ख शुटी होते जोगी होती हैं तो यह चानु करके और आप बाड़ा बनाना चाहिए तो बना सकते हैं इससे जानवर अगयर नहीं आंगे इतने सीधे इनके बालों की इनके गुंगराई लेके निकी कैसी यह सीधी आ रही है इस तरह तल बार जैसी चलिए यह हो गया मंगोलायर के बारे में कौन से जोत्रों पाइज यह इंसानों की पहली पर जाती है यानि कि जब इंसानों का क्या हुआ था इंसानों का चब मैंने बताया था सुरुवात ही थी तब सबसे पहली जो पर जाती है आपकी नीग्रोएडी पर जाती पाई जाती ठीक है जो कि आपका बिना पूछवाला कपी हम इनको कह सकते हैं यह अफ्रीका तो आप जानते हैं ठीक है चलिए इनका रंग की बात अगर कर लिए तो रंग कभी-कभी बिल्कुल काला मतलब दिन में भी नहीं देखते हैं यह कभी-कभी और कभी-कभी यह बूरे और कत्थाई भी हो जाते हैं बाल इनके गुंगराले होते हैं और मजबूस सरीर होता है, नाक इनकी चौडी होती है, कभी-कभी तो इनके पूरे सरीर पर नाकी नाक दिख्वेंगी होती है, तिक है नाक चौडी होती है, ठीक है चलिए, दूसरा देखते है, इनको दो भागों में माटा जा सकता है, सबसे पहला है अफरीकी निग्रोइड यानि कि बिल्कुल काले होते हैं ठीक है? ये अफरीका में पहले है जो कि इस्थानी जंजातियों के नाम पर निनका नाम रखा गया है जिसकि काला आरी मरुश्तल में आपकी बुस्मैन है बैसेन में आपकी पिगmmy मिल जाएगा, ठीक है, इसके बाद दूसरी जे पैल जाती है, उसको हम कहते है और डूसरी परजाती जो है, उस्क्रेलाइड प्रेजाती है, हमारे बारे की निगरोएट प्रजाती हम कह सकते हैं अपने आपको ठीक है चलिए चाइन निजिकी दूसरा देखते हैं मैंने क्या बताया दिरेवरद प्रजाती जो कि आपकी दियुकर है दूसरी प्रजाती जो यहां पर आपको कुछ देख भी जाएगा इस तरह के यह लोग यह तक्ष्ट्र भारत के कुछ लोग है चलिए चलिए बात करते हैं जन जातियों के बारे में जो कि मोस्ट इंप्टेंट है इस टॉपिक का इस चैप्टर का जो मैंने बता है कि जोगर्फी है अच्छा के बारे में बात करेंगे और उनका जो इस्थान यहां बात करेंगे उसकी आसानी रही की समझने में हमें चालिए ओसको हम बात करेंगे का गाये यह आपकी यह इस अहाँ आपको तो फिल्क पीन्स के मूल लुवासियों को हम का गाये नियां केहते हैं ठीक है तो मैं को हम इसको कहते हैं यह जापान के जापान में रहने वाली या करें जापान में पाई जाने वाली जन जाती है यह जापान के मूल निवासी है आईनू आईनू यह जापानी आईनू जन जाती है मैं जूंकर की दिखा देता हूं यह ठीक है चलिए सेमांग के बारे में अगर बात की जाए तो सेमांग आपकी मलेशिया वाली छेत्र में पाई जाती है मलेशिया कहां पर यहां पर यहां पर मलेशिया मलेशिया में कौन सी वह मिलती है, इसके अब बाद करते हैं बद्दू, जो है इनको वेधुन भी या बद्दू या बेदू या बद्दू ठीक है यह अरब की प्रमुख जन जाती है जो की सौधी अरब में प्रमुख रूप से आपको देखने को मिल जाएगी यहाँ पर ठीक तीस चौपांच छटमी जन जाती देखते हैं वह कजाक कजाक आप लोगों के यहाँ पर देख यह आई जाती है कुछ भाग रूस में भी आजाता है टिक है तो फिरसे बोल दे रहाँ कजाक जो मत देख ह्र– Springs का यहां पर मैं जन्जातियों को एक नजर डलवा देता हूं यह आपकी कांग्यान का गाय नन यहां पर है आपकी अईनु ट्राप्स यह आपकी बद्दू यह वेदू यहां पर है आपकी कजाक्स ठीक है यह आपकी चांगपा और यह आपकी सेमंग यह आपकी काल मुख टिक च करते हैं चीरूप के प्रमोगी द्जातियों के बारे में देख लेते हैं यहां पर मैं आप लोगों को पहले दिखा दू या कुछ जंजाती आपका लेपKS या एंसांी तो देख लेते हैं यह जो तो जंजातियाँ है लेपक в के इसामी शेत्र पड़ेगा यहाँ पर कोला पर आजिये आप लोगों दिख रहा होगा यह लैपस लेंट भी आप लोगों को दिख रहा होगा क्योंकि इन षेत्र में लेपस जंगल्ड रेंडियर पालं और सिकार स्कार से अपना जीवन करना है मैं तो इखटा करना और उन्हें रेंडियर पालं करना रेंडियर का पालं करना रेंडियर ने एक कुट्टा करना है ठीक है और आपका सिकार करना इस तरह से अपना यह जीवन है आपन करते हैं कौन लैप्स या सामी दूसरी जंजाती देख लेते हैं चुक्ची चुक आप सालय वाल आप यह पर में आप करने वाली जन्राटिक है उसको हम यह Just यहां। में आपको यहां आप्रीका की पिदर लिक जो कxture यह connect करते हैं अफरिका की पुर्मकि जो की बहुत ज़रूरी है जानना है यह बात करते हैं यहां पर मैं आप लोगों पहले दिखा दिता हूं पिग्मी ट्राइप्स यानि पिग्मी जन जाती हौसा जूलू और यह है आपकी यहां पर मस आई ठीक है आई यह तर्म समझते हैं जूलू जन जाती जो है दच्छड अफरीका में नेटाल प्रांत के बंटू प्रसे बता दे रहा हूं यह है आपका दच्छड अफरीका माधि पर दच्छड अ Dabeiका देश यहां पर प्रांत है यह आई राज जिसको हम कहते हैं नेटाल प्रांत तो नेटाल में जो बंटू वासी लोग है निए TW Nou को हम सर् Analty बंटू जैसे कि गुमकड जाँती है क्या नाम है इसका मसाई जो की पूर्वी अफ्रिका छेत्र ने पाज जाते हैं पूर्वी अफ्रिका कौन?" inhale ये वाला पूर्वी सुझेंग को मिल जाती है कौन सी यहाँ पर सकते पीघ मी उसके भाप一下 हो आब हगी मिल जाएगा कई हाउस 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 रेख लिए खायगा लिखा सब्सक्राइब को और देख लिटेए बिुस्में के बारे में बार्जवक्त बारी पाला आपकी पोर बुस्मेन नामक चंजाती पिरमक रूप से मिलती है भेंकर दावक होते हैं नहीं बहुत अच्छा था यह दोड़ते हैं चलिए नेक्ट बात करते हैं नीग्रों के बारे में तो नीग्रों जो जन जाती है मद्य अफरीगा वाले चेत्र मिल जाए मद्य फरीगा से लो जाए ये मध्यों पारिग हो जाएगा मेदिस पूलानी के बारे में फूलानी जो है फिरीं अफरीका में इसका पारिगा कहल का नजीरियाउड-जे पोली सुदन में यह दिन जाती ही आप लोगं खास कर गः इसका नबा नाम नाम की जिदन या ओब आपकी सूड़ा नुबा यह आपकी फॉलानी यह आपकी निग्रो और यह आपकी बुस्ट में चलिए the next बात करते अमेरीका महाधीब की जिसमें हम उत्री अमेरीका के स्वाइब करेंगे तो अमेरीका की यह उत्री अमेरिका के मूली निवासी है इनका जो आकार और जो इनकी सबल सूरह ठोड़ी सी मंगोलाइड जो लोग होते हैं उनसे मिलती है इनका जो नाम रेड इंडियेंस रखा गया था वो कोलमबस के दारा रखा गया थो जो कि एक यूरोपिये थे कि वहां कादी कहा हुआ है कि अधिया की खोज को लंबस निकले YouTube को लंबस निकले तो यातरंख करने लगे समझद्र यातर करते करते रिजय करते उनने जब देखा कि यार हम एक माधीप पर तो पहुचे लोगोन बताया है ऱ वाप इंडिया पहुच जा के वाहां पर निंद छोड़ी सी बूरे की तो थोड़ा कंज दीए तो उन्हें देखा यार यह तो छोकलेटी चोकलेटी नहीं यह तो एक्दम रयड है यानि कि लाल लाल रखें वहे तो इनों को ein जन्जाती थी परमुक रूट से रहती थी उसको क्या कहा, रेड इंडियन्स कहा ठीक है? किस ने कहा? कोलंबस ने चलिए दूसरी जन्जाती देख लिए है? एक्सिमो, एक्सिमो जो है आप की केनेडा में ग्रीन लेंड में और तुंडरा पिर्देश में परमुक रूट से मि पर द मिलेगी जmost गलत है इकलू कोई जोस्ता से बने यूए 게임 लूध के लूधिक नाशा रिभाइब इसके बात करते हего सकते हो रहने वाले साइदीप में इसक olur माप चो के बारे मात की जायए तो माप चो अर्जेंटीना वाले चाया जीट मिलती है तब रोगवे और यह अर्जेंटीना ठीक है तो यहां पर जन्जातियों को मैंने बना भी दिया है एक्षिमो एलिट एलेट्स रेडिनियंस और यह है माप्चो और हो चलिए ऑस्टेलिया की जन्जाति के बारें बात कर लेते हैं सबसे पहली जन्जातिया है जो आपका है विराद चुरी ठीक है आपकुछ हुश भी पढ़ाता आं ठीक है तो यह जन्जाती है यह आश्टेलिया में मिलतीक है खासकर यह हाले चैत्र में तंपीरो ट्राइब यह याह अं differences lookin पापावां नूगिनल मिल जाएगी ऑप पोछ जो लोग है आप मूञञाइब यहां पर यह सोचा रिस्टिदार की दाबत आईयां की पिता लूझ पी दावत आई कर परेम दिश्टिदार वहRoax रहा है तो वो ला कि पिता जी को भी लेकर आना तो यह क्या करते हैं उनकी सुखा के उन्हें उन्हें रख्चे बड़े लोगों को ले जाना बहुत जरूरा हुथ इसलिए यह क्या करते हैं अपने रिष्टिदारों को ले जाते हैं ठीक है तो यहां तक पिताजी होंगे क्योंकि यह भाई नहीं हो सकता तो इन्होंने क्या कर लिया है अब यह क्या कर रहे हैं ले जा रहे हैं रिष्टिदारी में रच्छा अच्छा बंदर हो सकता है हो रहा हो तो राकिया की बनवान और वन आई येसन भी कह देते हैं चलिए देखते हैं इसको इसमें कुछ टॉपिक है च्छोट च्छोटे टॉपिक है दो तीन टॉपिक है और ये वीडियो का अंत हो जाएगा ठीक है तो आईए समझते हैं सबसे वहले हम बात करेंगे नगरी करण के बारे में बिसमें कुल जो सहर में रहते हैं मतलब सहरों में रहते हैं सबसे अधिक जनसंग्या के आधर पर मैंने यह पर पर उन लोगों को रखा है है कि इसकी चीन की दूसरे नंबर पर भारत देश में सहर में रहने वाले अगर ये पूचा जाए कि दुनिया में सबसे अधिक किस देश के लोग सहर में रहते हैं तो वो चीन का उसके बाद अगर चीन नहों तो क्या लगाएंगे इंडिया तो दुनिया में सबसे अधिक सहर में रहने वाले लोगों की संक्या किस देस में पाई जाती है तो वो है आपका चीन में भारत में कितने पाकिस्तान हमारा पडूसी देश है और बहुत खूबसूरत देश है ठोड़ा गरीब जरूर है बुद्धी से भी गरीब है और पैसे से तो विचारा विकारी है तो विकारी देश नहीं बोलेंगे चली है इतने देश है जो कि आपके सबसेदिक जन्तन के हमें रहते हैं तो एक नंबर एक पर चाइना, नंबर दो पर आपका इंडिया, नंबर तीन पर उनाइटिड स्टेट, नंबर चार पर आपका व्राजिल, नंबर पांच पर इंडोनेसिया, नंबर छे पर आपका जापान, पाकिस्तान लिखी लेना, ठीक है, और जिस्वों को अगर हम skip कर दें तो number 7 पर आपका पाकिस्तान और जिस्वों को skip करें तो number 8 पर आपका बंगलादिस चलिए अब बात करते हैं बिस्व में 50 सबसे अधिक नगरी की रद्देश परसेंट के आधार पर जन्संग्या के आधार पर अगर बात की जाए तो number 1 पर आता है भारत number 3 पर आता है इनियाशिस्टेट नंबर 4 पर आता है आपका ब्राजिल number 55 पर आता है मैं भूल गया चलिए कोई बात ने पीसे देख लेना तो कुबेट सिंगापूर रंग कोंग अर्जेंटीना जापान ब्राजिल अस्ट्रिय अस्ट्रिया बेटन युएसे है तो लिखना है नंबर 2 पर सिंगापूर 100% है नंबर 3 पर हंग कोंग 100% नगरी किरत देश हैं अर्जेंटीना आप लिख लेना जापान आपको लिखना पड़ेगा ब्राजिल आपको लिखना पड़ेगा और युएसे लिखना पड़ेगा इसके बाद आ जाते हैं मलेशि और स्री लंका हमारे जो पडोसी देश हैं उनको तो हर आलत में लिखना ही लिखना है ठीक है तो नंबर वन पर आपका कुवैत नंबर टू पर सिंगापूर नंबर तिरी पर आपका हंग कॉंग उसके बाद भारत से अगर तुलना की जाए तो जो आप से एसियन देश हैं तो चीन इंडोनेसिया इस तरह से चलिए आएए एसिया के सबसे एदिक नगरी की रफड़ जेशों के बाहरा कर लेते हैं है तो दुनिया stadt अब आता है नंबर दोपर जापन मलेशिया तीसरी नंबर-पर चीन चोथे नमबर पर, इंडोनेसिया, पांच में नमबर पर, भूटान, छट में नमबर पर, पाकिस्तान, साथ में नमबर पर, बंगलादेश, आठ में नमबर पर, भारत, नमें नमबर पर, आपका मियामार, इस तरह से या पर, अफगानिस्तान, इस तरह से, अब इंपोर्टेंट कौ तुलना करके पूँच लिया जाता है ठीक है चालिए इसके बाद बात करते हैं उत्री अमेरिका के नगरी के रद्देश दच्री अमेरिका के नगरी के रद्देश यूरोप के नगरी के रद्देश अफरीका के नगरी के रद्देश और अस्टेलिया के नगरी के हुआ इसका बात करते हैं यूरोप की बारे मैं यूरोप में विटãyन नंबर वन पर है इस्पें नंबर टू पर है फ्रांस नंबर तीरी पर है और रूस जो है आपका नंबर फूर पर है साट अ अफ्रिका माधीप में केबल एक देश को आप रख लीजे दश्राफरीका और यहां पर दोनों को मैंने कमाइंड कर दिया है नगरी की रद देश चंसंक्या की आदार पर तो यहां पर आप देख सकते हैं जो कन्फीजन आपको हो वो दूर हो जाएगा क्योंकि यहां पर मैंने परसेंटेज की बारे मात कि सबसे अधिक नगरी कर देश देखते हैं वो सहर देखते हैं सबसे अधिक जंसंक्या की आधर पर तो दुनिया में सबसे अधिक नगर में रहने पर आज चैहर में रहने वाले जो लोग आपका टोक्यो याकोहना निन्टेश का देश द्यकरोर, तीन करोड का डेली, चौधे पर पर चोद्धीं पर आता है मनीला जो कि आपकी फिलिप्टिंट की राजदानी आते शीओल जो कि आपकी कॉरिया की है उसको मुंबाइ आता चटमें पर उसके बाड संगाई चाहएज विद्यूर्श कि है उसके बाद साव पाउलो है वो 19 पर है लाहर है 30 पर है बंगलोर है आपका 32 पर है और लंदन जो है 35 पर है जो कि जर्वना जरूरी था क्योंकि यह सोचेंगे कि सबसे अच्छा देशों में गिंती होती है तो जो लंदन होना चाहिए दूसरे तीसरे पर होना चाहिए ठीक है ऐसा नहीं है चलिए अब बात करते हैं लोगों द्वारा बोले जाने वाली भासा के बारे में यानि दुनिया में जितनी भासा में बोली जाती है उनमें जनसंक्या का पर्सेंटेज कुल लोगों के द्वारा बोली जाने वाली भासा और कितने देशों के द्वारा बोली जाती है बासा और किस देश जिसकी ये प्रात्मिक रूप से ये वासा मानिता मढजा आई ये देखते हैं सबसे पहले दुनिया में सबसे अतिक बोली जाने बाली वहासा के बारे में गर बात की जाए तो है मदारिन जो कि चाइन ऐख की प्राइमरी कंट्री है चाइना एक इसके लिए किसके मदारिन के तो निकाला तो तुसका बाग देदेने करोड निकला यानि नो इसका बाग देंगे 90 करोड लोग मदारिन भासा बोलते हैं कितने पर सेंटे कुल जन्सक्राइब कर दूनिया के ग्यार है दसम लब नो दो परसेंट ठीक है दूसरे नमर पर आती है Spanish किस देश की प्राथ में प्राथ में प्राथ में प्राथ में प्राथ दाप तो इस्पेशन की यह बासा है कितने देशों के जारा बोली जाती है 31 डेसों की तो ठीक है कितने speaker हैं इसके मिलियन में, तो 46, 460, यानि 460, यानि कि मुटा मुटी 46 करूर इसके, ठीक, कितने परसेंट बोलते हैं इसको, 5.7, अब परसेंट की यहां पर जरूत नहीं, अब सिर्फ लोगों की जरूत है, इंग्लिस के बारें बात की जाए, इंग्लिस युनाइटेड इस्टेट की प्रा ठीक है, अंग्रेजी भासा, कितने दौर लोगों की दौर बोली जाती है, 37, 379, मिलियन, हिंदी के बारें बात की जाए, तो हिंदी है, इंडिया की प्रात में, ठीक है, चार देसों की जारा बोली जाती है, कितने पीपल है, यानि कितने बोलने वाले लोग है, 341, 10 का देस, 4 देस, 228 मिलियन, पूर्तगीच, पूर्तगाल की है, 15 देस, 221, ठीक है, मिलियन, रसिया, यानि कि दूर्स, मैं बोली जाती है, 19 देस से बोलते हैं, 154 मिलियन, जापानी, दो देस बोलते हैं, 128 मिलियन, बेस्टन पंजावी, जो पाकिस्तान वाले चेतर में खासकर बोली जाती है, 92 मिलियन, मराथी, इंडिया की प्रमुक भासा है, जो कि आपकी 38 मिलियन लोगोंदारा बोली जाती है, 83, ठीक है, 83, तेलगू, 82, ठीक है, चलिए, तो समझ में आ गया, मदारी नंबर एक पर है, स्पेनिस नंबर 2 पर है, इस इंगलिस नंबर 3 पर है, और हि अलका सा समझ लेते हैं, ik law page समझते हैं, जैसमें, जमसंग्या क्या आधार पर कुछ देस है, जो कि हमें जानन पर है रूस नंबर नो पर है और मेक्सिको नंबर तस पर है ठीक है तो यह हो गए जिन से क्या क्या आधार पर देस यह हो गया आपका नगरी ग्रणावी टॉपिक चया लिए यह वर्ल्ड जोगर्फी आपका कंप्लेट और आप लोग सेयर करेंगे सब्सक्राइब करते रहें है क्योंकि मैं देख राएं कि 90.100% में से 73% जो बियू आता है वो वो बिदाव सब्सक्राइबर के आने कि जो लोगों ने सब्सक्राइब नहीं कर रखा है उसके बाद भी वो लोग देखते हैं तो मैं चाहता हूं कि आप लोग सब्सक्राइब कर दें और सभी सातियों को अगले वीडियो के लिए सुखामने क्योंकि अगर मेरा मन हुआ तो मैं अगला वीडियो बनाऊंगा क्योंकि मैंने यह सीरीज है वो कर दे नहीं समापतास से क्योंकि मेरे पास ट्वराइस कामे एक्सटा तो महिने-2, महिने-3 महिने में कुछ नहीं करने वाला अगर मुझे लगेगा कि मैं टाइम निकाल सकता हूँ आप लोग तो निकालूगा तो अगली वीडियो मिलते हैं तब तक लिए नमस्कार जैहिंद बंदे मातरम सेयर करें सब्सक्राइब करना चाहते हैं तो कर लें